आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे डिफरेंट कंसेंटेशन टम के बारे में जो ट्रिक्स एंड कंसेप्ट दूंगा उससे आप इस पे बेज़ दाने वाले किसी भी प्रावलम को बहुत इजली कर लोगे एंड बहुत कम कैलकुलेशन करकी भी तो ध्यान से देखो सबसे पहले सॉलूशन क्या है एक होमोजीनियस मिक्षर इसको एक सिंपल एकजांपर से समझते हैं जैसे घर में हमारे वाटर होता है और उसमें खाने वाला नमक that is salt add कर दो तो डानने से पहले वो कैसा रहता है salt solid रहता है और water liquid लेकिन जब दोनों को add कर देतो तो कैसा हो जाता है पूरा liquid हो जाता है तो होमोजीनियस मिक्षर हो गया properly mix हो गया अब आप उसको separate easily नहीं कर सक सकते हैं तो it is a homogeneous mixture और यहीं से एक point on निकल के आया ध्यान से देखो तो solution का state y होता है जो solvent का जैसे यहाँ पे solvent का liquid था तो solution का भी state liquid हो गया जिसलिए इस point को ध्यान रखना solution का state y होता है जो solvent का है तो यह easy लेकिन बहुत सारे लोग इस पे ध्यान नहीं देते है नाव वो trick की बात करते हैं जिसमें हम different concentration term को एक साथ समझ सकते हैं तो ध्यान से देखो जितने भी concentration term है वो सब के सब का basic funda बेटा यही है और इसलिए यह trick का point है always उपर में solute होगे कौन होगे उपर में? उपर में always solute होगा नीचे में solution होगा 99% सिर्फ एक case में solvent है समझ गया बात? उपर में solute का आप क्या-क्या ले सकते हो? either weight या mass, chemistry में weight या mass एक ही बात है, solute के mass या weight हो सकते है या volume हो सकता है या mole हो सकता है, right? वैसे नीचे में solution का weight या mass हो सकता है, volume हो सकता है या mole हो सकता है, तो यह fix है वेटा, कोई भी concentration term कैसे defined होगा? उपर में solute रहेंगे, नीचे में solution रहेगा शिरिफ एक केस में सॉल्वेंट रहेंगे अब यह डिफरेंट एक तरीके से क्या हो गया तरीका हो गया इसको रिप्रिजेंट करने का तो हमारे जो तो concentration term है उसको मैंने दो type में divide कया type A and type B type A का यहां पर क्या मतलब है कि वो सारे concentration term है जो volume पर dependent करते हैं या temperature पर यह यह एक extensive property होगा और उसमें total 5 है और easy है ध्यान से देखना percentage weight by volume percentage weight by volume wyb से represent कर सकते हैं तो एकदम इसके इसमें ही इसका आपका definition छुपाओ और definition ही इसमें सबसे important है बच्चे इसमें इसमें सबसे important है बच्चे इसमें ध्यान नहीं देता हैं इसलिए वो confused रहते हैं आपको कुछ भी करने की जोत नहीं है percentage weight by volume तब ही बताया उपर में कौन होगा salute तो क्या हो जाएगा weight of salute मीचे में कौन होगा solution तो volume of solution only thing is कि by default हम लोग weight gram में लेंगे और volume ml में लेंगे और percentage की बात करें 3200 इसलिए unit इसका ध्यान रखना gram पर ml हो जाएगा similarly percentage vyv तो volume by volume हो गया उपर में again volume of salute होगा नीचे में volume of solution चुकि दोनो volume का ratio है तो आप किसी भी unit में ले सकते हैं only thing is कि दोनों की unit same होना चाहिए ml ml में ले सकते हैं liter liter में meter क्यों meter क्यों में और into 100 क्योंकि परसेंटेज है generally जब हमें solve करना हो तो हम ml में बात करते हैं कितने ml solution का है तो यह धियार रखना है वैसे ही strength एक word use होता है तो वो भी weight by volume ही है एक तरीके से but only thing is कि weight अभी भी gram मिले रहे solute का लेकिन volume solution का किस मिले लीटर में इसलिए यह gram पर लीटर है इसलिए इसका और इसका relation यहीं से निकल जाएगा कि होगा वो percentage w y b into क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा right similarly सबसे ज़्यादा important that is molarity जो colligative property में use भी करेंगे तो molarity क्या होता है moles उपर में solute के नीचे में volume solution का ध्यान रहे किसमें liter में fix है तो यह moles per liter है और वैसी एक होता है normality normality कैसे defined होता है molarity जो यह है into n factor n factor आप कैसे निकालेगे very simple acid के case में कितना h plus वो दे रहा है base के case में कितना oh minus वो दे रहा है and salt के case में कितना total positive या negative charge है यहाँ से आजाएगा तो ध्याँ से देखो यह जो 5 आपको type a वाले concentration time है सब इसी को follow कर रहे कि नहीं उपर में solute है समय नीचे में solution है और depending कि आप weight ले रहो by volume तो क्या हो जागा weight by volume हो जागा volume ले रहो तो volume हो जाएगे moles by volume ले सकते हैं तो वही similarity हो गया तो इन में उपर में से कोई एक choose करना है नीचे में से कोई एक और इसके different combination बना करके यह सब concentration time है इसलिए रटने की कोशिस बिल्कु भी नहीं करना है यहीं से आपको करना है दूसरा जो है type B that is again very important और यह कौन से हैं जो स्रीफ और स्रीफ mass पे depend करते हैं और mass पे depend करने के वज़ा से temperature से इनका कोई लेना देना नहीं है इसे वज़े से यह intensive property है इसमें कौन है percentage W by W तो name से clear हो गया W by W उपर में solute होगा नीचे में solution होगे तो mass of solute नीचे में mass of solution percentage जहां पे वड़ हो तो मतलब 100 में बात हो रही है again W by W है तो शरीफ यहां पे unit maintain करना है gram gram में ले सकते हो milligram milligram में kg kg में जो unit generally हमें कुछ नहीं given हो तो हम किसमें बात करते है gram में बात करते है वैसी एक होता है parts per million and एक होता है parts per billion ppm ppb तो ये भी इसको देखकर के बच्चे डर जाते है कुछ नहीं है ये percentage W by W जासा ही है but only thing percentage था तो आपने 100 लिया यहाँ पे that is 10 की power 2 लिया तो parts per million में क्या लेना है million मतलब 10 की power 6 और parts per billion होगा तो क्या लोगा है 10 की power 9 बाकी चीज़े सेम रहेंगी mass of solute नीचे में mass of solution तो इसलिए ये नया चीज़ नहीं है वैसे ही एक होता है molality ध्यान रहे ये है molality capital M और ये है molality small M तो उपर में mols of solute नीचे में बस यही वो case है जहाँ पे स्रीफ और स्रीफ solvent आ रहे है only case है जहाँ पे solvent है अधरवाई नीचे में always solution होते है और mass लेना solvent का वो भी किसमें fix है kg में इसलिए इसका unit ध्यान में लगना है ये fix है standard definition है इसी में आपको लेकर आना वैसे ही mol fraction तो name C के लिए रहे fraction मतलब 1 से less हो जाएगा mol fraction मतलब जिसका भी निकाल रहो उसके mols उपर में solute के नीचे में total mols हो जाएगे solute plus solvent के तो ये mol fraction है now ध्यान से देखो तो अगर आपको type A में से इसमें से किसी दूसरे में जाना हो तो कोई दिक्कत नहीं है easily आप जा सकते हैं वैसे ही type B में अगर आपको percentage W.Y.W. से P.P.B. में या morality में जाना हो तो कोई दिक्कत नहीं है जब A से B में जाना हो या B से A में आना हो तो आपको density का requirement होगा किसका density का requirement होगा अगर A से A में जाना तो कोई दिक्कत नहीं है B से B में जाना तो कोई दिक्कत नहीं है A से B या B से A में आना तो density का requirement होगा बहुत सारी book में इनके conversion का formula given होता है मैं बिल्कुल इसको मना करता हूँ बेटा आपको को भी formula नहीं याद रखना बस ये basic formula दियानों रखना है अगर मुझे इधर से इधर जाना तो हम easily convert कर लेंगे density देखर के क्यों क्यों क्योंकि आपको basic formula मालूम है तो आप उसके according देख लो हमें क्या चाहिए क्या given है right Unitary method का पूरा हम use करेंगे इसलिए मैं कोई भी other formula conversion का न लिख रहा हूँ और मैं आपको suggest करूँगा आपको याद भी नहीं रखना है direct ये basic जो कि बहुत easy है right ये याद रखना है इससे हम convert कर लेंगे अभी हम application से आपको बताएंगे भी question number one में 300 ml of bottle contain 0.2 molar CO2 volume of CO2 dissolved at STP in ml में बताना है तो दियान से देखो यहाँ पर ये 0.2 molar का मतलब क्या हुआ कि 0.2 mol है CO2 का in one liter that means thousand ml में पहले ये read करने आना चाहिए right thousand ml अगर लोग है तो उसमें 0.2 mol है लेकिन हमने लिया कितना है 300 ml तो कितना millimoles हो जागा या moles निकाल सकते हम तो कितना हो जागा दियान से देखो 300 को divide कर दिया हमने thousand से क्यों कि या क्यों कि liter में आ गया into में 0.2 तो ये क्या हो गया molarity into volume से ये moles आ गया और एक mole का volume दियान दो एक mole का volume है इतना liter हमें ml में नहीं करना है तो इतने moles का कितना हो जागा तो 22700 ml right multiply कर दिया अब दियान से देखो इसको solemn कैसे करेंगा ये 1010 से 20 से ये 20 cancel और ये 20 से ये 20 cancel तो अब ये 326 into 227 आ गया तो ये 1362 ml आ जाएगा तो ये अपका answer हो जाएगा तो इस तरीके सा आपको करना है जैसे question number 2 में some amount of CH2Cl2 is added in etna ml of chloroform solution to prepare etna molarity m capital M solution of this parts per million आपको बताना है तो यहाँ पे दियान से देखो आपको definitely molarity से PPM में जाना है तो density given है इसलिए हमने बोला conversion बोला कोई दियाने रखना है तो दियान से देखो तो मैं यहाँ से क्या निकल सकता हो mass of solution निकल सकता हो mass of solution कैसे आजाएगा क्योंकि उसका volume आपको मालूम है कितना धियान से देखो 671 और density कितना है 1.49 तो यह प्रॉक्स में 1000 आजाएगा 1000 धियान रहे यह gram per centimeter क्यों है 1 centimeter क्यों होता है वो 1 MLE होता है तो इतना gram आजाएगा तो यह हमें mass आचुका है solution का चुकि हमें निकलना क्या PPM तो इसलिए PPM defined कैसे था वो बताओ मेरे को weight मुझे solute का चाहिए नीचे में mass या weight solution का चाहिए जो की आचुका है into में 10 की पावर 6 करना है तो शिरिफ मुझे weight of solute चाहिए weight of solute कैसे निकाल सकते है उसके लिए condition दिया है कि एतना molarity है volume भी मालूम है तो यू नो अगर मैं 2.6 into 10 की पावर minus 3 molarity क्या होता है उसके moles अब कितना amount माल लिया X amount तो X divided by इसका molecular weight 85 तो यह moles हो गए by volume कितना था 67 ml था तो 0.67 liter हो जाएंगे तो यहां से X ग्राम हो जाएगा तो कैसे द्यान से देखो X is equal to कितना हो जाएगा 2.6, 0.67 right और 85 भी multiply हो जाएगे into 10 की पावर minus 3 अब यहां पर बच्चे calculation में time लगाते हैं ध्यान से देखो रफी सर कैसे कर रहे हैं ध्यान से देखो X कैसे निकाल लूँगा मैं यह 2.6 को मैं 2.5 ले रहा हूँ तो 25 by 10 लिख रहा हूँ 0.67 को अगर मैं 0.70 लो लो तो 70 by 100 लिख रहा हूँ 85 को मैं 90 ले रहा हूँ और into मैं 10 की पावर minus 3 तो ध्यान से देखो 10,20 से यह गए 7,9 दा कितना हो गया 63 जिसको एप्रॉक्स में 60 ले रहा हूँ तो यह 60 आगा तो 1,0 से यह 0 भी कैंसल तो ध्यान से देखो आप सिर्फ क्या हो जागा 25 into 6 150 तो कितना हो गया यह 150 into 10 की पावर minus 3 यह तना गराम हो गया अब यहाँ पे पूट कर दो तो यहाँ पे जब आप पूट करेंगे तो ध्यान से देखो कितना जाएगा 150 into 10 की पावर minus 3 by यह 1000 था और पाट करने तो 10 की पावर 6 तो यह सब कैंसल हो जाएंगे तो 150 के आसपास वाला एंसर होना चाहिए ऐसा एक ही option है तो ऐसे करना आपको beta approach calculation क्योंकि option given है तो वो आपका calculation नहीं चेक करना चाला है जस्ट वो आपका mind को check up करना चाला है कि आप कैसे approach करतो हो question number 3 में mass ratio of this required to making 500 gram 0.25 molar ध्यान दे molar है small m and 250 ml of 0.25 molar solution तो एक बार molarity की बात हुई है एक बार molality की बात हुई है molarity में 0.25 मतलब 1 by 4 बनाना है moles हमें निकालना पड़ेगा तो moles कैसे निकाल सकते हैं तो वही weight divided by इसका molecular weight तो वो हो जाएगा यहाँ पे 62 और volume of solution द्यान से देखो तो 250 by 1000 आपको करना पड़ेगा तो यह भी 1 by 4 हो जाएगे multiply हो जाएगे तो यहाँ पे weight जो हो जाएगा वो 1 by 16 right into में 62 रहेगा वैसे यह cancel हो जाएगे और इधर molality निकालूंगा तो molality कितना चाहता वो भी उसको 0.25 चाहिए मतलब 1 by 4 moles निकालना again w dash कर लेता हूँ y weight का ratio निकालना में by यह भी 62 रहेंगे नीचे में mass of solvent और वो भी kg में चाहिए gram में तो k divide कर देंगे तो यहाँ से w dash क्या हो जाएगा 1 by 4 into right यह cancel हो जाएगे तो 1 by 2 into 62 तो दियाँ से देखो 62, 62 cancel हो जाएगे यह 1 by 8 है यह 1 by 16 है तो इसलिए mass ratio क्या हो जाएगा पहले ध्यान रहे mole है small m तो यह ज़्यादा यह कम है तो 2 is to 1 ratio में क्योंकि 1 by 8 है यह 1 by 16 है तो क्या हो जाएगा option C तो इस तरीके से question पूछ जाते हैं इस पर based question number 4 में number of units which used to express concentration of solution तो you know mass percentage था right mole शिर्फ नहीं हो सकता क्योंकि concentration जो है वो किसी के respect में हम लोग बात कर रहे थे उपर में solute था नीचे में solution था या solvent था तो शिर्फ more से नहीं होंगे mole fraction हो जाएगे right वैसे ही molarity PPM, molality ऐसा हो जाएगे तो answer कितना हो जाएगा इस टाप में 5 इस टाप के question PYQ में पूछे गए है question number 5 में 80 gram copper sulfate dot 5S2O is dissolved in 5 liter water molarity capital N तो molarity कैसे निकालते हैं given weight by इस पूरे काप निकालोगे molecular weight तो हो जाएगा 250 तो यह moles हो गए divided by volume of solution liter तो और रदी given है तो that is 5 तो यह दियान से देखो तो यह 0 से 0 cancel हो जाएगे 8 by 125 हो जाएगे हमें answer 10 की पावर मानस 3 में लाना है तो हमें 10 की पावर 3 से multiply and divide करना परेगा तो यह तो 10 की पावर मानस 3 इसमें आ जाएगे यह 8 times में जाएगा तो कितना हो जाएगा 64 into 10 की पावर मानस 3 तो हमारा X केतना हो जाएगा 64 इस टाप के simple simple question पूछेगे question number 6 में sodium oxide reactive with water to give NOH 20 gram sodium oxide dissolve है 500 ml water में तो concentration क्या होगा तो पहले तो sodium oxide अगर आपका react करेगा water से तो sodium hydroxide आपको मिल जाएगे reaction को balance करना है 2 sodium है तो यहाँ 2 लगा तो 2 na 2 oxygen 2 hydrogen reaction balance हो गई तो इसका आपने केतना लिया है 20 gram तो 20 by इसका मैं divide कर दूँ moles से तो इसका इसके 1 moles से इसका केतना moles मिल रहा है 2 तो इसका केतना हो जाएगा 2 into 20 by 62 that is 40 by 62 moles है इसके हमें concentration energy का निकालना है तो moles मालूम हो गया है तो molarity कैसे निकलते है 40 by 62 यह moles divided by volume लेना लीटर में 500 ml है तो 500 by 1000 लीटर के लिए तो यह कितना हो जाएगा 80 by 62 ध्यान दे तो 62 को मैं एप्रॉक्स में 80 by 60 लिख रहा हूँ यह cancel हो जाएगे तो यह 1.3 के असपास आजाएगा हमें answer कैसे देना है x into 10 की पार मानस 1 में तो वो कितना आजाएगा 13 into 10 की पार मानस 1 तो x कितना आजाएगा आपका 13 तो इस तरीके से आपको करना without calculation 7 में concentration ratio of glucose is given to you molarity बताना है तो ध्यान से देखो यह gram per liter में molarity का हता है moles per liter में तो इसरीफ gram को moles में convert करना है तो कैसे convert कर सकते है द्यान से देखो तो एक तरीके से यह strength होगे तो आपको क्या करना है 0.72 को divide कर देना इसके molecular weight 180 moles per liter होई गया यह तो बस एतना करना है इसको आप निकाल दो जाते है question number 8 में mole fraction solvent का given है molality small m तो mole fraction अगर solvent का point rate है तो solute का कितना हो जाएगा अगर solvent का point rate है तो solute का कितना हो जाएगा आपका point 2 बट ध्यान दो अब मैं conversion आपको नहीं बताया हूँ यहीं पर ध्यान से समझो molality मतलब क्या हो गया moles of solute right तो moles of solute तो आचुके हमें पास point 2 और mass of solvent in kg में तो इसलिए small m moles of solute point 2 mass of solvent कैसे निकालेंगे उसका moles मालूम है point 8 solvent कोन है water तो उसके moles यह और ध्यान रहे kg में यह gram में आगा तो divided by thousand करना परेगा तो ध्यान से देखो तो यह point 2 उपर thousand चले जाएंगे नीचे में point 8 into में 18 तो ध्यान से देखो यह cancel होगे 2 से 2 4 right अब इसको भी 18 को मैं कितना ले रहा हूँ 20 इसको एप्रोक्स में अगर मैं 20 लूँगा तो यह cancel हो जाएंगे right और यह ध्यान से देखो तो 25 और यह फिर 12 के आसपास 12 के आसपास मतलब option B तो ऐसे आपको करना है पूरा calculation नहीं करना है now ग्यान की बात और that is very important that is called dilution formula बच्चे इसको रड़ते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इसको समझे कि ध्यान से देखो कोई पहले से आपके पास एक solution था जिसका molarity volume या normality volume या molality volume given होगा और उसमें आप स्रीफ और स्रीफ क्या add करो solvent तो solvent add करने से यहां से यहां तक के process में क्या solute के moles पे कोई फर्ग परा नहीं moles अब यहां जतना था वहीं एतना भी रहेगा क्योंकि हमने स्रीफ solvent add क्या है तो इसलिए molarity volume को multiply करूंगा तो क्या हो जागा यह moles हो जाएंगे right add condition 1 should be equal to moles add condition 2 right क्योंकि moles में कोई चिनने होगा solute के किसके solute के solvent के तो होगे क्योंकि extra pad करो तो बस वही formula है यह तो इसलिए M1 V1 is called to M2 V2 कर देते हैं इस पे बेस question क्या साथ है जैसे 5 gram NOH dissolved in 450 ml water what volume of this solution जो अपने prepare के required to make 500 ml 0.1 molar इस type से question है तो सबसे पहले तो first condition में निकाल लो तो इसका molarity केतना हो जाएगा कितना हो जाएगा देहां से देखो 5 by 40 into 450 उपर में हो जाएगे 1000 तो यह 2 0 से 2 0 cancel तो यह 5 9 दा 45 तो यह कितना जाएगा देहां से देखो 10 by 36 यह आपका आगया now इस solution का कितना volume लिया जाए so that यह मिले तो वही कर दो 10 by 36 volume हमें नहीं मालूम volume अगर ml में नहीं करना है तो इधर भी ml में रख सकतो 0.1 into 500 ml है तो यहां से volume आजागा आपको तो यह 0.1 का आप क्या कर सकतो 10 तो देहां से देखो V कितना आगया 500 into 36 यह multiply हो जाएगे नीचे में यह 10 और यह 10 तो यह दोनों कैंसल हो गए तो यह कितना आगया यह 180 ml इस solution का 180 ml चाहिए so that हमें यह वाला concentration और volume मिल जाएगा तो इस टाप से question आपको पूछा जा सकता है तो I hope मेरा यह परियास आपको अच्छा लगोगा इसमें बेटा हमने जितनी भी concentration time है उससे related बाते कर ली है और यह सबसे जादा important है क्योंकि आगे जो चार colligative property परेंगे उसमें यह चीजे use होने वाली है अगर direct वो value दे दिया तो बहुत easy हो जाता है otherwise आपको पहले वो value निकानना परेगा Hello everyone कसकाई आज की स्वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे colligative property के बारे में जो tricks and concept दूंगा उससे आप इस पे बिज़डाने वाले किसी भी problem को बहुत easy कर सकतो और बहुत कम calculation करके भी तो ध्यान से समझो colligative property का ही एक दूसरा नाम हमने रखा है democratic property इसका मतलब क्या है कि जो colligative property या democratic property होती है वो स्रीफ और स्रीफ किस पे depend करती है number of solid particle पे जो solid particle आप add कर रो उसके कितने numbers है कितने ions हो जाते है add करने के बाद उस पे depend करता है जैसे democracy में voting इस बात पे depend करता कि कितने आदमी ने vote किया वो आदमी बड़ा है छोटा है अमीर है गरीब है इससे फर्क नहीं परता वैसे ही यहाँ पे जो properties है वो number of particle पे depend करेगा वो particle कौन है sodium है potassium है chloride ion है sulfate है doesn't matter बात समझ में आ गई तो वो सारी property जो स्रीफ और स्रीफ number of solid particle पे depend करे तो उसको बोलेंगे colligative property और यह total 4 है बट इस video lecture में अभी मैं 2 को ही discuss करूँगा ओके now यहाँ पे एक point किलियर होना चाहिए कि जो solute आप add करोगे जो solute add करते हो वो actually solid state में होता है add करने से पहले add करने के बाद आपको मालूम है वही phase हो जाएगा उसका जो solvent का होता है तो solvent का phase हमारा यहाँ पे liquid है इसलिए finally वो solution liquid state में आ जाएगा तो यह पहला point किलियर होना चाहिए now conceptual filling very very simple है यह कि देखो मैंने simple सा एक diagram ड्रॉ किया कि इसमें स्रीफ और स्रीफ water है वही water जो हम पीते हैं तो यह water है आपका तो आपको मालूम है कि water का जो boiling point होगा pure water का जब water में आपने कुछ भी add नहीं किया है तो वह कितना होता है 100 degree Celsius यह question में mention नहीं होगा यह by default सबको याद रहता आपको याद रखना है दे दिया तो बहुत अच्छी बात है या कैलिवन में बात करें तो 373 कैलिवन होता है तो यह हो गया water का boiling point यह not लगाने का मतलब क्या है pure pure का मतलब क्या हो गया कि आपने अभी उस solvent में कुछ भी add नहीं किया अधर कोई solvent होंगे तो उसका boiling point आपको दे देगा आपको रटनी की जुरद नहीं है वैसे ही T not F कहीं पर लिखा इसका मतलब क्या है freezing point F P बोले तो freezing point of pure water अगर कोई दूसरा solvent होगा तो solvent हो जाएंगे not जहां पिलागा मतलब pure उसमें कुछ add नहीं क्या है water के कैसम आपको याद रखना है या फिर 273 Kelvin या आपको याद रखना है water एक universal solvent है इसलिए उसका ये दोनों चीज़ याद रखना है एक point का और ध्यान रखना है कोई भी liquid ध्यान दे any liquid कोई भी liquid तभी boil होता है जब उस liquid का vapor pressure उस liquid का vapor pressure surrounding के pressure के बरावर हो जाता है और surrounding generally हमारा atmosphere होता है तो जब surrounding का pressure और liquid का vapor pressure इकल हो जागा तभी वो liquid boil होता है ये point very very important है ध्यान भी लखना है अब मैं क्या कर रहा हूँ ये जो pure water था इसमें मैंने solute add कर दिया है ये जो rate color है वो solute है solute add कर दिया है तो क्या होगा तो boiling point जो हो जागा solution का उसको मैं TB से represent कर रहा हूँ boiling point solution का क्योंकि solute plus solvent आगे तब ये solution हो गया तो इस solution का boiling point को TB से और definitely ये जो TB है boiling point ये pure जो solvent होंगे उसके boiling point से ज़ादा होगा इसलिए हम एक term define करते हैं that is elevation क्योंकि ज़ादा हो गया elevate मतलब high right elevation in boiling point जिसको मैं बोर आपनी तरफ से change in boiling point के आप बोल सकतो that is delta TB और ये कैसे define होगा तो clearly है चुकि ये बढ़ा है तो TB minus T not B और चुकि ये changes है तो चाहे degree Celsius में निकालो या कैलिएन में दोनों same आएंगे तो ध्यान दे ये जो elevation in boiling point है ये आपका colligative property है ध्यान रहे सिर्फ boiling point colligative property नहीं है elevation in boiling point that is ये delta TB ये आपका colligative property है ये सिर्फ और सिर्फ number of solute particle पर depend के रहेगा सिर्फ TB या T not B की बाद हम नहीं कर सकते बास में आ गई तो only boiling point is not a colligative property change in boiling point या elevation in boiling point ये एक सेक्सिस पर temperature और ये आपको दो कर्व कर देगा और पूछा जाएगा कि इसमें कौन solvent है कौन solution है तो very simple है ध्यान से देखो आपको क्या करना है एक line ड्रो करना है parallel to exercise 180 वाली जो surrounding atmosphere होंगे और वो जहां जहां पर कर्व को cut करेगा we know कि solution का boiling point ज्यादा होगा तो एक सेक्सिस पर temperature है इसलिए ज्यादा वाला temperature solution को बताएगा इसलिए ये curve solution का होगा और पहला वाला curve solvent का तो identify करवा सकता आपको तो इस point का ध्यान रखना next अगर water में आपने या किसी solvent में आपने solute add कर दिया यहाँ पर blue color वाले solute है तो अब जो freezing point होगा उसको बोलेंगे freezing point of solution क्योंकि इसमें solute plus solvent दोनों होगे और यहाँ पर क्या होगा जो freezing point solution का होगा वो pure solvent से कम हो जाएगा इसलिए word हम यूज करेंगे depression right, depression in freezing point या इसी को change in freezing point बोल सकते हैं वो कैसे define करोगे तो चुकि कम हो गया इसलिए delta tf कैसे define होगा pure minus जो solution का होगा ताकि यह quantity positive बन जाए और again change in degree Celsius और caliun में same रहेगा तो यह जो depression in freezing point है again यह एक colligative property है delta tf इसे colligative property सिरिफ tf या t0 f या freezing point colligative property नहीं है again इसके graph की बात करें तो vapor pressure y-axis पे temperature x-axis पे लेंगे यह इस तरीके से curve होगा तो यह जो black color वाले हैं वो liquid solvent का है और एक हम solid solvent का curve draw करेंगे definitely we know t0 f जो होगा वो बड़ा होगा right इसलिए वो x-axis पे आगे की तरफ आएगा तो यह जहाँ पे curve को cut करेगा यह आपका solvent का हो गया और इधर वाला यह वाला curve जो हो जागा वो solution का हो गया tf इसमें पीछे रहेगा t0 f आगे रहेगा जबकि इसमें t0 b पीछे रहेंगे tb आगे रहेगा तो बिल्कुल भी रटनिक जो तनी है practical feeling बिल्कुल के लिए रहे बेटा आपको कि water में या किसी भी solvent में solute art करोगे तो boiling point बढ़ जाएगा freezing point कम हो जाएगा बस एतना धियान रखना है right now एक word होता है colligative property में कि normal colligative property and abnormal तो यह क्या है very simple एक I हम define करते हैं that is abnormal by normal कुछ बच्चे confuse रहते हैं उसके लिए simple है I जो है वो alphabet का वोवल है उसके आगे and word लगाते है right इसलिए and word से यादर कहेंगे abnormal by normal तो इसलिए यहाँ से जो आप ध्यान से देखो abnormal किसके बराव हो जागा I into normal तो हम क्या करेंगे sum में आपको normal जो quality property होंगे वो बता करकर करके abnormal निकारना होगा तो सिर्फ क्या करना उसको I से multiply कर देना है और इस I का नाम है want of factor इसको कैसे calculate करेंगे इसके बारे में बात करेंगे तो यह बात clear हो गई होगी right अब हम बात करते हैं कि इन तोनों का calculation कैसे करेंगे now conceptual trick तो right elevation in boiling point तो delta tb से define क्ये थे यह हो जागा I want of factor into kb एक constant है into morality और delta tb क्या था tb minus t not b यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात है t not b तो fix हो गया right that is boiling point of pure solvent यह fix हो गया तो हम मैं कह सकता हूँ अगर delta tb की value increase होगी तो यह तब ही हो सकता है जब tb increase हो क्योंकि यह तो fix है यह बरेगा तब ही delta tb increase होगी तो एक point तो यह है right और यह कब बर सकता है ध्यान से देखो delta tb कब बर सकता है चुकि kb एक particular solvent के लिए fix हो जाएगा constant है I और M पे depend करेगा तो जब i into m की value increase होगी अगर molality को भी same कर दिया question में तो फिर जिसका i ज़ादा होगा उसका delta tb ज़ादा होगा that means boiling point of solution बरेगा इस type से तो यह very very important है इस पर बेस कई बार question पूछे जाते है यहाँ पे जो kb है वो solvent का constant है water के case में आपको याद रखना है 0.52 Kelvin kg per mole unit हो गया calculation को easy करने के लिए 0.5 ले सकते हम या half ले सकते हैं यह kb into m अगर मैं करता तो यह delta tb is equal to kb into m तो यह normal qualitative property होता और i से multiply कर दिया तो भी बताया था यह abnormal में आ जाएंगे तो यहाँ तक clear होना चीए यहाँ पे kb निकालने के और एक तरीके हैं शरिफ यह formula धियान में रखना है इसके base कोई problem नहीं पूछा जाएगा just variation वाले पूछे जा सकते हैं जैसे kb is directive proportional to धियान से देखो तो जो boiling point pure solvent का है उसके square के directory proportional है molecular mass of solvent के directory proportional है और जो enthalpy of vaporization है उसके inversely है यहाँ पे जो kb है उसके different name हो सकते हैं उसको molar elevation constant बोलते हैं या फिर ebilioscopic constant भी बोलते हैं ध्यान रहे यह जो delta tb है वह हमारा colligative property है और वो molecular mass of solute के inversely होगा कैसे क्योंकि molality है molality क्या होता है moles of solute और moles कैसे निकालेंगे given weight by molecular weight molecular weight नीचे आगा इसलिए तो कहीं पर colligative property increase हो रही है तो हम ऐसा भी हो सकते हैं कि जो solute का molar mass है वो कम होगा तो यह एक part होगी आपका that is elevation in boiling point जब water में या किसी solvent में कोई भी solute add करोगे तो boiling point increase हो जाएगा we know freezing point decrease हो जाएगे इसलिए नाम आया depression in freezing point सब कुछ same रहेगा बेटा इसलिए हमने इसको यहाँ पर किया delta tf i into kf into m तो देखो i same ही है m same है kb की जगा kf b for boiling और f for freezing है यहाँ पर यह कैसे defined होता चुकि depression हो गया है तो pure में से minus करना परेगा solution का t not f minus tf इसलिए यहाँ पर ध्यान देना अगर delta tf increase हो रहा है अगर यह increase हो रहा है तो यह कब हो सकता ध्यान से देखो यह तो आपका fix हो गया तो इसमें तो कोई change नहीं होगा और चुकि minus है तो यह जब कम होगा तब ही यह difference बरेगा इसलिए delta tf तब increase होगे 1.86 होता है जिसको calculation को easy करने के लिए प्रॉक्स 9x5 या 2 भी ले सकते है depending option कैसे है तो यह ध्यान रखना other solvent का आपको given होगा water की किसमें ध्यान रखना कभी-कभी water कभी दे देता है again same kf सब कुछ यही रहेगा और t0b की जगा t0f हो जाएंगे यह same रहेंगे यह thousand same शरिफ यहाँ पर vaporization balling था तो यहाँ पर fusion आ जाएगा बाकी सब कुछ same रहेंगे name इसके molar freezing या depression constant बोल सकते हैं या इसी को बोलते हैं cryoscopic constant ध्यान रहे इसको ebilioscopic इससे भी आपको पहचनवा सकते है कि यह elevation in balling point वाला है और इसको cryoscopic constant यह ध्यान रखना है again colligative property जो भी है वो molecular mass of solute के inversally चलेंगे तो यह point आपको ध्यान रखना है now यह जो जतना I हमने multiply किया abnormal वाला जिसको want of factor बोलते हैं तो I क्या होता है 1 plus N minus 1 into alpha इससे निकाल सकते हैं यह formula कब लगाना जब dissociation हो और 99% question में dissociation ही होता है जहां पर N क्या है number of ions या particle water में उस solute को add करोगे तो वो कितने ions में बिरेक हो रहा है तो वो N है alpha degree of dissociation है अगर association हो रहा होगा तो फिर यह formula लगाएंगे 1 plus 1 by N minus 1 into alpha again N के कितने molecule associate हो रहे हैं हो जाते हैं तो यहां पर N की जगा 2 put करना परेगा जैसे यहां पर अगर NACL हो तो N plus C L minus में पर रहांगे आयन दो होगे तो इनकी जगा 2 K2SO4 हो तो 2 potassium 1 sulfate है तो इनकी जगा 3 तो यह number of ions है रही बात alpha की तो यूरिया हो glucose हो फरक्टोज हो सुक्रोज हो जितने भी sugar है और यूरिया उसका I fix है 1 है ओके डैट मिस alpha 0 है दूसरे case में alpha salt का या strong acid या strong base का 1 होगा unless question में कुछ mention करें आपको मानना है कि इसका 1 हो जाएगा alpha राइट जान रहे alpha 1 होगा और weak acid या weak base या जो भी weak salt होगे तो उसका alpha either given होगा या आपको बोला जागा find out करने को तो आप यहाँ से find out कर सकतो तो अगर I 1 कहीं पे ले रहो तो वो normal हो गया और अगर I 1 नहीं है तो abnormal होगा इसलिए हमने I लगा दिया सम्में हम उसके according जाएंगे तो ये point एकदम clear होना चीए यूडिया, गुलुकोज, फरक्टोर, सुक्रोज जितना भी है सबका I 1 पूट कर देना है that means alpha 0 हो जागा strong acid, strong base salt का जब तक question में कुछ mention नहीं करें alpha 1 हो जाएगा alpha 1 होगा अर्ध्यान रहे तो इसलिए I N के बराबर ही हो जाएगा और अगर weak acid weak base होंगे तो उनका आपको I निकानने के लिए alpha given होगा या फिर पूछा जाएगा I दे करके तो ये है पूड़ा आपको एक clear अब हम application की बात करेंगे question number 1 में which will show और इस तरीके से 4 option given होगा 0.1 molar NaCl है 0.3 molar glycine है 0.2 molar aluminium sulfate है 0.1 molar K4 FECN6 है और ये different question हो सकते हैं इसलिए मैंने पूरे type को यहाँ पे cover किया है largest freezing point depression तो यहाँ पे ध्यान देना है freezing point depression पूरा लिख दिया मतलब आपसे delta TF की बात कर रहा और ये directive portion किसका होगा I और M की I और M क्यूंद ले रहे हैं क्योंकि सबका molarity different है और I तो आपको ले नहीं है तो यहाँ पे ध्यान से देखो पहले वाले में कितना हो जाएगा point one into two क्योंकि NaCl है दो ions मिलेंगे और strong electrolyte है glycine जितने भी organic solvent है उनका one लोग है तो ये शिरिफ point three into one रहेगा इसका अप लेंगे तो point two into two aluminum और three sulfate तो five करना पढ़ेगा और इसका point one into ध्यान दे ये चार potassium और ये पूरा as a hole break होता है coordination compound है तो चार और one five हो गए तो ये ही हो जागी तो largest किसका होगा जिसका सबसे ज़्यादा होगा I into M I into M सबस्यादा किसका देखो ये point two आ गया by the way एक बढ़ लिख लो ये point three हो गया आपका ये one हो गया आपका और ये point five हो गया तो सबस्यादा किसका हो रहा है C का तो इसका option क्या हो जाएगा C largest freezing point तो यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं largest freezing point किसका होगा जिसका I into M कम होगा तो सबसे कम किसका देहान से देखो तो A का है क्यों? क्योंकि delta Tf जो वो defined होगा था T not F minus Tf तो ये तो fix था ये जतना कम होगा delta Tf उतना ज़्यादा होगा इसलिए largest freezing point होने के लिए ये ज़्यादा होने के लिए क्या होना ज़्यादा Tf को कम होना परेगा तो इसलिए inversely चलेंगे तो ये वाला आएगा अगर highest boiling point वहें पर पूछा जा या largest boiling point तो वो directly थे इसलिए I into M सबसे ज़्यादा होना ज़्यादा तो वो किसका है again option C हो जाएंगे lowest freezing point freezing point कम किसका होगा जिसका I into M सबसे आदा होगा तो इसका भी option क्या हो जाएगा फिर C ध्यान देना freezing point inversely चलते हैं और lowest boiling point पूछा है तो I into M कम वाला I into M सबसे कम किसम है तो वो हो जाएगा option A largest elevation boiling point ये again पूरा पूछ दिया वैसे भी directly होते हैं तो largest किसका हो जाएगा C या फिर आपको order भी पूछा जा सकता है तो बस ये ध्यान रखना है जो अभी आपको समझाया है तो जो important point है वो ये ध्यान देना है जो delta Tf है या फिर delta Tb है वो डिक्टिव पॉशनल टो I into M है बस जो Tf है वो inversely है I into M के जबकि आपका जो Tb है वो directly है I into M के तो ये point आपको ध्यान में रखना है इसलिए question को carefully read करना है कि वो depression in पूछ रहा है या सिरिफ normal freezing point या balling point पूछ रहा है इस पे बहुत सारे problem पूछे गया और पूछे जाते हैं और correct order क्या होगा कौन जादा होगा कौन काम होगा तो इसलिए हमने सबको एक जगा संधाने की कोशिश किये दूसरा इस type के question if degree of decision of weak monobasic acid is given to you point 3 then observed freezing point will be percentage higher than the expected या theoretical तो यहाँ पे ध्यान देना DOD आपको given है that means alpha आपको given है point 3 weak monobasic acid है तो monobasic मतलब एक ही h plus दे पाएंगे वो तो यह कैसे पर रिखोंगे h plus और a minus में तो n की value यहाँ पे कितना होगा 2 हमारे लिए formula क्या था i is equal to 1 plus n minus 1 into alpha तो यहाँ से देखो 1 plus n होगा 2 minus 1 alpha होगा point 3 तो यहाँ गया 1.3 तो i 1.3 का होगा क्या होगा i क्या था point 3 ही ज्याद है मतब 30% तो answer कितना हो जाएगा 30% तो इस type के question आपको पूछे जा सकते हैं next question number 3 में lead storage battery content 38% by weight of h204 i given था tf freezing point बताना था kf given था और option है आपके पास तो ध्यान से देखो अगर हमें formula की बात करें तो delta tf is equal to i into kf into m delta tf में निकालना है i given था 2.67 kf भी given था 1.8 only thing is molality आपको बताया था आप molality कैसे निकालेंगे तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो 38% by weight इसका क्या मतलब है 38% weight by weight इसका मतलब क्या हो गया percent मतलब कि 100 gram अगर आपने solution का लिया तो उसमे 62 gram कौन हो जाएंगे solvent अब हमें molality small m निकालना है तो यह कैसे निकालते हैं तो 38 by 98 हेस्टेश ओफोर moles of solute by mass of solvent किसमें चाहिए गराम में तो 62 by 1000 अब इसको देखो approach calculation कैसे करेंगे 38 को 40 ले सकतो 98 को 100 ले सकतो divided by 62 को 60 और यह 1000 तो यह prox में आजागा यहाँ पे 6 कैसे द्यान से देखो 10 से 10 cancel यह 0 से 10 cancel यह भी 0 से 10 cancel 40 by 60 तो 6.6 something आएगा मैं 6 लेके चल रहा हूँ अब यहाँ पे आपको molality put कर देना तो द्यान से देखो into यह 6.something है यह prox में 6 ले रहा हूँ द्यान से देखो तो यह 2.5 और इसको 2 ले सकते हैं यह 2.5 और यह 2 तो यह कितना हो गया 5 और यह 6 तो यह 30 आगया तो यह prox में 30 हो गए तो आप delta tf क्या होता आपको यह भी मालूम है t not f that is 273 minus tf is equal to कितना है 30 तो इधर लाओ गए तो tf कितना जाएगा एप्रॉक्स में 243 तो option कुन हो जाएंगे a तो देखो कैसे मैं calculation को minimize क्या हूँ इस बात को ध्यान में रखना ऐसे आपको करना पड़ेगा question number 4 में delta tb 4 kelvin है अगर molality 1.5 है delta tf 4 kelvin है molality 4.5 है यह what problem था मैंने just given अब वो लिखा है ratio of kb by kf निकाना है glucose solution है तो glucose solution बोलते ही i कितना हो गया 1 तो अगर मैं delta tb लिखूं तो वो क्या हो जाएगा i 1 हो जाएगा by the way kb into m that is nothing but kb into m क्योंकि i 1 हो गया delta tf अगर मैं लिखूं तो यह i into kf into m होता i इसका भी 1 तो यह हो जाता kf into m हमें ratio निकानना है kb by kf का तो दोनों को divide कर दो तो delta tb by delta tf क्या हो जाएगा kb by kf और उसकी morality m right divided by इसको मैं m dash कर देता हूं ताकि आपको clear रहे तो यह ध्यान से देखो यह दोनो 4-4 था तो यह 1 हो गया यह kb by kf और यह m जो था आपका वो ध्यान से देखो तो 1.5 था और यह 4.5 इनका ratio चाहिए तो इधर जाएंगे तो इसलिए kb by kf केतना हो जाएगा 4.5 by 1.5 that is 3 तो इस टाप के integer टाप में पूछे गये very simple है तो मेरे कहने का क्या मतलब है कि दियान से देखो delta t which equal to i into kb into m यही है बेटा formula तो बस यही है अब इसमें सारी value दे करके कोई यह कंणोन क्या जा सकता ज़रूर नहीं कि हलवार delta tb पूछा जाए आपको delta tb kb m दे करके i पूछा जा सकता है या फिर i kb दे करके m पूछा जा सकता and so on different way हो सकते हैं but formula बार-बार यही लगेगा next question number 5 में boiling point of 2 solvent x and y having same molecular weight दियान दे molecular weight same है r in the ratio 2 is to 1 enthalpy of vaporization 1 is to 2 ratio में तो boiling point elevation constant x और y का कैसे related होगा तो you know जो formula था हमारे पास kb is equal to kya था r t not b का x square molecular mass of solvent right divided by thousand into delta h vaporization यह question उसी से related है तो r के बारे में तो cancel ही हो जाएगा solvent का molecular weight same है तो cancel हो जाएगे thousand cancel हो जाएगे तो यह t not b के square के डारेक्टरी है और enthalpy of vaporization के inversely है तो इसलिए kb of अगर x लिखूं तो वो ध्यान से देखो 2 का square क्या हो जाएगा 4 और delta h vaporization 1 है तो यह 1 हो जाएगे और kb divided by kb of y लिखें तो right वो क्या हो जाएगा तो 1 का square तो 1 ही हो जाएगा और वो 2 ऊपर चले जाएगे तो कितना हो जाएगा 8 तो इस step से पूछा जा सकता है तो m की value यहाँ पर केतना हो जाएगा 8 times of y तो इस step से पूछा हो सकता है question number 6 में boiling point of 2% equation of non-volatile solute a is equal to boiling point of 8% non-volatile solute b तो relation क्या होगा तो इस step से पूछा हो सकता है तो यहाँ पर ध्यान देना है कि हमें boiling point की बात हो रहा है delta tb क्या था i into kb into m 1 हो जाएगा kb same solvent होंगे तो same हो जाएगा शिरिफ m पर depend करेगा अब हमें molality निकालना यह 2% बताया नहीं कि यह percentage by weight है या volume है तो ऐसे condition में हमें जो चाहिए उसके according चुक्कि हमें molality चाहिए तो हम इसको मानेंगे कि यह जो 2% है वो by weight है that means क्या हो गया कि 2 gram solute का है तो 98 gram कौन हो जाएगे solvent तो यह दोनों चीज equal कब हो सकती है जब यह 2 by molecular mass of A तो यह moles by वो 98 by 1000 दोनों में same ही रहेगा by the way cancel हो जाएगा should be equal to वहाँ 8 by MB और यह तो same ही रहेंगे 98 by 1000 तो यह cancel हो जाएगे अब ज़्यादा sol करने की जो तो नहीं है द्यान से देखो इसका 2 gram इसके 8 gram से equal है इसका मतलब इसके molecular weight को ज़्यादा होना पड़ेगा ज़्यादा से divide करेंगे तो यह कम होगा क्योंकि इसका कम ही इसके ज़्यादा से equal हो रहे यह परियास आपको पसंद आया होगा इसमें बेटा हमने depression in freezing point and elevation in balling point का रहे में detailed discussion कर लिया है इससे बाहर कोई problem नहीं आ सकता आप सारे problem को कर सकतो एक बात का ध्यान रखना कि dilute solution के लिए जो molarity होता है वही a prox molarity होता है next colligative property that is osmotic pressure के बारे में and जो tricks and concept दोंगा उससे आप इस पे बेश दाने वाले किसी भी problem को बहुत कम calculation करके और बहुत easy way में कर लोगे तो ध्यान रहे कि osmotic pressure जो है यह एक colligative property है सिर्फ pressure is not a colligative property pressure के आगे osmotic word लगाना पड़ेगा osmotic pressure is a colligative property that means यह स्रीफ और स्रीफ number of solute particle पर डिपेंड करेगा तो देखो इसका formula बहुत easy है PV is equal to nRT यह सभी लोग जानते है ideal gas equation से PV को मैंने इधर ले आया तो nyVRT moles Y volume क्या हो गया concentration यह उसी को बोल सकते हैं molarity तो P is equal to CRT या P is equal to nRT यह हो जाएगा formula इसका यहाँ पे जो P है pressure उसको ही represent करते है pi से right pi is nothing but osmotic pressure वो same ही बात है representation अलग है तो pi is equal to या P is equal to CRT याद रखने के लिए you know pi क्या होता है 22 CRT 22 करेट का सोना होता है इस तरीके सा आप connect कर सकते हैं pi is equal to CRT तो यह तो हो गया normal colligative property जहाँ पे R की जो value आपको लेना वो 0.08 जिसको calculation को easy करने के लिए 1 by 12 ले सकते हैं क्यों क्योंकि हमारा pressure किसमे होगा ATM में और volume लीटर में क्योंकि concentration की बात है इसलिए R की value fix हो गया temperature always Kelvin में I have a normal colligative property में क्या करना है तो आपको बता रखाँ सिर्फ want of factor I से multiply कर देना तो pi is equal to ICRT हो जागा जहाँ I कैसे निकलते है 1 plus N minus 1 into alpha N क्या है कि कितने part में वो given solute dissociate हो है number of ions हो जाएंगे alpha degree of dissociation इसके बारे में भी आपको बता रखाँ कि urea या जतने भी sugar है like glucose, fructose, sucrose उन सब का I 1 हो जाएगा fix है that means alpha 0 हो जाएंगे जितने भी strong acid strong base salt है उसका I जो है वो number of ions के बराबर हो जाएगा that means alpha 1 हो जाएगा unless की question में कुछ mention हो और weak वाले acid या weak base या weak electrolyte का alpha आपको दे देगा तो I निकल लेंगे या I given होगा तो alpha निकल लेंगे vice versa question दिया जा सकता है यहीं से एक और point आप देख सकते हो कि अगर temperature मैंने fix कर दिया तो temperature भी constant R already a constant है तो उस case में जो osmotic pressure होगा वो शिरिफ want of factor into concentration के directive portion होगा that means I into C का value जतना ज्यादा होगा osmotic pressure उतना ज्यादा होगा और molecular mass of solute के inversely होगा in fact सारी colligative property molecular mass of solute के inversely related है right तो यह एक part होगे जो आपको clear होना चाहिए दूसरा question में word क्या use करता है एक word use करता isotonic इसका क्या मतलब very simple जब आपके पास 2 solution हो यहाँ पे जैसे S1 और S2 और अगर इन दोनों का osmotic pressure सेम है इस solution इस solution का तो बोलेंगे isotonic इसलिए pi 1 is equal to pi 2 लगाना है और अगर इसी में अगर temperature दोनों का सेम हो गया तो देख सकतो RT cancel हो जाएंगे तो फिर I1 C1 is equal to I2 C2 लगा सकते हैं अगर IV सेम हो गया तो फिर हम क्या कह सकते हैं C1 is equal to C2 तो यह बहुत सारे problem है ऐसा करने का आपको मिलेगा similarly अगर मान लेता हूं कि solution 1 का pressure ज़्यादा है 2 से तो 1 वाले को बोलेंगे hypertonic और 2 वाले को बोलेंगे hypotonic hypo मतलब ही होता less और hyper मतलब होता more you already know तो यह है osmotic pressure के बारे में अब हम इस पर बेस problem की बात करते है question number 1 में 12 gram non electrolyte मतलब I इसका कितना हो गया 1 right dissolve in 1000 level मतलब 1 liter ही हो गया water exact same pressure osmotic pressure से में 0.05 molar glucose है तो इसका भी I आपका कितना हो गया 1 right at same temperature temperature भी fix कर दिया empirical formula आपको given है molecular mass तो osmotic pressure का जो सबसे जादा use होता है वो molecular mass of unknown solute का निकालने में होता है तो यहाँ पे दियान से देख सकतो same pressure है that means pi 1 is equal to pi 2 लगा सकतो I1 C1 RT is equal to I2 C2 RT कर सकते हैं चुकि दियान से देखो same temperature TT cancels RR दोनों में cancel हो जाएंगे non electrolyte इसका भी I1 glucose का भी तो यह भी same हो जाएंगे तो सिर्फ C1 is equal to C2 C1 कैसे निकालेंगे 12 gram by molar mass right यहाँ पे molar mass है और divided by 1000 ml है मतलब 1 liter ही हो गया तो यह हो गया concentration is equal to इधर कितना 0.05 तो molar mass यहाँ से कितना आ गया 12 by 0.05 इसका यह decimal अटाओगा तो उपर में 100 तो यह आपका 20 से तो यह कितना आ जाओगा 240 तो answer will be 240 तो इस tap से integer tap में question पूछे गया है question number 2 में अगर आप ध्यान से देखो तो आप से क्या पूछा जा रहा है कि एतना molar K2SO4 solution is isotonic that means same asmotic pressure with एतना molar glucose solution percentage degree of decision K2SO4 का बताना है तो again isotonic है same way concept लगाएंगे तो ध्यान रहे इसका जो I1 होगा वो आपको लेना परेगा right C1 0.004 right isotonic है temperature की बात नहीं किया तो मतलब दुनों का temperature same लेना है तो RT RT cancel हो जाएंगे is equal to glucose तो उसका I1 हो जाएगा और यह 0.01 तो यहां से आप देहां से देख सकतो I1 कितना हो जाएगा इसका 8 आओगे तो यह 1000 रहेंगे और इसका 100 20-0 से 20 cancel 10 by 4 तो कितना जाएगा 2.5 I की value क्या था 1 पलस N-1 इंटू अलफा तो I आपको 2.5 है 1 पलस N कितना हो जाएगा K2SO4 कैसे भी रेखोंगे 2 potassium और 1 sulfate टोटल यहां से N कितना minimal ions 3 तो 3-1 कितना हो जाएगा 2 अलफा तो यहां से अलफा निकालोगे तो कितना जाएगा यह देखो 1.5 by 2 that is 0.75 percentage में बात करेंगे तो 75% तो integer tap में यह 75 answer आजागा तो इस तरीके से पूछा जाता है Question number 3 इस टाप के बहुत सारे question मिलेंगे different आपको पूछने का तरीका होगा concept same रहेगा जैसे यहां पे number of pair बताना which is isotonic तो again isotonic मतलब same osmotic pressure I into C को equal करना है तो पहले बाले में I into C अगर करेंगे तो I NACL का दो हो जागा 1 sodium, 1 chloride क्योंकि strong electrolyte है तो 2 into 1 तो इसका कितना हो जाएगा 2 और इधर में और ready यह 2 urea का बोल दिया 1 इलेना आए तो यह भी 2 तो right तो same हो जाएगा इसका 1.5 into 2 right क्योंकि 1 potassium, 1 chlorine है तो 1.5 into 2 यह भी कितना हो जाएगा 3 तो definitely यह भी हो जाएगे फिर 1.5 into यह कितना हो जाएगा दियान से देखो AL1 3 CL मिलेंगे total 4 तो 4 into 1.5 तो यह कितना हो जाएगा 6 और यहां से दियान से देखो तो यह 2 or 1 3 आएगे 3 into 2 तो यह भी 6 तो यह भी हो जाएगा यहां पर दियान से देखो 2.5 KCL है तो यह 5 हो जाएगे और यह दियान रहे 2 aluminum 3 sulfate तो यह 5 into 1 तो यह भी 5 हो जाएगे तो option यहां पर 4 को 4 का isotonic होंगे क्यों कि इस सबका IC same है जब तक temperature ना दे आपको equal मानके चननना है और चुक्कि strong electrolyte है यह KCIR तो इसलिए इनका alpha नहीं given है तो 1 माल लेंगे glucose, urea आपको बता रखाऊ 1 होते हैं उसका है राइट इस type से again question number 4 same type के question molar mass ने करने का 2.5 gram solute का 250 ml में dissolve क्या गया osmotic pressure pascal में है तो molar mass यहाँ पर बस unit का ध्यान रखना है राइट बाकी कुछ नहीं है चुकि solute के बारे में कुछ नहीं बोला है तो हम मानेंगे non-electrolite है I1 लेंगे यहाँ पर solute के बारे में बताया नहीं तो pi osmotic pressure क्या हो गया c into r into t pi यहाँ पर ध्यान से देखो pascal है लेकिन हमें किसमें ले जाना परेगा ATM में right you know जतना ATM होता है approximately approximately उतना ही आपका बार हो जाएगा और यह 10 की पर 5 pascal होते हैं तो इसलिए मैं क्या करूंगा 400 को डिवाइट कर दूँगा किस से 10 की पर 5 से तो इतना बार आ गया या इतना ATM आ गया concentration तो 2.5 gram है by molar mass नहीं मालूम volume 250 ml में है तो उपर में चला जाएगा तो 1000 यह concentration हो गया r की value 1 by 12 temperature जो है वो इसमें given था at what temperature temperature आपका 27 degree Celsius में तब 300 Kelvin ले लो तो 300 Kelvin पर निकालना था यह ओके तो अब यहां से निकाल सकते हैं तो दियान से देखो कैसे करेंगे calculation यह 250 से 4 times में जाएगे यह 2 0 से यह 2 0 आपका cancel हो जाएगा right तो अब दियान से देखो तो इधर यह 2.5 into 4 केतना हो गया 10 और यह इधर 3 है right तो यह 4 से आपका यह 4 भी by the way cancel हो जाएगे तो सिरिफ और सिरिफ क्या बचेगा दियान से देखो 2.5 into 3 right into 10 की पावर 5 इधर में और नीचे में यह 12 बचेंगे जिसको आप calculate करोगे तो 62250 आजाएगे तो कभी-कभी एतना बड़ा नंबर आ जाता है तो बच्चें कंफे जाते हैं कि यह answer होगा की नहीं integer type में हो सकता बेटा बस आपका procedure और unit सही होना चाहिए question number 5 में which is having high osmotic pressure इस type के बहुत सारे question आएगे तो ध्यान से देखो यहाँ पे आपको I into C लेना तो आपको C given है I कैसे लेंगे देखो यह जब भी square bracket हो तो यह पूरा एक unit break होगा और 4 potation है तो पहले वाले के लिए 0.5 into 4 और 1 5 हो जाएगा B वाले के लिए यह 1 molar है 1 और यह 2 2 ammonium के और 1 sulfate के तो 3 हो जाएगे C वाले के लिए 0.1 है into 2 potation 1 sulfate तो 3 हो जाएगे D वाले के लिए 0.5 2 ammonium 3 sulfate तो 5 हो जाएगे तो यह कितना आगे आपका 2.5 यह आपका आगे 3 यह आगे आपका 0.3 और यह भी आगे आपका 2.5 तो highest आप से पूछा है तो option को न जाएंगे B क्योंकि उसका सबस्यादा आ रहा है क्योंकि जो Cosmotic pressure FI वो डिएक्टिव पूछल 2 I into C है कभी-कभी इसी में order ही पूछ सकता है यह lowest ही पूछ सकता है इस टाप से आपको पूछा जा सकता है Question number 6 में इस टाप से भी question पूछी जाते है केक solution पेपेर क्या गया है 0.6 gram urea dissolve करके 1.8 gram glucose 100 ml of water में 27 पर osmotic pressure बताना है तो ध्यान से देखो ऐसे question को कैसे करना है 0.6 gram urea है तो 0.6 by 60 तो यह 0.01 moles हो जाएंगे आपके right कैसे क्योंकि इसका अटाओगे तो यह 10 हो जाएगा 6 से 6 cancel 1 by 100 0.01 moles वैसी 1.8 by 180 तो यह भी आपका 0.01 हैगा चुकि दोनों urea glucose का I1 होता है pi is equal to I1 होगे तो CRT तो इस case में दोनों का add करना परेगा तो C1 RT पलस C2 RT by the way C भी दोनों का same है RT RT अगर आप पॉमन लोगे तो क्या जागा C1 पलस C2 तो that means osmotic pressure जो हो easily हम add कर सकते हैं यह कहने का मतलग है तो ध्यान रहे यह moles से हमें concentration लेना है तो volume 100 ml है उसको divide करेंगे तो इसका concentration अगर निकालोंगा तो 0.01 by 100 by 1000 तो 1000 उपर चला जाएगा राइट 20 से 20 cancel तो यह कितना जाएगा 0.1 तो यह भी 0.1 हो जाएगा तो 0.1 0.1 कितना हो जाएगा 0.2 R के value 1 by 12 temperature आपको लेना है 300 अब यहाँ पे calculation बच्चे time लगाते हैं 12 से काटो कर 12 to the 24 12 to the 60 तो देख लो 25 to the 50 मतलब 5 के आसपास आएगा 5 के आसपास कोन है यह option C बाकी नहीं हो सकते तो इस तरीके से आपको करना है बहुत कम calculation करके now types of solution तो solution दो type क्यों होंगे एक को बोलेंगे ideal और एक को बोलेंगे non-ideal तो इन दोनों में difference आपको clear होना चाहिए इस पे based theoretical question ही आते हैं बस तो ideal मतलब वैसे solution जो follow करेंगे rods लोगो हर एक concentration पे and हर एक temperature पे right जबकि यह नहीं follow करेंगे सारे concentration and temperature पे right किसी एक को याद रखो दूसरा उसका reverse हो जाएगा delta v mixing यहां पे 0 होगा that means जब solute and solvent को mix करेंगे तो मालो अपने solute का 2 ml लिया और solvent का suppose को लो 10 ml लिया तो total 12 ml हो गया तो delta v mix 0 रहेगा right ना तो 12 से ज़ाद आएगा ना 12 से कम वैसे delta h ना तो energy release होगी ना ही gain होगी इसलिए यह ideal कराता है जबकि ऐसा exactly real life में ऐसा नहीं होगा तो यह 0 होगे यह सब राइट यह यहाँ पे 0 नहीं होगा आइदर कम होगा यह ज़ादा होगा यह delta v mix मतलब समझ गए right कि solute और solvent का जेतना volume लिया दोनों को add करोगे तो वो exactly उसी के बरावर आ रहा है तो इसलिए delta v mix आपका 0 होगा यहाँ पे यहाँ पे नहीं होगा interaction होने को जैसे आइदर उससे कम हो जाएंगे या उससे ज़ादा हो जाएंगे similarly जो absorb pressure होगा जो experimental है और जो calculate करोगे rod slow से उन दोनों का difference एगन 0 होगा यहाँ पे 0 नहीं होंगे तो आप कैसे पैचाना होगे कि given solution ideal है जब solute, solute में and solvent, solvent में जो interaction है वो exactly solute, solvent के interaction के बरावर हो जाए force of attraction same हो जाए इसलिए यह ऐसा possible नहीं इसलिए यह ideal की बात हो रही है और कैसे पैचान सकते है जब identical in size हो यह भी very rare chance है right, polarity almost same होना चाहिए तब ही ideal solution फॉर्म होंगे example आपको ध्यान भी रखना है जैसे alcohol, methanol, ethanol just next series वाला right, CS2 का difference हो यह CS3 का जैसे यहाँ पे benzene, toluene तो यह सब just उसके homologous series वाले हैं तो उसी में होगा just next वाले, right तो यह सब आपका क्या form करेगा ideal solution delta G mixing, gas free energy और entropy mixing तो यह negative होगा, यह positive होगा यह difference नहीं है, ध्यान दे यह दोनों में same बात रहती है चाहे वो ideal हो या non-ideal उसके लिए यह point कई बार पुछा जाता है चाहे वो ideal solution हो या non-ideal solution delta G always negative होगा delta S always positive होगा नहीं होता है, दोनों में same है, difference नहीं है बाकी चीज़ें difference है अब हम बात करेंगे कि non-ideal solution में भी एक positive deviation वाले होते हैं एक negative deviation वाले, तो उसको कैसे याद रखेंगे, उसके बारे हम बात करते हैं non-ideal solution या real solution दो टाइब के होते हैं एक को बोलते हैं positive deviation वाले और एक को बोलते हैं negative deviation वाले तो यह name से ही के लिए रहा है positive deviation का मतलब हुआ कि जो आपका experimental pressure है right, experiment से जो आया वो theoretical pressure से ज़ादा है theoretical in the sense जो raw law के कार्डिंग calculate करते हैं तो calculated वाला जो vapor pressure है solution का, वो कम पर जाएगा observe मतलब experimental से इसलिए आप कहा सकते हो कि delta V mixing greater than 0 होगा positive से positive ध्यान रखना delta V positive होँगे greater than 0 मतलब positive होगा यहाँ पर कहने क्या मतलब है कि solute और solvent का जो volume mix करेंगे मालो 10 ml और 50 ml mix करेंगे तो total केतना होगा 60 ml तो 60 से ज़ादा हो जाएगा volume 61 हो जाएगा 62 हो जाएगा एट सेक्टरा तो delta V mixing greater होगे delta H mixing भी positive से positive ध्यान रखो greater delta H अगर greater than 0 मतलब कैसा reaction है इंडो थर्मिक reaction है इंडो थर्मिक reaction है तो यहाँ से भी आप पैचान सकते हो कि कौन positive deviation show करेगा कौन नहीं show करेगा इसमें क्या होगा जो solvent-solvent के interaction होगे solute-solute के भी जो interaction होगा या force of attraction यह दोनों ज्यादा stronger होगे solute-solvent से इसलिए आप कैसे पैचानेंगे कि कोई given solution positive deviation show करेगा तो polar molecule में कोई non-polar molecule dissolve जैसे water में benzene, toluene तो water polar होगया benzene, toluene, non-polar होगया तो यह positive deviation को करेंगे क्योंकि इन दोनों में कोई interaction आएगा ने तो आपको जवरदस्ती करना परेगा मतलब heat देना परेगा समझ के बात वैसे ही water में alcohol यह भी बहुत जादा polar है यह very less polar है तो इस type वाले भी चल जाएंगे या alcohol में benzene, या toluene तो यह सारे के सारे example आपको ध्यान रखना है और कैसे तो वो समझा दिया है और एतना तो कम से कम ध्यान रखना है क्योंकि 99% यही पूछे जाते है चुकि positive deviation है तो उसका क्या मतलब है graphical कि जो भी graph बनेगा वो आपका theoretical है उससे ज्यादा value होगी तो उसके ऊपर बनाना है जैसे अगर माल लो यह तो इसके ऊपर यहाँ पर graph बनेगा यह सिरिफ अगर एक ही बात करें तो यह B का है तो इसके ऊपर ही graph बनाना आपको तो यह सब जो है वो आपके positive deviation वाले है और वैसे यह solution का vapor pressure होगा तो इसके ऊपर आप graph बनाएंगे तो यह सब कौन से होगे positive deviation positive मतलग जो आपका theoretical graph है उससे ऊपर graph बनेगा very simple चुकि वी नो vapor pressure जतना ज़्यादा होगा boiling point उतना कम होता है तो इसलिए चुकि यहाँ पर बनेगा vapor pressure ज़्यादा होगा तो boiling point कम इसलिए इसको बोलते है minimum boiling aziotrop और कभी-कभी वो positive deviation न बोल करके बोल सकता है minimum boiling aziotrop वाले कौन है तो बात वही है कहने का तरीका अलग है समझ के बात aziotrop का क्या मतलब हुआ कि आपका जो solvent that means liquid में जो mole fraction होगा किसी component का वही mole fraction किसम होना चाहिए gas में भी होना चाहिए तो ऐसे condition उसको बोलते है aziotrop वैसे ही negative deviation में आप सब कुछ क्या कर दाना negative that means जो absorb pressure होगा वो आपका कम हो जागा that means experimental कम हो जागा calculated that means जो आप roll-slaw से निकालतो उससे कम value आग इसलिए negative word यूज किये है delta V mixing negative हो जाएंगे strong acid डाल दिया HCl, HNO3, HBR कोई भी strong acid डाल दो तो exothermic reaction होगा तो यह सब के सब आपके negative deviation वाले है एक और example धियां रखना chloroform in acetone right chloroform का यह जो hydrogen है वो 3 chlorine के minus i effect होने का से बहुत ज़्यादा आपका positively charge gain कर लेता है ज़्यादा ही हो जाता और oxygen पे negative है तो इसमें interaction बहुत ज़्याद हो जाएंगे तो यहाँ पे देख सकतो जो solute solvent का interaction होगा वो greater होगा solute, solute और solvent, solvent से इसलिए AB का interaction यहाँ पे compete करेगा AA और BB के interaction से तो यह सारे point रटना नहीं बेटा negative में यह सारी चीज़े हैं और चुकि अब इसमें क्या होगा सारा graph आपका जो theoretical वाला उससे नीचे रहेगा जैसे इसमें इसके नीचे ऐसे रहने वाला है इसमें इसके नीचे ही रहने वाला है इसमें इसके नीचे रहने वाला है तो vapor pressure कम गया तो boiling point जादा हो जाएगा इसलिक्स को क्या बलेंगे, maximum boiling azotrop, तो कभी-कभी negative deviation न बोल करके, maximum boiling azotrop भी बोल सकता है, और यह आपको clear है, चाहे वो ideal हो या non-ideal हो, delta G always negative, delta S always positive, right, delta G always negative, delta S always positive होंगे, चाहे वो ideal हो, non-ideal हो, positive deviation हो, negative deviation हो, doesn't matter, इसलिए हमने उसको उपर ही लिखा है, right, तो I hope, मेरा यह पढ़ियास आपको पसंद आया होगा, इस पर base beta theoretical question आते हैं, जो कि इस से बाहर आप नहीं जा सकते, सारा चीज हमने समझा दिया, returning की कोशिस बिल्कुल भी नहीं करना, अब आप सारे PYQ को कर सकते हो, Hello everyone, कसका आए, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे, vapor pressure के बारे में, जो tricks and concept दूँगा, उससे आप इस पे base दाने वाले किसी भी problem को बहुत easily कर लोगे, and without calculation भी, तो सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में थोड़ा practically feel कराता हूँ, कि यह क्या चीज है, right, तो सबसे पहले अगर हम बात करें, तो देखो किसी भी solvent को, अगर एक close container में रखोगे, right, यह practically भी आप feel कर सकतो, तो some of the molecules जो उसके solvent के होंगे, वो vaporize होकर करके, यहाँ पे खाली a space में रहेंगे, right, तो उसी को बोलते है, P not a, that is pure vapor pressure of a, क्योंकि इसमें स्रीफ और स्रीफ solvent है और कुछ भी नहीं रखा है, चाहे एक लीटर लो, दस लीटर लो, fix है यह, P not a, right solvent का, इसलिए मैं इसको कैसे treat करता हूँ, it's like equilibrium constant, जैसे chemical equilibrium में equilibrium constant स्रीफ और स्रीफ temperature पे depend करता है, right, तो वैसा ही case है, वैसे ही, एक ऐसा solute जो volatile हो, उसको भी एक close container में रखोगे, तो खाली है space में उसके कुछ pressure होंगे, जिसको बोलेंगे P not b, चुकि यहाँ पर स्रीफ और स्रीफ solute है, इसलिए not लगा रहा हूँ मैं, तो P not b क्या है, pure vapor pressure of solute, right, again function of temperature होंगे, like के equilibrium constant की तरह भी इसको treat कर सकता हो, तो यह दोनों part पहले clear होना चाहिए, कि किसी container में स्रीफ solute या solvent अप लोगे, तो जो भी उसके उसे pressure होगा, वो not से लिखा जाएगा, that means pure होगा, अब हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों को mix कर दिये, mix कर दिये तो ध्यान से देखो, black color वाले मेरे solvent थे, red color वाले solute थे, पी ये लिखा तो vapor pressure A का हो गया, in solution में, that means यहाँ पे, यह वाला, क्योंकि यहाँ पे अब खाली space में कौन-कौन होंगे, A के भी कुछ vapor होंगे, और B के भी कुछ vapor होंगे, तो A का सिर्फ केतना होगा, तो उसको बोलेंगे vapor pressure off है, और चुकि non नहीं लगा सकते क्योंकि B भी है यहाँ पे, तो यह pure नहीं है, तो इसलिए solution की बात हो जागी, क्योंकि solute plus solvent है, वैसे P भी vapor pressure भी in solution हो जाएगा, अगर कहीं पे भी X, ध्यान रहे, अगर कहीं पे भी X से represent क्या जा रहा है, तो वो mole fraction है, बट किस में? Liquid phase में, यह ध्यान रखना, जैसे यहाँ पे X से लिखा X भी, तो mole fraction A और B का किस में? Liquid phase में, मतलब liquid में उसके most कितना है, divided by liquid में total moles, right? Solute and solvent का add कर देना है, तो यह ध्यान रहे, X से हम liquid के mole fraction को बताते हैं, जबकि Y जहाँ पे भी लिखा होगा, तो वो mole fraction किस में बताते हैं? Gas के, एकदम clear होना चाहिए, यह यहाँ पे, इसलिए हमने YA और Y भी ध्यान से देखो, इधर वाले में लिखा, that means Y A कैसे defined हो जागा? Moles of A gas में, gas में moles A का कितना है, divided by total moles, that means A और B का gas में कितना moles है, तो इसलिए ध्यान रहे, X से always liquid में बताते हैं, Y से always gas में बताते हैं, तो यह एक practical feeling की बात है, सारे notation आपको clear होना चाहिए, कि A से मैं solvent को ले रहा हूँ, B से solute को ले रहा हूँ, राइट, कि vapor preparation of solution यहाँ पर मैं discuss करूँ, तो condition क्या है कि solvent भी मेरा liquid है, और solute भी अगर liquid है, दोनो liquid है, राइट, तो solvent को A से represent क्या था, solute को B से physical state, दोनों का liquid, liquid हो गया, राइट, nature कैसा रहाँगा, दोनों volatile हम ले रहे हैं, अभी जो हम colligative property बात करेंगे, उसमें, solute को non-volatile कर देंगे, राइट, यह means, वो solid add करेंगे, तो अभी तो मैं दोनों को volatile ले रहा हूँ, तो बात कर रहे हैं, प्योर vapor pressure, P0 A, P0 B, जो भी बात किया, जब कुछ नहीं याट करोगे, तो, mole fraction अगर liquid phase में, तो उसके moles liquid में by total moles, और इसका X भी, तो उसके moles by total moles हो जाएंगे, और gas में बात करेंगे, तो Y A करना परेगा, तो यह सब भी जानते हैं, now, Rawls law, तो इसका क्या क्याना था, कि किसी भी solvent या solute का, जो vapor pressure होगा, किस में, solution में, वो directly portion होगा, उसके mole fraction के, right, तो यह कोई नया चीज़ नहीं का, obviously बात है, practically हम feel कर सकते हैं, कि pressure A का, that means, यहाँ पे, right, खाली है space में, उतना ही ज़्यादा होगा, जतना ज़्यादा यहाँ पे moles होगे, क्योंकि जतना ज़्यादा इसके number होगे, उतना ज़्यादा vaporize होने की tendency होगी, तो यह कोई नया चीज़ नहीं का, right, अब यह proportionality को हटाने के लिए, उसने एक constant add का, that is, P naught है, वही pure vapor pressure है, इसलिए मैंने बोला, इसको एक constant की तरह ट्रीट करो, इसको याद रखने की ज़्यादा नहीं है, यह आपको question में दे देगा, इसलिए pressure A का gas phase में कितना हो जाएगा, P naught है, एक constant जो दे दिया जाएगा, that is, pure vapor pressure है, into mole fraction A का liquid phase में, ध्यान रहे, liquid phase में, तो raw law को इसलिए मैं बोलता हूँ कि यह liquid में आपको relation दिया था, वैसे ही, P B क्या हो जाएगा, P naught B X B, चुकि total vapor pressure क्या हो जाएगे, P T या उसी को P या pressure of solution सब एक ही बात है, तो क्या हो जाएगे, दोनों के pressure को add कर देंगे, P A P B, तो क्या हो जाएगा, P naught A plus P naught B X B, तो यह very simple है, एक दूसरे हैं Dalton's law, तो इन्होंने gas में relation दिया, और इनके according, gas में कितना vapor pressure होगा, किसी का भी, वो directory portion किस के होगा, gas phase mole fraction के, बिल्कुल इसी type का था, यह Rawls ने liquid में बताया, liquid से relate किया, और Dalton's ने gas से relate किया, तो वही बात है, कि pressure A का gas phase में कितना होगा, इस बात पर depend करेगा, कि यहाँ पर gas phase में उसके कितने ज़्यादा moles है, obviously what is right, तो इसलिए उसको यह करेंगे तो, हटाएंगे तो, यहाँ पर उसने total pressure, proportionality constant के तोर पे लिया, तो इसलिए partial pressure of A is equal to mole fraction A का, लेकिन ध्यान रहे किस में gas phase में into total pressure, यह according to Dalton's है, और this is according to Rawls law, नाउ, ध्यान से देखो, तो यह जो PA, PA जो मैंने लिखा है यहाँ पे, तो यह जो उनों तो same ही बात है, क्योंकि gas phase में A का vapor pressure है, तो PA को मैं एक बार लिख सकता हूँ, P not A, X A, और एक बार लिख सकता हूँ, Y into PT, तो दोनों equal कर दूँगा, तो mole fraction A का gas phase में अगर निकलना हूँ, ध्यान दे, mole fraction A का gas phase में, तो pressure of A divided by total pressure हो जाएंगे, pressure of A क्या लिख सकते हैं, P not A, X A, total pressure क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखो, P not A, X A plus P not B, X B, तो यह सब formula रटनिंग जो होता हैं, बच्चे रटते हैं, आपको clear है, right, इसलिए question को carefully read करना है, कि वो जो mole fraction है, वो gas phase में पूछ रहा है, या फिर liquid phase में पूछ रहा है, तो यह आपको बिल्कुल clear होना चाहिए, और we already know कि mole fraction का sum always कितना होता है, 1 होता है, now graph की बात करते हैं, तो very simple है, you know, P A is equal to P not A, X A था, P B is equal to P not B, X B, तो अगर मैं compare करूँ, Y X इस पागर मैं इसको लेता हूँ, तो यह sum constant into mole fraction X, यहाँ पर यह हो गया, तो Y is equal to MX है right, तो इसलिए A के straight लेना होगा, passing from origin, तो यहाँ पर ध्यान देना है, कि मैं इधर से अगर start करूँ, तो यहाँ पर मैंने X A को 0 बोला है, तो दीरे दीरे mole fraction देका, यहाँ पर केतना हो गया 1, तो इस side में X A increase हो रहा है, इधर X B 0 है, यहाँ पर X B 1, मतलब इधर की तरफ B के mole fraction increase हो रहे हैं, इधर की तरफ A के, एक ही कर पर दोनों को लिया है, और Y X इस पर हमने क्या लिया है, vapor pressure को, तो द्यान से देखो, अगर मैं PA का draw करूँ, तो यहाँ पर X A 0 है, तो कोई pressure नहीं होगा, और धिरे धिरे यहाँ पर X A 1 है, मतलब pure हो गया, तो इसलिए यह क्या हो जाएगा, P naught A, वैसे ही अगर मैं PB की बात करूँ, तो यहाँ पर X B 0 है, तो 0 रहेगा, अगर मालो P naught B, ज़्यादा volatile होता, तो यह उपर होता, यह नीशी होता, only यह ही difference होते है, तो यह graph draw कर लिया, तो यह ध्यान दे, यह वाला जो graph है, वो PA का है, यह वाला जो graph है, वो PB का है, और यहाँ से यहाँ जब आप मिला दोगे, तो यह total pressure P का है, जो आप जानते ही हो, PT या P, या PS, P naught X A, plus P naught B, X B, चुकि दोनों के mole fraction का sum 1 होगा, तो इसको convert करके, हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसमें सिरी फर सिरी variable कौन है, एक ही है X B, इसमें सिरी फर सिरी variable कौन है, X A, तो इस type से भी दे सकते हैं, और इसमें भी इस problem कैसे आते हैं, लिख देगा, कि जो pressure P है, वो 2 पलस 3 X A है, तो just compare करना आपको, इसका मतलब P naught B 2 हो गया, P naught A मानस P naught B 3 हो गया, X A से compare करके, या फिर एक बार X A को 0 कर दो, तो X A 0 कर दिये, तो शिरिफ X B हो गया, मतलब यह जो P2 के बार हो गया, वो P naught B है, ऐसे भी कर सकते हैं, तो इस type के भी question आ सकते हैं, याद रखने के लिए, रफिशर ने simple सा trick दिया, ज्यान से देखो, A, B, A, B आ रहा है, तो A, B, A, B से याद रखेंगे, P naught A plus, P naught B minus P naught A into X B, कभी याद रखना होतो, और इसमें कैसा है, कि अगर B को पहले करोगे, तो B, A, B, A, procedure सेम रहेंगे, वैसा ही है, इस प्लस bracket के अंदर, माइनस रहेंगे, तो कैसे B, A, B, A, तो इस तरीके से याद रखने हैं, जिसके लिए रखी सर जाने जाते हैं, और बहुत important है बेटा, मैं यहीं से पता लगाया, कि ध्यान से देखो, मेरा जो भी answer आएगा, vapor pressure of solution का, वो P naught B से ज़्यादा होगा, क्योंकि यहीं वो points अब हैं, और P naught A से कम होगा, तो हमारा जो vapor pressure of solution है, वो इन दोनों number के बीच में होगा, इसलिए answer का range हमें clear है, हमें option given होगा, उसके बाद मैंने क्या यहाँ पे बोला आपको, कि जो lowest value होगी, उसको इस corner पे लिख लो, और जो highest value होगी, उसको उस corner पे लिख लो vapor pressure का, जिसको मैं यहाँ पे, मान रहा हूँ कि P0B T है, और P0A Z है, जहाँ पे T से बड़ा है Z, वैसे ही moles of B को मैं X मान रहा हूँ, और moles of A को Y, definitely यह कुछ भी हो सकते हैं, तो अब अगर मुझे solution का vapor pressure निकलना हो, तो उसमें condition लिया है, अगर दोनों के moles same है, या दोनों का mole fraction same है, तो exactly midpoint पा जागा, average कर देना दोनों number का, that means Z plus T by 2 कर देना, that is P0A plus P0B by 2, midpoint आ जागा, अगर दोनों का moles same है तो, अगर same नहीं है तो क्या होगा सर, तो आप ध्यान देव, अगर moles A का जादा है, तो जिसका जादा होगा, उसकी तरफ shifted होगा, अगर यहाँ पर मैंने माना A का जादा है, तो midpoint से इधर की तरफ shifted होगा, जितना जादा होगा, उतना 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 की तरफ shift होजागा, अगर B जादा होता, ध्यान दो B अगर जादा होता, तो midpoint से इधर की तरफ shifted होता, और जितना जादा होता भी, उतना shifted होता, तो यह है trick का point, तो वही हमने लिखा कि अगर A na greater than N b है, तो जो आपका vapor pressure of solution है that is total pressure, वो shifted होगा towards A की तरह from midpoint, right, again उसकी exact value निकानना, उसके लिए भी rafisar के पास trick है, कैसे निकानना है, कि आपको जो vapor pressure of solution है, that is total vapor pressure, वो midpoint, right, यह आप निकाल लेंगे, दोनों का average लेकर के, plus minus क्यों लगाया है, क्योंकि आपको देखना परेगा, midpoint से अगर आगे जा रहे हैं, तो plus, midpoint से पीछा रहे हैं, तो minus, clear, here, यहाँ पर आपको क्या करना है, कि आपको z minus है, मतलब midpoint जो है, right, अगर इधर की तरफ जा रहे हैं, अभी इस case में, इधर की तरफ जा रहे हैं, तो z में से m, मतलब यह distance को आपको minus करना, यह distance केतना वो लिखना है, divided by total नीचे में x और y, यह moles वाले, इनको sum कर देना, into में इन दोनों का difference आजाएगा, y minus x, जो बड़ा होगा, उसमें से गड़ा देना, तो tension ने लेना, यह trick का point है, अगर suppose करो, इधर की तरफ होता तो क्या होता, यह चीज़ यह रहती, यहाँ minus रहता, बाकी चीज़े same रहती है, z minus m की जागा क्या करना पड़ता, m minus z, question number one में, x का weight given था, 0.6 gram, y का 0.45 gram, इनको mix किया गया, molecular weight भी given था, तो total pressure आया है, 740 mm है जी, तो partial pressure x का बताना है, तो very simple, moles of x यहाँ से निकल जाएगा कितना, 0.03, moles of y कितना जाएगा, 0.01, right, partial pressure x का क्या होगा, आपको मालूम है, mole fraction of x into total pressure, right, mole fraction x का कैसे निकलेंगे, उसके moles 0.03 by total moles 0.04 into total pressure 740, तो यह cancel हो जाएगे, 3 by 4 times है, आप अगर इसको cut करोगे, तो 4 से कितने time में जाएगा, दियान से देखो, 4, 1 the 4, 3, 34, 4, 8 the, 4, 5 the, right, तो 185, 3 the कितना हो जाएगा, 555, तो answer will be 555, तो इस टाप से question पूछे जा सकते हैं, question number 2 में, यह word में था, just मैं क्या क्या given था, उसको लिखाऊ, total pressure 350 है, जब mole fraction a का 0.7 है और b का 0.3 है, फिर total pressure 450 आया, जब mole fraction a का 0.2 है, और b का 0.8 है, तो p not a बताना है, तो ऐसे question में बता आपको, क्या आप कैसे लिखेंगे, total pressure p कैसे था, अगर मैं p not a लिख रहा हूँ, तो यहाँ पर क्या लिखना परेगा, b minus a, right, ab और ab इस टाप से, इसको use कर लेंगे, right, 350 is equal to p not a plus p not b minus p not a into xb, xb कितना था, 0.3, तो यह एक equation हो गया, दूसरा, 450 is equal to, again, p not a plus p not b minus p not a into में, mole fraction कितना हो गया, 0.8, तो यह 2 हो गया, 2 minus 1 करोगे, तो 450 minus 350 कितना जाएगा आपको, 100, यह तो cancel हो जाएगे, यह कितना जाएगा, p not b minus p not a times of 0.5, तो यहाँ सब द्यान से देखो, तो कितना जाएगा, आपको, p not b minus p not a जाएगा, वो 200, तो किसी एक में put कर दो, यहाँ पे 200 into 0.3, कितना हो गया, 60, तो right, तो यहाँ से p not a कितना जाएगा, द्यान से देखो, यह उधर चले जाएगे, तो 350 minus 60, that is 290, तो answer will be 290, इस steps आप solve कर सकते हैं, question number 3 में total pressure आपको given था, 0.88m, mole fraction a का gas phase में 0.5, और a का ही liquid phase में 0.2, तो p not a, तो we know कि अगर इसकी बात करें, तो we know partial pressure of a is equal to y a into p t होगा, और इसी को क्या लिश सकते हैं, p not a, x a के बराबर भी, दोनों equal हो जाएगे, right, तो दोनों equal हो जाएगे, तो equal कर दो, तो y a into p t is equal to p not a, x a, अगर अब द्यान से देखो, तो यहाँ पे सब given हमें, तो हमें क्या करना है, आपको p not a निकाना है, तो क्या हो जाएगा, p not a द्यान से देखो, y a, y a आपको given था, 0.5, p t total, कितना, 0.8 by x a, x a कितना, 0.2, तो यहाँ से द्यान से देखो, तो यह cancel हो जाएगे, 4, 5, the 2, तो इसलिए p not a आपका कितना जाएगा, 280, integer type में इस टप सब कर सकते हैं, question number 4 में, p not a 50 है, p not b 100 है, mole fraction a का 0.3 है, तो टोटल pressure, right, तो ऐसे question को कैसे करने, trick साब को बताया, एक number line draw किजिए, a का 50 है, b का 100 है, right, यह a हो गया, यह b, a का mole fraction आपको given है, that is 0.3, तो b का कितना हो जाएगा, 0.7, right, अगर दोनों का mole fraction same होता है, तो हमारा pressure कहां पहा जाता, इन दोनों का average, that is 100 plus 50 का average कितना हो जाता, 75, तो definitely, चुकि यह जादा है, तो इस से इधर की तरफ shifted होंगे, तो हमारा answer 75 से जादा होगा, तो यह 2 option गए, इन दोनों में से कोई होंगे, right, कभी-कभी ऐसा होता है, कि एक ही option होता है, पर यहाँ पे 2 option है, उसको भी कैसे करना है, तो आपको बताया, meet point that is 75, उससे आगे है तो plus, यहाँ पे इन दोनों का difference, तो इन दोनों का difference कितना हो गय 75 plus, यह 25 into 0.4, तो कितना गया है, 85, so answer will be C, right, इसी question को आप कैसे करते हो, तो आपको मालूम ही है, कि total pressure निकलना है, P not A, 50 into mole fraction, 0.3, P not B, 100 into mole fraction, 0.7, आप ऐसे भी करोगे, वहीं आएगा, त्यान से जगो, 53 the 15, और यह 70, तो कितना गया है, 85, तो यह है रफी सर का trick, आप ऐसे कर सकतो किसी भी question को, question number 5 में, इस step से given pressure, P not A, P not B बताना है, तो आपको बताया था, इसको कैसे लिख सकते है, P is equal to, चुकि X B given है, तो मैं कैसे लिखाँगा, P not A plus P not B minus P not A into X B, अब इन से compare कर लो, तो यहां से दिख रहा है, कि P not A कितना लेना परेगा है, 5, right, compare कर रहेंगे तो, और ध्यान रहें कि इसको आप और कैसे लिख सकतो, तो 5 plus of minus में 3 times of X B लिख सकतो, that means P not B minus P not A किस के ब्रावर है, minus 3 के, चुकि P not A मालूम आपको 5, right, तो P not B कितना हो जाएगा, उदर जाएगा तो 5 minus 3, that is P not B कितना हो गया, 2, तो इस step से आप solve कर सकते है, Hello everyone, कसका आए, आज की इस वीडियो लिक्चर में हम लोग बात करेंगे, relative lowering of vapor pressure के बारे में, and जो tricks and concepts दूंगा, उससे आप इस पे based डाने वाले किसी भी problem को बहुत easily कर सकतो, और बहुत कम calculation करें के भी, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, conceptual feeling के बारे में, then field tricks के बारे में तो देखो, बहुत simple है ये, कि अगर मैं किसी container में, close container में, सिर्फ solvent लिया है, और solvent कैसा, volatile है, तो उसके कुछ pressure यहाँ पे रहेंगे, right, जो molecules के vaporize होंगे तो, तो इसलिए उसको बोलेंगे P not A, pure vapor pressure, क्यों, क्योंकि सिर्फ solvent है, दूसरे case में मैं क्या कर रहा हूँ, कि उस solvent मे कुछ solute add कर दिये, जहाँ पे solute plus solvent क्या बनाएंगे, solution हो जाएगा, जहाँ पे solute हमारा कैसा है, non-volatile, that means, वो volatile नहीं होगा, और solvent तो volatile था ही, तो इसलिए इसका P not B, जो solute है, उसका P not B, pure vapor pressure 0 हो जाएगा, और अब solvent का जो होगा, वो P not A नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें solute भी है, कुछ surface, कुछ जगा, solute particle ने ले रखा होगा, तो pressure क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो जो भी pressure होगा, यहाँ पे, वो स्रीफ और स्रीफ, solvent की बज़ा से होगा, तो इसलिए हम total pressure of solution बोले, या स्रीफ उसको P से represent करें, या total pressure, वो actually pressure of solvent क्योंकि होगा, और जो कि हम raw स्रीफ से निकाल सकते हैं, P naught A x A, तो यह हो गया, vapor pressure of solution, तो यह दोनों चीज़ एकदम clear होना चाहिए, तो यहाँ से यहाँ तक के process में आपको क्या दिखा, that is called conceptual feeling, कि भाई, एक lowering of vapor pressure होगा, that means, जो अभी P naught A है हमारा, जब हमने कोई solute add नहीं किया, और जब आपने solute add किया तो that is P A, तो definitely जो आपका P naught A है, वो greater है P A से, और P A ही क्या है, दियान से देखो, total pressure है, या फिर pressure of solution है, तो क्या होगा आपका pressure, कम हो गया है, तो इसलिए बोलेंगे lowering of vapor pressure, और कैसे define करेंगे, pure में से minus कर देंगे pressure of solution को, जो कि इस reference कि किसके वाज़ से होगा, solvent क्योंकि वही तो इस difference को बोलते हैं, lowering of vapor pressure, जिसको हम delta P से भी represent कर सकते हैं, और एक word होता है, relative lowering of vapor pressure, तो relative word लगाने से किसी के respect में बात कर रहे हैं, और वो जो है, वो pure solvent के vapor pressure के respect में बात होती है, तो इसलिए क्या हो जागा, lowering of vapor pressure divided by pure का, तो इसी को बोलेंगे, relative lowering of vapor pressure, clear point, तो according to Rod's law हम तो ही है, कि pressure of solution, अगर solute और solute दोनों volatile होता है, तो P not A X A plus P not B X B, बट यहाँ पे solute हमारा non volatile है, तो P not B क्या हो जागा, 0, तो इसको अगर 0 put कर दोगे, तो P क्या हो जागा, P not A X A, जो already हम यहाँ पे देख चुके हैं, और यही total pressure है, pressure of solution है, दूसरा, इसको rearrange कर के लिसकते है, X A को क्या लिसकते हैं, 1 minus X B, क्योंकि mole fraction का sum 1 होता है, तो P is equal to P not A X A की जगा मैंने 1 minus X B put किया, और इसको arrange कर दिया, तो यहाँ से ध्यान से देखो क्या हुआ, P not A, X B is equal to P not A minus P हो गया, तो यहाँ से आप क्या सकतो, जो mole fraction of solute, mole fraction of solute कैसे निकालते हैं, वो भी clear है, moles of solute उ solvent होंगे, वो किसके बरावर होगे है, जहां से देखो तो, relative lowering of vapor pressure के, तो यहाँ से एक बहुत ही important concept निकल काया, कि जो relative lowering of vapor pressure निकालोगे आप, तो depending question में क्या given, अगर P not A, और P given है, solution का, तो इससे निकाल लेंगे, नहीं, तो वही किसके बरावर है, mole fraction of solute, तो question को carefully read करना है, अगर वो relative lowering of vapor pressure पूछ रहा है, that means, वो आपसे mole fraction of solute, मतलब इसको ही वो, ऐसे बोल दे, mole fraction of solute निकालो, तो वही बात हो गया, right, दोनों चीजे, एक हो के बद्यान रहे, यह solute का mole fraction है, right, तो relative lowering of vapor pressure की स्पेट रिप्रिंट करता है, mole fraction of solute पे, और एक case लिए हमने, कि अगर म सकतो, और अगर मैं इसको यहाँ put कर दो, NB by N A plus NB को यहाँ पे, और reverse कर दो, तो फिर हमें यह relation आजागा, तो कभी-कभी यह relation भी यूज करते है, right, तो यह एकदम clear होना चाहिए, इसमें रटना नहीं है, तो final point क्या निकल का है, tricks का point क्या है, कि lowering of vapor pressure is not a colligative property, द्यान रहे ना तो vapor pressure आपका colligative property है, ना ही lowering of vapor pressure एक colligative property है, right, यह भी colligative property नहीं है, और यह किसके बरावर जाएगा, तो lowering of vapor pressure मतला P not A minus P, जो की P not A, mole fraction of solute के बरावर होगा, relative lowering of vapor pressure only, this is a colligative property, which depends only on number of solute particle, that is mole fraction of solute, तो यह आपको अभी बताया, तो यह दियान रखना है, और आप क्य क्या देख पाए कि जब हम solute add कर रहे हैं कैसा, non-volatile मतलब solid वाला, जैसे water में NaCl, glucose, urea, यह सब add कर दिया, तो in that case, vapor pressure solution का और freezing point solution का decrease हो रहा था, boiling point and osmotic pressure increase हो रहा था, तो total 4 colligative property में, जो vapor pressure वाला और freezing point वाला part है, वो decrease हो रहा है, boiling point और osmotic pressure वाला increase हो रहा है, तो यह आपक कुली एकदम clear होना चाहिए, अब हम इस पर best application की बात करेंगे, question number 1 में, vapor pressure of 30% weight-wise volume of glucose solution, आपको find out करना है, अगर density 1.2 gram per centimeter क्यों है, और P note of water is 24 mmHg, तो सबसे पहले यहाँ पे यह read करना आना चाहिए, आपको, 30% weight-wise volume का क्या मतलब हुआ, कि अगर हमने 100 ml लिया, तो उसमें 30 ग्राम आपका कौन है, glucose, और यहाँ पे density given है, 1 ml का mass 1.2 gram है, तो 100 ml का कितना हो जाएगा, 1.2 into 100, that is 120 gram आपका solution है, जिसमें 30 gram तो आपका solute हो गया, तो इसलिए 90 gram कौन हो जाएगा आपका water, तो इसके moles निकास सकते है, 30 by 180 glucose है, तो 1 by 6 हो जाएगा, और यह 90 by 18 तो यह 5 moles हो ज अब यहाँ पे ध्यान से देखो, तो vapor pressure, solution का, तो आपके पास दो तरीके है, solution का vapor pressure, चुकी शिरिफ solvent volatile है, तो P0A, XA से निकाल सकतो आप, तो P0A आपको given है, 24, mole fraction of, यहाँ पे XA क्या है, solvent का, solvent के moles कितने है, खुद, 5, divided by total moles, तो 5 plus 1 by 6, तो ध्यान से देखो, तो यह 30 by 31 into 24 हो जाएगा, अगर आप जहाँ से देखो, तो यह value close to 24 होगा, लेकिन चुकि 31 यह bigger है, तो सबसे smallest close में, 25 तो possible ही नहीं था, उससे ज़्यादा हो नहीं सकता, उससे कम, तो option B होगा, और इसी को आप ऐसे भी कर सकते थे, क्योंकि अगर आप जहाँ से देखो, तो solvent volatile है, solute के बारे में कुछ भी नहीं, P not given है, that means non volatile है, तो आपको मालूम है, P not A, that is pure vapor pressure, minus P by P not A is equal to mole fraction of solute, mole fraction of solute कैसे निकालेंगे, 1 by 6 divided by 5 plus 1 by 6, और यह value आप कैसे निकालते हैं, तो 24 minus, यही P जो आपको निकालना था solution का, divided by 24, तो इधर से आप ध्यान से देखो, तो यह कितना हो जा 6, तो यह 6 is 6 cancel, तो 1 by कितना हो जाता, 31, तो यहां से भी निकाल सकते थे, दोनों तरीके से same answer आएंगे, just समझने की बात है, question number 2 में, what weight of glucose must be added in 100 gram of water to lower vapor pressure by 0.2 mmHg, 0.2 mmHg से कम करना और P not of water again given है, again यहां पे एक ही solvent का आपको vapor pressure given है, that means RLVP लगा सकते हैं, यहां फिर, normally आप rod slow भी लगा सकते हैं, जहां पे हमारा solute non-volatile है, तो सबसे पहले ध्यान से देखो, तो अगर आपको क्या दे दिया है, कि lower by 0.2 mmHg, that means, आपको delta P given है, तो delta P by P not केतना होता है, 54.2, right, तो यह किसके बराबरता है, mole fraction of solute, solute का mole fraction कैसे निकाल सकते हैं, weight नहीं मालुम है, माल x gram by 180, यह इसके most divided by, चुकि ध्यान से देखो, तो आपके जो option है, वो 3 या 4 के आसपास है, right, तो उसमें 180 से divide करेंगी, तो यह most बहुत कम आने वाला है, इसलिए नीचे में by the way, यहां पे 100 gram water है, मतलब 5.5 most उसके हैं, पलस इसके भी होते हैं, जिसको मैं neglect कर रहा हूं, यह point से, यह point आपका cancel हो जाएगा, right, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, 2 हो गया वो, यह 542, यह x by 180, और ध्यान से देखो, तो यह कितना था, 100 gram था, तो 100 by 18 actually था, तो यह cancel out हो जाएगे, तो यह 10 हो जाएगा, तो यहां से x कितना हुआ, ध् 1000 into 2 by 542, आप calculation कैसे करेंगे, ध्यान से देखो, इसको आप 540 ले लेंगे, एप्रॉक्स में, तो 1000 into 2 by 540, इससे यह cancel हो गया, 2 से यह 27, इसको भी मैं, अगर आप ध्यान से देखो, तो 25 ले सकता था, तो यह 4 times में, तो एक बात तो clear है, कि उससे 4 से कम होगा, तो यह option तो वै कर सकतो 27, 3 times में जाएगा, point और जो बचेगा, तो वो 6 times माएगा, तो एक ही ऐसा option, that is B, तो ऐसे आपको think करना है, question number 3 में, इस टाइब के बहुत सारे question पूछे आते हैं, A, B, C, 3 solute है, जिसको 180 gram water में dissolve किया गया है, सबका 10 gram dissolve किया गया है, molecular weight सबका given है, तो RLVP का order, तो solute के मोल्स कैसे होंगे, तो उसके weight by molecular weight, उसके मोल्स उपर होंगे, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो सबका weight तो उसने same कर दिया, that means, molecular weight के inversive proportional है, we already know, तो जिसका ज्यादा molecular weight होगा, उसका कम होगा, तेसलिए order क्या हो जाएगा, A, B, C, तो ध्यान रखना, RLVP is inversive proportional to molecular weight of solute, even, सारे colligative property, molecular weight के inversive related होती है, तो इस type से आपको करना है, नाओ ग्यान की बाद, तो यहाँ पे ध्यान देना है कि abnormal colligative property क्या है, very simple है, जो आपका relative lowering of vapor pressure था, वो mole fraction of solute के बरावर था, mole fraction solute का कैसे निकालेंगे, उसके moles by total moles, तो यह normal हो गया, abnormal में क्या करते है, आपको मा minus one into alpha, N क्या है, number of ions, कितने break होगा, alpha degree of dissociation है, तो फिर क्या हो जाएगा, जो आपका relative lowering of vapor pressure है, वो I multiply हो जाएगा, solute के moles में, तो I into NB, I into NB, solvent का तो as it is रहेगा, वो तो dissociate होने रहे, तो abnormal इसको बोलेंगे, इस पे basic problem यहाँ पे है, जैसे 80% mgCl2 is dissociated, right, vapor pressure of one molar, one molar aqua solution of mgCl2 बत पी नॉट है, पी नॉट हेस्टो गीवेन है, तो अगेन इसको करने के दो तरीके हैं, अगर मैं ध्यान से देखो, तो सिर्फ solvent volatile है, क्योंकि solute के बारे में कुछ ने गीवेन है, तो solvent volatile है, तो रोल्ट स्वा में लगाई सकता हूँ, तो जो pressure solution का निकानना था, that is total pressure, वो क्य से निकालेंगे, तो ध्यान दो, one molal दीवेन है, one molal का क्या मतलब हुआ, one molal का मतलब हुआ, कि one mol अगर solute है आपका, किसमे, thousand gram water में, right, तो यहाँ पे water का भी आपको mols निकल गया है, और solute का भी mols निकल गया है, तो हमें उपर में mols of solvent लेना परेगा, तो क्या हो जाएग दियान देना है आपको, कि हमें किसका लेना परेगा, mols of solute, solute के mols one नहीं ले सकते, क्यों, क्योंकि यह dissociate हो रहा है, तो mgCl2 कैसे भी रेखोगा, आपको मालूमी है, mg plus 2 में, और 2Cl minus में, तो इसी को मैंने बता है, total ions हमें, n केतना मिल गया, 3, तो यह वाला formula लगा दो, तो i कितना हो जागा, 1 plus 3 minus 1, that is 2, और alpha given है, 80% मतलब 0.8, तो यह जागा आपका 2.6, तो यहाँ पर आपकर देना आपको 2.6, तो अगर आप दियान से देखो, तो यह कितना हो जागा, 50 into, यह प्रॉक्स में 55.5 होगा, नीचे में 55.5 plus 2.6, तो यह कितना हो जागा, 50 into, उपर में 55.5, नीचे में यह 58.1 के असपास, तो आप दियान से देख सकते हो, 50 से कम होगा, और यह close to में आपको 48 आ जागा, solve करेंगे तो, तो इस type से आप कर सकते हैं, दूसरा आप इसी को ऐसे भी कर सकते थे, right, कैसे, delta P, तो P naught, that is given to you, 50 minus pressure of solution निकालना है, by P naught is equal to mole fraction of solute, solute के mole fraction मे अभी आप निकाल चुके उसका, कितना हो गया, 2.6 divided by 2.6 plus, वो solvent का, तो वो कितना हो जागा, 1000 by 18, तो यहां से भी solve करते, तो भी आपको P कितना आता, 48, तो करने के दोनों तरीके हैं, सेमी बात है, तो just मैंने यह समझाने की कोशिश किये, now, Henry law, तो ध्यान से समझो, इसमें बच्चे बहुत कंफिर रहते हैं, very simple इसका कहना था, जैसे मैंने यहां पे दो डियाग्राम से समझाने कोशिश किये, कि अगर मेरा pressure one bar है, यह कोई मेरा solvent है, right, और इधर कोई gas रखी हुई है, right, तो अगर pressure कम होगा, तो gas के बहुत कम molecule water में आएंगे, अगर pressure को मैंने बढ mass of gas in liquid कितना आया है, वो directly proportional होगा pressure of gas, यहां पे जो gas है, वो कितने pressure पर होगा, अब इस वरते हैं, जतना ज़्यादा pressure होगा, gas के particle उतना ही ज़्यादा liquid मा जाएंगे, solvent मा जाएंगे, तो यह उनका कहना था, इस proportionality को हटाने के लिए constant, तो यह एक formula होगया, कि mass of any gas dissolve in solvent is equal to some constant जो आपको given होगा, और into pressure of gas, gas का pressure जतना ज़्यादा liquid के surface के उपर होगा, उतना ज़्यादा से ज़्यादा gas dissolve होगी, यह उनका कहना था, अगर आप ध्यान से देखो, तो जो henry law है, वो एक special case है, rolls law का, यहां पे भी ध्यान से समझना है, यहां पे भी बच्चों को confusion रहता है pressure of gas मतलब gas का खुद का pressure, individual pressure, तो वो किसके बरावर होगा, mole fraction of gas, ध्यान रहे x लिखा है, x मतलब mole fraction कहां liquid phase में, gas का जतना से ज़्यादा से ज़्यादा moles liquid में होगा, mole fraction of gas into henry law constant, और अगर आप ध्यान से देखो, तो mole fraction of gas को कैसे निकालेंगे, moles of gas in water या in solvent divided by total moles of solvent, right, इस तर होगा, इसलिए हमने सिर्फ solvent के लिए, और into henry law constant, right, very dilute के लिए लग जाएगा, और ध्यान रहे, कि अगर मैं ऐसे लिखूँ, इसी gas के pressure को, जो individual pressure हो, तो gas के pressure को ऐसे भी लिख सकते है, y gas into pt, तो यह y gas into pt क्या, y मतलब, यहाँ पे, right, इस खाली है, space में, that means gas phase में, mole fraction into total pressure तो ध्यान रहे, into total pressure है, तो यह gas का खुद का है, यह total pressure, तो gas का plus जो extra कोई होंगे, उसका pressure मिला के लिख क्या हो जागा, total pressure, तो यह बात आपको एकदम clear होनी चाहिए, now conceptual बात, that is very important, बच्चे इसमें भी confuse रहते हैं, तो मैंने clear किया यहाँ पे, Dalton's law क्या कहता है, कि gas का gas मे connection, that means, जब gas में gas dissolve है, gas, gas का mixture है, तो pressure of any gas, that means, उसका खुद का pressure, that means, partial pressure, सब एक ही बात है, वो किया होगा, उसके mole fraction gas phase में into total pressure, तो यह gas, gas में बात किया था, Rawls law के according, एक तरीके से इसने क्या कहाना चाहा, कि जो भी solute या solvent volatile होंगे, तो vaporize होकर कहाँगे, तो यहाँ पे solute या solvent का जो vapor pressure होगा, PA या PB, वो उसके pure vapor pressure into mole fraction of a, किसमें ध्यान दे, liquid phase में, तो एक तरह से यह gas liquid का combination है, बट ध्यान से समझते हुए, दोनों volatile हैं तो, या एक volatile हैं, तो यह, कितना vaporize होकर गया, यहाँ पे निकाल सकते हैं, liquid के surface पे, जबकि Henry का क्या क्याना है, उसका reverse direction में तरीके से, कि जो भी gas यहाँ पे है, तो वो कितना ज़्यादा dissolve होंगी, कितना ज़्यादा वो liquid phase में आएंगी, वो इस बात पे depend करेगा, कि यहाँ पे gas का pressure कित अतना ज़्यादा इसमें dissolve होंगे, इसलिए मैंने बोला कि Henry law जो है, वो special case of Rods law है, राइट, दोनों का कहना एक तरीके से से मैं, जस्त घूमा करके बोला है, तो इसलिए pressure of gas, जितना ज़्यादा होगा, अभी साथ है, mole fraction gas का, किसमें, liquid में, क्योंकि X लिखा हमने, X का मतलब liquid mole fraction उतना ज़्यादा होगा, और उसको प्रपरसिटी को अटाने के लिए Henry law constant, तो ये भी हम यूज करते हैं formula, और ये भी depending क्या given है, तो अब हम इस पे based application की बात करते हैं, Now question number one में, find mass of CO2 dissolved in one liter of water, having pressure of CO2 is given to you, एतना बार, और Henry law constant given है, ध्यान रहे, kilo bar में, और option given है, तो यहाँ पे ध्यान से समझना है, बच्चे इसमें भी confused होते हैं, और कुछ बच्चे को तो समझ में नहीं आता क्या करना है, ध्यान से देखो, Henry law constant given है, हमें वो लगाना है, pressure of CO2 जो gas का pressure चाहिए, वाई given है, तो you know, P gas is equal to क्या हाँ था, mole fraction of gas, right, that is CO2, into Henry law constant, that is case, P gas आपको given है, लिख दो, 0.835 bar है, mole fraction gas का कैसे निकालेंगे, तो उसका mass मालिया, x by 44, यह उसके moles होगे, divided by total moles में ध्यान रहे, 1 liter water है, you know, water की density, 1 gram पर ml होता है, तो 1 liter है, मतलब 1000 ml, तो 1000 gram हो जाएंगे, उसका water का mass, तो उसके कितने हो जाएंगे, 1000 by 18 moles, पलस, यह moles आता है, लेकिन, ध्यान से देखो, तो इतना कम है, उसको 44 से divide करेंगे, फिर इतना match करेंगे, कोई फर्क नहीं परेगा, इसलिए वो नहीं लिख रहा हो, into, ध् 1.67 into 1000, क्योंकि कीलो बार है, अब ध्यान से समझे, इसको कैसे करेंगे, तो यह हो गया, 0.835, यह x by 44, ध्यान से देखो, तो यह 18, ऊपर चला जाएगा, 1000 आपका नीचे, into 1.67 और यह 1000, तो यह 1000 से, यह 1000, कैंसल होगे, अब ध्यान से देखो, इसका मैं अगर निकाल दूं, तो by 100 हो जाएगा, तो यहाँ पे भी इसका अगर मैं निकाल दूं, तो ध्यान से देखो, यह कितना हो जाएगा, 1000, तो यह 20, से 20, cancel, अब अगर अब ध्यान से देखो, तो यह कितना हो जाएगा, 83.5, 83.5 is equal to x by 44 into 18, और यह 167, यह इसलिए ऐसा दिया, ध्यान से देखो, त divided by 18 into 2, तो ध्यान से देखो, तो यह 2 से, 22 दा राइट, तो यहाँ पे यह भी 29 दा, और 21, तो 11 by 9, that is 1.2 गड़ा, तो एंसर कितना हो जाएगा, A, तो इस टाप से आप कर सकतो, solve करने की ज़्यादा ज़रूत नहीं है, question number 2, यह भी again important है, इस टाप के बहुत सारे question को जाते ह आपको N2 का given है, that means KH आपको given है, 10 की power 580 है, अब ध्यान से देखना, mole fraction of N2 in air, is 0.8, N2 खुद gas है, और air में और कौन है, nitrogen है, oxygen है, तो यहाँ पे जो mole fraction है, यह actually कौन सा given है, Y वाला, 0.8 है, right, और moles of N2 dissolve in 10 mole of water, 10 mole of water में, that means, यह water हो गया, इसका 10 mole में, यह gas जो भी N2 है, वो कितना dissolve होगा, वो निकाना है, तो वही अभी आपको बता है, same formula लगाना है, तो अभी यहाँ पे pressure of N2 हमें चाहिए, यह ध्यान रहे है, कहाँ पे पूछ रहा है, at 5 ATM, कुछ बच्चे यही pressure put कर देते हैं, यह जो 5 ATM है, यह बता है नहीं, तो यह total pressure है, जब of N2, जो कि हमें निकानना है, right, divided by, total moles में, moles of N2 भी आएंगे, आप देख सकतो, कितना कम है उसका mass, तो उसको neglect कर सकते हैं, और water के moles 10, 10 plus something होता है, बट यह एतना less है कि हम इसको neglect कर सकते हैं, और N2 में, आपका Henry log constant, that is 10 की power 5, तो यहाँ से देहां से देखो, तो moles of N2 कितना ग आएगा D, तो I hope मेरा यह पढ़ियास आपको पसंद आया होगा, हमने बेटा सब कुछ समझा दिया है, अब आपको इस पे बेज दाने वाले किसी प्रवल्म को बहुत इजली कर सकतो, सारे PYQ को आप ट्राए कर लेना, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा, थैंक यू, हलो फ्रेंड्स, कैसे हो, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे, एलक्ट्रो केमस्टी में, एलक्ट्रो लाइटिक सेल के बारे में, वैसे तो यह चेप्टर स्टुएंट को बहुत तफ लगता है, लेकिन मेरा वादा है कि अगर आप मेरे इस ट्रिक वाले कोई और चेप्टर नहीं लगेगा, तो चलिए हमें स्टार्ट करते हैं, एलक्ट्रो लाइटिक सेल के बारे में, तो पहले तो समझे लो कि वाट इस एलक्ट्रो लाइटिक सेल, देखो सिंपल अगर मैं समझाओ, तो आपका मोबाइल जब चार्जिंग हो रहा होता है, तो तो वेरी सिंपल ट्रिक सेल हैं, बहुत छोटे छोटे, पहला पॉइंट तो पाओ, जो बड़ा पाओ आप सुगा नास्ते मिले तो पाओ और याद रखना है, पाओ का मतलब यहाँ पे क्या है, P for positive, A for anode, O for oxidation, तो पहला चीज किलियर हो गया, क्योंकि यहाँ पे confusion रहता ब यह हमने electrolytic सेल ले रखा है, यह दो electrode हो गए, और battery किसी external source से अपने connect किया, तो battery का बड़ा वाला डंडा जो हता हो पलस साइन से, तो यह positively charge plate हो गया, तो यह क्या हो गया आपका, anode, याद रख लेंगे, तो definitely जो दूसरे वाल हो जाएगा, जो negative हो और क्या हो जाएगा, वो cath Now, next point, कि an ox red cat, an ox का मतलब क्या देखो, an से anode, ox से oxidation, okay, red cat मतलब reduction at cathode, तो किसी को अगर confusion हो, तो always इस rhyming वर्षियाद रख सकता है, an ox red cat, that means anode पे always oxidation होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, और cathode पे always reduction होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, और cathode पे always reduction होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, Now, third point, जो सबसे ज़्यादा important, कि exam में अगर आपसे पूछा गया, कि आपने aqueous solution लिया किसी electrolyte का, यहाँ पे electrolyte का होगा है, simple, पानी में आपने किसी salt को डाल दिया है, तो अगर पानी में किसी salt को डाल दिया है, salt में क्या होगे, plus और minus, तो aqueous solution of any electrolyte को अगर आप electrolyze करोगे तो anode पे क्या मिलेगा, cathode पे क्या मिलेगा, उसके लिए रफिसर का trick, CBI and छापा, देखो very connected word है, CBI का का काम क्या है, छापा मानना, कैसे द्यान से देखो, CBI का उतलब क्या है, अगर CL minus आपके solution में, that means यहाँ पे अगर कहीं पे भी CL minus है, या BR minus है, या I minus है, तो फिर यही oxid होंगे, अगर इन तीनों आइंस में कोई भी present होगा, तो यही oxidize होगा, अगर यह तीनों आइंस में से कोई भी नहीं है, तो फिर उस case में water oxidize होंगे, O for oxidation, O for oxygen, तो oxidize अगर water होगा, तो क्या मिलेगा, oxygen gas, और अगर इन तीनों में से कोई है, यह oxidize होगे, तो क्या मिलेगा, क्लोराइडाइन होगा तो CL2 gas ब्रोमाइडाइन होगा तो BR2 gas, आयोडाइडान होगा तो I2 gas, नाव एक और कोशन उठता कि सर अगर दोनों तीनों प्रेजन्ट है तो क्या होगा, तो इसलिए मैंने इस ओर्डर में लिखा, अगर तीनों प्रेजन्ट है तो सबसे पहले I minus oxidize होगा, फिर BR minus फिर CL minus, तो इसलिए CBI, उसी order में लिखा मैंने आपके लिए कि अगर तीनों प्रेजन्ट है तो सबसे पहले I oxidize होगा, फिर उसके बाद BR, फिर उसके बाद chlorine I hope clear होगा, और अगर ये तीनों आइंस में से कोई भी नहीं है तो क्या होगा Water oxidize होगे, और Water oxidize होगा तो क्या मिलेगा O for oxidation, O for oxygen Now, सर कैथोर्ड पर क्या होगा, वो बताओ, तो हमने क्या बोला कि CBI का काम क्या, छापा बना छापा मतलब, अगर ये Metal के Catain present है Copper plus 2, Mercury plus 2, Ag plus अगर solution में ये सब अगर present है, तो फिर यही reduce होगे, और reduce होकर के क्या देंगे, Copper, Metal, Mercury Metal या Silver Metal आपको देंगे अगर ये Catain नहीं है तो क्या होगा, तो Water, क्योंकि Aqueous solution ले रहा काम ने, तो Water तो Always present है, तो Water उस समय reduce होगे और Water reduce होगे, तो क्या मिलेगा, H2 क्योंकि Reduction का मतलब है क्या Addition of Hydrogen, तो Reduce होगे तो H2 Gas मिलेगा, इसलिए कोई Confusion नहीं होना चाहिए, बहुत Important point है, कि Aqueous solution of any electrolyte को अगर आप electrolyze कर रहो, तो आपको Cathode पे क्या मिलेगा, Anode पे क्या मिलेगा, उसके लिए simple trick है छापा and CBI, किलियर है Fourth point, जो very simple है AA, AA का मतलब क्या है कि Always Anode पे कोन आएगा Anion, जैसे यहाँ पे अपने पैचान लिया Anode, तो Anode पे Anion क्यों आएँगे, ध्यान से देखो, Anode पे कौन सा चार्ज? Positive, right और Anion पे कौन सा? Negative, तो भी साथ है Positive, Negative का ट्रेक करेंगे Positive के पास Positive तो भूर से भी नहीं आएँगे, क्यों? Repel हो जाएँगे इसलिए हमने इस डाग्राम में ऐसे दिखाया है कि Minus को Plus वाले के साइट दिखाया है, right और Plus को Minus वाले के फोर्फ मांट का, कि Anode पे Anion जाएंगे और Cathode पे Cation जाएंगे, इसलिए यह याद रखना बहुत इज़ी है, Double A, Double C Anode पे Always Anion आएंगे, Cathode पे Cation जाएंगे, Now Fifth Point, कि अगर Sir Aqueous नहीं होगा, तो क्या करेंगे? Now the question is, कि Aqueous नहीं Malten लिख दिया कहीं पे, या Concentrator लिख दिया, तो इसका मतलब है कि Water है ही नहीं, और अगर Water नहीं है, तो आप खुद ही सोचो फिर क्या होगा? जो Cation और Anion Salt में प्रिजेंट है, वही Reduction और Oxidation के लिए जाएंगे इसको Simple अगर एक Day-to-day Lab से Connect करो, जैसे Suppose करो आप और आपके भाई, छोटे भाई घर में हैं, और किसी ने Door वेल बजाया, तो आपका छोटा भाई खुने जाएगा, क्यों? अगर Suppose करो, ऐसा Condition होगा कि आपका छोटा भाई अगर नहीं है तो फिर आपको ही जाना परेगा, तो चीज़ है यहां पर, यहां पर एक पॉइंट और हमने समझाए, कि मालो कि मैंने AQUOS NACL का Electrolisis किया, किसका? AQUOS NACL, समझगे? Brine Solution बोलते हैं, जो खाने वाला नमक है, उसको पानी में डाल दे, उसको Electrolisis किया, तो क्या मिलेगा? तो देखो, आपके पास solution में क्या-क्या है? एक तो N A plus है, C L minus है और water है, क्योंकि AQUOS की बात कर रहे हैं, यह तीन चीज़े हैं, आप तुम्ही सोचो, anode पे, A A anode पे कौन हैगा? N I N N I N इसमें कौन है? C L minus राइट, और water तो by the way दोनों ही एलक्टोड को घेर रखा, right? water तो हर जगा है, तो अब C L minus C B I का part है, yes, है सर, तो C L minus आपको oxidize होगा, oxidize हो करके क्या देजागा? C L to gas anode पे oxidation हो जाएगा, उसके बाद, cathode पे अगर बात करें, तो cathode पे कौन जाएगा? Catane, Catane को ने N A plus, right? यह गया, लेकिन क्या यह reaction होगी? तो नहीं, क्यों? क्योंकि sodium एक metal है, और sodium metal है, तो वो electron देना चाहेगा, electron लेना नहीं चाहेगा, यहाँ पे आप क्या करार हो? electron उसको बोरो लेने को, जो कि उसके इज़द के खिलाफ हो गया, तो यह reaction नहीं होगी, अब यह reaction नहीं होगी, तो कौन sacrifice करेगा? Water, तो water अगर sacrifice करेगा, तो reduction हो रहा है, तो कौन सी gas मिल जाएगी? H2, तो अभी at present, अगर eqos NACL को हम electrolyze करें, तो आपको क्या मिनने वाला है? anode पे CL2 gas, और cathode पे hydrogen gas, not sodium, बट अगर यहीं पे मैं molten या concentrated लेता, तो फिर anode पे तो CL2 gas ही रहता, वही anion present है, और cathode पे आप, जवरदस्ती किसको आना पड़ता? sodium को, लेकिन यह जो reaction होती, वो आपका कम voltage पे नहीं होती, voltage थोड़ा ज़्यादा देना पड़ता, बस यहीं difference होता, तो I hope इस trick से आप easily पहचान लेंगे, कि anode पे कौन सा product मिनने वाला है, और cathode पे कौन सा, चलिए अब हम इसके application की बात करते हैं, तो अब हम बात करते हैं application की, तो ध्यान से देखो, कि हमने 10 electrolyte लिया है, तो electrolyte किस condition में, वो भी लिखा है, electrode कौन सा यूज किया है, वो भी हमने लिखा है, cation कौन है, just easy है, anion कौन है, और product क्या मिलेगा, anode cathode पे, तो ध्यान से देखो, पहले वाले case में electrolyte, copper nitrate लिया, और anode electrode है, generally question में, अगर कुछ mention नहीं है, तो inert electrode लेंगे, या गिरिफाइट का हो, या पिलेटिनिम का, तो वो भी inert electrode माना जाता है, तो यहाँ पे cation आपके पास कौन हो गया, copper प्लस 2 और anion, NO3 माइनस nitrate iron, तो you know, cation cathode पे जाएंगे, cc, cation cathode पे जाएंगे, और यह चापा का part है, तो cathode पे आपको क्या मिल जाएंगा, copper, anion, anode पे जाएंगे, but यह cbi का part नहीं है, तो anion oxidize नहीं होगा, तो water oxidize होगा, तो क्या मिल जाएंगा, O2, क्यों, क्योंकि यह aqueous था, राइट, बास सांज माया गई, next point, अगर molten copper sulfate लिये, molten copper sulfate और inert electrolyte लिया, तो you know, copper plus 2 है, और sulfate ion है, molten है, that means water ही नहीं, तो cathode पे तो kate ion जाएंगे, cathode पे kate ion, वैसे भी छापा का part है, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, anode पे anion, sulfate ion, यह जाएंगे, बट यहाँ पे चुकि water है नहीं, तीसलिए oxygen gas आपको नहीं मिनने बाला, यहाँ पे sulfate को ही oxidize होना पड़ेगा, और peroxy linkage बन जाएगा, H2OA2 minus, क्योंकि यहाँ पे sulfur औरेड़ी, highest oxidation state में है, तो इसका oxidation नहीं होगा, oxidation किसका होगा, oxygen का, तो यहाँ पे सारे oxygen का oxidation state केतना, minus 2, यहाँ पे कुछ oxygen का oxidation state केतना है, minus 1, peroxy linkage होने की बज़ों से, now next, अगर aqueous AGCL लिया, तो inert electrode है, तो AG plus और CL minus है, तो cathode पे cation जाएंगे, cation आपका AG plus है, और छापा का part है, तो यहीं मिल जाएगा, anode पे anion आएंगे, CL minus, इसी भी आएगा part है, तो CL2 gas मिल जाएगा, राइट, अगर molten AGCL लिया, तो अभी कोई दिक्कत नहीं है, inert electrode molten है, तो यहाँ पे by the way, यहीं दोनों ही होंगे, राइट, तो cathode पे cation जाएंगे, तो silver मिलेगा, anode पे anion आएंगे, तो CL2, तो यहाँ पे कोई change नहीं होगा, क्यों, चाहे एक्कोस लो या फिर molten लो, क्योंकि यहीं दोनों, oxidize या, reduce होने वाले, next, NaCl aquos लिया, inert electrode, तो हमारे पास Na+, से CL minus, दियान से देखो, cathode पे cation, अब cation आपका, reduce नहीं हो सकता, right, तो कौन होगा, क्योंकि छापा का part नहीं है, तो कौन होगा, water, water reduce होगा, तो क्या मिलेगा, hydrogen gas, और anode पे anion जाएंगे, anion CL minus है, CBI का part है वो, तो CL2, next, NaCl aquos तो है, बट हमने अब, electrode का condition change क्या, यहाँ से देखो, anode आपका anion है, और cathode mercury का बना जाए, तो anode पे पहले कौन जाएगा, anode पे anion जाएगा, आपका right, anode पे anion जाएगे, और anion आपका, CBI का part है, इसलिए CL2 आपका मिल जाएगा, cathode पे cation जाएगे, और cathode यहाँ पे anion नहीं है, mercury का है, और you know, sodium mercury में dissolve हो जाता है, जिसको sodium amalgam बोलते है, तो यहाँ पे by the way, आपको sodium ही मिलेगा, क्योंकि sodium यह reaction forward में चले जाएगे, जैसे थोड़ा सा sodium produce होगा, वो mercury में गुल जाएगा, इसलिए reaction forward में जाएगे, नेक्स्ट अगर copper nitrate aqueous लिया, anode भी copper का लिया, और cathode भी copper का, जहाँ से देखो, तो cation आपके पास कौन है, copper plus 2 और anion कौन है, नाइटरेट, तो anode पे कौन जाएंगे, anion, तो इसका तो oxidation होगा नहीं, क्योंकि यह CBI का part नहीं है, तो अब किसका होगा, तो अब water का oxidize नहीं करेंगे, क्यों, क्योंकि metal, जल्दी oxidize हो जाते हैं, metal oxidize easily, तो यहाँ पे ध्यान देना है, इसलिए यह remarks में, यह point में यहाँ पे, टिक कर रहा हूँ, ध्यान देना है, कि अगर आपने anode भी copper के लिया, औक्सीडाइज कौन होगा, copper पे oxidation किसका होजाएगा, sorry, anode पे oxidation किसका होगा, copper का copper चला जाएगा, आपका copper प्लस 2 में, और cathode पे cation जाएगे, यह छापा का part है, तो वहाँ पे वो copper reduce हो जाएगा, तो यहाँ पे यह क्या हो रहा है, oxidize और यहाँ पे क्या हो रहा है, reduce, बहुत important point, same element oxidizing reduce हो रहें इस case में, similarly, aqueous H2SO4 लिया, anode अट अलक्टोर, तो आपके पास H+, है, और SO4-2 है, right, cathode पे cation जाएगे, H+, है अभी, तो यही आपका हो जाएगा, तो cathode पे आपको H2 gas मिलेगी, anode पे anion जाएगे, but, anion CBI का part नहीं है, तो अब किसको, sacrifice करना पड़ेगा, water को, तो water oxidize होगा, तो क्या मिल जाएगा, O2 gas, ध्यान देना है, similarly, conch H2SO4, anode electrode, तो H+, है, cathode पे cation जाएगे, तो यहाँ तो आपको H2 मिल जाएगा, anode पे anion जाएगे, और अभी इसको ही, oxidize होना पड़ेगा, क्यों? concentrated condition है, that means water again, very less amount में, तो इसको ही होना पड़ेगा, और यह होगा, तो अभी बताएगा, आपको क्या बनाना है, peroxydisulfuric acid वाला, anion H2O8-2, peroxylinkज होगा इसमें, that means oxygen, oxygen के 20 लिंकज होगा, ऐसे, तो यह minus 1 में, और अगर, aluminium sulfate ले रहो, anode electrode, तो cation आपके पास, aluminium है, और anion sulfate है, cathode पे cation जाएगे, cation छापा का नहीं है, तो इसलिए water reduce होगा, water reduce होगा, तो hydrogen gas, और anion, CBI का part नहीं है, इसलिए water को oxidize होना पर अपर अपर अगा, तो O2, तो I hope आपको यह, बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आप ध्यान से एक मर्दवाद देख लो, मैंने, जाते जाते ग्यान की बात, और that is very important, कि ध्यान से देखो, जब oxidation of water करार हो आप, तो oxidation का मतलब क्या होता है, loss of electron, इसलिए आपने product side में electron दिखा दिया, अब यह reaction को कैसे लिखें, यह reaction को रटना नहीं है, समझो मेरी बात को, water के बारे में आपको मालूम है, कि oxygen से hydrogen attach है, oxidation state अगर देखें, तो hydrogen का plus 1 होगा, इस hydrogen का plus 1, और इसका minus 2 होगा, और oxidation is loss of electron, तो आप कुदी सोचो, loss of electron क्या hydrogen कर सकता है, नहीं, और रेड़ी वो भी खा रही है, उसके पास ताव electron ही नहीं बचा, plus 1 oxidation state में, तो यह कभी भी lose नहीं कर सकता है electron, तो loss कौन करेगा, oxygen करेगा, तो oxygen minus 2 से किसमें जाराग 0 में, तो इसलिए O2 बना दिया, चुकि H plus का कुछ नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम only oxidation की बात कर रहे हैं, तो इधर अगर यह H plus में, तो इधर भी H plus में रहना चाहिए, तो इसलिए मुझे यहाँ पर दिखाना पर रहा है H plus, और यहाँ पर electron, अब balance करना है, तो अब यहाँ 2 oxygen था, तो इसलिए मुझे यहाँ 2 करना पड़ेगा, तो 4 hydrogen हो गया, तो 4 H plus, 4 plus को balance करने के लिए, क्योंकि इधर कोई charge नहीं है, वाटर निट्रल है, तो इधर भी 4 plus और 4 minus से charge बैलेंस होना चाहिए, तो ऐसा नहीं कि आपको oxidation की reaction को रटना वाटर कर, क्योंकि oxidation हो रहा है, loss of electron, loss कौन कर सकता है, oxygen है क्यों, क्योंकि hydrogen के पास तो electron ही नहीं है, और जो condition में hydrogen है, इस इधर है, उसी condition में इधर भी उना चाहिए, क्योंकि we are talking only oxidation, वैसे ही आ जाओ, reduction, reaction अगर water का लिखना हो तो, reduction मतलब gain of electron, तो again gain कों करेगा, gain आपका hydrogen करने वाला है, क्योंकि यही भीखारी है, इसी के पास electron नहीं है, यही plus oxidation state में, तो यहाँ पे hydrogen अगर आपका electron gain कर रहा है, तो H plus से वो किसमा आ गया है, H2 में, oxygen को एगर कोई chain नहीं होना चाहिए, क्योंकि we are talking only reduction, that is gain of electron, तो oxygen औरेड़ी यहाँ पे minus 2 है, तो यहाँ पे भी वो minus 2 में होना चाहिए, इसलिए एक hydrogen को attach करके रखा, उसकी वज़ासे एक minus आया, और इस minus के वज़ासे इसके एक minus आया, तो यह minus 2, क्योंकि oxygen में कोई chain नहीं होना चाहिए, उसके oxidation state में, hydrogen में change हो रहा है, hydrogen यहाँ पलस 1 से 0 में जा रहा है, gain of electron is called reduction, इसलिए water का जब भी reduction करोगे, तो hydrogen gas मिलेगी, और water का oxidation करोगे, तो oxygen gas मिलेगी, और याद कैसे रख सकते हैं, O for oxidation, O for oxygen, reduction मतलब ही क्या होता है, addition of hydrogen, तो hydrogen मिलेगा, यह reaction कैसे हो रही है, यह चीज़ बिल्कुल clear होना चाहिए, now, एक और question पुछा जाता है, कि अगर oxidation हो रहा है, तो ध्यान से देखो, H plus क्या होता जा रहा है, increase होता जा रहा है, तो इस से क्या होगा, अगर water more oxidize होंगे, तो आपका solution कैसा होता जाएगा, acidic nature में, that means pH क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, या pH क्या होगा, 7 से कम होगा, तो यह सब question आपको पूछे जा सकते हैं, कि किसी aqueous electrolyte को अगर हम electrolyze कर रहे हैं, तो solution का condition क्या होगा, acidic हो जाएगा, basic हो जाएगा, neutral रहेगा, pH के बारे में, तो यह सब पूछा जाए, तो यहां से समझ मैंगा, similarly जब reduction हो रहा वाटर का, तो ध्यान से देखो, क्या produce हो रहा है, OH-, that means basic character solution का बढ़ेगा, OH- बढ़ने का जासे solution, basic हो जाएगा नेचर में, pH आपका बढ़ेगा, that means pH 7 से ज़्यादा होगा, तो इस टाप के भी question कूछे जाते हैं, इसलिए घ्यान की बात बहुत important होती है, Hello friends, कैसे हो, आज मैं आपको, एक, ऐसी trick देने जा रहा हूं, जिससे आप, electrochemistry मे, electrolytic cell, या faradage law पे बेस, जितने भी question आएंगे, उसको आप बहुत easily कर लोगे, तो देखो, trick का point बहुत simple है, जहां पे भी मैं equivalent लिखूंगा, उसको EQV से लिखूंगा, equivalent को, ओके, तो faradage law पे बेस दिया, electrolytic cell से आने वाले, किसी भी question को, आप कैसे करेंगे, simple, इस trick से करना है, आपको question में, कुछ भी पूछा जा रहा है, उसको अभी ध्यान नहीं देना, आपको क्या कर लेना है, किसी भी तरह, आपको equivalent निकल लेना है, trick का funder क्या है, trick का concept क्या है, कि आपको किसी भी तरह, equivalent निकाल लेना है उस question में और कैसे निकालना है तो question में information क्या given है अगर mole given है तो n factor से multiply कर दो उससे आपका equivalent आजाएगा right suppose करो mole नहीं given है current और time given है तो current किस में होना चाहिए यह धियान रहे current ampere में होना चाहिए और time second में होना चाहिए अगर current ampere में है time second में है तो दोनों को multiply कर दो और 965 और 0 से divide कर दो तो आपका equivalent आजाएगा अगर charge given है C का मतलब यहाँ पे अगर charge कूलम में given है तो 965 और 0 से divide कर दो आपको equivalent आजाएगा या फिर question में बोल दिया कि एतना farad है electricity पास किया तो जितना farad है उतना ही equivalent दियान से समझें कि आपको question को पर कर करके समझ मा जाएगा कि इन में से कौन सा formula लगाना है to find the equivalent क्योंकि आपका पहला aim होना चाहिए कि equivalent हम निकाल लें तो equivalent mole into an factor अगर mole given है तो या फिर current time given है तो इस formula से charge given है तो इस formula से या directly word में बोल दिया कि एतना faradage पास हुआ है electricity तो जितना faradage होता है उतना ही equivalent होता है important point है जितना faradage होता है उतना equivalent क्योंकि कभी-कभी equivalent न बोल करके बोल देता है एतना faradage या find number of faradage तो that means आप से क्या पूछा जा रहा है equivalent पूछा जा रहा है दूसरा एक और तरीका है अगर normality given है तो volume से multiply कर दो volume should be in liter तो भी आपको equivalent है जागा normality into volume से तो total द्यान से देखो 5 formula आपके पास depending की question में क्या mention है उससे आप क्या निकाल लेंगे equivalent now question is कि mole के निकालने का एक और तरीका है जो औरेड़ी आप जानतो हो सकता है directly mole ना दे तो क्या दे सकता है कि एतना mass deposit हुआ या एतना mass liberate हुआ तो अगर weight given है तो molecular weight से divide कर दो अगर molecule है तो atom है तो atomic weight से तो mole आजाएगा और फिर उसको in factor से multiply कर देंगे तो equivalent आजाएगा similarly अगर molarity given है तो volume in liter से multiply कर दो यहाँ से भी mole आजाएगा या फिर हो सकता है volume at stp given हो तो 22.4 liter से divide कर दो यहाँ से भी mole आजाएगा तो क्याने का उतलब है कि आपको mole किसी तरह निकाल लेना या फिर number of particle given है तो एवगादरो number like 6 into 10 की power 23 से आप divide कर दो तो very simple है mole हो सकता है directly ना दे तो indirect way में इसमें से को information है तो mole आजाएगा n factor से multiply करेंगे तो equivalent आजाएगा now तो question is कि sir यह n factor कैसे निकालेंगे तो very simple n factor निकालने के लिए आपको simple सा point है अगर वो ions की बात कर रहो हो तुम ions का अगर लगा रहो तो जो charge होगा ion पर वही उसका n factor हो जागा जैसे copper plus 2 का अगर n factor पूछे तो 2 charge 2 है CL minus तो उस पर minus 1 charge है तो 1 तो ions के किसमे तो बहुत easy है charge on the ion वही हो जागा n factor right molecules के अगर निकालना हो तो molecules के किसमे आपको यह देखना है कि उसको अपना octate complete करने के लिए कितना electron चाहिए तो जैसे यहाँ पर hydrogen right तो एक hydrogen को एक चाहिए 2 hydrogen है तो 2 हो जाएगा similarly एक oxygen को 2 चाहिए यहाँ पर 2 oxygen है तो 4 हो जाएगे similarly एक hydrogen को that means chlorine, bromine, iodine इन सब को एक चाहिए 2 है तो 2 हो जाएगा और यह याद भी रखना है डारेक्ली यह तो समझा भी दिया है यही maximum 99% केस में यही सब यूज होंगे तो hydrogen का 2 halogen का भी 2 oxygen का 4 कैसे very simple hydrogen को 1 electron चाहिए 2 hydrogen है तो 2 oxygen को 2 electron चाहिए octate complete करने के लिए 2 oxygen है तो 4 and halogen को 1 चाहिए क्योंकि last cell में 7 electron है 2 है तो फिर 2 तो यह हो गया reaction के केस में कैसे निकालेंगे तो reaction के केस में आपको देखना है कि कितना electron transfer हो रहा है और ध्यान दे per mole के लिए निकानना है यह important point है एक mole के लिए कितना electron का transfer हो रहा है for example जैसे यहां पर मालो यह reaction लिखी हुई है अब इसमें आपको जिसका निकाना है ध्यान दे n factor particular particular iron या compound का निकलता है तो जैसे अगर मुझे water का निकानना है n factor तो ध्यान से देखो इसके 2 mole के लिए 4 electron का transfer हो रहा है reaction balance है तो 2 के लिए 4 का हो रहा है लेकिन हमें निकानना है कितना 1 mole के लिए तो 2 के लिए 4 हो रहा है तो 1 mole के लिए कितना हो जागा 2 तो इसका n factor कितना हो जागा 2 similarly अगर मालो कि मुझे h plus का निकानना है तो ध्यान से देखो इसके 4 mole के लिए चार required हो रहा है, चार के लिए चार, तो एक mole के लिए एक हो जाएगा, तो इसलिए इसका in factor कितना हो जाएगा, one, similarly अगर oxygen का निकानना है मुझे तो बोलो, तो ध्यान से देखो, oxygen का कोफिशन केतना है, one, तो one mole के लिए कितना required हो रहा है, four, तो one के लिए four और पर mole का ही निकानना है, तो एक mole के लिए चार, तो इसलिए उसका in factor कितना हो जाएगा, चार, तो यहाँ से भी देखो, oxygen का मैंने चार ही लिखा था, और यहाँ hydrogen का one लिखा था, ions के case में charge में, उस पे plus one charge है तो one हो जाएगा, right, तो यह N factor, बस आपको इतना ही ध्यान में लखना है, ions मिलेंगे तो चार्ज होगा, molecule में fix हो गया, यही होँगे, और reaction के case में अगर निकानना ही जुरत परी, वैसे तो परेगी नहीं, अगर परी, तो one mole के लिए कितना electron transfer हो रहा है वो आपको निकानना है, okay now, what is Faraday sir, what is Faraday, Faraday एक scientist का नाम था, और उनका क्याना था कि जो charge of one mole of electron होगा, एक mole, एक mole electron का जतना charge होगा, उसको उसने अपने नाम पे Faraday ज बोल दिया उस number को, तो one mole मतलब केतना हो गया, six into ten की पार 23, और electron पे charge केतना होता है, one point six into ten की पार मानस 19 कूलंग, तो इस number को आप multiply कर लो, तो multiply करोगे तो approximately 965 dollars 0 है, इतना कूलंग, तो यह कितना बड़ा number बार बार यूज़ करना पड़ता है, इसलिए उसने इस number को बोल दिया कि one Faraday ज बोल दो, जैसे one meter, मतलब hundred centimeter, तो hundred एक बड़ा number है, राइट, बोलने में time जाता है, तो hundred centimeter को आपने कितना equivalent कर दिया, one meter की equivalent के, तो वैसे ही एतनी बड़ी quantity को उसने बोला कि इसको one Faraday मानलो, अपने नाम पे रख दिया, तो one Faraday मतलब 965 dollars 0 कूलंग, इसलिए ध्यान से जखो, charge अगर कूलंग में given होगा, तो हमने उसको किससे divide किया है, 965 dollars 0 से, similarly charge क्या हो जाएगा, current into time, इसलिए हमने किससे divide किया, 965 dollars 0 से, तो one Faraday का यह मतलब है, now Faraday का जो second law था, उसका यह कहना था कि अगर आप same amount of electricity pass करतो हर electrode पे, तो फिर हर electrode पे क्या होगा, equivalent same होगा, बस यह point आपको ध्यान में रखना है, यही सबसे important point है, कि अगर एक given electrolytic cell में अगर आप same amount of electricity pass करतो हो, तो हर electrode पे equivalent same होगा, ध्यान दे, क्या same होगा, equivalent, weight same होगा, ऐसा नहीं बोला, mole same होगा, ध्यान दे, ना weight same होगा, ना mole same होगा, क्या same होगा, equivalent, इसलिए मैंने equivalent पे जोड़ दिया, हर electrode पे, चाए वो anode हो, cathode हो, दोनों पे ही equivalent क्या होगा, same होगा, हम equivalent को equal कर देंगे, यह हमारे सबसे important point होगा, और equivalent equal कर करके, फिर हम जो unknown होगा, वो निकाल सकते हैं, तो आपको, I hope, यह trick का फंडा समझ मागया होगा, कि हम, यह concept का फंडा समझ मागया होगा, कि हम क्या करने जा रहे हैं, इस तरह के जितने भी question पूछे जाएंगे, सबसे पहले आपका काम है, equivalent निकालना, और equivalent अगर anode पे निकल गया है, तो वही cathode पे होगा, equal कर देना, उससे अनोना जाएगा, एक और trick का point यह है, कि अगर आपको reaction के case में N factor निकालना, तो कैसे निकालना, very simple trick है, ध्यान से देखो, in case of reaction, reaction के case में आप N factor कैसे निकालेंगे, change in oxidation state, आप क्या कर लेंगे, oxidation state में change निकालेंगे, into number of atom, उसको मैं apply करके बताता हूँ, जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो, chromium plus 6 में, और इधर, यहाँ पे 3 में, right, तो change, अगर इसका मुझे N factor निकालना, ध्यान दे N factor individual का निकालता, अगर इसका निकालना है, तो change तो अभी भी 3 से 6, तो 3 का ही रहेगा, right, लेकिन number of atom इसके 1 है, तो इसका कितना होता है, 3, similarly question number 2 में, यहाँ से यहाँ तक में, तो यहाँ पे carbon plus 3 में, यहाँ पे carbon 4 में, right, तो अगर इसका निकालना है, इन factor, तो 3 से 4 में गया, change हुआ 1 का, number of atom 2, तो यहाँ पे इन factor होगा 2, जबकि अगर इसका निकालना होगा, तो change तभी भी 1 का, लेकि number of atom एक ही है, तो यहाँ पे 1 होगा, बस यह point जान देना है, यहाँ पे अगर आपको निकालना हो, तो ध्यान से देखो, plus 1 से 0 में, change आपका होगा 1 का, तो 1 into number of atom 1, तो 1, और यहाँ पे भी 1 change का, और number of atom 1, तो 1, तो ऐसा भी हो सकता है, same हो जाए, तो बस यही confusion, आपका दूर करने के लिए, मैंने यह सब example लिया, कि N factor individual निकालता है, change in oxidation state, दोनों तरफ तो same ही रहेगा, number of atom से फर्क पड़ जाएगा, Now question number 4 में, iron यहाँ पे आपका 8 by 3, oxidation state में, यहाँ पे 0 में, right, तो अगर मुझे इसका निकालना होगा, तो change कितना हो गया, 8 by 3, minus 0, 8 by 3 का number of atom कितने है, तो 3, तो यहाँ पे कितना हैगा, 8, जबकि यहाँ पे अगर मुझे निकालना होगा, तो change कितने हो गया, 8 by 3 का number of atom कितने 1 तो कितना हो जागा 8 by 3 very simple similarly अगर मुझे माल लो यहाँ पे निकानना हो तो यहाँ पे iron plus 3 में यहाँ पे iron plus 2 में तो change आपका तो 1 का हो गया number of atom 2 तो यहाँ पे answer हो जागा 2 right और यहाँ पे अगर निकानना हो तो change तो again 1 का हो लेकिन atom एक ही है तो यहाँ पे हो जागा 1 बस यह point जागा रखना है similarly यहाँ पे mn7 में और यहाँ पे 2 में तो change 5 का atom 1 तो कितना हो जागा 5 यहाँ पे अगर निकालें तो change तो 5 का लेकिन atom भी 1 है तो क्या हो जागा 5 तो इस तरीके से आप easily निकाल सकते हैं now next अगर मान लो कि मुझे इसका निकालना है तो यहाँ पे iron आपका कितना में plus 2 में carbon कितना में plus 3 में oxygen कितना में minus 2 में सबका oxidation state left side में लिख ले न right side में iron plus 3 में यह दिखी रहा है carbon आपका plus 4 में oxygen अभी भी minus 2 में तो अगर मुझे इसका निकालना है तो ध्यान से देखो इस iron का अगर मैं चेक करूँ तो 2 से 3 में गया तो change हो गया 1 का into number of atom 1 plus सब का ले लेना add करना है carbon का चेक करूँ तो 3 से गया 4 में change हो गया 1 का atom है 2 plus oxygen का minus 2 minus 2 same ही रहा गया तो change 0 का वा into 4 इसलिए oxygen का मैं नहीं लेता हूँ तो ये पूरा आपका calculation इसका n factor देगा तो कितना गया ये 1 और इधर ये 2 तो 3 हो जाएगा इसका n factor तो इस तरीके से आपको करना है हर एक एक element को पकरना है और उसका change निकाल लेना है और into number of atom जिसका आप निकाल लो तो I hope ये आपको n factor निकालना बहुत easy लगा होगा तो चली अब हम बात करते हैं application की तो application में question number one है कि product which is not obtained ध्यान दे which is not obtained during the electrolysis of brine solution तो another question is what is brine solution तो you know NaCl aqueous जब water में आप salt को NaCl को dissolve कर देंगे तो उसको बोलते हैं brine solution तो right यहाँ पर आप ध्यान से देखो तो आपका NaCl कोन है Cl- cation कोन है Na+, और water आपके पास तो है right क्यूंकि aqueous है now the question is आपको kya-trick बताय था anode पे anion जाएंगे तो यह anion है यह आपका anode पे जाएंगा और anion CBI का पार्ट है तो यही reduce oxidize हो जाएंगे तो क्या मिल जाएंगा Cl-2 gas right और cathode पे आपका cation जाएंगा but cation छापा का पार्ट नहीं है तो यह आपका reduce नहीं होगा तो water reduce होगा और water reduce होगा तो क्या मिलेगा H2 gas right और OH- आपको रहेंगे क्योंकि oxygen का कोई chain नहीं करना आपको oxidation state तो आप ध्यान से देखो तो not obtained पूछा है क्या chlorine मिलेगा yes यह मिलेगा क्या H2 मिलेंगे yes मिलेंगे OH- yes मिल रहा है और Na plus है तो NaOH बन जाएगा तो यह भी होगा that means HCl आपको नहीं मिने वाला है इसलिए option क्या हो जाएगा B now next question number 2 again which one of the following is correct for electrolysis of Brian solution फिर से पूछा गया Brian solution के बारे में क्या correct है तो यही same point तो दियान से देखो क्या हो रहा है क्या कर रहा है chlorine at cathode तो गलत हो गया chlorine कहा पे मिलेगा anode पे तो यह option गलत O2 at cathode तो O2 तो खर मिलेगा है नहीं cathode पे cathode पे क्या मिल रहा है आपको hydrogen H2 at anode तो यह भी क्या हो जाएगा गलत तो दियान से देखो यह सब चीज़े exam में क्या होती है problem create कर देती cathode पे क्या होगा anode पे जबकि रफी सर के simple trick से cathode पे catane जाएंगे anode पे anode जाएंगे वहाँ से कर सकतो Brian solution है तो anode पे anode जाएंगे तो CL2 तो इसलिए anode पे CL2 होना चीज़े इसलिए यह गया और cathode पे catane जाएंगे catane छापा का पटने तो hydrogen इसलिए आपका यह CL2 और O2 गया OH-I cathode तो यह सब देख सकतो cathode पे आपको यह reaction हो लिए तो OH-V produce हो रहा है तो इसलिए यह option क्या हो जाएंगे आपका क्या हो जाते हैं सोचने लगते हैं यह question कैसे करें लेकिन बहुत ही यह द्यान से देखो आपको faradage निकालना मतलब equivalent निकालना है right केतने के लिए 1 mole of iron from Fe3 Fe3O4 तो Fe3O4 से आपको क्या लेना है iron निकालना है number of faradage मतलब equivalent निकालना जेतना equivalent होता उतने faradage होता equivalent कैसे निकालनेंगे तो आपको mole given है mole केतना आपको द्यान से देखो mole हो गया 1 into N factor तो reaction के case में N factor कैसे निकालते हैं यह भी trick आपको दे रखाऊ यहाँ पे oxidation state देखोगे iron का तो क्या जागा 8 by 3 और यहाँ पे केतना है 0 तो change केतने का हो गया 8 by 3 का into number of atom हमें निकालना है किसका iron का iron का केतना atom है 1 तो into 1 तो केतना हो जागा 8 by 3 that is 2.67 so option है always reaction के case में change in oxidation state into number of atom जिसका निकाल रहो अगर इसका निकालते हैं तो number of atom 3 लेते हैं और mole को multiply कर देंगे N factor में तो आपको equivalent यह faraday जाज़ेगा similarly question number 4 में द्यान से देखो again faraday is पूछ रहा मतलब equivalent पूछ रहा है to reduce 1 mole mole given है CR2 O7-2 CR plus 3 तो आप यह reaction लिखो CR2 O7-2 से कहा जाना है CR plus 3 में हमें निकालना है कि quantity of radica to reduce 1 mole of this इसका 1 mole तो mole हो गया 1 N factor कैसे निकालेंगे तो change कितने का द्यान से देखो 6 से 3 में जा रहा है change हो गया 3 का into number of atom इसकी बात कर रहे हैं तो atom कितना है? 2 तो 2 तो कितना हो जाएगा? 6 so option will be B लेकिन अगर वही इसका पूशता तो क्या हो जाता? इसका moles given होता, right? इसका moles जो भी माल लेते हैं X into change तो अभी भी वही रहता 3 लेकिन number of atom यहाँ पे एक ही हैं तो 1 होता बस ये point को ध्यान में रखना है आपको next question question number 5 कह रहा है कि dilute solution of H2SO4 is electrolyzed using a current of 9.65 ampere for 16 minutes and 40 seconds के लिए तो आपको volume of gas बताना है at STP अब यह सब question को देखते ही बच्चे क्या कर देते हैं leave कर देते हैं, छोड़ देते हैं लेकिन मैं कह रहा हूँ देखो कितने simple way में मैं कर रहा हूँ उसी trick से आपको क्या information given है? current का और time का तो क्या हम equivalent निकाल सकते हैं? trick बता रहा हूँ अगर current और time given हो तो equivalent क्या होगा? धियान से देखो equivalent is equal to current 9.65 ampere into time time second में लेना है 16 minute 1 minute में 60 second right तो 96 960 plus 40 मतलब 1000 second हो गया है divided by क्या करना है? 965 00 से तो इसका decimal से आप इदर नीचे 100 कर सकते हैं ये 30 0 से ये 30 0 कैंसल कर सकते हैं ये 965 से ये 10 times में तो direct देखो 1 by 10 equivalent हो गया that is 0.1 equivalent हो चुक है अपका now किसको electrolyze कर रहे हैं? तो H2SO4 को तो H2SO4 से क्या क्या मिनने वाला है? H plus SO4 minus 2 you know कैटाइन कहा जाएंगे? cathode पे CC आपको दिया धा ट्रिक catane cathode पे और आपको क्या मिल जाएंगे? hydrogen gas NIN कहाँ पे जाएंगे? anode पे लेकिन ये CBI का part नहीं है तो water oxidize होगा तो क्या मिलेगा? O2 gas तो पहले तो क्या-क्या product मिलेंगे? वो भी आपको बता रखाँ तो cathode पे आपको hydrogen gas मिल रही है anode पे oxygen you know की at each electrode equivalent will be same तो येसलिए मैंने ये equivalent निकाले इसको मतलब hydrogen का कितना equivalent है? 0.1 oxygen का कितना equivalent है? 0.1 दोनों का equivalent से हम होगा अब equivalent से क्या मैं more निकाल सकता हूँ? तो yes, definitely equivalent is equal to क्या होता है? mole into N factor hydrogen का N factor बता रखा हूँ एक hydrogen को एक electron चाहिए दो hydrogen है तो दो electron तो यहां से mole आपका क्या गया? बताओ मेरे को mole केतना गया? 0.1 by 2 similarly अगर मैं यहां से निकाल हूँ तो क्या हो जाएगा? mole into N factor oxygen की बात कर रहे हैं तो oxygen एक oxygen को 2 electron चाहिए दो oxygen है तो 4 तो क्या हो जागा? N factor 4 तो यहां से mole केतना होगा? oxygen का बताओ 0.1 by 4 तो देखो आप दोनों के आपको क्या गया है? mole आ चुके हैं यहां पे दोनों का equivalent same था mole same नहीं होते हैं यह ध्यान देना sorry यह equivalent आपको आ चुका था अब mole आ गया है you know STP condition पे 1 mole of any gas occupy 22.4 liter again आपको क्या रहा है किसमे centimeter क्यों 1 centimeter क्यों कितना होता है? 1 ml तो you know STP पे अगर मैं बात करूँ तो 1 mole of any gas 224 00 ml हो जाएगा तो एतना mole का volume कितना होगा बताओ 0.1 into 2 into 224 00 और similar लिए अगर इसका निकालूंगा तो कितना हो जाएगा बोलो 0.1 by 4 into 224 00 तो यह इतना volume आपको आ जाएगा इस point से 10 cancel भी कर सकतो और यहां से 21 the 21 the 22 the तो 1120 1120 ml आपका hydrogen का volume मिनने वाला है और अगर इसका cancel करोगे आप तो कितना जाएगा 4, 5 the 20 24 तो यह हो जाएगा 560 तो यह 560 ml आपको oxygen का मिनने वाला है लेकिन आपको question में mention नहीं किया सिर्फ बोला volume of gas produced at STP तो इसका अंतलब दोनो electrode का आपको बताना है अगर वो mention करता कि volume of gas at anode तो फिर anode मतलब आपको oxygen का volume बताना होता volume produce at cathode तो फिर आपको hydrogen का बताना होता है यहाँ पे कुछ mention नहीं किया तो दोनों का बताना है तो total volume कितना हो जाएगा बताओ 1120 प्लस 560 तो आपको इतना ml मिनने वाला है तो यह just मैं एक आपको idea देना चाहा रहा हूं राइट मैं 100 question तो नहीं करा सकता लेकिन मैं एक idea देना चाहा रहा हूं कि आप 100 question को कैसे कर लोगी easily मेरे इस simple trick से always question में जो information given है उससे आप equivalent निकाल लो और एक बार आपको equivalent आगया तो वो हर electrode पे वही equivalent रहने वाला फिर उसके बाद उस equivalent को यूज कर लो mole into n factor से या other formula से depending कि आपको चाहिए क्या यहाँ पर मोल चाहिए था क्योंकि we know कि one mole of any gas occupy 22.4 liter इसलिए हमने mole into n factor का formula लगाया n factor कैसे calculate करना यह trick में दे रखा हूँ तो mole गया mole गया तो फिर उससे mass पूस्ता अगर यही पर mass पूस्ता तो mass भी निकाल सकते थे ध्यान से देखो यही पर अगर mass पूस्ता तो molecular weight से multiply करके mass तो इसलिए मैं बस एक बताना चाह रहा हूँ कि question का concept एक होता है लेकिन question infinite हो सकते है तो आपको अगर concept के लिए रहे तो आप किसी भी question को कर लेंगे now next question number 6 कह रहा है कि find mass at cathode cathode पे mass बताना है अगर 44.8 liter chlorine produce हुआ है anode पे at STP via electrolysis of aqua sages here तो again देखो इस question को मैं कैसे easily कर रहा हूँ मेरा हर वक्त या हर question में क्या concept रहता है कि हमें equivalent निकार लेना है यहाँ पे equivalent निकारने के लिए क्या information है देखो ध्यान से equivalent is equal to question को पढ़ने के बाद क्या पूछा है वो बाद में पहले equivalent निकारना है equivalent is equal to क्या information है volume given है chlorine का STP पे तो mole into n factor से तो 44.8 को में divide कर दूँ 22.4 से तो यह mole आ गया right और into n factor किसका information given है chlorine का chlorine का n factor केतना two right क्यों एक chlorine को एक electron चाहिए दो chlorine है तो दो electron तो equivalent आ गया आपको equivalent केतना हो जागा द्यान से देखो आप तो यह two होचो कि a g c l है तो a g plus है आपके पास c l minus है राइट यह cation cathode पर आएंगे और यह छापा का पार्ट है तो यह reduce होगा और यह anion anode पर आएंगे और यह c by का पार्ट है तो यह oxidize होगा तो इसलिए chlorine के बारे में पार्ट है सबके equivalent से हमोते हैं अब अगर इसका हमें क्या निकाना है mass तो equivalent मालूम है तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ फिर से mole into n factor बोलो लिख सकता हूँ mole into n factor लिख दिया sir तो mole नहीं मालूम है तो वो निकाना है माल लिए कि mole x n factor a g का मालूम है yes देखो a g plus 1 से 0 में जा रहा है तो change कितने हैं का 1 और number of item तो एक ही है right a g में तो n factor इसका कितना हो जागा 1 तो यहां से moles भी by the way कितना आगे आपको a g का बोलो a g का moles भी आगे आपको x की value आगे 4 bones अब क्या a g की moles आए तो mass नहीं निकाल सकते क्या definitely निकाल सकते हैं क्या हो तो यह जतना भी आ जागा कितना जागा 432 ग्राम तो ध्यान से देखो question को again I am repeating कि बहुत इज़ी होगा आपको जो information given है question में उससे निकाल लेना equivalent और equivalent कैसे निकालना आपको trick दे रखाऊ information के according एक बार equivalent निकाल गया तो y equivalent cathode पे भी होगा और anode पे भी होगा right product कैसे analyze करेंगे क्या मिलेगा cathode anode पे उसके लिए मैं simple first lecture में आपको बता रखाऊं एक बार आपको पता लग गया n factor कैसे निकालना है वो भी बता लग गया तो moles आ जागा मोर्स आगया तो उससे mass आ सकता है उससे atom जब नहीं किया mass भी पूछा है भी पूछा है कि number of atom तो four into क्या हो जाता है यहने right तो इस टाफ से कुछ भी पूछा जाए तो आप easily कर लोगे ज्यान की बात में मैं आपको एक ऐसे बंदे से मिलाने जा रहा हूं जिसका कहना हम लोग आज तक मान रहें that means we are going to talk about faraday's law तो देखो इसका कहना बहुत simple था इनका कहना था कि जितना ज़्यादा charge आप पास करेंगे electrolytic cell में उतना ज़्यादा mass deposit या liberate होगा electrode पे तो according to him w is directly proportional to charge past right और इस लिए इस proportional को हटाएंगे तो एक constant उन्होंने यूज़ के that is w is equal to z into q where z is what electrochemical equivalent ओके और you know जो current होता है i वो charge per unit time होता है तो q is equal to i into t तो इसलिए मैं w को ऐसे भी लिख सकता हूं z into i into t तो यह formula आपको कभ यूज़ करना है जब आपको electrochemical equivalent given हो तभी आप यूज़ करेंगे current ampere में और time second में तो आपको mass deposit या liberate आ जाएगा electrode पे ओके नाओ जेड का अगर निकानने का बात है तो कैसे निकालेंगे तो equivalent weight को divide कर देना 965 dollar 0 से यह formula कैसा है तो उसको भी समझाता हूं तो यह तो उसका क्याना था उसका simplified version इधार है we already know equivalent कैसे निकाल सकते है mole into n factor से this is also equal to it upon 965 dollar 0 right तो mole को मैं क्या लिख सकता हूं given weight by molecular weight into n factor is equal to it upon 965 dollar 0 हमें weight निकानना weight को इस साइड रखा molecular weight उस साइड जाएगा n factor डान मा जाएगा तो molecular weight by n factor 965 dollar 0 as it is i t तो कभी भी molecular weight में n factor से divide करते हैं तो उसी को बोलते है equivalent weight तो यह क्या हो गया equivalent weight by 965 dollar 0 into current into time अब अगर आप ध्यान से देखो तो यहां आपका w है right यहां भी w है weight यहां पर i into t है यहां पर भी आपका i into t है तो इसका मतलब jet किसके बराबर है equivalent weight by 965 dollar 0 जिसको मैंने यहां लिखा है तो कभी भी jet निकानना हो तो equivalent weight को 965 dollar 0 से divide कर दो equivalent weight कैसे निकालेंगे molecular weight में divide कर देंगे n factor से n factor आपको calculation बता लखां और 965 dollar 0 कहां सा है तो यू नो वन फेरेड़ेज इस इकल टू 965 dollar 0 कूलम राइट इन्होंने वन मॉल एलक्ट्रॉन के चार्ज को अपने नाम पर एक फेरेड़े कर दिया था राइट हेलो बच्चो कैसे हो आज हम लोग बात करेंगे galvanic cell के बारे में तो देखो अगर simple word में मैं बोलूं तो जब आप अपने mobile में रफी सर का video lecture देख रहे होते हो तो आपका mobile actually galvanic cell की तरह work कर रहता है आपकी chemical energy जो है वो convert हो रही होती है कि इसमें electrical energy में तो वो कैसे तो समझो तो यहाँ पे हमने एक simple सा आपको diagram दिखाया है जिसमें zinc का मैंने anode लिया है और copper का cathode लिया है ओके anode मेरा किसका है zinc का और cathode किसका है copper का तो इस condition में इसको बोलेंगे daniel cell क्या बोलेंगे daniel cell that means electrode अगर अपने fix कर दिया zinc का है anode और copper का है cathode तो बोलेंगे daniel cell अगर यह नहीं होता तो क्या बोलते galvanic cell तो यहाँ से एक point निकल के आया कि जितने भी galvanic cell है वो daniel cell होंगे not correct but all daniel cell galvanic cell होंगे correct है now समझो यहाँ पे तो यहाँ पे हमने क्या किया है दो compartment बनाया है right एक left और एक right यह L से left हो गया यह R से right हो गया तो आप कैसे पैचानेंगे कि इसमें कौन anode है कौन cathode है तो उसके लिए simple सा trick दिया रफी सर ने loan word क्या करना है cell को loan पे खरीदना है loan कहने क्या मतलब है कि left में always oxidation होगा और वो anode होगा और वो जो plate होगी वो negatively charge होंगी very simple है loan word यहाद रखना L for left, O for oxidation, A for anode और N for negative that means आपका anode इस case में negatively charge plate है जिस पे always and always oxidation होगा और आप कैसे पैचानेंगे कि किसी galvanic cell में की कौन anode है तो वो left वाला part होगा तो right वाला क्या हो जागा cathode तो यहाँ पे इसलिए मैंने zinc को anode लिखा है क्योंकि यह left में और यह right में तो इसको मैंने cathode लिखा है यहाँ पे क्या होगा ध्यान से देखो जैसे ही आप यह wire को connect कर दोगे तो क्या होगा zinc आपका zn plus 2 में dissolve हो करके किस में आ जाएगा aqueous solution में आ जाएगा zinc की pellet दिरे दिरे oxidize होगी तो zn plus 2 में आएगा इसलिए ध्यान से देखो मैंने यहाँ पे यह zinc की rod को क्या क्या दिरे धिरे thin कर दिया पतला कर दिया क्यों क्योंकि zinc जो है आपका zinc rod वो zn plus 2 के form में solution में आता जाएगा oxidation हो जाएगा और इधर क्या होगा जो copper plus 2 है आपका solution में जो copper plus 2 present है वो धिरे धिरे copper की plate पे deposit होते जाएगा इसलिए ध्यान से देखो तो मैंने इसको थोड़ा थिक कर दिया है थोड़ा मोटा कर दिया राइट बासमज माई तो हमने इस left side में क्या क्या है zinc sulfate का aqua solution लिया उसमें zinc rod क्या इधर copper sulfate का aqua solution लिया और उसमें copper dip कर दिया है यह एक मैंने salt bridge दिखाए है यह क्या है salt bridge that means यह ऐसा क्यों क्या ध्यान से देखो जब आपका zinc zinc plus 2 में आएगा तो इधर क्या होता जाएगा positive charge आपका increase होता जाएगा यह बत तो clear right क्यों क्योंकि zinc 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 plus 2 मार रहा है zinc plus 2 औरेड़ी जो salt लिया वहाँ से था plus और zinc की रोड से zinc plus 2 solution में आ रहा है तो इधर positive charge increase हो रहा है और इधर में क्या होगा ध्यान से देखो copper plus 2 solution से copper पे deposit हो रहा है copper plus 2 काम होगा मतलब sulfate iron negative charge इधर increase हो रहा है यह मैंने ऐसा क्यों समझाया है क्योंकि ध्यान से देखो जब zinc आपका ZN plus 2 के form में इसमें आ जाएगा ZN plus 2 के form में तो वो जो दो electron है वो इधर की तरफ जाएंगे जो दो electron से ने लूज किया और वो electron इधर की तरफ जाएंगे और current का flow होगा इसलिए आपका work करेगा now the question is कि अगर positive charge increase होगा तो क्या करेगा इस electron को वो जाने नहीं देगा इसलिए ये cell कुछ देर के बाद work करना बंद कर देता है similarly यहाँ पर क्या हो रहा है अगर कुछ electron इधर आ भी गया तो यहाँ पर क्या हो रहा है negative increase होता जा रहा है negative increase होने को जैसे क्या हो जाएंगे वो रिपेल हो जाएंगे तो कुछ देर के बाद ये cell आपका बंद कर देगा काम करना इसलिए इससे बचने के लिए हम क्या करते है एक salt breeze हैट कर देते है और इसमे कटान और एनाइन jelly form में रख देते हैं जिससे क्या होता है अब जहां से देखो इधर positive increase हो रहा है तो उसको minimize करने के लिए इधर की तरफ कोन आ जाएगा salt breeze का negative वाला part तो neutralize कर देगा और इधर negative बर रहा है तो salt breeze का कोन वाला part इधर आएगा positive वाला और neutralize कर देगा फिर से आपका cell work करने लगेगा तो यह concept है working का अब हर बार हम cell को इतना वड़ा या ऐसे करके नहीं दिखा सकते तो cell को represent करने का एक तरीका है that is point number two कैसे represent करेंगे salt breeze को always double vertical line से show करते है salt breeze को always double vertical line से show करेगा और अगर single vertical line है तो वो faith change को बताता है किसको बताएगा faith change को जैसे solid से liquid में हो गया या liquid से gas जो भी तो अगर single vertical line है तो वो faith change को बताएगा double vertical line जो है वो salt breeze है तो आपको question में क्या देखना है double vertical line right double vertical line के left side वाला always क्या होगा anode double vertical line के left side वाला always क्या होगा anode उसमें कोई confusion नहीं होना चाहिए और right side वाला always होगा cathode इसलिए जब हमें मानलो की एक vertical line ना दे करके कॉमा दिया हुआ इसको तलब क्या है same phase है जैसे for example fe plus 2 fe plus 3 ये दोनों कहां पे होगे solution होगे aqueous solution में तो दोनों का aqueous aqueous same phase है right तो इसलिए इसको कॉमा से separate करके लिखेंगे एक vertical line होगा तो वो phase change को बताएगा that means इधर solid होगा इधर liquid ऐसा या liquid gas phase का जरूर change होगा और double vertical line always salt bridge को बताएगे अब जो man question है कि वो आप से क्या पुछेगा find a knot of cell यहाँ पे knot का मतलब क्या है कहीं पे knot का मतलब knot का मतलब है कि standard condition है वो what do you mean by standard condition standard condition का उतलब है concentration we are taking one molar जो भी आपका equa solution ने present है उसका concentration one molar ले रहे हैं अगर वो gas है तो उसका pressure one bar लेना है temperature जो question में mention होगा वही ले लेते हैं अगर नहीं mention है तो हम room temperature लेते हैं temperature पे that means condition है one molar होना चाहिए pressure gas है तो one bar होना चाहिए अगर gas है तो pressure one bar होना चाहिए temperature जो question में mention है वही हो जागा नहीं तो room temperature लेते हैं calculation को easy करने के लिए 27 degree Celsius भी लूँँगा that means 300 Kelvin ले सकते हैं तो जब भी आपको E naught सिल निकारना होगा standard वाला तो क्या करना है V no की anode पे क्या होता है यह A for anode है anode पे क्या होता है always oxidation तो हमें anode का oxidation potential लेना है cathode पे क्या होता है always reduction तो हमें cathode का reduction potential लेना है ध्यान से देखो यह वाला बस एक ही formula मैं यूज़ करूँँगा book में बहुत सारे इसके formula बना रहते है plus minus minus plus this that मैं कहता हूँ कुछ भी नहीं मेरे को जो मालूम है बस मैं वही करूँगा मेरे को क्या मालूम है anode पे oxidation होता है तो मैं oxidation potential anode का निकालूँगा और cathode पे reduction होता है तो मैं cathode का reduction potential निकालूँगा अगर question में anode पैचान लोगों कैसे salt bridge के left side वाला anode का oxidation potential given है तो वही value put कर देना है और अगर मालू reduction given है तो सिरिफ क्या कर देना उसको minus 3 से multiply कर देना है क्यों point number 5 कभी भी जो oxidation potential होगा वो minus of reduction potential that means दोनों की value numerical value same होगी मालूँ ये 5 है तो ये भी numerical value में 5 होगी लेकिन minus लगा रहेगा तो ये minus 5 हो जागा तो इसलिए हमें anode का oxidation potential चाहिए अगर वही given है question में तो as it is put कर दो नहीं given है वो reduction given है तो सिरिफ क्या कर दोगे उसको उस value को minus 3 से multiply कर देना जैसे for example अब आपको कैसे पता लगा है कि oxidation given है reduction तो very simple यहाँ पर ध्यान से देखो iron plus 2 से कहा जा रहा 0 में तो क्या हो रहा है reduction हो रहा है क्योंकि oxidation state कम हो रहा है तो reduction है तो यह reduction potential given और यहाँ पर not लगा दिया तो standard reduction potential हो गया तो अगर मुझे reduction potential चाहिए तो जो value given वही पूट कर दोगा अगर oxidation potential चाहिए होगा तो जो value given उसमें शिर्फ क्या करोगे minus 3 multiply कर दोगे और अगर कहीं पर ऐसे given है ज्यान से देखो तो यहाँ भी plus 2 से 0 में जा रहा है reduction ही हो रहा है कि यह किस condition में यह वाला जो calculate किया गया वो concentration 1 molar रखा गया और अगर gas होता तो pressure 1 bar राइट बट यह इसको छोड़ करके 1 molar या 1 bar को छोड़ करके किसी भी condition में तो इसको बोलेंगे सिर्फ reduction potential और अगर इस condition में तब standard बोलेंगे तो आप question को पर करके समझ जाओगे कि आपको क्या given है इसलिए मैं थर्ड वाले formula पर काफी जोड़ दे रहा हूँ यह हमें निकानना है कभी भी आपको cell का standard EMF निकानना हो तो anode पर oxidation होता है इसलिए उसका मुझे oxidation potential चाहिए cathode पर reduction होता है दोनों को मेरे को जोड़ देना है बस यही formula याद रखना है question में आप देख लो अगर यही given है तो as it is put करो और अगर नहीं given है तो इस वाले concept साफ change करकर पूट करो now next अगर कहीं पर आपको standard gives free energy पुझा जाए delta G naught तो वो भी आप बहुत इजली निकाल सकतो आपको कैसे निकलना है minus NFE naught से A naught आपको अब यहां बता दिया कैसे निकलना है F fix a right 965.0 N क्या है number of electron कितना transfer होगा है तो वो कैसे निकालेंगे तो very simple है आपको excel represent करके given होगा जैसे यहां पर देखो यह cell represent करके given है तो यहां पर दियान से देखो zinc 0 में इधर में plus 2 में इधर copper plus 2 में और copper 0 में तो यहां पर by the way दोनों का same changes हो रहा है तो यहां पर N की value केतना हो जाएगी 2 और अगर मान लो की same change नहीं होता मान लो की यहां पर just suppose कि यहां पर कुछ X है अगर oxidation state anode पे और cathode पे same है तो N की value Y हो जाएगी जो oxidation state है either side बट अगर anode और cathode पे oxidation state अलग-अलग है जैसे यहां X और यहां Y है तो N की value जो आप put करोगे यहां पे N तो वो क्या हो जाएगा X into Y द्यान रहे जब अलग-अलग होगा तभी multiply करना है same होगा मालो की इधर भी Z है suppose करते है oxidation state और इधर भी Z है तो Z into Z मत कर देना सिरिफ एक Z लिखना है बट अगर different है तो X into Y होगा N की value नाउ यह cell को कैसे represent करते हैं तो very very important cell के representation में आपको क्या बताया salt bridge यह क्या होगा vertical line से salt bridge एक बार आपने salt bridge identify कर लिया double vertical line तो इधर वाला पूरा का पूरा क्या है anode के बारे में information दे रहा है और उधर का पूरा का पूरा cathode के बारे में तो anode पे क्या होता always oxidation तो द्यान से देखो zinc 0 से कहा जा रहा है plus 2 में oxidation तो इस type से दे दिया यह single line क्यों आई क्योंकि zinc आपका solid था metal solid था और Zn plus 2 aqueous में जा रहा है तो solid से liquid है gas faith change होगा इसलिए एक vertical line तो ऐसे करके represent करके देगा द्यान से देखो zinc Zn plus 2 aqueous तो यह हो गया और वैसे ही copper plus 2 जो water में था वो आपका copper पे चीपक रहा है right तो copper plus 2 aqueous चूंकि faith change हो रहे है तो एक vertical line दिया और यह तो एक यह represent करने का तरीका एक और इसी को ऐसे भी represent कर सकता है कि Zn से Zn plus 2 और यहाँ पे bracket में some concentration mention कर देगा जैसे यहाँ पे 0.5 molar तो यह concentration किसका है Zn plus 2 का जो solution में right और इधर भी copper plus 2 का concentration mention कर दिया है और ऐसे करके दे सकता है तो यह भी एक representation है यहाँ से भी ध्यान दे इस point से भी एक important conclusion है कि यहाँ पे अगर मैं गलती से concentration 1 molar और यहाँ पे भी 1 molar कर देता तो यह क्या हो जाता standard हो जाता फिर यह क्या हो जाता standard हो जाता तो कभी-कभी वो question में आपको बोलेगा नहीं वो इस तरीके से represent कर देगा तो इसलिए आपका आँख और दिमाग दोनों खुला होना चाहिए कि वो concentration क्या mention किया है अगर दोनों 1-1 molar होते तो इसका उतलब यह standard है और अगर कोई भी एक different हो गया one से कोई other value हो गई तो वो फिर non-standard है बास समझ में आ गई एक और represent करने का तरीका ऐसे भी है इसी cell को देखो बहुत तरीके से represent कर सकता है लेकिन सम्में basic funda clear होना चाहिए double vertical line को आपको बस identify करना इधर anode है उधर cathode है यहाँ पर कैसे दे सकता है Zn से Zn SO4 पूरा liquor की भी दे सकता है और some of the concentration उसका mention कर सकता है C1 molar में और copper sulfate का concentration दे सकता है C2 molar और इधर copper तो यह भी एक है तो actually मैं आपको कैसे पचानना है तो हमें देखना है कि क्या हो रहा है zinc 0 में था इधर plus 2 में तो zinc का oxidation हो रहा है इधर copper plus 2 में और copper 0 में तो copper का reduction हो रहा है that's mean कभी-कभी confuse करने के लिए ऐसा भी करेगा कि copper से copper sulfate दे देगा वो इसको उल्टा करके दे देगा तो इसका यह मतलब नहीं है कि copper copper plus 2 में जा रहा है क्यों? क्योंकि भगवान ने इसको वर्दान में दे रखा है अगर यह vertical line है तो इधर आपका क्या है cathode ही है और cathode पर always reduction होता है confuse करने के लिए हो सकता है कि वो इसको पलट करके दे दे तो इसका यह मतलब नहीं है कि इधर oxidation हो रहा है क्यों? क्योंकि चीजे fix है vertical line के double vertical line के left side वाला always and always anode होगा और उस पे always oxidation होगा बास सुझ में आ गई? तो ऐसे आपको represent करके दे सकता है जैसे एक और मैंने लिया है कभी-कभी ऐसे भी represent करके देता है और बच्चे पूरा घबरा जाते है घबराना नहीं है बेटा रफी सर साथ में ध्यान से देखो एगेन वही point एक ही point को ध्यान में रखो यह double vertical line हो गया तो यह मेरा salt bridge हो गया इधर वाला anode है उधर वाला cathode है right left में anode होते है right में cathode होते है very simple now the question is कि हम कैसे पैचानेंगे किसका oxidation हो रहा किसका reduction very simple ध्यान से देखो यहाँ पे हेज किसमे है plus one है इधर कहाँ zero तो मतलब hydrogen oxidizer that's it बाकी क्या-क्या लिखके दे दिया उससे हमें नहीं लेना है कुछ यहाँ पे CL माना है यहाँ पे PTA बच्चे सोचने लगते आरे जो है रहने तो उससे क्या लेना हमे कुछ नहीं लेना है वो बाद में हम समझ लेंगे right उसका कोई use नहीं है बाइद अवे hydrogen gas absorb कहां पे होगी platinum पे इसलिए platinum दिया है या फिर आप wire किसमें connect करोगा hydrogen gas में connect करोगा क्या नहीं न तो platinum की rod में connect करेंगे इसलिए वो दिया है तो actually मैं आपको देखना है कि किस element का oxidation state change हो रहा है वो anode पे oxidation reaction में लिखा जाएगा तो यहां पे हेज पलस 0 में जा रहा मतलब मुझे hydrogen का oxidation reaction लिखना पड़ेगा और यहां पे AG CL से AG तो गवराना नहीं है AG यहां पे पलस बन में 0 में मतलब AG का मुझे लिखना पड़ेगा CL क्या होगा उससे कोई मतलब नहीं होना चीए तो I hope यह आपको पुड़ा पंड़ा समझ में आया होगा यह मेरे trick के 5 पॉइंट है वेरी सिंपल तो चलिए हम बात करते हैं application की तो question number 1 में एक reaction आपको given है और इस reaction को कौन सा cell represent कर रहा है यह question पूछा गया है तो ऐसे question को आप बहुत easily कर सकतो जब भी इस type के question आए तो आपको कैसे करना है oxidation state को आपको identify कर लेना है यहाँ पे hydrogen आपका 0 में और यहाँ पे plus 1 में आया हो तो hydrogen का क्या हो गया है oxidation और यहाँ पे ag आपका plus 1 में और यहाँ पे 0 में आया है तो ag का क्या हो गया है reduction तो you know मैंने आपको एक trick दिया था lone word कि left में oxidation होता है और anode होता है तो यहाँ पे आप salt bridge पैचान लोगे right आपको बता रखाऊं तो इसका मतलब सारे left वाले क्या है anode और इधर वाले क्या है यहाँ hydrogen 0 से plus 1 में जा रहा है तो यह option हो सकता है यहाँ पे hydrogen 0 से plus 1 दिखाया नहीं तो यह option नहीं होगा now right side में cathode cathode पे क्या हो रहा है agcl solid जा रहा है ag solid में right तो agcl solid ag solid में यहाँ है वो क्योंकि यहाँ पे तो क्या है आपका agnothry solution है nitrate तो कहीं पे हाई नहीं तो इसलिए यह option भी नहीं होगा तो only option A is possible तो इसलिए मैं कोशिश क्या कर रहा हूँ कि मैं एक question को लेकर करके उसमें जितने भी concept हो सकते हैं उसको यहाँ पे discuss कर रहा हूँ क्योंकि मैं 100 problem तो करा नहीं सकता हूँ लेकिन मैं 3-4 problem लोगा और उसमें सारे concept को discuss करूँगा now question number 2 क्या आपको एक reaction given है उस reaction का delta G given है at 500 degree Celsius तो उस reaction का EMF बताना है ECL बताना है तो देखो इस type के जितनी भी question आएंगे again कैसे करना है तो आपको एक relation बता रखाऊ कि delta G is equal to क्या आता है minus में NFE तो आपको delta G given है N इस reaction के थुरूप पता करना होगा F की value आपको मालूम है 965 00 और E निकाना है इस type के question का यह होगा that means electro chemistry को thermodynamics से relate किया गया है तो delta G आपका 940 kilo joule है kilo joule है तो आप चाहो तो उसको joule में convert कर सकतो N value निकाना reaction की case में इन कैसे निकलते है ध्यान से देखो यहाँ पर aluminium आपका plus 3 में और यहाँ पर कहा जा रहा है 0 में change कितने का हो गया ध्यान से देखो change हो गया 3 का और कितने aluminium change हुआ है तो ध्यान से देखो 2 to the 4 4 by 3 तो 4 by 3 aluminium 3 से 3 तो कितना electron का change हुआ है 4 का ऐसे भी आप check कर सकते है यहाँ oxygen कितना में minus 2 में यहाँ पर oxygen कितना मागए 0 में तो you know एक oxygen को minus 2 से 0 आने में 2 electron 2 oxygen है तो 4 electron कैसे भी आप निकाल सकतो है निहाओ तो यहाँ पर n किवल हो गई 4 965 00 और यह E आपको निकालना था तो यहाँ से E आ जाएगा आप यह 20 से 20 कैंसल कर सकतो आप यह calculate करोगे तो you will get a prox में 2.5 वोल्ट तो answer will be D तो देखो यह question तो हो गया लेकिन मैं आप क्या कहना चाहूंगा द्यान से देखो इसमें क्या क्या किया जा सकता था जैसे यहाँ पर डेल्टा जी दिया है और क्या कर सकता है वो कि इस reaction का आपको डेल्टा हेच दे दे इस reaction का क्या करेगा डेल्टा हेच दे देगा तो यूनो डेल्टा जी इकल टो डेल्टा हेच minus T delta S तो आपको delta H दे देगा इस reaction का अगर मैं E cell दे देता तो इसका उतलब delta G दे दिया आपको तो finally indirect way में E cell दे करके delta G दे देता और आपको temperature given था तो delta S पूछा जा सकता था तो just मैं कहाना चाह रहा हूं कि electrochemistry को thermodynamics से relate क्या जा सकता है region क्योंकि delta G और E cell related है तो आपको घुमा फिरा करके पूछा जा सकता है इसलिए concept पर ध्यान देना concept आपका clear होगा तो आप किसी भी question को कर सकते है now question number 3 में एक आपको cell represent करके दिया और उसका E naught cell given है delta G naught किलो जूल परमोल में पूछा जाला है तो again इस type के question को कैसे करेंगे तो very simple ध्यान से देखो delta G naught is equal to क्या आता है minus में N F E naught यहाँ पर E naught आपको given है F की value मालू में 965.0 only thing is कि N निकारना है तो जब cell represent करके दे तो N कैसे निकालेंगे तो उसके लिए मैंने simple सा trick दिया था कि दोनों साइड आप देख लो oxidation state इधर पलस 1 है इधर पलस 1 है तो आपको बताया था कि अगर दोनों साइड salt bridge के दोनों साइड अगर same charge है जो तो N की value वह हो जाएगा कोई एक charge को लिख देंगे 1 जैसे माल लो suppose करो इधर पलस 2 होता इधर भी oxidation state पलस 2 होता तो N की value को जाता सिर्फ 2 बट अगर माल लो कि इधर पलस 2 है और इधर पलस 3 ऐसा कुछ होता different होता तो N की value क्या होता 2 into 3 तो आपको बताया था कि salt bridge के दोनों साइड में अगर same oxidation state है तो फिर वही N की value हो जागा different है तो दोनों को फिर multiply कर देना तो यहाँ पर 1,1 है तो N की value होगा 1, F965,00 E0 दियान से देखो यह इतना वारा value मैं नहीं लोगा क्यों? क्योंकि मेरे पास option है तो मैं 0.5 that means 1 by 2 ले रहा हूँ we know already कि हम छोटी value ले रहे है तो जो भी answer हैगा उससे थोड़ा बड़ा वाला tick करना है और यह तो joule में आया kilo joule में ले जाना है तो thousand से divide तो यह 2,0 से 2,0 cancer यह 10 से 96.5 2 से करेंगे तो यह कितना आ रहा है? 48.25 इसके आसपास तो यह जो मेरे को value आया है यह थोड़ा छोटा value लिये है और जबकि value थोड़ा सा इससे बड़ा होगा इससे बड़ा कौन है? ध्यान से देख लो 48 कासपास में 51 ऐसा नहीं कि आपको पूरा calculation करना है क्यों? क्योंकि आपको Nobel Prize ने मिनने वाला है वो just आपके approach को check करना चाहा है इसलिए आपको calculation से बचना है now question number 4 कि आपको एक cell represent करके दे दिया है और E naught of this and this यह आपको given है ZN plus 2 से ZN का 4 volt है AG से AG plus का minus में 2 volt है तो E naught cell बताना है इस type के question में बच्चे बहुत confuse होते हैं लेकिन देखो कैसे simple trick से करना है मैंने आपको क्या बताया था? salt breeze के left side वाला always anode होता है और right वाला cathode होता है anode पे oxidation होता है तो इसलिए E naught cell का मेरा formula क्या था? दियान से देखो E naught cell का formula E naught cell is equal to मैंने बोला था E naught of oxidation potential कहां पे oxidation होता है? anode का plus E naught of reduction potential, reduction कहां पे होता है cathode का मुझे बस यही मालूम है, right? तो अब आपने पैचन ले है यह anode है तो anode का आपको क्या चाहिए? oxidation potential question में check करो क्या given है 2 से यह कहां जा रहा? 0 में तो यह आपको क्या given है? reduction potential given है तो हमें क्या चाहिए? oxidation तो क्या करना परेगा इसको? value वाइड रहेगी सिर्फ minus sign लग जाएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? minus में 4 volt plus sign plus आपको कुछ change करने जोरत नहीं है फिर हमें cathode पर क्या चाहिए? reduction potential चाहिए, right? लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा? ध्यान से देखो 0 से 1 oxidation हो रहा है हमें क्या चाहिए? reduction तो reduction चाहिए तो इसको उल्टा करना पड़ेगा तो minus और रेडी लगा हुआ है और फिर से minus लगाँगे तो plus हो जाएगा तो इसलिए 2 volt तो आपको answer क्या हो जाएगा? minus में 2 volt हेलो वच्चो कैसे हो? आज मैं आपको 2 very conceptual trick देने जा रहा हूँ जिससे आप competitive exam में आने वाले problem को बहुत easily कर सकते हो और correct भी कर सकते हो क्यूंकि ये concept तो है बहुत easy लेकिन बच्चे इसमें बहुत confused रहते हैं और question को गलत करका जाते हैं तो आप से वो गलती नहों इसलिए ध्यान से समझो क्या करना आपको कभी भी जब आपको E0 cell calculate करना हो तो वहाँ पे दो tap के question बनते हैं एक वो जहाँ पे cell आपको represent करके दे दिया जाता है तो अगर cell represent करके दे दिया है तो simple आप ये वाला formula लगाएंगे right क्योंकि आपको बता रखा हूँ salt bridge के left side में anode होता है loan word से right side में cathode होता है तो anode पे मुझे मालूम है oxidation होता है इसलिए oxidation potential लेना उसका और cathode पे reduction होता है इसलिए उसका reduction potential लेना दोनों को add कर देना E0 से ला जाएगा तो ये एक tap होगा दूसरा tap होगा होता है जहाँ पे reaction आपको given होती है तो यहाँ पे careful रहना है क्योंकि बच्चों की गलते यहाँ पे ज़्यादा होती है reaction अगर given हो तो चुकि E0 एक intensive property है intensive property होनी कोई से आप direct इसको add नहीं कर सकते यह नहीं कि एक reaction का given है दूसरी reaction का given है तीसरी reaction का पूछा है दूसरी reaction को अगर add कर रहे हैं तो आप इसको add कर दो normal addition को यह follow नहीं करेंगे तो for example कहने का क्या मतलब है जैसे मालो कि इस marker का temperature 25 है और इस marker का temperature 35 है दोनों को अगर मैंने attach कर दिया तो इसका यह मतलम नहीं कि आप temperature 60 हो चुका है तो जैसे temperature एक additive प्रपर्टी नहीं है वैसे ही नौट सेल भी जो वो additive नहीं है डारेक्ट आट नहीं कर सकते तो हम क्या करेंगे सल तो आपको डेल्टा जी नौट से जाना परेगा क्योंकि डेल्टा जी नौट जो वो एक additive प्रपर्टी है वो एक extensive प्रपर्टी है तो हर reaction का डेल्टा जी हम निकाल लेंगे और अगर reaction को add करने से third reaction मिर रही है तो डेल्टा जी नौट भी add हो जाएंगे तो इसलिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि direct आप add नहीं कर सकते और question को कैसे करना है यह मैं application में समझाओंगा भी दूसरे type के जो question पूछाते है वो application E naught का आपको E naught दे दिया जाएगा और उससे related question पूछाते है तो उसमें सबसे important point आपको यह ध्यान देना है कि जिसका जतना ज़्यादा reduction potential की value होगा ध्यान देख with sign हमें consider करना है तो reduction potential की value जितना ज़्यादा होगा positive में उतना अच्छा वो oxidizing agent होगा क्यों? क्योंकि reduction potential ज़्यादा है मतलब क्या हो गया? कि वो उस side जाना चाला है reduce होना चाला है तो अगर यह खुद reduce होगा तो other को क्या करेंगे? oxidize और जो other को oxidize करते हैं उसको क्या बलते हैं? oxidizing agent तो इसलिए reduction potential ज़्यादा है तो अच्छा oxidizing agent होगा बस यह point जाना रखो और vice versa होजागा अगर मालो की oxidation potential ज़्यादा होता तो अच्छा reducing agent होता और you know कि किसी भी cell की reaction को spontaneous होने के लिए खुद से होने के लिए जरूरी क्या e0 greater than 0 ज़िए या e-cell greater than 0 ज़िए वैसे delta g0 smaller than 0 ज़िए या delta g smaller than 0 ज़िए और you know अगर reduction potential given oxidation नी करना हो तो शरिफ minus sign को आपको लगा देना या फिर oxidation given और reduction नी करना तो minus sign शरिफ लग जाएंगे तो I hope यह आपको clear होगा तो हम मैं इस पे best application की बात करता हूँ तो देखिए मैंने एक problem लिया है कि यहाँ पे e naught of pv plus 2 to pv आपको m volt given है pv plus 4 से pv n volt given है तो pv plus 2 से pv plus 4 का कितना होगा m और n के time में m minus x से नहीं तो x की value यहाँ पे क्या हैगी यह आपसे पूछा जा रहा है तो देखो ऐसे problem का बच्चे कैसे अप्रोच करते हैं जहां से देखो पहले तो यह 2 से 0 में जा रहा है तो यह reaction को लिख देते हैं pv plus 2 दो electron ले करके pv में right और जैसे given है तो यह m volt given आपको उके उसके बाद plus 4 से 0 में जा रहा है तो यह लिख देते हैं PB प्लस 4, 4 electron लेकर के PB में चला जाएगा, यह N volt और उसके बाद इसको निकानना किसका है, तो PB प्लस 2 से PB प्लस 4, 2 electron लूज करेगा तो तो मान लेते हैं इसका की, जो भी है, Z volt ऐसा मान लेते हैं, right now उसके बाद वो क्या देखते हैं, कि हमें PB प्लस 2 की साइड में चाहिए, लेफ साइड में, तो यहां पे लेफ्ट में right और PB प्लस 4 राइट साइड में चाहिए, तो इस reaction को क्या करते हैं, reverse करके लिखते हैं वो तो reverse करके लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा, द्यान से देखो, PB is giving you PB प्लस 4 प्लस 4 electron और यह reverse क्या तो minus में N हो जाएगा और उसके बाद इन दोनों को यह add कर देते हैं, add कर देंगे तो द्यान से देखो क्या हो जाएगा, PB से आपका PB cancel, PB प्लस 2 gives you PB प्लस 4, right और यहाँ पे 2 electron था, यहाँ पे 4 electron है, तो 2 electron बज़ गई है, तो चुकी उनोंने, उनको लगता है कि चुकी इन दोनों को add क्या है, तो Z की value क्या लिख देते हैं, M minus N और यहाँ पे F की value कर देंगे 1, और जिससे क्या हो जागा उसका गलत, क्यों गलत हुआ, वो समझी नहीं पाते हैं, गलत इसलिए हुआ, क्योंकि जो आपका E naught cell है, जो potential है, या voltage है, या EMF है, वो एक additive property नहीं है, आप direct add नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए यह problem हो रही है आपको तो actual procedure क्या है, तो बस यह ध्यान रखना है कि हमें delta G से जाना पड़ेगा, तो उसी point को यहाँ पे हमने समझाया है, पहले ध्यान से समझो, अगर यह कोई एक reaction है, यह कोई reaction है, A, A plus 2, 2 electron दे रहा है, अगर E naught इसका suppose करते हैं, Z volt है, और delta G naught माल लेते हैं कि 2 joule है, just suppose करते हैं right, समझाने के लिए, तो 2 joule है, तो अगर suppose करो कि मैं इस reaction में किसी number से multiply कर दिया, that means 2 से multiply कर दिया, तो अभी भी E naught वही रहेगा, E naught में कोई changes नहीं आता, बट delta G naught जिस number से multiply करो, वो multiply जागा, इसलिए 4 joule हो जाएगा, यह changes होता है, similarly अगर मैं इस reaction को reverse करके लिग दूँ, reverse क करके लिग दिया, तो E naught में minus sign लग गया, पहले परस था, तो minus value वही रहेगी, sign change हो जागा, और delta G naught में भी वही होता है, तो यह point शरिफ एक common है दोनों में, बाकि यह अगर multiply करेंगे, तो E naught में कोई change नहीं होगा, बट delta G naught में change होगा, वैसे ही हम direct addition नहीं कर सकते हैं, जो य तो very simple, आपने जैसे लिखा, वैसे लिखना है, दियान से देखो, यहाँ पर 2 से 0 में, जो given है, वही लिखना, अपने हिसाब से कोई दिमाग नहीं लगाना है, जैसे given है, 2 से 0 given, अगर मालो PV से PV पलस 2 given होथा, तो PV से PV पलस 2 बनाते हैं, तो यहाँ पर 2 से 0 है, तो कैसे बन not given है, दूसरी जो reaction है, 4 से 0 में, right, PV आपका पलस 4 से 4 electron लेकर के PV में जा रहा है, और इस reaction का E not आपको given है, n volt, right, हमें जो पूछा गया है, वो PV पलस 2 से पलस 4, तो पलस 2 से पलस 4 कैसे बनेगा, PV पलस 4 via giving 2 electron, इसका आपको पूछा गया है, जिसको इस form में उसने दिया है, और X की value आपसे पूछा है, तो आप कैसे करेंगे, देखो E not है यह, मैं क्या बोलता हूँ, delta G not आप निकालो, delta G not कैसे निकालेंगे, तो देखो sum में F आएंगे, क्योंकि you know, delta G not is equal to, क्या होता है, delta G not is equal to minus में NF E not, तो देखो यहाँ पे यह को multiply कर देना है, यहाँ पे 2 electron था, तो delta G not मैं लिख रहा हूँ, direct 2M, ध्यान देखे क्या होगा, 2M into F, right, with minus sign, तो minus और F sum में common रहेगा, इसलिए मैं उसको पहली निकाल ले रहा हूँ, out कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, 2M, यहाँ पे 4 electron है, तो यहाँ पे कितना electron है, तो इसका मान लेता हूँ, कि अगर Z है, इसका Z है, तो मुझे कितना लिखना परेगा, 2 times of Z, बस यह धियान रखना है, जितना electron दिखेगा, उसको multiply कर देना, अब वो concept लगा, कि अब मुझे कौन कौन चाहिए, PV plus 2, PV plus 4 चाहिए, man reaction में, PV नहीं चाहिए, that means मुझ मुझे reverse करना परेगा, क्योंकि lead plus 2 को left में रखना है, plus 4 को right में रखना है, तो plus 2 यहाँ पर already left में है ही, तो इस reaction को आपको as it is रखना है, और इस reaction को क्या करना है, reverse करना है, तो जब reverse करेंगे, तो क्या हो जाएगा, minus में 4N, बास समझेरो, और उसके बाद इन दोनों को add तो यह तोनों क्या हो गए, add, तो केतना आ गया, ध्यान से देखो, 2z is equal to 2m minus 4N, इसलिए अगर मैं 2 common लूँ, तो z is equal to क्या हो जाएगा, m minus 2N, तो इसलिए x की value क्या आ गए, 2, तो यह इस तरीके से आपको करना है, I hope आपको समझ में आया होगा, now हम question number 2 देखते हैं, कि यहाँ पर ध्यान से देखो, copper plus 2 to 0 में जब जा रहा है, तो आपको reduction potential given है, 0.34 volt, copper plus 1 से जब 0 में जा रहा है, तो again reduction potential given है, 0.522 volt, तो plus 2 से plus 1 का कितना होगा, यह आपसे पूछा जा रहा है, और यह option आपको given है, तो देखो, एक तो जो approach है, जो मैं बत से करते होगे, right, कि plus 2 से 0 में जा रहा है, तो copper plus 2, 2 electron लेगा, तो copper में जाएगा, और इस reaction का 0.34 volt है, right, उसके बाद एक आपका copper plus 1, 1 electron लेगा, तो copper में जाएगा, इसका 0.522 volt है, हमसे पूछा जा रहा है, copper plus 2, 1 electron लेकर के, जब copper plus 1 में जाएगा, तो इसका मान लेते हैं, कि x volt है, तो यही हमें निकालना है, right, तो जो अभी आपको एक approach बता है, क्या करना, यहाँ 2 दिख रहा है, तो यह तो आपका e naught है, आपको delta g naught से जाना परेगा, यहाँ 2 दिख रहा है, तो 2 into 0.34 करना परेगा, यहाँ 1 है, तो 1 into 0.522 volt करना परेगा, और यहाँ भी 1 है, तो 1 into 2x करना पड़ेगा, right, now अब आपको ध्यान देना है, कि इन दोनों reaction को कैसे arrange करूँगा, कि मुझे ये third reaction मिलेगी, क्योंकि इसका ही मुझे e not निकारना है, right, तो अब दिख रहा है कि मुझे इसमे copper plus 2 चाहिए, left में, copper plus 2 यहां पर, copper plus 1 चाहिए, मुझे right में, जबकि ये left में, तो इस reaction को ulta करना परेगा, क्यों, क्योंकि copper चाहिए भी नहीं, तो इसको ulta करूँगा, तो क्या कर दूँगा, minus, और उसके बाद दोनों को add कर दूँगा, तो यह आ जाएगा, तो इसको अंतलब x किसके बरावर हो गया आपका, 2 into 0.34 minus में 0.522, तो आप देख सकतो, 34 तक कितना हो जाएगा, 68, तो यह क्या हो जाएगा, 0.68 minus में 0.522, तो एक बात तो किलियर है कि मेरा जो e not है वो positive आने वाला है, इसलिए यह दो option मेरा क्या हो गया, cancel, और 0.68, 0.52 कितना हो गया, 0.16 के आसपास, तो 0.16 कौन है, आपका यह, क्योंकि यह 1580 प्रॉक्स, 1.6 हो जाएगा, राइट, एक carry करेंगे तो, तो direct मेरा option ही आ जाएगा, एक तो यह तरीका हो गया, मैं चाहता हूँ, आप इतना भी time नो ले, आप direct यहीं पे कर सकते थे, पलस 2 से 0 का यह है, 2 electron का change है, तो आप यहीं पे कर ले, 2 into 0.34, उसके बाद, पलस 1 से 0, एक electron का change है, तो आप यहीं पे कर ले, 1 into 0.522, राइट, अब आपको मालूम है, कि मुझे copper plus 2 left में चाहिए, और copper plus 1 right है, मतलब इसको पलटना परेगा, तो इसलिए इसके साथ minus लगा देंगे, और दोनों को मैं add कर दूंगा, तो यहीं आजाएगा, तो इसलिए answer क्या हो जाएगा, 0.68 minus 0.522, that is 0.158 volt, तो जब आप used to हो जाएगे, तो आप directly, आप ऐसे solve कर सकते हैं, नाओ, एक question और देखे, कि आपको इस type से बहुत सारी reaction देगा, और सबका E naught दे करके, आपसे इस type के question पूछे जाएगे, और बहुत easy है, एक तो तरीका यह है, कि सबका E naught cell निकाल करके check करें, कि इसका E naught greater than zero है, तो वो reaction feasible होंगी, आपको वो सब करने ज़रोत नहीं है, आपको बोल रहा है, कि कितने metal हैं इसमें, टोटल चार metal आपको दिया है, इनमें से कितने आसे metal हैं, जो oxidize हो जाएंगे nitrate iron से, तो देखो मेरा simple सा logic है समझो, nitrate iron अगर उसको oxidize करेगा, तो इसका उन्तलब क्या कहना चारा है, कि nitrate iron oxidizing agent का काम करना चाहिए, तो oxidizing agent कौन होते हैं, जो other को oxidize करें, और itself reduce होना है, तो itself अगर reduce होना है, तो simple सी बात क्या हो गया, कि इसका reduction potential should be greater than other metal, अगर nitrate iron का reduction potential, metal के reduction potential से अगर ज़्यादा हो जाता है, तो definitely वो एक अच्छा oxidizing agent का काम करेगा, simple, तो आपको बस इसमें ये चेक कर लेना है, कि कितना ऐसा case है, जहाँ पे nitrate iron का reduction potential metal से ज़्यादा है, तो ध्याँ से देखो, यहाँ पे, यहाँ पे gain of electron, reduction ही given है, तो इसका reduction potential केतना है, 0.97 volt, यह भी reduction given है, तो इसको चेक करना है, तो 0.97 is greater than 1.19, वो भी minus में है, तो definitely बहुत greater है, तो यह easily oxidize हो जाएंगे, ध्याँ से देखो, वैसे ही, यहाँ पे भी reduction potential given है, और E0 minus में 0.04 है, तो again 0.97 इससे greater है, तो यह भी आपका easily oxidize हो जाएंगा, उसके बाद यह भी reduction potential given है, क्योंकि gain of electron हो रहा है, यह 0.80 है, और 0.80 से ज़्यादा है यह, तो यह भी हो जाएगा, उसके बाद कुछ बच्चे इसमें direct लगा देते हैं, ध्याँ से देखो, यह oxidation potential है, यह क्या है, oxidation क्या से 0 से 3 में जा ला है, oxidation है, लेकिन हमें सब का क्या कर रखना है, या तो reduction रखना परेगा, यह oxidation, अभी हमने सब का reduction से बात किया है, तो हमें reduction रखना परेगा, तो इसलिए इसको reverse करना परेगा, इसको reverse करेंगे, तो यह minus किसमें convert हो जाएगा, plus में, तो 1.40 जो है वो greater हो गया इससे, तो इसलिए यह नहीं हो पाएगा, तो answer क्या हो जाएगा हमारा, 3 metal ऐसी हैं, जो easily oxidize हो जाएगी, तो देखो concept को समझो, कि आपको जो भी पूछा जाए, उसके according पहले आप identify कर लो, मुझे पूछा जा रहा है कि nitrate iron oxidize करें, मतलब nitrate iron oxidizing agent हो, तो oxidizing वो जो other को oxidize करें, itself reduce हो, तो nitrate iron का अगर reduction potential other metal से ज़्यादा है, तो वो oxidizing agent का काम कर जाएगा, now question number 4 में आपको M plus 3 से M plus 2, जहां से देखो क्या हो जाए, 3 से 2, right, मतलब यह reduction आपको given है, यह सब चीज आपको carefully observe करना है exam में, question में, यह reduction potential given है, सब का right आपको given है, और आपसे पुछा जारा कि इसमें कितने metal ions होंगे जो liberate करेंगे H2 from dilute acid, इस word को भी पकरना है, H2 hydrogen gas मिलना चाहिए from dilute acid, acid बोले तो एक दरह से H plus हो गया, H plus electron जब gain करेगा, तब जाकर का आपको H2 मिलेगा, तो that means यह क्या, कौन से reaction होगे, reduction reaction होगे, right, that means you know E naught of H plus से H2, यह by default केतना हम लोग लेते हैं, 0 volt, right, तो इसका मतलब reduction होना है, अब electron यहाँ पर देगा कौन, तो यह metal देगे, आपको जो given है, वो reduction given है, इस condition में नहीं देगा, जब M plus 2, M plus 3 में convert होगा, तब electron lose करेगा, right, M plus 2, जब आपका M plus 3 में convert होगा, तब ही electron, तो that means, मेरे को क्या चाहिए, oxidation potential यहाँ पर, और सबका क्या given है, reduction, तो क्या करूँगा मैं, सबका sign को change कर दूँगा, तो यह minus है, तो यह क्या होजाएगा, plus, यह minus है, तो यह क्या होजाएगा, plus, और यह plus है, तो क्या होजाएगा, minus, और यह plus है, तो क्या होजाएगा, minus, यह क्यों क्या, क्योंकि मुझे oxidation potential चाहिए, right, अब अगर metal का oxidation potential greater हो जाता अगर इसके, जो कि अभी by the way 0 volt है, तो यह reaction हो जाएगी, right, तो इस question को कहने का उसका क्या मतलब है, कि अगर dilute acid से hydrogen मिर रहा है, तो that means, H plus H2 में जा रहा है, तो आपका वो सारा metal, जिसका oxidation potential 0 volt से जादा होगा, वो इस reaction को इसली करवा लेगा, तो अब देख लो, किस-किस का जादा है, तो यह वाले है, plus हो गया यह, और यह वाले है, right, तो इसलिए कौन-कौन होगा है, vanadium plus 2 and chromium plus 2, कहा है, option C में, now एक last question क्या आपको, इस type से आपको देदेगा, कि A naught of M plus M, ध्यान से देखना है, यहाँ पे, यहाँ पे क्या given है, यहाँ पे plus से 0 में जा रहा है, मतलब reduction potential आपको given है, यह आपको identify करने आना चाहिए, तो reduction potential, char metal का आपको given है, आप से पूछा जारा कि कौन strongest oxidizing agent है, तो हमने क्या बताया, oxidizing agent का मतलब क्या हो गया, oxidizing का मतलब other को क्या करना है, oxidize, itself क्या होगा, itself क्या होगा, बताओ, reduce, तो itself reduce का होगा, जब उसका reduction potential जादा होगा, यहाँ पे reduction potential ही by default given है, तो किसका सबस्यादा reduction potential है, यह minus मे है यह प्लस में 0.6 है यह 0.85 है यह तो माइनस में तो only कौन हो जाएगा सी वाले तो option आपका answer क्या हो जाएगा सी तो ध्यान से देखो oxidizing यहीं पर reducing push था तो reducing agents वहते हैं जो other को reduce करें right itself oxidize हो तो oxidize हो तो उसका मतलब क्या होना तो आपको फिर क्या करना पड़ता यहाँ पे सब का reduction गिवन है oxidation करने के लिए सब minus को plus कर देते तो यह minus plus हो जाता यह plus minus यह plus minus और यह minus plus तो सब जाएगा को जाता यह तो फिर option आपका क्या रहता यह that means हम ऐसा भी कह सकते हैं कि अगर मुझसे reducing agent पूछा जाता तो जिसका reduction potential कम है वो अच्छा reducing agent है और जाते जाते एक ज्यान की बात और ज्यान की बात बहुत important है कि अगर आपको reduction potential given है तो oxidizing agent अच्छा वो होगा जिसका reduction potential जादा होगा which sign consider करना है अगर सारे का reduction potential given है तो oxidizing agent अच्छा हो है जिसका reduction potential ज़्यादा है और reducing agent अच्छा हो है जिसका reduction potential कम है यह point जहन देना और अगर oxidation potential सबका given है तब check करना हो तो oxidizing agent अच्छा हो है जिसका oxidation potential कम हो और reducing agent अच्छा है जिसका oxidation potential ज़्यादा हो अगर given है तो बहुत अच्छी बात नहीं given है तो आपको माले में शरीफ minus 3 से multiply कर देना है तो reduction potential मैं सब का निकाल सकता हूँ right और oxidizing agent अगर मुझे check करना होगा तो oxidizing मतलब other को oxidize itself reduce तो reduce कौन होगा जो ज़ादा reduction potential होगा इसलिए reduction potential इसका क्या होना चीज़ ज़ादा तो बस एक आपको भी question आजाए तो आप reduction potential में convert कर लो और अच्छा oxidizing वो होगा जिसका reduction potential ज़ादा होगा and vice versa अच्छा reducing agent कौन होगा फिर जिसका reduction potential कम होगा और ज्यान की बात में point number two कि जिसका ज़्यादा oxidation potential होगा वो अतना अच्छा reducing agent होगा right और वो metal उतना ज़्यादा reactive होगा तो इ reducing agent उतना ज़्यादा reactive क्यों क्योंकि अगर oxidation potential ज़्यादा मतलब वो oxidize होना चाहरा है oxidize होना चाहरा मतलब वो metal बहुत ज़्यादा reactive होगा क्योंकि easily electron दे देगा और इसलिए पूरे periodic table में strongest reducing agent पूछा जाए तो वो lithium होगा क्योंकि lithium reducing agent मतलब lithium oxidize होगे right तो यह electron lose करेंगे तो यह reaction बहुत fast होंगी तो इसलिए strongest reducing agent lithium होगा तो reduction potential के sense में बात करें तो lithium का reduction potential फिर क्या हो जाएगा बहुत low हो जाएगा minus में सबसे minus में सबसादा इसी करेंगा right minus में three point something होता है क्यों क्योंकि reduction की बात करेंगे तो reaction reverse होगी minus आना होगा और oxidation की बात करेंगे तो oxidation potential फिर क्या हो जाएगा बहुत जाएगा क्योंकि इसका reduction potential जाएगा तो इसका reduction potential सबसे ज़्यादा राइट प्लस में और अगर oxidation potential की बात करेंगे तो reaction को reverse करना परेगा तो oxidation potential क्या जाएगा कम हो जाएगा हेलो अच्छो कैसे हूँ आज हम लोग बात करेंगे electrochemistry में नस्ट equation के बारे में ओके बहुत important है यह और इसमें बहुत सारे question आते ही है तो देखो नस्ट equation को आगे से मैं बोलूँगा nut cut equation इसका नाम क्या रख देंगे nut cut equation क्यों क्योंकि इसके बहुत सारे रख रहे हैं different form में यह use होता है इसलिए इसका नाम मैंने रखा है nut cut equation तो ध्यान से समझो देखो यह thermodonics का बाट है यह सभी को मालूम है delta g is equal to delta g not plus rt natural log ln मतलब क्या है natural log q q क्या है तो q को बोलते है reaction quotient ओके और यह कैसे निकालते हैं तो chemical equilibrium में आपको idea है concentration of product जितने भी होगे उन सबका concentration to the power stoichiometry जो उसके आगे का number होगा एक balance reaction में divided by concentration of reactant जो भी reactant होगे उसका concentration to the power stoichiometry q हम ऐसे निकालते हैं जहां यह जो square bracket है वो concentration को बताता है और concentration कैसे लिखते है moles by volume उसके moles divided by volume राइट तो यह बहुत easy है तो वही q है यह अब you know delta g is equal to क्या होता है minus में nf e cell और delta g not standard है not मतलब standard तो nf e not हो जाएगा rt यह ln natural log q रहेगा राइट अब सबको minus nf से divide कर देंगे तो क्या हो जाएगा e is equal to e not minus rt by nf natural log q अब ध्याहां से देखो e is equal to e not r जो की gas constant हो गया t यहाँ पर temperature हमने केतना ले लिया है generally जो say reaction होती है वो 25 degree Celsius that is 298 Kelvin पर होती है आप चाहो तो approximately 300 Kelvin भी ले लोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो अगर इस temperature पर reaction हो रही है फेरेटेज f965.0 यह सब value का अगर हम put कर देंगे तो वो value आ जाते है calculate करके 0.059 इसलिए यह बार-बार calculate करने ही जोरत परती तो इसलिए इसको calculate करके रख लेंगे लेकिन ध्यान रहे है यह तभी वैलिड है जब temperature room temperature that means 25 degree Celsius यह 298 Kelvin यह प्रॉक्स 300 Kelvin हो अगर temperature change हुआ तो फिर आपको यह वाल equation से करना पड़ेगा put करके चुकि 99% जतने भी question बनते हैं सब इसी temperature पर इसलिए यह direct value हम याद रखेंगे ताकि हमारा time बचेगा calculation में तो E is equal to E naught minus 0.059 by N log क्योंकि इसमें natural log को भी आप log with base 10 में हमने convert कर दिया है तो वो सब already उसमें calculate होकर कर आगया log Q where what is N? N is number of electron जिसका मैंने आपको trick दे रखा है कि आपको एक cell represent करके अगर given है दोनों side same charges है तो N की कोई एक value हो जाएगी Y charge और अगर different charges है तो आपको multiply कर देना है तो यह main equation होगा इसलिए इस पर start दे यह ध्यान रखना है equilibrium पर क्या होता है? equilibrium पर delta G, gives free energy 0 होता है अगर delta G 0 हो जाएगा तो 0 कुन होगा? E क्यों? क्योंकि F की value तो friction 965.0 और N electron है वो 0 नहीं हो सकता तो इसलिए E cell 0 हो जाएगा तो अगर equilibrium की बात करें तो delta G या E को 0 put कर दोगे तो यहां से क्या जाएगा? अब ध्यान से देखो Q किसमें convert हो जाएगा इस case में Q आपका हो जाएगा K equilibrium के रवर इसलिए log K equilibrium is equal to क्या हो जाएगा N E not by 0.059 को मैंने approach 6 ले लिया है तो यह equation हम use करेंगे in case of equilibrium अगर question में mention कर दिया at equilibrium आप इसमें देखो variable क्या क्या है? वो भी समझो ध्यान से K equilibrium एक variable है, number of electron जो आपको cell से पता लगेगा E not, तीन variable है, तो तीन में से कोई भी दो देखर के तीसरा आप से पूछ सकता है, इसलिए आपको careful रहना है और अगर कोई reaction का delta G negative है या E cell positive है, तो वो cell spontaneous होगा in the sense, वो reaction होंगी, right? Cell working condition में इसका ये मतलब है Now अब ध्यान से समझो, Q निकानने के लिए एक तो ये था जो आपको बता चुका हूँ, और अगर मालो कि anode और cathode metal के हैं, तो definitely anode पे oxidation होता है तो right side में oxidized product होंगे इसलिए Q को directly हम ऐसे भी लिख सकते हैं concentration at anode to the power stoichiometry divided by concentration at cathode C to the power stoichiometry ओके, तो ऐसे भी हम लिख सकते हैं तो final कहने का क्या मतलब है, simple सा कि अगर liquid है, L for liquid अगर liquid है, aqueous phase में है तो उसका concentration लेना है, that means small y volume और अगर कोई gas अगर आपको दिख रहा है, product side में किस side में, product side में कोई gas दिख रहा है तो उसका pressure लेना है, अगर concentration नहीं गिवन है तो concentration गिवन है, तो वही पूट कर दो नहीं गिवन है, तो pressure भी हम ले सकते हैं similarly, reactant side में अगर aqueous phase में है, तो concentration लेना है और अगर gas है, तो pressure लेना है तो इन दोनों के ratio गम क्या बोल रहा है Q, reaction, quotient E naught cell, अब अगर आप ध्यान से देखो तो यह equation में क्या-क्या variable है E cell, जो यह calculate करना है E naught cell, इसका calculation आपको बता रखाऊ previous lecture में, कैसे निकालते है oxidation potential at anode anode पे भी no, oxidation होता है इसलिए उसका oxidation potential cathode पे reduction होता है, इसलिए उसका reduction potential दोनों को add कर देंगे तो E naught आ जाएगा, तो इसमें variable कौन को ने है, ध्यान से देखो E, E naught, 0.059 fix हो गया N भी एक तरिके से variable है, और यह Q variable है, तो total इसमें 4 variable है, तो आप समझ सकते हो अगर total 4 variable है तो कोई 3 दे करके आपसे 4 पूछा जा सकता है, इसलिए आप ऐसा मस सोचे, कि nut cut trick question से खले आपको E cell निकानना पूछा जागा, कुछ भी हो सकता है E cell दे दिया, E naught दे दिया Q दे दिया, N निकालो, ऐसा दे सकता है, या E naught दे दिया N दे दिया, Q दे दिया, तो E निकालो ऐसे भी question आ सकते हैं, या फिर E, E naught, N दे करके Q निकालो आ सकता है, right तो इस type से, चुकि इसमें total 4 variable है, तो चारों में से कोई 3 दे करके, तीसरा आप से पूछा जा सकता है, और चुकि इसमें log Q मतलब chemical equilibrium आया है, इसलिए ionics related question पुछे जा सकते हैं, thermodynamics आया है, इसलिए thermodynamics related question पुछे जा सकते हैं, oxidation state आया है, इसलिए paradox से भी related question, तो 3 को combine किया जाता है, इसलिए ये chapter थोड़ा सा बच्चों को tough लगता है, लेकिन आपको नहीं लगेगा क्यों, रफी सर आपके साथ है, तो आप देखें कि इसमें base problem कैसे पूछे जाते हैं, और उसको हमें कैसे करना है, रफी सर के concept से, देखें, question number one, आपको क्या given है, कि 298 कैलिएन पे SRP मतलब standard reduction potential, copper plus 2 से copper का 0.34 volt है, के SP आपको copper hydroxide का given है, 10 की power minus 20, reduction potential पूछा है, जब pH 14 होगा, अब बहुत सारे बच्चे को यह question परके समझी में आता कि करना क्या है, देखो कैसे question को approach करना होता है, very simple, 298 कैलिएन दे दिया, मतलब 0.059 हम यूज़ कर सकते हैं, right, SRP standard है यह, तो that means आपको क्या given है, दियान से देखो, question को परकर के समझ लो, क्या given है, E naught केतना, 0.34 volt, कैसे पता लगा, क्योंकि standard reduction potential लिखा हुआ, ओके, एक और point की यह reduction potential है, तो reaction भी लिख दो, copper plus 2 2 electron लेकर के, जब copper में जा गा है, यह reduction reaction हुआ, right, KSP आपको given है, reduction potential, that means E से निकानना आपको, E क्या होगा, at pH जब आपको given है, कि pH आपका कितना हो रहा है, 14, तो यहां से दियान से समझो, अगर pH 14 है, तो we know pH plus POH कितना होता है, 14, तो इसका अतलब POH कितना हो जाएगा, 0, right, क्योंकि pH ही 14 है, POH 0 होने का अतलब क्या हो गया, concentration of OH केतना हो गया, 1, क्यों, क्योंकि POH 0 के मतलब, minus of log concentration OH minus 0 के बरावर है, तो log 1 जो होता है, वो 0 होता है, इसलिए OH minus का concentration, इस point से वो क्या कहना चाहरा है, कि OH minus का concentration 1 molar लेना है, just घुमारा और कुछ नहीं है, direct भी बोल सकता था, लेकिन परिशान करना तो, उसकी फित्रत में, right, इसलिए, ऐसा करके दे दिया, तो यहां से नहीं पढ़ गए, अब अगर यह reaction है, तो आपको मालूम है इस reaction का मैं, क्यों लिख सकता हूँ, क्यों कैसे लिखोंगा, you know, यह solid हो जाएगा, copper तो solution में शिरिफ कौन है, यह copper plus 2, तो concentration product में, कुछ नहीं है, तो उपर में 1, नीचे में copper plus 2 का concentration हो जाएगा, now again, copper plus 2 का concentration आपको given नहीं है, तो उसके लिए फिर से उसने आपको घुमाया है, KSP given है, क्या given है, KSP यहां से copper plus 2 निकाल सकते हैं, कैसे, you know, copper hydroxide कैसे dissolve होगा, copper plus 2 में, plus 2 OH मानस में, इस reaction का KSP, that means equilibrium constant लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे, concentration of copper plus 2 into concentration of OH मानस और stoichiometry power में, right, तो यहां से copper plus 2 किसके बराबर आगया, concentration KSP by concentration of OH मानस का square, क्योंकि concentration of OH मानस 1 है, तो यह direct किसके बराबर हो गया, KSP that means 10 की पर मानस 20 के, बस यह चीजे घुमाने की कोशिज गया, अब आप direct लगाओ, हमें formula लगाना है, E cell जो निकालना है, E naught, E naught आपको given है, 0.34 volt minus 0.059 क्यों, क्योंकि temperature 298 के लिए न, N आपको दिख रहा है केतना electron, 2 electron, तो N2 log और Q, तो Q किसके बराबर है, ध्यान से देखो, 1 by copper plus 2, copper plus 2 का concentration, तो 1 by copper plus 2 का concentration केतना है, 10 की पर मानस 20, तो you know, यह उपर चला जाएगा, और 20 बारा जाएगा, log 10 1, तो direct क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो अब, 0.34 minus 0.059 by 2 into 20, तो 20 का यह क्या हो जाएगा, 10, that means यह कितना हो जाएगा, 0.59, तो 0.34 minus 0.59, तो आप ध्यान से देखो, कि यह minus में था, उपर गया तो plus में हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा, 34 और 59 मतलब, 0.25, और 0.25 का आप कैसे लिख सकतो, 25 into 10 की पर मानस 2, यह चलिए आपका option क्या हो जाएगा, A, तो आप ध्यान से समझे, कि वो क्या करेगा, कि हमारे पास actual में क्या है, यह equation है, जो मैंने बताएगा था, E is equal to E naught minus 0.059 by N log Q, तो मैंने पहले आपको बताएगा था, कि इसमें variable कौन कोन है, E, E naught, N और यह Q अलापट, तो आपको कोई 3 देगा, अब यहाँ पे जो 3 देगा, तो वो घुमा फिरा के देगा, जैसे Q के बारे में information डारेक्ट न दे करके, केसपी से relate किया, राइट, वैसे यह N, तो खेर यहाँ से पता लग गया, E naught, डारेक्ट यहाँ पे देदिया, E पूछा है, सिर्फ Q को घुमाया, और कैसे गुमाया, तो उसको कैसे करना है, वो आपको किलियर होना चाहिए, Now question number 2, कि at what pH, आप से pH पुछा जा रहा है, given half cell, यह half cell आपको given है, जिसमें दोनों का concentration mentioned है, electrode potential आपको given है, E given है, और standard electrode potential भी आपको given है, that means आपको क्या-क्या given है, अगर आप ध्यान से देखो, तो E cell आपको given है, 1.282 volt, E not भी given आपको by the way, 1.54 volt, और आप से pH पूछा जा रहा है, reaction कौन से हैं, वो ध्यान से देखो, reaction क्या हो रहा है, MnO4-Mn2 में, पहले आप लिख लो, MnO4-, आपका कहा जा रहा है, Mn2 में, यह reaction अभी balance नहीं है, अब यहाँ पर ध्यान से देखना है, pH की बात किया है, that means, H+, कहीं ने कहीं बात हो रही है, और H+, कैसे आएगा, तो MnO4-Mn2 में जा रहा है, बट इधर 4 oxygen है, तो इधर क्या करना पड़ा होगा है, मुझे 4 water, अब अगर charge को balance करें, तो इधर plus 7 है, इधर 2 ही है, तो इधर कितना करना पड़ाएगा, 5 electron, वो भी समझ मा रहा है, क्यों, क्योंकि यह 7 में था, यह 2 में था, चेंज कितने का हुआ है, 5 electron का, तो यह actually में reaction है, जिसको उसने बहुत short form में, इतना कर दिया है, इसका भी concentration आपको given है, और इसका भी given है, बाकि, इसलिए यह जो h plus है, इसका concentration को ही, pH से उसने relate किया है, तो अपना formula क्या है, e is equal to, e naught minus, 0.059 by n, log of q, अब दियांस देखो, e दे दिया है, e naught दे दिया है, n दे दिया, और q में, कुछ न कुछ आपसे पूछा है, तो e आपको given है, कितना 1.282, e naught given है, कितना 1.54, minus 0.059 by n, कितना 5 electron, तो by 5, log, q कैसे लिखाएंगे, concentration of product, product में mn plus 2, mn plus 2 का concentration, 10 की power minus 3, इसका इस्टाकोमेटरी 1 है, इसलिए power 1 रहेगा, divided by, इसका क्यों नहीं रहे है, water का concentration always 1, right, उसके बाद, इधर में आ जाओ, तो mn of 4 minus का concentration, 10 की power minus 1, इस्टाकोमेटरी 1 है, इसलिए power 1, into concentration of H+, जो निकानना है, और उसका power 8 करना नहीं बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पे 8 है, यह आपको करना पर लेगा, तो 1.282 में से, 1.54 तो यहाँ जागा, 0.258, minus में, is equal to minus में, 0.059 by 5, log of, यह 10 की power 1, चला जागा, तो 10 की power minus 2 by, concentration of H+, की power 8, राइट, अब आप ध्यान से देखो, यहाँ पे आप, जागा, calcine, यह points आप, इस point को भी हटा सकतो, तो आप केतना हो जागा, 258 into 5, राइट, 258 into 5 by 59, नीचे में चला जागा, is equal to, इसको कैसे लिख सकते हैं, द्यान से देखो, log a by b, log a minus log b, तो log 10 की power, minus 2, minus a by b को, minus log of concentration of h plus की power rate, तो you know minus of log h plus क्या होता है, pH, तो यह तो minus में, 2 आजागा आपका, राइट, और, यह minus केतना हो जागा, 8 pH, तो इसको, एप्रॉक्स आप करोगे, तो यह आपको, 22 के असपास आएगा, और यह इधर आजागा, तो 2, तो 8 pH is equal to क्या हो जागा, 24, तो इसलिए pH केतना हो जागा, 24 by 8, that is approximate 3, तो answer, आपका, 2.9 volt, जो की close to में, 3 है, नाव, question number 3 में, आपको logarithm of equilibrium constant निकारना है, that means, log k equilibrium, यह निकारना है, उसको word form में लिख दिया, इस reaction का आपको निकारना है, और given है, PD plus 2, 2 electron लेगर के, PD में जा रहा है, तो उसका E naught given है, और यह E naught भी आपको given है, by the way, यहाँ पे दोनों में same electron है, इसलिए आप direct यहाँ पे add कर सकते हो, otherwise आपको मालूम है, कि E naught को इसके number of electron से multiply करना परता है, direct हम add नहीं कर सकते हैं, बट यहाँ पे कर सकते हैं, चुकि मुझे PD plus 2 left में चाहिए, तो इस reaction को ऐसी रखना परेगा, और PD CL4 minus 2 right में चाहिए, तो इस reaction को reverse करना परेगा, और reverse करके add कर दूँँगा, तो मुझे, तो reverse करूँँगा, तो देखो क्या होगा, PD plus 4 CL minus gives you PD, PD CL4 minus 2, और इसका E naught केतना हो जाएगा, minus में 0.65 volt, अब अगर इन दो reaction को add करोगे, तो आपको यह वाली reaction मिल जागी, तो यहाँ पे हम directly इसलिए add कर पा रहे हैं, क्यों? क्योंके आपका दोनों में same electron है, तो cancel out हो जाएगा, इसलिए otherwise, delta G naught निकालके फिर add करना पड़ता, तो यहाँ पे हमें इस reaction का E naught केतना चुका है, 0.83 minus 0.65, क्योंके add की हमने, तो यह केतना जाएगा, 0.18 volt, तो you know, कि E naught, log equilibrium is equal to, N E naught by 0.06, डारेक्ट था, N यहाँ पे दिख रहा है, दो electron को cancel के है, 2 into E naught, 0.18 divided by 0.06, तो point से point cancel हो जाएगा, तो यह 6, 3, 18, तो answer केतना जाएगा आपको, 6, तो इस तरीके से आपको करना है, next question number 4 देखें आप, कि आपको यह एक cell represent करके दे दिया है, और इसका E, X into 10 की पर minus 2 volt है, तो X क्या होगा, तो दियान से देखो, ऐसे question को आप quickly कैसे करेंगा, आपके पास formula, चुकि E नहीं करना है, E naught minus 0.059 को मैं 6 ले रहा हूँ, by N log of Q होता है, तो देखो E naught आप directly कैसे calculate करेंगे, आपको बता है था, salt bridge के left side वाला anode है, right side वाला cathode है, anode पे oxidation होता है, बट यहाँ पे क्या given आपको? reduction, तो oxidation क्या हो जाएगा इसका? पलस में 2.36, cathode पे reduction होता है, हमें reduction ही given है, तो as it is रहने देना है, तो यह 0.36, इसलिए E naught कितना जागा? दोनों को add कर दोगे तो 2.72, E निकान ना है, minus 0.06, N कैसे calculate करते हैं? तो आपको बता है था, इधर भी plus 2 दिख रहा है, इधर भी plus 2, अगर salt bridge के दोनों side, same charges दिख रहे हैं, तो N की value Y हो जाएगा 2, अगर different होता, तो multiply कर देते हैं, तो N2 हो गया, log of Q में, concentration of product, तो you know, anode पे oxidation होगा, तो X plus 2 का concentration, चुकि यहाँ पे दोनों electron, same हैं यहाँ पे, charges same है, electron same होगे, तो X plus 2 का concentration कितना है? 10 की power minus 3, divided by concentration of reactant, that means cathode का concentration, तो कितना जाएगा? 10 की power minus 2, तो यह द्यान से देखो, यह कितना आने वाल है? 2.72 minus, यह हो जाएगा, 0.03, और यह 10 की power minus 1, तो यह minus minus plus हो जाएगा, into 1, तो यह कितना गया? 2.75, तो इसको अगर इस पर में लिखना हो, तो you know, इसको 100 से multiply करो, और 100 से divide, तो यह कितना हो जाएगा? 2.75 into 10 की power minus 2, so x will be 275, यह हो जाएगा answer, तो यह without reaction को लिखे हुए, मैंने कर दिया, अगर आपको लिखना हो, तो कैसे लिखेंगे? आनोड पे oxidation होता है, तो oxidation कैसे कराओगे? x converting into x plus 2, 2 electron, cathode पे reduction होता है, तो reduction वालग क्या लिखोगे? y plus 2, वो 2 electron लेकर के जाएगा y में, net reaction आप लिखेंगे उसके बाद, net reaction में, चुक्के electron यहाँ पे same है, इसलिए add कर देंगे directly, तो क्या जाएगा? x plus y plus 2 gives you, x plus 2 plus y, right? electron cancel होगे, इसलिए यहाँ पे n की value 2, देखो मैंने direct put कर दिया था, और log concentration, अब इसलिए दियान से देखो, anode पे oxidation वाला है, तो x plus 2 का concentration, 0.001, वालब 10 की पर मानस 3, और इसका तो कुछ नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यह solid है, right? तो solid का लिखते नहीं है, reactant में अगें यह solid है, right? और y plus 2 का concentration, 0.01, जिसको 10 की पर मानस 2, तो अगर आप used 2 हो जाएंगे, तो आप directly without reaction लिखे होगे भी कर सकते हैं, now एक last question, question number 5, कि zn से zn पलस 2, और sn पलस x से sn, right? e cell given है, 298 Kelvin पे, reaction quotient, मतलब q given है, 10 की पर मानस 2, e not given है, तो आपको n की value बताना है, right? तो formula आपका वाई है, e is equal to, e not minus 0.059 by n log q, अब यहाँ पर क्या क्या given है, आपको e given है, right? आपको e not, इससे निकाल सकते हैं, log q, reaction quotient given है, और n पूछा गिया है, right? इसलिए मैंने बोला, मैंने यहाँ पर 5 different type के question लियें, जो possibility है, क्योंकि सारे question तो you know करवा नहीं सकता है, क्योंकि video lecture फिर बहुत लंबा हो जाएगा, right? तो अब यहाँ पर e not कैसे निकाल लेंगे, तो you know यह salt bridge हो गया, left side वाला anode, oxidation चाहिए, given क्या reduction, तो यह कितना हो जाएगा, minus को plus कर देंगे, तो 0.763 volt, यह हो गया आपका cathode, reduction चाहिए, reduction ही given है, plus x से 0 में, तो as it is, तो इसको आपको ऐसी रहने देना है, right, यह हो जाएगा, दोनों को add कर देंगे, और इधर e आपको given है, 0.801, 9 by n, जो की निकानना है आपको, log q की value आपको given है, 10 की पावर minus 2, तो यह आप put कर दो, तो यह दोनों को जोड करके, इधर लागे, तो यह बच जाएगा, 0.03 is equal to, right, इधर में यह minus, और यह minus 2 इधर बाहर रहागा, तो minus minus plus हो जाएगे, तो 0.059 को मैं 0.06 ले ले रहाँ, और यहाँ पे यह 2 यहाँ पे आजाएगा, और n यहाँ पे हो जाएगे, तो अब यह देख सकतो, इससे यह cancel हो जाएगा, तो यहाँ से n के तना आपको 4, that means, s n किस oxidation state में, plus 4 में, इसलिए n की value क्या हो जाएगी 4, आज की इस वीडियो लेक्चर में, जो मैं आपको trick देने जा रहा हूँ, उससे conductance से आने वाले किसी भी problem को आप बहुत easily कर लोगे, और बहुत fastly भी, तो ध्यान दो, electrochemistry में conductance से जितने भी question आते हैं, वो बिलकुल formula based होते हैं, right, तो कौन-कौन से formula आपको याद रखना हैं, वो simple मैं अपने trick से देने जा रहा हूँ, ध्यान से देखो, एक हाथ में 5 उंगली होती है, वैसे ही roughy sir के यहाँ पे 5 point है, अगर आपने ये 5 point को सही से समझ लिया, तो इससे बाहर कुछ नहीं है, ना तो इससे ज़्यादा formula आपको याद रखना है, ना इससे कम, आपके सारे के सारे question guaranteed है, कि इससे बन जाएंगे, very simple, ध्यान से समझो, trick या concept को, कि जो आप एक cell लेते हो, उसमें 2 rod deep होती हैं, जिसको electrode बोलते हैं, तो यहाँ पर दो electrode के बीच का जो distance है, उसको length L से मैंने represent किया है, और जो electrode का cross sectional area है, उसको A से represent किया है, बाद संबा गए, दो rod के बीच का length L, और electrode का cross sectional area जो है वो A है, तो यहाँ पर एक word हम define करेंगे, that is 0.1 cell constant, what is cell constant, that is nothing but, जो दोनो electrode के बीच का distance है L by electrode का cross sectional area A, L by A, इसको मैं G से represent करूँगा, that is nothing but, length by area, आप खुदी सोचो unit क्या हो जागा, अगर length को centimeter में, और area को centimeter square, that means CGS unit में ले रहे हैं, तो centimeter by centimeter square क्या हो गया, centimeter inverse, यह सबसे ज़्यादा used unit है, क्यों हो, क्योंकि length जो होगा, वो centimeter में measure करेंगे, meter में क्यों नहीं करें सर, एतना बड़ा cell तो होगा नहीं, समझगे बेटा, लेकिन अगर ऐसा unit पूछा जाए, तो फिर क्या हो जाएगा, meter inverse, इसलिए question को carefully read करना है, कि वो unit कौन सा दे रहा है, centimeter inverse या meter, 99% यह रहेगा, और अगर इसमें दिया है, तो फिर उसके according हमें solve करना है, तो meter inverse हो सकते हैं, point number two, that is very very important, conductance, conductance को C से represent करूँगा, और we know conductance and resistance, एक दूसरे के inverse होते हैं, तो one by resistance, that is one by R, unit क्या होगा, तो we know के resistance की जो SI unit है, ध्यान दे, यहाँ पे resistance की SI unit क्या होती है, ohm, तो इसलिए क्या हो जागा, इसका ohm inverse, नीचे में है तो, या उसी को इस side से, back side से परो, तो क्या बोलेंगे, maho, तो यही unit, उसकी भी रहेगी, conductance की, या इसी को Siemens भी बोलते हैं, S से represent कर सकतो, तो ध्यान दो, यह जो point number two वाला है, यह जितनी भी unit है, सब की सब मैंने कौन से लिए है, SI unit है, ohm inverse, maho, 7, all are SI unit of conductance, इसलिए resistance की SI unit क्या हो जागी, ohm, तो यह point ध्यान रखना, और यही use होता है, चाहे कोई भी problem हो, इसमें changes नहीं है, इसमें changes हो सकते हैं, unit को use करने में, इसमें यह fix है, यही रहेगा, जैसे mall concept है, mall fix है, SI unit है, और वही use होते हैं, उसके लावा और को unit use नहीं होती है, point number three, that is very very important again, conductivity, देखो, IT word, ITY word कहीं पर लग जाए, conductivity, conductivity, या फिर उसी को क्या बोलेंगे, specific conductance, ध्यान दे इन दोनों में difference है, यह स्रिफ conductance है, और conductance के आगे, specific word लगा दिया, या फिर ITY word लगा दिया, तो यह सब क्या हो जाती है, intensive property हो जाती है, anyhow, conductivity, या specific conductance, जिसको मैं case से represent कर रहा हूँ, तो वो किसके बराबर हो जाएगा, यह जो आपका cell constant है, into conductance, मतलब first two को multiply कर दो, यह हमने कहां पर आपको बताया, point number one में, और यह कहां बताया, point number two में, right, तो दोनों का अगर मैं multiply कर दो, that is conductance into cell constant, is known as conductivity, या specific conductance, again unit दियान से देखो, तो conductance का आपको मालुमी है, Simon fix है, और अगर cell constant को centimeter inverse में यूज़ के तो, Simon centimeter inverse, अगर SI unit की बात करें, तो Simon तो SI unit ही था, और centimeter का क्या हो जागा, meter inverse, तो यह भी use हो सकता है, तो इसलिए ध्यान देना, question में careful लिग क्या यूज़ क्या है, यहाँ पर एक unit fix है, जो SI unit में, point number 2 वाली conductance वाला, conductivity की जो used unit है, वो Simon centimeter inverse है, और question में अगर centimeter की जाएगा, meter यूज़ कर रहा है, तो फिर यह SI unit हो जाएगा, सबसे ज़्यादा question आपको मिलेंगे, point number 4 पे, point number 3 पे भी, यह formula भी काफी यूज़ होने वाला है, एकदम दिमागे बैठा लेना है, और point number 4, that is molar conductivity, word क्या यूज़ करेगा, इसमें भी IT word लगा होगा, लेकिन conductivity के आगे क्या लगा होगा, molar, तो कहीं पे भी अगर molar conductivity है, molar मतलब molarity से relate कर सकते हो, तो molar conductivity को लेम्डा M से represent करेंगे, और उसका formula simple है, thousand into K by M, thousand into K by M, that means molar conductivity, जो है आपका वो specific conductance या conductivity के directive proportional है और molarity के inversely proportional है, यह thousand into K by, unit क्या होगा, तो Simon centimeter square mole inverse, भ्यान दे, Simon ऐसा unit, mole, ऐसा unit, बट यह आपका CGS unit है, तो यह एक unit है, और सबसे ज़्यादा यह used होते हैं, right, बट अगर सर हमको इसको SI unit में convert करना हो, तो formula फिर क्या हो जाएगा, very very important ध्यान देंगे, अगर lambda M को आपको SI unit में use करना है, तो formula हो जाएगा फिर, K, यह 1000 नीचे आजाएगा, K by 1000 into M, ऐसा क्यों हुआ, वहाँ से हम समझ सकता हैं, और unit आप SI unit में, Simon SI unit हो गया, meter square, meter length SI unit हो गया, mole, तो SI unit हो गया, तो यह ध्यान रखना है, SI unit में यह आपको दे सकता है, ना दो question is कि यह, 1000 नीचे कैसे हो गया, तो यहाँ पर K की unit देखो, very simple, K की unit 7 cm inverse है, और molarity क्या होता है, moles per liter, liter को मुझे कहां ले जाना पड़ेगा, cm में, तो we know, 1 liter is equal to 1000 cm क्यों, तो इसलिए, अगर मैं molarity को convert करूं, तो mole per liter उपर चला जाएगा, और 1 liter 1000 cm क्यों, इसलिए वही 1000 आ रहा है, यह जो 1000 है, वो conversion का 1000 है, समझे, तो इसलिए lambda M तो direct क्या है, KYM 1000 एक fix number है, वो कैसा है, molarity को moles per liter, तो moles इसलिए mole का inverse आ गया, नीचे, और per liter liter उपर गया, और 1 liter 1000 cm क्यों, इसलिए वो 1000 आए आपका, तो यह सब फिर cm बाज़ेंगे, similarly अगर मुझे, SI unit में लेना होता हो, तो we know molarity, moles per liter, और 1 liter 10 पर minus 3 meter क्यों होता है, तो 1 liter तो moles per liter, liter क्यों हो गया, 10 की पर minus 3, तो वो कहा जागा, नीचे, इसलिए यह 1000 नीचे आए, तो I hope यह point समझगा गया, और यह very very important है, lambda M 1000 into KYM, 1000 उपर रखोगे तो centimeter square है, और 1000 नीचे रखोगे तो meter square है, क्योंकि बाकी चीज़े तो common है, क्योंकि यह always SI unit में use होता है, only जो difference की रिएट होगा वो length से, तो अगर centimeter square ले रहो तो उपर 1000, और meter square ले रहो तो नीचे 1000, कैसे आया, तो simple molarity को हमने convert कर दिया है, either CGS unit में या फिर SI unit में, समझ के बात, and last point, that is again very important, कि जो conductivity होती है, जैसे conductance, resistance की इनवर्स लिए, वैसे conductivity, resistivity के उल्टा चलते हैं, तो इसलिए कहीं पर question को just long करने के लिए, resistivity देते हैं, तो मतलब indirect way में आपको conductivity given है, resistance देते हैं मतलब, conductance given and vice versa, तो conductivity, resistivity, या फिर a specific conductance, is equal to a specific resistance, a specific word लग जाएगा, उसके आगे, यह हम जानते हैं, एक और होता है, equivalent conductivity, तो equivalent conductivity पूछा जाए, तो सब को same रहागा, 1000 into K, molarity के जाएगा सिर्फ क्या जाएगा, normality, और unit क्या जाएगा है, Simon centimeter square, mole की जाएगा क्या जाएगा, equivalent inverse, तो यह जो मैंने आपको 5 total दिये, जिसमें सबसे जादा important आपका कौन कौन है, one number, इसको भूलना नहीं है, right, three number, और four number, इन सब पे base question रहेंगे ही, unit का खास ख्या रखना है, क्योंकि कभी-कभी match the column में भी unit पूछ सकता है, और इसके formula बस यहीं है, इससे बाहर कुछ नहीं है, अभी मैं आपको इस पे base application की बात करता हूँ, तो देखिए, question number one में आपको, क्या बोल रहा है कि resistivity, point पे ध्यान देना, IT y word लगावा, resistivity of point eight molar solution of electrolyte is this, resistivity आपको given है, ध्यान दे, ohm तो ठीक है, centimeter, cgs unit वाला है, it's molar conductivity, क्या निकारना में, molar conductivity, और वो sum number into 10 की पावर 4 है, again unit ध्यान दे, centimeter square है, तो ध्यान से देखो, very simple है यह, आपको क्या दिया है, ध्यान से देखो, resistivity, rho दिया है केतना, 5 into 10 की पावर, minus 3, तो यह resistivity है, तो conductivity के केतना हो जाएगा, 1 by 5 into 10 की पावर, minus 3, और हम से क्या पूछा है, molar conductivity, lambda M, lambda M क्या होता है, thousand into K by, molarity, क्योंकि unit देखो, ohm inverse मतलब क्या हो गया, वही साइमें, centimeter square, mole inverse, यह वाला ही उसकाने, यह लिए thousand उपर, centimeter होगा तो, thousand उपर, meter square होता तो, thousand नीचे, that's it, बाकि, K by M, as it is होता, अब पुट कर दो, thousand into, K आपको देखो, वही डारेक्ट नर्दे करके इंडारेक्ट वे में resistivity दे दिया है तो 1 by 5 into 10 की पावर माइनस 3 हो गया और molarity आपको given है कितना? 0.8, तो यहाँ पे क्या कर दो? 0.8, तो आप द्यान से देखो क्या हो जाएगा यह? 10 की पावर 4 में बनाना है तो आप देखो तो यह 10 की पावर माइनस 3 उपर चला जाएगा तो उपर मो जाएगा 10 की पावर 6 into 1 by यह 8, 5, the 40 तो यह 4, तो 10 की पावर 4 में ले जाना तो इसको क्या रिखेंगे? 100 into 10 की पावर 4 by 4 तो 4 से यह 25 टैंस में कर जाएगे? तो यहाँ पर एंसर क्या जाएगा आपका? 25, so your answer will be 25 into 10 की पावर 4 next question number 2 में ध्यान से देखो तो आपको क्या दिया है? resistance of a conductivity cell cell constant आपको given है cell constant given है filled with 74.5 parts per million ppm solution of KCL is 100 ohm क्या आपको given है? resistance given है, right? तो यह solution one है एक दूसरा solution है when the same cell same cell कहने के मतलब क्या हो गया? cell constant वही रह जाएगा, right? क्यूंकि cell अगर chain नहीं कर रहे है तो दोनो अलप्रोट के भी इसका distance fix हो चुका है और area fix तो मतलब same cell कहने मतलब cell constant अभी भी 129 है is filled with KCL solution of 149 that means अब इसको concentration को change किया उसने 149 parts per million that resistance is 50 ohm अब resistance 50 ohm हो गया है तो ratio of molar conductivity of 1 and 2 that means हमें क्या find करना है molar conductivity of first cell by molar conductivity of second cell very simple molar conductivity क्या होता है thousand into K1 by M1 by 1000 into K2 by M2 ये 1000-1000 cancel हो जाएंगे simple क्या हो गया ध्यान से देखो simple हो गया K1 और M2 उपर चला जाएगा M2 by M1 into K2 तो ध्यान से देखो हमें क्या चाहिए conductivity तो conductivity क्या होता है conductivity K is equal to conductance into cell constant तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ conductance को क्या लिख सकता हूँ 1 by resistance into cell constant तो अब ध्यान से देखो जो conductivity होगी वो resistance के inversely होगा और cell constant चुकी same solution है तो दोनों में same होगा तो इसको मैं आब ऐसे लिख सकता हूँ K1 की जगा क्या हो जाएगा 1 by R1 तो इसको लिख सकते हैं K2 की जगा 1 by R2 तो क्या हो जाएगा R2 resistance 2 का into molarity R1 M1 अब molarity कैसे निकालेंगे तो parts per million आपको given है right parts per million है चुकी जो भी changes होगा इसमें molar mass है वो दोनों same ही है KCL solution ही है और जो changing factor है वो भी same ही है तो इसलिए direct हम इसको molarity में put कर सकते है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ध्यान से देखो R2 आपके पास केतना resistance to 50 और M2 केतना ध्यान से देखो तो 149 direct parts per million में क्योंकि conversion factor same रहेगा cancel out हो जाएगे ratio है और नीचे में R1 resistance केतना आपका 100 और into में 74.5 तो यह ध्यान से देखो तो यह 52 दा और यह पूड़ा कर जाएगा तो यह 1 आ जाएगा लेकिन हमें जो answer बताना है वो X into 10 की पार minus 3 तो X को क्या होना परेगा 1000 तभी 1000 into 10 की पार minus 3 क्या हो जाएगा 1 तो यहाँ पर X की value क्या हो जाएगा आपकी 1000 तो दियान से देखो very easy है बस formula base आप दियान से देखो दोनों problem में मैं वो जो पांच point आपको दियें उससे बाहर use नहीं कर रहो Now question number 3 आपको बोड़ा कि molar conductivity of conductivity cell filled with 10 moles 20 ml NACL solution is lambda M1 एक का lambda M1 है और fit 20 moles and 80 ml NACL solution का lambda M2 है तो lambda M1 and lambda M2 में क्या होगा और यह condition given है यह point को दियान से देखना है conductivity जो दोनों cell की है वो same है तो again अपना formula क्या very simple है lambda M is equal to 1000 into K by molarity आप दियान से देखो कि दोनों का ratio हम निकाल सकते है lambda M2 by lambda M1 तो दियान से देखो जब तो यह 1000 तो cancel हो जाएंगे और दियान से देखो तो K भी cancel हो जाएगा क्यों? क्योंकि दोनों का same है तो सिरिफ क्या हो जाएगा inversely है molarity के तो 2 यहाँ है तो नीचे में हो जाएगा M2 M1 right? molarity निकाल सकते हैं क्या? तो very simple molarity क्या होता है moles per unit volume तो moles 1 का केतना है? 10 और volume केतना दियान से देखो 20 convert करने के ज़र होते हैं? नहीं क्योंकि इसका भी ML में ratio है cancel out हो जाएगा और M2 M2 का केतना है? 20 by केतना हो जाएगा? 80 तो यह केतना आगया इदर से? 1 by 2 lambda M2 is equal to 2 times of lambda M1 तो यहाँ X की value क्या हो जाएगा? 2 simple next question number 4 में दियान से देखो क्या बोल रहा है? कि resistance of a conductivity cell containing 0.01 molar that means molarity दे दिया K cell solution at this temperature is this if conductivity of again same solution is given to you 0.152 into 10 की power minus 3 दियान से देखना unit 7 cm inverse है तो cell constant आपको पूछा गया है कि यहाँ पे क्या number आएगा? 10 की power minus 3 में तो very simple दियान से देखो again we know cell constant पूछ रहा है तो हम क्या जानते हैं? conductivity K is equal to conductance into cell constant right हमें यह निकानना है अब conductance नहीं given है सर तो क्या करे? तो by resistance given है तो क्या लिख सकता हो? conductance को 1 by resistance into L by A यह तो हमें निकानना है तो हम इसलिए क्या सकता है? L by A is equal to conductivity into resistance क्या हमें conductivity given है? 0.152 unit 7 cm inverse और 10 की power minus 3 है तो 10 की power minus 3 और resistance आपका given है? yes, 1750 तो द्यान से देखो exam में इस question में कुछ नहीं करना था बस यह दोनों number को multiply करना था 10 की power minus 3 में रखना है तो इन दोनों को multiply करोगे तो क्या जागा? 266 into 10 की power minus 3 तो यहाँ पे number क्या जागा आपका? 266 तो आप देख सकते हो एकदम formula based question होते हैं और यह सब P by Q है? next question number 5 में आपसे पूछा जा रहा है कि resistance of conductivity cell with cell constant आपको given है? द्यान से देखो cell constant given है और molarity given है आपको और resistance given है molar conductivity पूछा है? ऐसी question का आपको read कर लेना है molar conductivity पूछा है लेम्डा M क्या होता है? 1000 into K by M ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि इस unit में चाहिए right? centimeter square है तो अब हमें क्या-क्या find out करना है? molar conductivity पूछा है शरिफ K K direct नहीं given है तो K क्या होता है? conductance into cell constant right? और conductance को क्या लिख सकते हैं? 1 by resistance into cell constant 1 by resistance आपको given था दियान से देखो 1500 और L by A cell constant आपको given था 1.14 इसको put कर दो अब यहाँ पे तो लेम्डा M is equal to 1000 into K की जगा आप यह put कर देंगे तो 1.14 divided by 1500 और molarity आपका दियान से देखो 10 की पार मानस 3 है तो उपर में ही वो 1000 चला जाएगा तो very simple है यह आप cut कर दो इसका भी चाओ तो आप 100 नीचे ले लो तो यह 10 से 10 यह cancel हो जाएगे तो आप दियान से देखो तो यह हो जाएगा 11400 by 15 जिसको cut करोगे तो आजाएगा 760 तो answer क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका 760 simple और next question number 6 में कहा रहा है कि एक KCL solution है जिसकी conductivity again आपको given है ध्यान से देखें conductivity given है और resistance भी given आपको वही same cell है इस point पे ध्यान देना अगर same cell है तो cell constant क्या हो जाएगा same cell है तो resistance कहां पे आजा रहा है 1.03 उमपे तो conductivity उस solution का बताना है तो ध्यान से देखो अभी आपको बता है conductivity K is equal to conductance into cell constant conductance को क्या लिश सकते है 1 by resistance into cell constant बस एतना ही formula है तो यह एक बार KCL solution का दिया है दूसरी बार HCL solution का पूछरा बट same cell है तो again दोनों के बीच का distance fix होगा cross sectional area fix होगा that means L by A fix होगा right तो मैं L by A निकाल रहता हूँ for KCL के लिए तो L by A KCL के लिए जो होगा वही L by A HCL के लिए होगा और यहां से निकाल सकता हूँ मैं तो L by A क्या हो जाएगा K into R क्या conductivity given था आपको yes 0.14 द्यान देख साइमन meter inverse है मतलब SI unit में चरु रहा है it's okay fine resistance आपका और रेड़ी SI unit में है तो into में हो जाएगा वो 4.19 क्या जाएगा right अब यह fix रहेंगे अब हमें क्या निकालना है K conductivity है CL तो conductivity K is equal to 1 by resistance resistance आपको given है 1.03 into cell constant cell constant अभी भी बही रहेगा तो क्या हो जाएगा 0.14 into 4.19 आपको कैसे बताना है 10 की पार minus 2 में तो आगे की क्या value होगी तो आगे की क्या value होगी वो तो हम देख लेंगे यह decimal से यह decimal cancel होगे और यह 14 का 100 इसी 100 को मैं लिख सकता हूँ तो दियान से देखो मैं क्या लिख रहा हूँ 14 into 419 by 103 और यह 10 की पार minus 2 इसको आपको solve करना है इसको solve करेंगे तो प्रॉक्स में आ जाएगा आपको 57 into 10 की पार minus 2 तो यह answer will be 57 तो आप दियान से देखो कि आपको बस formula based question पूछे जाते हैं आप जाते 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 ज्यान की बात और that is very important कि conductivity decrease होगी अगर concentration of electrolyte decrease करेंगे तो down arrow मतलब कम करेंगे तो और यह दोनों के लिए अप लेकर बूले weak and strong दोनों के लिए देखो यह कोई answer नहीं रठने वाली बात है simple सी बात है अगर concentration electrolyte का कम क्या होतलब क्या हो गया number of ions कम हुआ तो ions कम होंगे तो conductivity भी क्या हो जाएगा कम हो जाएगा simple similarly point number 2 कि lambda m thousand into ky molarity होता है तो अगर हम lambda m को increase कराना चाहते हैं तो molarity या concentration को क्या करना पढ़ेगा कम क्योंकि anniversary related है तो रठना नहीं यह सब point number 3 dilution अगर increase करा दिया right तो अभी इस बात है number of ions per unit volume क्या हो जाएगे कम हो जाएगे क्यों क्योंकि dilution increase करना अतलब more up solvent add कर रो तो per unit volume की अगर बात करें तो number of ions कम हो जाएगे right total ions तो उतने रहेंगे लेकिन per unit volume कम होते जाएगे क्योंकि नीचे में volume का divide बढ़ता जाएगा तो यह point बहुत important है धियान रखना theoretical question इस पे best बनते हैं Hello everyone कसकाई आज की इस video lecture में जो trick and concept मैं देने जा रहा हूँ उससे आप electrochemistry मे conductance से आने वाले किसी भी problem को बहुत easily कर लोगे और बहुत fastly भी तो जैसे एक हाथ में पांच उंगली होती है वैसे ही यहाँ पे रफी सर के पांच point है बस इसको आपको अच्छे समझ लेना इससे बाहर कुछ नहीं है तो ध्यान से देखें first point कि कहीं पे भी अगर word आजाए infinite dilution infinite dilution word आजाए limiting word लगा दे like limiting molar conductivity molar conductivity के आगे limiting word लग गया यह saturated solution word यूज कर रहा है तो इन सब का एक ही मतलब है कि concentration 0 की तरफ जा रहा है concentration 0 की तरफ जाने मतलब क्या हो गया कि volume आपने बहुत जादा बरहा दिया that means dilution बरहाने अतलब क्या हो गया कि आपने बहुत ही जादा water add कर दिया है या solvent add कर दिया है तो concentration 0 की तरफ जाने अतलब volume बहुत जादा हो गया है उस case में molar conductivity पे यह हम 0 दिखाएंगे तो इसको बोलेंगे molar conductivity at infinite dilution या limiting molar conductivity या फिर इसको lambda M infinite से भी दिखा सकते हैं तो यहाँ पे 0 की इसको represent कर रहा है की concentration tending towards 0 और infinity की इसको represent कर रहा है की volume tending towards infinity तो दोनों का एक ही मतलब है इसलिए point number 1 को अच्छे से समझ लेना है point number 2 that is very very important colorage law तो that's very simple इसका यह कहना था कि आप किसी भी electrolyte का किसी भी ध्यान दे किसी भी electrolyte का चाहे वो weak हो या strong हो अगर limiting case में बात करते हैं क्योंकि हमने not दिखा दिया तो limiting molar conductivity of any electrolyte will be is equal to sum of their ions जो जो ions होंगे उसका होगा और molar conductivity की बात कर रहो तो आपको उसका जो number है coefficient में जो number आएंगे उसको multiply करना पड़ेगा बट वहीं पर अगर equivalent की बात करेंगे equivalent की तो शिरीफ sum of their ions हो जाएंगे that means यहाँ पर इस number का इस stoichiometry का कोई use नहीं इसलिए दोनों को मैंने किलिए लिखा है कि यह molar conductivity है at infinite dilution यह equivalent conductivity है at infinite dilution application हम इसके help से limiting molar conductivity of weak electrolyte निकाल सकते हैं right using strong electrolyte और कैसे very simple suppose को रहो मुझे निकालना है limiting molar conductivity of A plus B minus catein और N9 हो गए जहाँ A B एक weak electrolyte है तो this can be written as और इस पर बहुँआँ सारे problem हाते है अभी हम application में देखेंगे भी तो this can be explained कि आपको A plus B minus चाहिए तो lambda M not of A plus C minus और यहाँ पर lambda M not of D plus B minus तो ध्यान से देखो मुझे A और B तो मिल चुका है A plus B minus लेकिन extra को नो गया CD क्योंकि plus आ गया है तो CD extra हो गया इसलिए उसको क्या कर देंगे minus तो CD को minus कर देंगे तो this is equal to यह जहाँ पर A, C, D, B, D, C यह सब क्या है आपके strong electrolyte है चुकि strong electrolyte का molar conductivity find out करना easy है इसलिए strong electrolyte के help से हम weak electrolyte का निकाल सकते हैं just manipulate करके application number 2 कि हम weak electrolyte का equilibrium constant भी निकाल सकते हैं like weak acid या weak base का equilibrium constant निकाल सकते हैं degree of dissociation वो कैसे निकाल सकते हैं जो molar conductivity होगी divided by limiting molar conductivity ध्यान दे, दोनों सेम नहीं है यह only और only कहां पर defined है at infinite dilution और यह किसी भी concentration पर defined है तो इन दोनों का ratio चुकि यह always high होंगे इसलिए alpha always 1 से less होगा तो अगर alpha निकल गया तो weak acid का क्या क्या होता है c alpha square upon 1 मानास alpha अगर मानलो alpha very very less than 1 है तो हम इसको लिख सकते हैं c alpha square तो यहाँ पर बहुत सारा इसका use होता है and तीसरा कहीं पर भी अगर saturated solution बोल दिया तो उसका उतलब infinite dilution है तो इसलिए salt की solubility या solubility product निकानने में भी इसका use होगा क्यों क्योंकि उस case में lambda m को replace कर दाना है lambda m naught से और molarity को solubility से तो we know lambda m 1000 into k by molarity था तो lambda m, lambda m naught से आगया 1000 into k molarity solubility से आगया unit इसका क्या हो जाएगा Simon centimeter square mol inverse और चुकि यहां से हम solubility निकाल सकते हैं अगर lambda m naught और k given है conductivity तो तो solubility आजाएगा तो फिर हम ksp that is salt का equilibrium constant निकाल सकते हैं तो इसलिए यह तीन major application है जो हम अभी use भी करेंगे इसलिए ध्यान से देखना है सबसे ज़्यादा important point that is point number 4 k lambda m और molar conductivity और concentration का variation जो है वो इस तरीके से related है lambda m is equal to lambda m naught minus b root c where lambda m molar conductivity है at any concentration a at infinite dilution है b a constant है और c concentration है यहां पे तो जिसको अगर मैं compare करूँ तो y is equal to c minus mx type हो गया इसलिए इसका जो curve होगा इसका जो curve होगा आपका strong electrolyte के लिए वो एक straight line को follow करेगा और step से चुकि slope negative है तो इसका जो भी slope होगा आपका वो b के बरावर होगा right तो strong electrolyte के लिए straight line आगा और जैसे जैसे concentration बढ़ाएंगे molar conductivity कम होगा but weak electrolyte के लिए यह curve के form में आता है इसलिए ध्यान देना बहुत important है तो weak electrolyte में curve आएगा strong electrolyte में आपका एक straight line आगा इसलिए strong electrolyte का हम extrapolate करके निकाल सकते हैं इसको dotted line को बढ़ा करके limb diamond निकाल सकते हैं लेकिन weak का हम इससे ने निकाल सकते क्यों क्यों क्योंकि यह कहां पर cut करेगा infinite पर जा करके तो हम पता नहीं कर सकते इसलिए weak का हम निकालते हैं using strong electrolyte that is point number one तो यह ध्यान रखना तो इसलिए इस type का कर्व किसका है या weak acid या weak base का कर्व जो होगा वो इस type का होगा जबकि strong acid strong base या salt का कर्व आपका है इस type का होगा यह ध्यान रखना है कहीं पर अगर आपको molar conductivity at infinite dilution मालूम है तो equivalent conductivity से कैसे related है वो तो molar conductivity at infinite dilution is equal to equivalent conductivity at infinite dilution into N factor N factor कैसे निकालेंगे very simple अगर acid होगा तो कितना H plus दे रहा वह उसका N factor base होगा तो कितना OH मानस दे रहा वह उसका N factor cation होगे तो कितना charge है वह उसका N factor N ion होगे तो उस पर कितना charge है वह उसका N factor और salt के case में आप देख लो कि उसका total charge कितना है right that is charge of the salt will be give you N factor तो इससे क्या होगा कि अगर मुझे molar conductivity at infinite dilution मालूम है तो equivalent मालूम है तो N factor by default आपको मालूम है और अगर equivalent मालूम है तो molar तो कभी एक दूसरे में convert करना हो तो बहुत easy होगा तो यह आपको total 5 point हमने बता हैं इसको I hope आप अच्छे समझ गया होगे एक बार आप अच्छे से देख लें अब हम इस पे based application की बात करेंगे तो question number one में क्या रहा है कि conductivity of 0.0025 molar acetic acid is 5 into 10 की power minus 5 7 cm inverse तो equilibrium constant of acetic acid बताना आपको और आपको given है कि lambda M0 जो है acetic acid का 400 है 7 cm इस पार per mole inverse तो अब ध्यान से देखो ऐसे question कैसे करना है बहुत सारे बच्चे एकदम blank हो जाते हैं कुछ डर्णने की जरुतिने ध्यान से देखो हमें क्या पूछा k of acetic acid तो you know acetic acid आपका कैसे पर रेखोगा चुकि weak acid है इसलिए उसका equilibrium constant पूछा जा रहा है तो कैसे पर रेखोगा CH3 C2O minus or H plus में राइट अगर मानते हैं कि इसका concentration C है जो कि by the way given है तो starting में यह 00 होगा अगर इसका degree of distortion में alpha लेता हूँ तो यह क्या हो जागा C minus C alpha रियक्ट होगा तो यह C alpha यह C alpha होगे right तो इसलिए के ए क्या लिखेंगे आप equilibrium constant C alpha into C alpha upon C into 1 minus alpha तो यहां से क्या जागा एक CC cancel हो जाएंगे तो C alpha is for upon 1 minus alpha तो question is कि हमें निकानना क्या है अलफा तभी हमको आ जागा क्योंकि C तो मालूम है अलफा कैसे निकालते हैं तो alpha is equal to lambda M by lambda M naught बिलकुल formula based होता है अब again lambda M naught तो हमें given है lambda M निकानना परेगा lambda M कैसे निकाल सकते हैं तो lambda M is equal to 1000 into K by molarity तो इसलिए सब कुछ given है 1000 into K given है 5 into 10 की पार minus 5 by molarity आपको given है 0.0025 तो यहां से आपको lambda M आ जाएगा 20 तो यहां put कर तो तलफा क्या होगा है 20 by 400 that is 1 by 20 अब आपको यहां इस value को put कर तो आपको आ जाएगा तो यहां पर मैं बता रहा हूँ इस side में क्या हो जाएगा द्यान से देखो C तो C के तना होगा आपका 0.0025 into alpha square that is 1 by 20 into 1 by 20 divided by 1 minus alpha 1 minus 1 by 20 तो आब इसको आप solve करेंगे तो यह प्रॉक्स 66 into 10 की पाउर minus 7 में इसलिए आपको आपको पूछा था तो X क्या हो जाएगा 66 तो ध्यान से समझना कि बस question में जैसे जैसे पूछा जा रहा वैसे वैसे आप करते जाओ क्यों? क्योंकि बिलकुल formula based होते है now question number 2 में 10 की पाउर minus 5 molar AGNO3 है आपके पास right उसको 1 liter saturated solution of AGBR में आपने add किया है तो conductivity इस solution की बताना है और यह sum number into 10 की पाउर minus 8 unit का ध्यान रखेंगे Simon meter inverse में आपको KSP AGBR का given है इससे क्या पता लगा? कि AGBR 1 क्या होगी आपका weak electrolyte है इसका कुछ ने given है that means यह एक strong electrolyte है right और आपको सब का katein का या anion का limiting molar conductivity given है at infinite dilution तो देखो कैसे करेंगे very simple सबसे पहले मुझे KSP AGBR का given है तो इसका उतलब क्या हो गया कि AGBR कैसे break होगा sum AG plus और BR minus में equilibrium sign क्यों लिया क्योंकि यह weak electrolyte है AGNO3 का कुछ भी नहीं दिया equilibrium concentrate मतलब strong electrolyte है तो AGNO3 कैसे break होगा एक single arrow से दिखाना परेगा AG plus और NO3 minus में यह break हो जाएगा इसका आपको concentration given था कितना 10 की power minus 5 molar तो right तो इसके 1 mole सा आप देख सकते तो इसका 1 mole मिलेगा और इसका भी 1 mole ही मिलेगा तो इसलिए इसका कितना हो जागा 10 की power minus 5 इसका भी कितना हो जागा 10 की power minus 5 अब चुकि AG plus यहीं से ज़्यादा आया तो AG plus का मिल गया है तो BR minus का हम निकाल सकते है why are using क्योंकि इसका KSP आपको given है 10 की power minus 13 is equal to AG plus का concentration Y हो जाएगा जो strong electrolyte से मिलता है common ion effect की हो जाएगा 10 की power minus 5 तो concentration of BR minus यहाँ से हमें आ गया तो इसलिए concentration of BR minus क्या हो जाएगा 4.9 into 10 की power minus 8 तो आपको BR minus का concentration आ चुका है AG plus का आ चुका है NO3 minus का आ चुका है that means सबका मुझे concentration आ चुका है Now we know कि lambda M naught is equal to 1000 into K by molarity की जगा क्या हो जाएगा solubility क्योंकि salt की solubility देंगे बट यहाँ पर unit क्या होगा Simon centimeter square mole inverse हमें जो भी unit लेना वो 7 meter square में तो आपको बता रखाऊ 1000 को नीचे कर देना है तो lambda M naught is equal to K by 1000 into S अब unit हो जाएगा Simon meter square mole inverse तो यहाँ से हम सबका क्योंकि हमें conductivity solution का बताना है तो K हम कैसे लिख सकते हैं दियान से देखो lambda M naught into 10 की power 3 into a solubility इससे लिख सकते हैं right very simple अब सबका हम निकाल देते हैं तो K of अगर मैं A G plus निकालूं तो A G plus का lambda M naught आपको given है yes 6 into 10 की power minus 3 into 10 की power 3 into solubility इसका मालूम है yes A G plus का 10 की power minus 5 तो यह क्या हो गया 6000 into 10 की power minus 8 तो यह हमें K of A G plus आ चुका है similarly K of NO 3 minus मैं निकाल सकता हूं तो K of NO 3 minus क्या हो जाएगा दियान से देखो lambda M naught NO 3 minus का आपको given है 7 into 10 की power minus 3 into 10 की power 3 और into solubility NO 3 minus का solubility कितना है 10 की power minus 5 तो यह कितना हो जाएगा 7 into 10 की power minus 5 that is 7000 into 10 की power minus 8 हम सब का क्यों निकाल रहे है क्योंकि जो solution की conductivity होगी वो सभी ions के वज़ासे होगी तो इसलिए सभी ions का हमें निकालना परेगा एक और कौन बच गया है BR minus तो K of BR minus is equal to lambda M naught उसका given है 8 into 10 की power minus 3 into 10 की power 3 और into उसकी solubity हम निकाल चुके है 4.9 into 10 की power minus 8 तो यह अपका 39.2 into 10 की power minus 8 हो जागा इसलिए K net क्या हो जाएगा K of AG plus K of BR minus और K of NO3 minus सब हम निकाल चुके है सब को जोर दो तो यह 7,000, 6,000, 13,000 और 9 तो 13039 के आसपास हो जाएगा है इसलिए हमारा एंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा 13039 Now question number 3 में आपको A2, A2, A3 कोई salt है जिसका KSP गीवन है 1.1 into 10 की power minus 23 Conductivity उस solution का गीवन आपको 3 into 10 की power minus 5 7 meter inverse तो lambda M0 बताना है जो X into 10 की power minus 3 आगा तो X की value ध्यान दे unit का meter square mole inverse है तो ध्यान से देखो मैं सब type के question यहाँ पर करा दे रहा हूँ यहाँ पर हमें जब lambda M0 निकाना है तो definitely आपको बता रखा हूँ Solubility में क्या हो जागा Lambda M0 is equal to चुकि यह meter square में है तो K by 1000 into Solubility अब खुदी सोचो हमें क्या मालूम है Formula इस chapter में यादोना चाहिए K given है 1000 तो पता ही है A Solubility नहीं मालूम है तो Solubility क्या नहीं निकाल सकते हैं Yes निकाल सकते हैं कैसे K SP given है तो K SP is equal to यह Solubility का देखो कैसे निकालते हैं यह 2 की power 2 हो जाएगा यह 3 की power 3 हो जाएगा और total S की power 3 और 2 पलस 5 तो S की power 5 हो जाएगे तो K SP आपको given है तो इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ 110 into 10 की power minus 25 इससे क्या हो जाएगा यह 108 into S की power 5 तो इससे यह procs कैंसल हो जाएगे इसलिए मेरा S कितना जाएगा 10 की power minus 5 बस अब इसको put कर दो यहाँ पे तो K आपको given था 3 into 10 की power minus 5 यह 10 की power 3 और S जो गया वो भी 10 की power minus 5 तो यह cancel हो जाएगा 10 की power minus 3 के term में बताना है तो इसलिए आपका X केतना हो गया 3 Now next question number 4 इस पे कई बार question पूछे गए तो ध्यान से देखो lambda M not of barium chloride given है H2SO4 given है HCL given है और barium sulfate पूछा है तो जिसका पूछेगा देखो ध्यान से lambda M not of barium sulfate मुझे पूछा है तो ध्यान से देखो barium आपको काम इनने वाला है यह वाले में तो मैं उसको लिश्ट रखता हूँ lambda M not of BACl2 जैसे लिख दो sulfate मुझे काम इनने वाला है वो यह वाले में तो plus lambda M not of H2SO4 ऐसा करने से क्या हो गया barium आपको मिल चुका है sulfate आपको मिल चुका है यह दोनों चीज़ें आपको यहां आ चुके लेकिन एक्स्ट्रा क्या हो गया 2 chlorine 2 hydrogen ध्यान से देखो यह एक्स्ट्रा हो गया है तो इसलिए मुझे minus करना परेगा lambda M not of 2 times of HCl ध्यान दे 2 times of HCl मुझे minus करना परेगा तो आपको सब given है value तो कितना हो जाएगा 280 plus 860 minus 2 times of एक HCl का आपको given है 426 तो यह आपका answer आजाएगा 288 इस type के question कई बार पूछेगे हैं ध्यान दे कई बार पूछेगे हैं कभी ऐसे पूछ लेगा कि अगर मुझे इसका निकाना है तो 2 दे दिया है तो और 3 कौन required होगा इस type के भी मतलब इस पे बेस बहुत बार question पूछेगे हैं और very very simple है आप ऐसे कर सकते हैं next question number 5 में lambda M0 NaCl HCl NaA आपको given है और conductivity of 0.001 HA is given to you तो alpha degree of dissociation बताना है तो देहां से देखो वही चीज़, alpha क्या होता है lambda M by lambda M0 आप आपको क्या मालूम है तो lambda M यहां से निकल सकता है बस question पढ़ने के बाद आपको formula लगाना और lambda M0 यहां से निकल सकता है तो lambda M क्यासे निकलेगा देहां से देखो thousand into k by molarity से thousand into k आपको given है 5 into 10 की पार माइनस 5 molarity आपको given है 10 की पार माइनस 3 तो यह केतना हो जागा अप देहां से देखो तो यह आजागा आपको 50 और lambda M0 कैसे निकल सकते है तो using KL law कैसे तो देहां से देखो मुझे ha का चाहिए lambda M0 ha का चे तो h का है यहाँ पे और a का है यहाँ पे मतलब इन दोनों को मुझे add करना परेगा तो क्या लिख सकता हूँ lambda M0 of ha को मैं क्या लिख सकता हूँ lambda M0 of hcl plus lambda M0 of naa इससे मुझे क्या मिलगा है h और a extra कौन हो गया nacl तो minus lambda M0 of nacl तो यह यहाँ से करोगे तो 525 minus 125 तो यह कितना जाएगा आपका 400 finally सारी value को put कर दो तो अब आपको क्या निकाना alpha तो put कर दो यहाँ पे 50 by क्या हो जाएगा 400 तो यह हो जाएगा 1 by 80 that is 0.125 तो यह आपका answer हो जाएगा now next question number 6 में यह graph given था यह graph जब वो weak electrolyte का है HCL strong acid है NCL salt है KNO3 आपका salt है acetic acid है weak acid है इसलिए answer क्या हो जाएगा D तो यह graph D का है similarly एक question पुछा गया था कि 0.1 molar सबका लिया गया formic acid, acetic acid, benzoic acid इसका electrical conductivity का order क्या होगा तो simple जो ज़्यादा acetic होगा वो ज़्यादा H plus देगा ज़्यादा आयेगा तो ज़्यादा electrical conductivity होगी तो इसमें सबस्यादा acetic कौन हो जागा आपका formic acid Hcdol bond OH को formic acid बोलते हैं acetic acid आपका कौन होगा CH3 cdol bond OH और benzoic acid कौन होगा आपका benzene पे cdol bond OH तो simple इसको organic से भी कर सकते थे यहाँ पे sum में ये चीजें common है तो आपको मालूम है इसका को effect नहीं सबसे ज़्यादा acetic यही होगा उसके बाद second number पे benzoic acid होगा और third number पे acetic क्योंकि इसका plus effect लगेगा तो इसलिए हमारा order का हो जाएगा सबसे ज़्यादा a फिर c फिर b तो इस टाप के भी question पूछ ले जाते हैं similarly question number 8 इस टाप से पूछा गया था कि आपको lambda m versus root c graph different salt के लिए given था और वो किसको represent कर रहा है यहाँ पे a कौन होगा और b कौन होगा तो यहाँ पे जो बच्चों से गलती होती है उसको ध्यान से देखो कि c l minus तो common है जो के उनको लगता है कि na plus छोटा है तो छोटा है तो ज़्यादा उसकी conductivity होगी तो इसलिए वो graph a को कर देते है na c l के लिए जो कि हो जाएगा wrong तो यहाँ पे actual जो होगा वो a आपका k c l के लिए graph है और b आपका na c l के लिए graph है तो इस टाब को भी question पूज़ाते है similarly question number 9 में और भी simple कि अगर na c l के लिए equivalent conductance को lambda c से represent कर रहे है और infinite dilution पे lambda infinite से अगर represent कर रहे है तो relation क्या होगा तो यह हो जागा, that is Debye rule, right, next एक और question पूछा गया था, कि lambda M not of, अगर आपको sodium acetate given है, lambda M not of HCl given है, तो acetic acid का calculate करने के लिए और क्या information required होगा, तो acetic acid मदब ध्यान से देखो, CS3CO आ चुका है, H आ चुका है, तो extra कौन हो गया, NACL, तो इसलिए हमें क्या चाहिए, lambda M not of NACL चाहिए calculate करने के लिए, तो यह इस टाप के question आपको पूछे जाएंगे, जो बहुत easy है, अगर आपने हमारे concept को अच्छे से समझ लिया तो, जाते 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 ग्यान की बाद, और that is again very important, कि temperature अगर increase कराओगे, तो ionic mobility, ions की जो mobility होगी, वो कम हो जाएगे, क्यों, क्योंकि temperature increase कराने से उनके बीच टकर बहुत जादा होगा, right, that means random motion के जासे, उसकी जो ionic mobility हो कम हो जाएगे, अगर temperature increase कराओगे, तो important point है, दूसरा point यह है कि lambda M versus root C graph जब हम draw करते हैं, तो यह जो curve है, वो weak electrolyte के लिए होता है, और जो state line है, वो strong electrolyte के लिए होता है, तो इसलिए हम strong electrolyte का तो extrapolate करके निकाल सकते हैं, lambda M infinite, right, that means molar conductivity at infinite dilution, strong का निकाला जा सकता है, by extrapolation, but weak का हम नहीं निकाल सकते हैं, extrapolate करके, तो यह point भी दियानों रखना है, और infinite dilution पे चाहे strong हो या weak हो, सब का alpha क्या हो जाएगा, degree of decision क्या हो जाएगा, one हो जाएगा, next third point की delta S, हम entropy को cell के EMF से connect कर सकते हैं, जो entropy होगा, change in entropy delta S, वो nfde by dt, that means potential का variance with respect to temperature है, यह time नहीं है, t temperature है, तो इसलिए यहाँ से एक और question बना जा सकता है, we know delta G is equal to minus में nfe, right, तो और delta G is equal to del H minus T delta S, तो यहाँ से भी question बना जा सकता है, आपको dE by dt दे देगा, तो nf multiply कर देंगे, तो delta S आगया यहाँ पर, temperature दे दिया, delta G यहाँ से निकाल सकते हैं, तो हो सकता है कि आपको delta H पूछ ले, तो thermodynamics को relate किया जा सकता है, इसलिए important है, ध्यान रखना है, और एक और point की dE by dt, जिसका जतना कम होगा, वो अतना अच्छा reference electrode माना जाएगा, that means simple सी बात है क्यों, क्योंकि अगर cell का potential temperature के साथ ज़्यादा vary नहीं कर रहा है, तो अभी सी बात है वो अच्छा reference electrode होगा, तो यह सब चीज़े रटना नहीं एक दम feel करते हैं, समझते हुए, और एक और last point, point number 5, कि conductivity, ध्यान दे, conductivity या specific conductance की बात हो, तो वो directly proportional to concentration, concentration जितना ज ज़्यादा होगा, क्योंकि number of science उतना ज़्यादा होगे, but molar conductivity word use कर दे, तो फिर वो concentration के inversely अगर बढ़ाएंगे, तो वो कम होगा, और यह दोनों again, weak और strong दोनों के लिए applicable है, तो इसको भी ध्यान रखना है, यह सब theoretical question में आपको पूछे जा सकते हैं, तो I hope, यह conductance वाला part आपको अच्छे से clear हो गया होगा, इससे बाहर कुछ नहीं है, इसको आप अच्छे से समझ लें, इसके सारे problem को अच्छे से कर लें, तो आपका सभी problem हो जाएंगे, thank you Hello everyone, कसकाई, आज की इस video lecture में हम लोग chemical kinetics के बारें बात करेंगे, तो सबसे पहले मैं कुछ conceptual trick आपको देने जा रहा हूँ, that is very important and very easy, कि कहीं पे भी इस chapter में D लगा होगा, तो इसका मतलब होता है small change, right, और always change final minus initial define करते हैं, वैसे ही कहीं पे अगर इस type का triangle बना होगा, that is delta, तो इसका मतलब होगा big change को ये represent कर रहा है, और that is always defined final minus initial, clear है, कहीं पे भी अगर इस type का कोई sign होगा, that is 2 big bracket होगी, तो इसका मतलब है concentration, और concentration क्या होता है, moles per unit volume, moles कैसे निकालते हैं, given weight में molecular weight से divide करके, तो that is nothing but एक तरीके से molarity भी होगा, right, ये point जान रखना है, कहीं पे small r लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है rate, rate कहीं पे भी हो, वो always कैसे defined होता है, any quantity divided by time, अगर किसी quantity में time से divide कर दोगे, तो rate वड़ आपको लगा देना है, जैसे rate of change of distance, that is nothing but velocity, तो वैसे यहाँ पे क्या होगा, rate of reaction, और rate always एक positive quantity होती है, ये ध्यान रखना, ये always एक positive quantity होती है, इस chapter में एक point और ध्यान देना, reactant के लिए क्या word यूज क्या जाएगा, disappearance, क्यों, क्योंकि reactant धिरे-धिरे consume होंगे, खतम होंगे, उसका जो amount होगा, वो कम होगा, इसलिए disappearance word यूज क्या जा सकता है, consumption word यूज क्या जा सकता है, इसलिए concentration versus time graph अगर हम draw करें, तो reactant का concentration धिरे-धिरे time के साथ कम होगा, इसलिए reactant में हम always minus sign लेकर के चलेंगे, similarly product, P से represent कर सकते हैं, appear होगा, क्योंकि form होगा वो, तो rate of appearance की बात कर सकते हैं, या formation की, that means इसका concentration time के साथ दिरे-धिरे increase होगा, इसलिए इसका change final minus initial positive आएगा, इसलिए इसमें positive sign लेकर चलते हैं, इसमें क्या होगा, final minus initial negative आएगा, positive बनाने के लिए क्योंकि rate always positive होता है, तो हमें minus sign लेकर चलना पड़ता है, जो unit होगी, चाहे वो rate की, या rate of reaction, या rate of disappearance, या rate of formation, सबकी unit same होगी, और that is defined as concentration by time, तो इसलिए molarity per unit time हो जाएगा, time की कौन सी unit आप use करो, उस पर depend करता है, ऐसा unit में अगर बात करें, time का तो अगर second लोग है, तो molarity second inverse हो जाएगा, that is mol per liter per second हो जाएगे, तो यह point आपको ध्यान रखना है, तो यह conceptual trick है, जो easy हैं, सब लोग जाते हैं, now, the main trick, कि आपको कभी भी एक balance reaction given हो, कभी भी एक balance reaction given होंगी, क्योंकि आपको balance करने की ज़रूद नहीं है इस chapter में, तो उससे हम rate of reaction कैसे लिखेंगे, very simple, यहाँ पे ROR का क्या मतलब है, rate of reaction, जो की सिर्फ rate बोल देने से भी काम चल जागा, सिर्फ rate भी बोल सकते हैं, यहाँ पे जो small ABDE है, वो stoichiometric coefficient को represent कर रहा है, जो capital AB है, वो reactant को बता रहा है, और जो DE है, वो product को बता रहा है, तो कभी भी इस step से, trick का जो main point है, वो यहीं पे समझे, कभी भी एक balance reaction given हो, तो आप directly rate of reaction कैसे लिखेंगे, सीधा, जो reactant होगा, D मतलब Y, change, और यह मतलब concentration, change in concentration of A, by time, यह आपको लिख देना है, और minus sign क्यों लगाया, क्योंकि reactant में minus sign क्यों लगेगा, क्योंकि उसका concentration कम होगा, तो positive बनाने के लिए, already पहले negative लगा दिया है, तो reactant में minus लेके चलना, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर भी आपको समझा है, कि reactant में minus लेके चलना है, similarly B reactant था, तो db by dt और minus लगा दिया, d product है, तो ddy by dt, कोई sign ने लगाया, मतलब by default positive sign है, और e product है, तो ddy by dt, ओके, यह quickly लिख देंगे, यह कोई भी लिख सकता है, और क्या करना है, stacky metric को divide कर देना है, तो यहाँ पे क्या हो जागा, into में A, A से divide कर दिया, यहाँ पे क्या जागा, into में B, यहाँ पे क्या जागा, into में D, और यहाँ पर क्या जाएगा into में e very simple बास समझे आपको जैसी एक reaction दिखे तो पहला कम आपको 10 second के अंदर में क्या कर देना है ROR is equal to reactant में minus लगा करके reactant का concentration divided by time और उसके stoichiometry से divide कर देना वैसे दूसरे reactant का concentration by time उसके stoichiometry से divide कर देना product का concentration by time उसके stoichiometry से उसको divide कर देना है दूसरे product का concentration by time और उसके stoichiometry से divide कर देना है concentration की जगा हम pressure भी use कर सकते हैं क्यों क्योंकि concentration and pressure कहते हैं directly तो हम ऐसा भी लग सकते हैं DP by dt और Y चीज़ रहएगा उसके stoichiometry से divide तो concentration को pressure से भी change किया जा सकता है Now, एक example से समझाओ sir, तो very simple, अगर माल लो N2 3H2 gives you 2NH3, यह reaction दिखी आपको, तो direct क्या लिखोगे, minus में D N2 by DT, एक reactant हो गया, दूसरा reactant को ना hydrogen, minus में D H2 by DT, क्यों लिखने समझ गए, दोनों reactant है minus, product korn है N3, तो D N3 by DT, एतना लिख लो, आप क्या करना है, इसका coefficient केतना 1 तो 1 से divide करोगे, वही बात रहेगी, इसका coefficient केतना 3, तो यहाँ पे क्या करना पर रहेगा, 3 से divide, इसका coefficient केतना 2, तो यहाँ पे क्या करना पर रहेगा, 2 से divide, that's it, very simple है यह trick, समझे बात को, तो यह आपका लिखा गया, यह क्या होगे आपका, ROR, that is rate हो चुका है, ROR या R एक क्यों लिया, क्योंकि reactant था, और pressure of NS3 by dt, पलस क्यों लिया, क्योंकि product में, और simple, यहाँ पे भी again 1 से divide होगा, यहाँ पे आपका 3 से divide होगा, और यहाँ पे आपका 2 से divide होगा, तो very simple है यह trick, इस पे based कई बार question आए है, जो भी मैं application में बात भी करूंगा, कि जो भी balance reaction given होगा उसका change in concentration by time और divide कर देना उसके stoichiometry से, यह होगी आपका rate of reaction, ध्यान दे, अगर stoichiometry से divide नहीं करेंगे, सिरिफ अगर इसके बारे में बात करेंगे, without stoichiometry, तो फिर यह form हो रहा है तो इसको बोलेंगे rate of formation of D, similarly अगर यहाँ पे stoichiometry मैं नहीं लूँ, तो इसको क्या बोलेंगे rate of formation of E, जो form होगा उसके बारे में बात करेंगे, तो इसलिए दोनों में basic difference से ध्यान देना, question में क्या mention है, rate of reaction में stoichiometry divide होगा, rate of formation या rate of consumption उनमें stoichiometry divide नहीं करते हैं, just change in concentration by time होता है, तो अगर सिरिफ stoichiometry divide नहीं है, तो वो rate of reaction नहीं है, क्योंकि rate of reaction के लिए अपसको stoichiometry को divide करना है, point क्या important है, कि अगर stoichiometry one है, तो वही rate of consumption या formation भी है, और वही rate of reaction है, क्यों, क्योंकि one से divide करने पर कोई change नहीं होने वाला है, but अगर one नहीं है stoichiometry, तो आपको ध्यान देना, अगर stoichiometry से divide है, तो rate of reaction है वो, और अगर divide नहीं है, तो वो शिरिफ rate of formation या rate of consumption हो सकता है depending कि वो product है या reactant, तो I hope ये मेरे trick वाले point आपको clear होंगे, application में जाने से पहले, एक छोटी सी घ्यान की बात, तो ध्यान से देखो, कि मैंने ये reaction लिया, N2, 3H2 gives you 2NH3, अगर मुझसे पूछा जाए कि rate of reaction लिखो, क्या, ROR, rate of reaction, तो आप किसी के भी term में लिख सकता हो, अग minus में D N2 by DT, change in concentration of N2 divided by time, और इसका stoichiometry by the way 1 है, तो इसलिए 1 से divide करो, या multiply करो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, right, this is also equal to rate को, अगर मुझे H2 के term में लिखना होगा, तो minus में D H2 by DT, मैंने पहली बोला, आप ऐसे लिख दो, उसके बाद इसका stoichiometry 3 है, तो 3 से divide कर दो, this is also equal to, अगर N3 के term में लिखना है, तो product है, तो plus D N3, change in concentration of N3 by DT, और इसका stoichiometry coefficient 2 है, तो 2 से divide कर दो, तो ऐसा हम कब करेंगे, जो question में जिसके बारे में information given होगा, उसका लिख करके, वह rate of reaction हो जागा, तो वो हम किसी reactant के term में भी लिख सकते हैं, या product के term में भी लिख सकते ह लेकिन अगर वहीं पर rate of formation बोल रहा है, तो formation मतलब fix हो गया, product के बारे में बात होगी है, यहाँ पर एक ही product है, तो सिरिफ कैसे defined होगा, change in concentration of N3 by DT, ध्यान दे बस इतना ही, इसमें stoichiometry से divide नहीं करना है, तो यह rate of formation को बता रहा है, अगर इसी में मैं divide कर देता है stoichiometry से, 1 by 2 into D NH3 by DT, तो फिर यह क्या हो जाता है, ध्यान से देखो, यह हो जाता rate, फिर यह rate of reaction हो जाता, तिसलिए ध्यान से समझना है, वैसे ही कहीं पर rate of disappearance of N2, N2 के बारे बात कर रहा है, तो change in concentration of N2, reactant है, minus लगा दो by DT, यह हो गया, by the way, यहाँ पर चुकी इसका stoichiometry 1 है, तो यही आपका ROR भी हो चुका है, rate of reaction भी हो चुका है, तो ऐसा भी हो सकता अगर stoichiometry 1 है तो, वैसे ही rate of disappearance of H2, तो क्या लिखेंगे, minus of change in concentration of H2 by time, बस एतना ही, यह हो गया rate of disappearance of H2, that's it, इसमें stoichiometry का कोई यूज नहीं, अगर मैं इसमें divide कर देता, stoichiometry से, that is minus of D H2 by DT, और stoichiometry H2 का फिर यह से divide कर देता, तो फिर यह क्या बन जाता, ROR, तो इसलिए यह छोटा सा concept है, लेकिन बच्चे बहुत confused रहते हैं, इसलिए मैंने clearly बताया, कि stoichiometry से नहीं divide करेंगे, तो formation यह disappearance होगा, कर दोगे, तो फिर वो rate of reaction हो जाएगा, अगर stoichiometry 1 है, तो सब कुस सेम हो जाएग clear, तो चलिए अब हम application की बात करते हैं, question number 1, कि एक यह balance reaction आपको given था, और इसमें information यह था, कि FeA04 का 10 molar से 8.8 molar होने में, आधा गंटा लगता है, half an hour, तो rate of production of ferric sulphate आपको बताना है, sum number आएगा, into 10 की power minus 6, mole per liter per second, यह 2023 में 11 April को shift for में पूछा गया, अब ध्यान से देखो, बच्चे यहाँ पर silly mistake करते हैं, आपको आपको आपने क्या बोला, rate of reaction पहरे लिख दो, तो R, और किस-किस का मैं लिखूंगा, इसका और इसका, क्योंकि इन ही दोनों का निकानना है, तो R is equal to, यहाँ पर क्या लिखोंगे, reactant है तो minus में 1 by 6 और D Fe SO4 by dt, this should be equal to, एक product है यह, तो क्या लिखूंगा, 1 by 3, stagometry D Fe2 SO4 whole thrice by dt, यह equal होंगे, now हम से क्या पूछा गया है, rate of production, right, that means rate of furnishing, only यह पूछा गया आपको, तो यह क्या हो जाएगा, 3 इदर multiple हो जाएगा, तो minus में 3 by 6, right, और यह change, तो E Fe SO4 का change देखो ध्यान से, कितना हो जाएगा, final minus initial, 8.8 minus 10, और divided by, यहाँ पे ध्यान देना unit का, second inverse में, यहाँ पे time hour में है तो 30 minute और 1 minute में 60 second तो यह आपका आचुका है, आप इसको solve कर लो आप, आप 10 की power minus 6 में बताना है, तो यह 2 times में चला जाएगा, right, यह आपका आजाएगा उपर में, 1.2 नीचे में, 2 into 3 into 6, और यह 10 की power 2, हमें 10 की power minus 6 बनाना है, तो कैसे बना सकते हैं, इसका एक और तो यह हो जाएगा, 10 की power 3, तो 1000 से multiply कर दो, 12 into 1000 by 2 into 3 into 6, और यह 10 की power minus 6 उपर हो जाएगा, अब यह solve कर लेंगे, तो ध्यान से देखो, 6 to the 12, right, तो यह कितना आजाएगा, 3, 3, 3.3 into 10 की power minus 6, तो यह आंसर विल भी 3 3, integer, ज़र में, next question number 2 में, a gives you b, ऐसा given था, concentration of b increases by 0.2 molar in 30 minute, तो average rate of reaction बताना है, sum number into 10 की power minus 1 होगा, mole per liter, ध्यान दे, our inverse में, तो यह बस इसमें unit का ध्यान रखना है, average rate क्यों पूछा है, क्योंकि जो change है वो आपको दिख रहा, significant है, बड़ा change है, और time भी change में बड़ा है, right, तो average rate of reaction ROR क्या हो जाएगा, change in concentration, that is 0.2 divided by time, 30 minute है, उसका ध्यान रखना hour में, तो क्या करना पड़ेगा इसको, 60 से divide, तो उपर चला जाएगा 60, तो यहां गया, molarity per hour में, अब इसको solve कर लिजे आप, तो क्या होगा, 0.2 का, यह, तो 1 0 से 1 0, 3 2 the 6, 2 2 the 4, तो यह 4 into 10 की power minus 1 हो एक इस टाइब का question भी पूछा गया है, 2A plus 3B plus 3 by 2C gives you 3P, तो 4 option given थे, कौन correct होगा, तो मैंने आपको बताया, directly आप क्या लिखेंगे, minus of DNA, moles of A by dt, और 2 से divide करना नहीं बूलेंगे, this is also equal to minus of DNB, moles of B by dt, और 3 से divide करना नहीं बूलेंगे, this is also equal to minus D, moles of C by dt, और ध्यान दे, यहाँ पर 3 by 2 से divide करना है, तो 3 और 2 चला जाएगा आपका उपर में, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, अगर यह minus को 8 आदे हैं सबका, तो क्या हो जाएगा, DNA by dt is equal to, यह 2 इदर, 2 by 3 times of DNB by dt, this is also equal to 4 by 3 times of DNC by dt, सबका अगर volume सेम होगा, तो moles में लिख सकते हैं, तो यह correct option हो जाएगे, तो इस type के भी question पूछे जाते हैं, तो you have to be careful क्योंकि बहुत easy होते हैं यह, next question number 4, xa gives you yb, तो आपको बताना था, यह 4 option में से क्या होगा, यह xy के बारे में पूछ सकत इंटीजर टाइप में, और relation आपको given था कि log 10 minus dA by dt, log 10 db by dt plus 0.301, तो कुछ बचे तो log देखके डर जाते हैं, डरने की बात नहीं है, इसको आप क्या लिख सकते हो, ध्यान से देखो, log 2, log 2 की value होते है, 0.303, अब उसके बाद आप क्या बना लोगे, log a plus log b क्या होता है, log log a into b, log 10 db by dt into क्या हो जागा, 2, this is equal to, इसका क्या हो जाएगा, log 10 minus dA by dt, डरना नहीं बेटा, log cancel हो जाएगे, right, तो क्या हो जाएगा, minus of dA by dt is equal to db by dt, और ये 2 को नीचे divide कर दो, तो आप ध्यान से देखो, ये क्या हो गया, minus में 1 by 2, मतलब 2 times of x gives you y, इस type का होना चाहिए, तो option चेक करो, तो यहाँ पे इसका अगर मैं double करूंगा, तो ये मिल जाएगा, इसलिए option a हो जाएगा, ये नहीं हो सकता क्योंकि 3 times करना परेगा, ये तो दोनों same ही थे, और यहाँ पे ध्यान देना confusion यहाँ पर होता है, ये h4 gives you c4 h8, एक reaction balance होनी चाहिए, इसलिए क्या हो जाएगा option है, यह x की value पूछता है, तो x should be 2 और y should be 1, तो integer type में भी question पूछा रहा सकता है, तो इस type का जब भी पूछे, तो constant को lock की value से adjust करो, उसके बाद lock का properties लगा दो, और आप check करो, question number 5, एक reaction आपको, always balance reaction given होगी, rate of disappearance, mn of 4 minus का given था, तो rate of appearance of i2 पूछा है, तो again वही same point, पहले आप ROR लिख दो, कभी भी, ROR किस किस का लिखना है, mn of 4 minus का और i2 का, mn of 4 minus में का हो जागा, minus में 1 by 2, dmno 4 minus by dt, this should be equal to, अगर i2 का लिखेंगे, तो product है, 1 by 5, di2 by dt, rate of disappearance, ध्यान दे, शिरिफ एतना value वह आपको given है, और आपसे पूछा क्या जा रहा है, appearance शिरिफ एतना, तो this should be equal to, 5 इदर चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 5 by 2 times of dmno 4 by dt, जो आपको given है, 4.56 into 10 की पर minus 3, आप कुछ बच्चे इसको multiply करने लगते हैं, और गुना, या divide करने लगते हैं, यह समने करना, option च कम हो जानी चाहिए, तो ध्यान से देखो, एक ही option है, यह नहीं कि आपको पूरा calculation करना है, क्योंकि calculation करने से कोई nobel prize नहीं मिलेगा, just option चेक करो आप, और आपका answer आएगा, Hello everyone, कसकाए, आज की इस वीडियो lecture में, chemical kinetics में, order को कैसे determine करेंगे, उसके लिए मैं trick देने जा रहा हूँ, तो जैसे देखो, एक हाथ में 5 उंगली होती है, वैसे यहाँ पर मैं आपको 5 trick दूँगा, इससे बाहर कुछ नहीं है, बस यह 5 trick से आप easily किसी भी reaction का chemical kinetics में order निकाल सकते हैं, तो कैसे ध्यान से देखे, point number 1, कि हम rate को कैसे लिख सकते हैं, rate is equal to rate constant, concentration A की power, sum X, और B की power, sum Y, right, तो आपको इस पर base question कैसे देगा, कि concentration को double करने से rate double हो गया है, अगर ऐसा word यूज कर रहा है, कि concentration किसी reactant का double करने से rate double हो जा रहा है, तो double को मैं क्या लिख सकता हूँ, 2 की power 1, तो यह 1 आया, तो order केतना हो जाएगा इसका, 1, वैसे ही कहीं पर अगर concentration को double करने से rate 4 times हो रहा है, तो 4 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 2 की power 2, तो जो power आया, यह आपका क्या हो जाएगा, order, तो उस reaction का order हो जाएगा 2, उस reactant के respect में, similarly कहीं पर ऐसा है रहा है कि double करने से कोई change नहीं हो रहा है, कोई change नहीं हो रहा है in the sense, 1 से multiply कर सकते हैं, तो that means 2 की power 0, 2 की power 0 क्या होता है 1, तो order क्या हो जाएगा 0, तो इस type के question आपको मिलेंगे, जो अभी हम application problem में आपको बताएगे भी, तो यह मेरा एक trick हो गया, कि simple, आपको इस तरीके से order निकलना है, point number 2, that is again very very important, कि हम half life method से भी निकल सकते हैं, और उसके लिए simple सा point है, और 1 minus N होता है, यह दियान रखना है, तो अगर suppose करो 0 order होगा, तो N क्या हो जाएगा 0, इसलिए half life क्या हो जाएगा, directly proportional, point को दियान से समझेंगे, that means concentration बढ़ाएगे, तो half life time भी बढ़ेगा, directly है, अगर first order होता, N1 put करते, तो independent, अगर कहीं पर concentration चेंज करने से, half life time चेंज नहीं हो रहा है, पक्का वो first order है, एकदम याद रखना बेटा, यह तीनो point, एकदम clear, और अगर मैं N की value 2 put कर दो, तो that means second order हो गया, तो half life क्या हो गया, inversely related, तो very simple, directly है, तो zero order, independent है, तो first order, inversely है, तो second order, क्या half life time, एकदम important ध्यान रखना है, कई वार यूज हो गा यह, next method जो है, या next trick जो है, वो again, कि आप A को fix रखो, इसी का extended version है, यह A को fix रखा और B का variation देखा, और B का variation देखा, double करने पे अगर double हो जा रहा है, same इसी type का point, तो इसका मतलब order 1 है, क्योंकि double को 2 की पावर 1 लिख सकते है, double करने पे अगर rate 4 times हो जा रहा है, तो इसका मतलब 2 की वर्जन है, आपको ध्यान देना है, ऐसा क्यों, क्योंकि बेटा, यह point ध्यान से सुनना, यह जो है आपका rate constant, यह सिरिफ और सिरिफ कभ वैरी करेगा, जब temperature change करेंगे तो, temperature अगर आप change नहीं करोगे, concentration change कर लो, volume change कर लो, most change कर लो, pressure change कर लो, जो भी change कर लो, यह change नहीं होग r change होगा, concentration जरूर change होगा, लेकिन rate constant is function of temperature only, तो इसलिए यह change नहीं हो सकता, तो इसलिए जब इसका concentration change करेंगे, तो rate पर effect होगा, और इसको ठीक वैसे ही, आपको relate करना है, point number 4, via unit, rate constant की unit, इसकी unit से भी हम order का पता लगा सकते, कैसे, we know rate is equal to some constant, that is rate constant, और concentration की पावर n, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, rate constant is equal to r by concentration a की पावर n, you know r की unit तो fix ही है, molarity second inverse, और यहाँ पर यह क्या हो गया, molarity की पावर n, तो इसलिए क्या हो जागा, molarity की पावर 1 minus n, तो आपको क्या कर देना है, molarity जो आपको given होगा, rate constant की unit, उसको 1 minus n से equate कर दे तो आपको order आजागा वहाँ से, तो again important है, and via graph भी निकाल सकते हैं, right, जैसे half lifetime का graph given हो, या rate versus concentration का graph given हो, तो वहाँ से भी हम निकाल सकते हैं, तो graphical method भी very very important है, और पाँचमा जो trick है, last, that is elementary, कहीं पर अगर यह word use कर दे रहा है, कि it is a elementary reaction, तो that means, जो reactant में stoichiometric coefficient होंगे, वही power म order आपको पता लग गया है, तो इस word पर ध्यान देना, elementary order का, अगर कहीं पर लिख दिया है, तो जो stoichiometric coefficient होगा, reactant का, सारी reactant का, वही power में चला जागा, that means, order आपको मालूम है, यह word लिखा होना चाहिए, और अगर complex reaction है, mechanism given है आपको, तो फिर slowest step जो होगा, वो rate determining step होगा, that means वहाँ से आप rate का equation लिखेंगे, और जो mechanism given होगा, उसमें हर एक step, आपको क्या मनना है, elementary है, important point है यह, यह दियान रखना, तो यह 5 trick से, मैं अभी आपको सारे problem solve करके भी बताता हूँ, आप दियान से देखेंगे, आपको बहुत easy लगेगा, तो चलिए हम बात करते हैं application की, question number 1, आपको एक reaction given होगी, और उस reaction का mechanism भी given होगा, आपको याद रखनी की जड़ोत नहीं है, जैसे यहाँ पर mechanism given है, और कौन सा step slow है, fast है, वो सब given होगा, शरीफ अब हमको इसका use करकर के, इस reaction का order बताना होगा, तो कैसे करते हैं, अभी आपको point number 5 बताय था, कि mechanism का हर एक reaction, elementary reaction होता है, और slow step जो होता है, rate determining step होता है, तो slow step सा आप क्या लिख देंगे, rate, और rate कैसे लिखोंगा, जहां से देखो, rate is equal to some constant, जो भी reactant होंगे, reactant कोन है, NO, BR2, उसका power 1 क्यों, क्योंकि यहाँ पर stoichiometry 1, क्योंकि हर एक step elementary मानना है, उसके बाद एक और बचा, NO, उसका भी power 1 क्यों, क्योंकि इसका भी एक stoichiometry 1 है, उसके बाद आपको rate law expression को देखना है, क्या इसमें कोई नया बंदा आया है, नया बंदा का sense क्या है, कि NO आपके main reaction में, आपको main reaction से compare करना है, NO तो present है, लेकिन NO BR2 नहीं है, BR2 है, यह NO BR2 है, दियान देना, यह NO BR2 है, यह NO BR2 है, that means, य एक नया बंदा आ गया है, तो इसको यहां से हटाना है, simple सी बाद, तो इसको कैसे हटाएंगे, तो उसके लिए फिर आप यह वाला equation use कर लेंगे, यह अगर fast reaction है, तो equilibrium का concept लगाएंगे, कि K equilibrium is equal to concentration of product, right, power 1, क्योंकि स्टाकोमेटरी 1 है, divided by concentration of reactant, that is NO का power 1, क्योंकि स्टाकोम और यहां से आपको इसको हटाना है, तो इसलिए मैं क्या लिश सकता हूँ, NO, BR2 का concentration क्या हो जाएगा, some constant के equilibrium, concentration NO, concentration BR2, right, अब इसको यहां पे आप पूट कर दो, तो पूट कर दोगा, इसलिए rate क्या हो जाएगा, K into के equilibrium, another constant, K', अब NO, BR2 की जगा क्या हो जाएगा, NO और BR2 NO दो बार हो गया तो, NO की power 2 और BR2 की power 1, क्या यह मेरा final rate low expression है, तो yes, क्यों है, क्योंकि इसमें कौन है, द्यान से देखो, NO, आपके man reaction में, yes है, BR2 man reaction में है, yes है, तो बस आपको यह देखना है, कि rate low expression में कोई एक ऐसा बंदा ना आ जाए, जो आपकी man reaction में present नो, चाहे, वो react reaction में नहीं है, तो उसको हटाना है, why are you using another mechanism part, तो यहाँ पर order कितना हो जागा, इधर power 2 और इधर power 1, इसलिए order कितना हो जागा, 3, तो your answer will be 3, next question number 2 में, 2AB2 gives you 2AB, और देखो again, इस point पे ध्यान दना, question को carefully read करना, यह बोल रहा है, कि यह एक elementary reaction है, जैसे यह बोला, तो मैं rate क्य reactant B2, ध्यान दे, इधर वाला नहीं, इधर आगे का number, तो power 1, उधर कुछ भी number हो, कोई मतलब नहीं है, तो यह rate हमने लिख दिया, क्यों लिख दिया, क्योंकि elementary बोला जा रहा है, now, volume of reaction vessel is reduced, कम क्या गया है, by a factor of 3, तो rate of reaction क्या होगा, तो again आपको बता है, इस पे कोई फर् हट कम क्या है, reduce by a factor of 3, तो you know concentration क्या होता है, moles by volume, तो volume को Vy3 करेंगे, तो 3 कहां चला जाएगा, उपर, तो इसका मतलब 3 का square आएगा, यहां भी एक और 3 आएगा, तो 3 का power 1, तो कितना हो जाएगा rate, आपका यहां से देखो 27 times, इस बात को समझेंगे, concentration क्या होता है, moles by volume, volume च 3rd time से reduce क्या गया है, तो मतलब अभी volume पहले V था, तो अब क्या हो जागा, C dash M V by 3, तो इसलिए यह 3 उपर गया, तो इसलिए C dash क्या हो जागा, M Y V into 3, that means concentration आपका क्या हो जागा, एक तरीके से 3 times, इसलिए यह power 2 था, तो 3 का power 2, यहां 1 था, तो 3 का power 1, that means 27 times rate of reaction increase हो जाएगी Now, इस type के question में आपको बहुत सारे मिलेंगे, जैसे आपको एक reaction given है, 2NO, 2H2 gives you, N2 and 2H2O, H2 का different experiment में आपका pressure given है, NO का pressure given है, और rate given होगा, तो आपको पूछा जाएगा कि NO का क्या order होगा, H2 का क्या order होगा, यह overall order क्या होगा, तो ऐसे question को कैसे करेंगे, ध्यान से समझो आप कि ध्यान से देखो, आपको क्या करना है, किसी एक को fix करना है, ध्यान से देखो, इसमें मैंने क्या किया, H2 को fix, X का pressure को vary नहीं कराया, और NO का क्या हुआ, 40 से 20, that means half होगया, तो rate में क्या होगा, ध्यान से देखो, rate आपका क्या होगया, वन-फूर्थ होगया, ध्यान से दे था तो यह power कितना गया 2 तो इसलिए NO के respect में order कितना हो जाएगा 2 वैसे ही अगर मुझे h2 का निकारना होता तो मैं क्या करता फिर NO को fix करता द्यान से देखो इस वाले experiment में 2 experiment को अपको choose करना है इसमें NO को fix कर दिया तो h2 का variation कैसे हो रहा द्यान से देखो half हो रहा है तो half होने से लिश सकते हैं 1 by 2 का power 1 right तो यहाँ पे h2 के respect में order केतना हो जाता 1 तो overall order अगर पूछा है श्रिफ order बोल दिया है तो 2 plus 1 that is 3 लेकिन अगर question में order with respect to NO बताओ तो 2 h2 बताओ तो 1 तो very simple है again एक और question number अब 3 देखो same step से reaction दे करके और यह गंदे गंदे number दे देगा कुछ बच इस आपके साथ है simple हमें order पूछा है again आप क्या करो एक बार h2 को fix करो वो दिख जाएगा experiment में इन दोनों experiment में देखो experiment number 1 and 2 में h2 fix क्या हमने और NO का क्या हो रहा है ध्यान से देखो NO का 3 हो रहा है क्योंकि यह दोनों चीज़तों दोनों में common है 8 3 the 24 3 times हो रहा है तो यहाँ इसका मतलब क्या हो गया कि मैं 3 times किया तो वो भी 3 times हो गया तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ 3 की power 1 तो इसलिए order with respect to NO केतना हो जाएगा 1 अगर NO का पूछता तो उसके बाद आप क्या करो आप इन दोनों में देखो दिखो दिखान से इन दोनों में क्या हो रहा है NO fix कर दिया 24 24 fix कर दिया NO उसके बाद H2 का देखो क्या क्या आपने H2 8 4 तो यह 4 times हो रहा है तो यह कितना times वाद यहां से देखो यह भी 4 times 21 for the 84 तो that means क्या हो गया कि अगर मैं H2 का 4 times कर रहा हूँ तो वो भी 4 times तो 4 को क्या लिख सकते है 4 की power 1 तो यहाँ पे H2 का भी order कितना ह जागा 1 राइट तो इसलिए overall order पूछेगा तो 1 plus 1 that is 2 NO के respect में 1 H2 के respect में 1 very simple है यह जस्ट एक को fix करो दूसरे का change देखो दूसरे का change rate में क्या change ला रहा है उसको relate कर लो जो भी आपको trick में बता रखाओ next question number 5 और बहुत ही अच्छा question है क्योंकि इसमें सारे concept एक साथ use हो जाएंगे आपको एक reaction given है और इस reaction में A और B का concentration different experiment में और rate given आपको तो आपको X find out करना है और Y यह दो unknown find out करना था तो देखो कैसे quickly करेंगे सबसे पहले rate में देखो power सबका same नहीं है तो आप क्या कर दो इ 10 की पर मानस 3 इसको 12 इंटू 10 की पर मानस 3 इसको 72 इंटू 10 की पर मानस 3 इसको 288 इंटू 10 की पर मानस 3 ऐसा करने से आप आपको देखने में easy हो जागा अब वही same concept लगा कि मैं एक बार A को fix कर रहा हूं द्यान से देखो इसमें A fix हो गया और B को क्या क्या double द्यान से देखो point 1 का double point 2 तो B को double करने से rate क्या हो गया ध्यान से देखो 4 times that means क्या हो रहा है कि जब मैं B को double क्या तो rate 4 times 4 को आप क्या लिखोगे 2 का power 2 इसलिए order यहाँ पे B के respect में कितना हो जाएगा 2 order B के respect में हो गया 2 वैसे ही अब B को fix करो तो B काँ पे fix होगा ध्यान से देखो 1 and 3 में point 1 point 1 B को fix क्या तो 1 and 3 भी इसका देखना है तो आपने A को क्या क्या double तो 1 and 3 इसका देखो तो double करने से क्या हो रहा है 6 to the 12 double तो A में क्या देख रहे है कि double करने से double double को क्या लिखोगे 2 की power 1 तो order इसके respect में कितना हो जागा 1 इसलिए अब आपका rate law expression क्या हो जागा R is equal to some constant K A के respect में order है 1 और B के respect में 2 तो अब यहाँ पे आपको rate मालूम है A का concentration, B का concentration तो K निकल जागा तो पहले K निकलो experiment number 1 से तो rate आपका कितना है 6 into 10 की power minus 3 is equal to K नहीं मालूम है A का concentration 0.1 और B का concentration भी 0.1 लेकिन square है तो 2 times आपको लिखना परेगा तो यह 10 की power minus 3 से 10 की power minus 3 cancel तो direct K यहाँ पे क्या आपको 6 अब आप निकल सकतो X तो यह experiment number 4 में आप पॉइंट लगा दो कि R is equal to 4 का R केतना है 72 into 10 की power minus 3 is equal to K आपको मिल चुका है 6 into concentration A तो A तो वही निकाना है आपको X और concentration B तो B दियान से देखो है आपका 0.2 0.2 into 0.2 क्यों? कि कि इसका power 2 तो यहाँ से दियान से देख सकतो आपको केतना आजाएगा concentration X that is 0.3 और similarly आप put कर करके Y भी निकान सकतो तो वहाँ जाएगा 0.4 तो answer क्या हो जाएगा? X का answer हो जाएगा 0.3 और Y का answer हो जाएगा आपका 0.4 तो यह answer हो जाएगा आपके Next question number 6 कि A student has studied the decomposition of gas AB3 at 25 degree Celsius He obtained the following data Pressure और T half cause को data मिला कि pressure 50 था तो half life time 4 second फिर 100 था तो 2 second 200 था तो 1 second 400 था तो 0.5 second तो दियान से देखो यह सब कहानी बहुत सुनाएगा temperature कुछ बच्चे temperature देखके डर जाते हैं कुछ बच्चे इतना बड़ा question देखके डर जाते हैं बेटा करना कुछ नहीं है क्यों कोईकि रफी सर्गा trick आपके साथ है आपको क्या बताया है कि T half क्या होता है T half डिरेक्टी पोर्शनल टू इनिशल कंसंटेशन की पर 1-N अब उसके बाद हमने आपको बता रखा हूं कि 0 order में क्या होता है T half डिरेक्टी पोर्शनल टू इनिशल कंसंटेशन फर्स्ट अडर में क्या होता है T half independent ही हो जाता है no effect you can say और second order में क्या बता रखा है T half is इनिशल कंसंटेशन बस देखो द्यान से देखो जब 50 था तो 4 आपने double क्या बढ़ाया तो ये क्या हो गया कम हो गया 2 times से double क्या तो ये half हो गया फिर यहाँ double क्या तो फिर ये half हो गया फिर यहाँ double क्या तो फिर ये half हो गया द्यान से देखो, तो that means क्या हो रहा है, anniversary related है, बढ़ा रहे हैं, तो घट रहा है, इसका मतलब order क्या हो जाएगा, direct आप बोलोगे order 2, क्यों, क्योंकि जब मैं pressure बढ़ा रहा हूँ, तो half lifetime कम हो रहा है, anniversary related है, order 2, similarly यहाँ पे द्यान से देखो, pressure 500 है, तो half lifetime 240 सेकंड है, जब pressure को half किया, 250 तो half lifetime 4 minute, भाई, 4 minute क्या हो गया, भाई, 240 सेकंड, तो that means क्या हुआ, कि आप pressure को change करो, तो half lifetime चेंड नहीं हो रहा है, that means independent, तो order क्या हो जाएगा, 1, कैसे, क्योंकि half lifetime first order का depending ही नहीं करता, initial pressure या concentration क्या है, वैसे एक और question, pressure जब इतना था, तो half lifetime 340 सेकंड, और जब pressure half कर दिया, ज्यान से देखो, 55 का half 27, तो केतना हो गया, half lifetime, वो भी half हो गया, 340 का half, तो directly पोजिशनल हो गया, half करने से half हो रहा है, तो directly का होता है, जब order होता है, 0, तो answer क्या हो जाएगा, 0, तो very simple है, 0 order में directly पोजिशनल, half करने से half, double करने से double, first order में कोई effect ही नहीं होगा, second order में उल्टा चलेगा, बढ़ाओगे तो घटेगा, और घटाओगे तो बढ़ेगा, तो इस टाप के question आप easily कर लेंगे, next question number 9, कि A gives you B, rate constant आपको given है, some number into, और यह unit, तो यह number देखके नहीं डरना, यह वैसे भी कुछ भी दे सकता है, मैं लिए unit पर ध्यान देना, क्या है, लीटर, mole, inverse, second inverse, तो इसको आप कैसे लिखागे, लीटर, by mole, right, और second inverse, लीटर, by mole को आप क्या लिख सकतो, mole by liter, तो 1 by mole by liter लिख लो, और second inverse, तो यह क्या हो गया, 1 by M, तो इसको लिख सकते हैं, M की पर माइनस 1, second की पर inverse, right, we know, कि rate constant का जो unit था, वो molarity की पर 1 minus N, second inverse, तो आप compare करो, second inverse, second inverse तो common है, that means, 1 minus N should be equal to, ध्यान दो, यहाँ जो रहेगा, minus 1, तो यहाँ से N केतना जागा आपका, 2, तो इसलिए, यह कौनसी order की reaction है, second order की, तो इस तरह से rate constant की unit, अगर given हो, तो वहाँ से भी find out कर सकते हैं rate, question number 10, कि आपको different reaction का graph दिया है, log rate versus log concentration, तो we know, rate is equal to some constant, and concentration की power x होता है, दोनों side log ले लो, तो यह क्या हो जाएगा, log rate is equal to some constant log k, और plus, यह x बार आजाएगा आपका, that is power, और यह log a concentration हो जाएगा, तो दियान से देखो, log concentration को उसने किस पे लिया है, x axis पे, log rate को किस पे लिया है, y axis पे, तो क्या हो गया, y is equal to some constant plus, यह आपका slope हो गया mx, right, that means, जिसका slope जादा होगा, उसका यह number जादा होगा, that means, order जादा होगा, सबसे जादा slope किसका है, you know, x axis से, जैसे जैसे, ऊपर जाएंगे, slope बढ़ता जाएगा, क्योंकि 10 ठीटा होता है, तो इसलिए, sequence of order क्या हो जाएगा, D का सबसे जादा होगा, फिर B का, फिर A का, फिर C का, तो इस टाब के भी question पूछे जा सकते हैं, very simple, just slope से आप compare कर सकते हो, question number 11, log T half versus log concentration graph, अगर ऐसा रहा है, तो we know T half is diactive portion to initial concentration की पार, 1 minus N होता है, अगर 0 order होता है, तो T half is diactive portion to initial concentration, दोनों साइड log ले लो, तो क्या हो जाएगा, log T half is diactive portion to log C naught, ज्यांसे देखो, directly related है, क्योंकि state line आ रहा है, तो इसका मतलब यह कौन सा order हो गया, 0 order की reaction हो गया, order will be 0, क्यों, क्योंकि log T half y axis पे लिया है, और y is equal to directly sum mx हो जाएगा, तो आप देख सकतो है, एक state line है, या फिर y is equal to mx plus C हो सकता है, जो यह आपका C हो गया, और यह आपका slope हो गया, तो यह 0 order के लिए यह graph आएगा, now question number 12, कि एक reaction given है, और उसके बारे में information ऐसे given था, कि concentration B का जब शिरिफ double करते हैं, तो T half change नहीं होता है, और A का double करते हैं, तो rate double होता है, तो द्यान से देखो, अगर मैंने B का concentration double क्या, T half change नहीं होगा, इसका मतलब B के respect में order केतना हो जाएगा, 1, क्योंकि first order reaction का ही half lifetime, concentration पे dependent ही करता है, और दूसरा क्या given information, कि A का double कर रहे हैं, तो rate double, तो A का जब मैंने concentration double किया, तो rate double हो रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, order 1 क्यों, क्योंकि double करने से double मतलब, इसको क्या लिख सकते हैं, 2 की पर 1, समझा रख आपको, तो ये order, overall order केतना हो गया reaction का, आईसी को लिख सकते हैं, लीटर, mole inverse, second inverse, तो ये सब unit हो जाएगे, आपका rate constant का, तो ये पूछा गया question सब है, next, unit of rate constant of first order, and zero order, तो भाई rate constant के unit, 1 minus N, second inverse, एक बार आप first order बोल रहा है, तो N1 put कर दो, और एक बार N0 put कर दो, तो N1 put कर दोगे, तो शिरिफ क्या जाएगा, second inverse, that is for first order, और N0 put कर दोगे, तो क्या जाएगा, molarity second inverse for zero order, simple step के question भी पूछे गया है, next question number 14, कि A plus B give you product, rate K, A और B है, B का concentration 0.1 से 0.3 कर रहे हैं, keeping A constant, A का concentration चेहने क्या, B का 0.1 से 0.3 क्या, तो ध्यान दो rate constant पे क्या फर्क परेगा, तो आपको बता रखाओ, rate constant पे कोई फर्क नहीं परने वाला, सिर्फ temperature के साथ change होता है, change क्या होता है, rate of reaction, या सिर्फ rate, rate constant चेहने होता है, तो पहले अगर K था, तो अभी भी क्या होगा, K ही होगा, कुछ बच्चे जल्दवाजी में, 3 times वाद तो 3K कर देते हैं, गलत, और ये तो वैसे पास उन्हें, या क्या वाद 3 कर देते हैं, ये सब गलत, rate constant अभी भी वही रहेगा, concentration, pressure, volume, moles, ये सब change करने से, rate constant कभी चेहने होता है, अज की इस वीडियो लेक्चर में, chemical kinetics में, zero order से आने वाले problem को, आप कैसे without solving करेंगे, उसके बारे में, मैं देने जा रहा हूँ, trick, तो ध्यान से समझे, point number one, कि अगर मैं rate लिखूँ, तो rate मैं कैसे लिखूँगा, अगर zero order होगा, तो some constant, concentration a की power zero, क्योंकि zero order reaction है, और किसी भी number पे power zero, मतलब one, तो rate किसके बराबर हो जाएगा, rate constant के, तो एक question तो यहां से भी बन सकता है, कि zero order के case में, जो rate होता है, वही rate constant होता है, इसलिए, दोनों की unit भी क्या हो जाएगी, same, और इसको मैं क्या लिश सकता हूँ, differential form में, minus change in concentration of A, by change in time, dA by dt, तो यह पहला point सभी को मालू होता है, अगर मैं इसको integrate करूँ, minus dA by dt is equal to k ले करके, तो concentration at time t, very important, concentration at time t, is equal to concentration at time t, equal to zero, c0 minus kt, तो यह एक formula हैगा, ct is equal to c0 minus kt, यहाँ पर point जो ध्यान देना है, यह जो concentration t है, वो left, बचा हुआ, कितना बचा, कितना react हो गया, वो नहीं put करना है, कितना finally left है, वो put करना है, is equal to c0, initially कितना लिए थे concentration, minus k, rate constant है अपका, t time है, तो यह equation भी सबको मालू मता है, यहीं से हम, यह drive कर सकते हैं, point number 2, कि t half क्या होगा, तो t half का मतलब, कि वो time जहाँ पर concentration, initial का half हो जाए, तो यहाँ पर आप ct की जगा, c0 by 2 put कर दो, तो t half आ जागा, तो t half होता है, c0 by 2 के, जो already मैं आपको बता रखाऊ, कि t half of any reaction, इस डियाट्री पोशनल 2, initial concentration की power 1 minus n, यहाँ पर n के order का 0, तो t half डियाट्री पोशनल 2, c0 आप देख सकतो, और निकालना होगा, तो c0 by 2 k, 2 एक number हो गया, k again rate constant हो गया, उसकी value, और इस reaction को complete होने में, कितना time लगेगा, तो 2 times of t half, कैसे, क्योंकि t completion क्या हो जाएगा, c0 yk, कैसे निकालेंगे, complete होने का अतलब, ct होगे अब आप 0, तो यहाँ से आप put कर लो, तो right, t क्या जाएगा, c0 yk, जो की 2 times of t half है, इस point को ध्यान पर रखना है, point number 3, graph से related problem अगर आ जाएगे, तो t half versus initial concentration आप देख सकते हो, डारेक्टरी पोरिशनल है, तो y is equal to mx, तो इस ट्रप का graph आएगा, rate जो है वो, concentration a के साथ change ही नहीं हो रहा है, क्योंकि fix है, इसलिए यह constant लाइना जाएगी, और concentration t as a, time आप देख सकते हो, आपने इसको y axis पे लिया, t versus t graph एक state line आएगा, और slope इसका negative होना चाहिए, यहाँ तक आपको सब बताएगा, next, that is, रफिसर trick, कि अब हम जितने भी question करेंगे, 0 order वाले, वो इस trick से करेंगे, और उसको मैंने कहां से, तो यहीं से create किया है, यहाँ से देखो, कि अगर आप बोल रहे हो, कि c naught से c naught by 2 होने में, t half लगेगा, और चुकि, t half directly proportional है, तो c naught by 2 का फिर से half होने में, that means c naught by 4 होने में, इस t half का half लगेगा, तो क्या हो जागा, t half by 2, फिर इसका half होने में, c naught by 4 से c naught by 8, इसका half होने में, फिर से, पोर्टेंट है, नहीं समझ माया, तो कैसे, ध्यान से देखो, अगर c naught 80 था, example से, और t half 20 सेकंड था, तो that means, 80 से 40 होने में, कितना सेकंड लगेगा, 20 सेकंड, ये सभी को मालूम, फिर 40 से half, 40 का half कितना होगा, 20, तो ये t half का half, मतलब कितना होगा, आप 10 सेकंड लगेगा, फिर 20 का half, मतलब कितना होगा, 10, ऐसे बच्चों वाली चीज करनी है, अपने को, तो 10 का half कितना होजागा, 5, तो इससे क्या फैदा होगा, अगर पूछा जामे, कि 80 से 10 होने में, कितना टाइम लगेगा, तो जोड़ दो, 20 प्लस 10 प्लस 5, विदाउट सॉल्विंग आप बता सकतो, कि 35 सेकंड लगने वाल है, तो ये ट्रिक वेरी वेरी इंपोटेंट है, फोर जीरो अडर रेक्शन, हर बार कंसेंट्रेशन को half होने में, टी हाफ, उसका half हो जाएगा, तो आई होप ये ट्रिक समझ में आया होगा, अब हम इस पर बेस अप्लिकेशन की बात करते हैं, कोश्चन इज कि A गिवस यू बी, और इस रेक्शन इज जीरो अर्डर, यह आपको गिवन है, तो यहां से यहां तक में कितना टाइम लग गया, 50 पलस 25 डाट इज 75, विदाउट सॉल्विंग रफी सर्गे ट्रिक से, कोश्चन नमबर 2 में आपको जीरो अर्डर रियक्शन है, और जब इनिशल कंसेंटेशन ध्यान देना, इनिशल कंसेंटेशन 0.2 था, तो टी हाफ 6 आवर है, जब इनिशल कंसेंटेशन 0.5 क्या गया है, तो कितना टाइम लगेगा 0.5 से 0.2 आने में, कोश्चन इच कि 0.5 से 0.2 आने में कितना टाइम लगेगा, तो पहले यहाँ पे समझो कि जब 0.2 था इनिशल कंसेंटेशन, तो हाफ लाइफ टाइम था आपका 6 आवर, 2 का half तो यहां पे double किया तो 6 का double 12 और यहां पे half किया तो 6 का half 3 तो that means 12 plus 3 that means 15 hour क्या है T half है कब जब concentration 0.5 है तो आप ही सोचो 0.5 से 0.2 कब जाएगा पहले 0.5 से 0.25 होगा फिर 0.25 के बाद आएगा 0.2 तो यहां से यहां तक में तो 15 hour लगेगा ही और ऐसा एक ही option है that is C क्यों क्योंकि 15 से ज़्यादा लगेगा बागी कोई option ही नहीं है इसी को अगर ऐसे नहीं समझवाया तो ऐसे समझो कि we know T half क्या होता है C naught by 2K right तो जब आपका C naught था 0.2 molar 2K नहीं मालूम है T half था 6 hour तो यहां से के निकाल लो आप तो के केतना हो जागा तो यहां से देखो 0.2 by 2 into 6 that is 1 by 60 अब T half हम निकाल सकते हैं जब initial concentration 0.5 होगा by 2K क्योंकि के तो चेंज होगा नहीं राइट वो सिरिफ कब चेंज हो सकता जब temperature चेंज करेंगे तो तो 0.5 by 2 और के की value पूट कर दो 1 by 60 तो 1,60 अब चला जाएगा तो यहां से देखो आपको आगया T half 15 hour तो आप खुद ही सोचो कि T half 15 hour कब जब concentration 0.5 है तो हमें कहां से कहां जाना है 0.5 से 0.2 में 0.5 से पहले कितना आएगा 0.25 तो कितना लगेगा 15 गंटा और फिर इस से थोड़ा और आगे जाना है तब point होएगा तो plus X तो 15 पलस X ऐसा एक ही option है that is option C क्योंकि बागी सारे option 15 से कम है next question number 3 for zero order reaction के given था rate constant concentration of reactant after 25 second भी given था 0.5 तो initial concentration क्या होगा तो आपको बता रखाऊं zero order के लिए क्या होता है zero order के लिए concentration at any time CT is equal to C0 minus KT आपको CT given है कितना 0.5 C0 निकानना है minus K given है 2 into 10 की पर minus 2 और time कितना लगा है तो 25 ध्यान दें यहाँ भी second था second था स्रिफ unit का ध्यान रखना है तो यहाँ से C0 कितना आजाएगा आपको ध्यान से देखो तो यहाँ से C0 आ जाएगा आपको 1 molar क्योंकि यह भी आपका 0.5 हो जाएगा इधर जाएगा तैट हो जाएगा तो C0 will be 1 molar so option D Question number 4 कि एक reaction है A gives you product उसका T half 1 hour है जब initial concentration 2 molar है time केतना लगएगा 0.5 से 0.25 molar होने में अगर यह reaction 0 order किये तो कैसे करेंगे वही रफी सर का simple trick कि अगर 2 molar था concentration तो 2 से 1 molar होने में केतना time लगजागा T half that is 1 hour लगएगा फिर 1 molar से इसका half that is 0.5 molar होने में इस time का half that is 0.5 hour लगएगा और फिर 0.5 से इसका half 0.25 molar होने में फिर इसका half लगएगा that is 0.25 hour तो आपसे पूछा कि यहां से यहां तक होने में केतना लगएगा ज्यांसे देखो 0.25 option c without solving इसके लिए रफी सर जाने जाते हैं हलो फ्रेंड्स कसका है आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको जो ट्रिक्स देने जा रहा हूं वो chemical kinetics में first order से related है और इस ट्रिक्स से आप first order के problem को without calculation and without formula कर सकते हैं तो वो कैसे ध्यान से देखें point number one की first order reaction का differential rate equation अगर मुझे लिखना हो तो r is equal to minus change in concentration of a by changing time that is rate constant और concentration a की power one क्यों क्योंकि इस यह first order reaction अगर integrated form में लिखूं तो concentration time t equal to 0 पे c0 है और concentration time t पे ct है तो integrate करने के बाद आपको आएगा t is equal to 1 by k ln of c0 by ct ध्यान देना है इस point पे कि it is ratio तो ratio होने की वज़ा से first order की reaction को हम mole में solve कर सकते हैं mass में solve कर सकते हैं pressure में solve कर सकते हैं and volume में solve कर सकते हैं very important point कि यह ratio होने के वज़ासे हम first order की reaction को इन चारों में से किसी में भी solve कर सकते हैं point number two हमें कैसे पता लगेगा कि it is a first order reaction तो rate constant की unit जो होगी वो time inverse होगी like second inverse, minute inverse, hour inverse तो वहाँ से आपको पता लग जाएगा right now point number two कि at t equal to t half concentration ct जो है वो c0 by 2 यहाँ पे ध्यान देंगे जो ct है मेरा वो concentration left at time t है कितना बचा हुआ है वो put करना है कितना react हो गया वो नहीं put करना है इस point पे ध्यान देंगे तो at t equal to t half concentration ct कितना बच जाएगा c0 by 2 तो इसको अगर यहाँ put कर देंगे तो half lifetime ln 2 by k आता है और ln 2 की value 0.693 by k 0.693 को approximately 0.7 by k तो यहाँ पे again क्या important point है कि half lifetime initial concentration पे depend ही नहीं करता है तो यहाँ से भी आपको पता लगेगा अगर question में mention है कि half lifetime initial concentration पे depend नहीं करता है that means definitely वो first order reaction है और k के बारे में आपको मालुम है कि k कब change होगा जब temperature change होगा इसलिए mole change करने से mass change करने से pressure या volume यह सब change करने से rate constant की value change नहीं होती वो सरीफ और सरीफ कब change होगी जब temperature change करेंगे इसलिए half lifetime एक तरीके से एक fixed temperature पे fix हो गया है either आप mole change कर लो mass change कर लो pressure या volume half lifetime उस reaction का change नहीं होने वाला है क्यों? क्योंकि alien to a fixed value और k तभी change होता है जब temperature change होता है point number 3 जो point number 2 से ही बनाया कि इसका मतलब हर बार every time concentration को या mole या mass को या pressure को या volume को अगर मैं half करूँ तो same time लगने वाला है right क्यों? क्योंकि मैं k को तो change ही नहीं कर रहा हूँ क्योंकि temperature change नहीं कर रहा हूँ तो हर बार concentration को मैं half करूँ या mole को half करूँ या mass को या pressure को या volume को आधा करने में मुझे same time लगेगा that is half lifetime तो उसी से हमने बनाया है man trick और जिससे आप problem को कर सकते हैं without formula and without solving और ध्यान से समझे कि मैंने इदर लिखा है left और इदर लिखा percentage complete तो suppose करो मेरा initial concentration C था तो C से C by 2 half होने में T half लगेगा फिर C by 2 से C by 4 फिर half lifetime लगेगा फिर C by 4 से C by 8 फिर half lifetime लगेगा and so on जो मैंने याँ पे लिखा है question ऐसे भी दे सकता है कि कितना left है percentage में या कितना percentage complete हुआ है तो उस step का भी दे तो बहुत इज़ी है ध्यान से देखो left में अगर मैं 100 मार रहा हूँ तो अब इस से बात है complete में 0 होगा percentage की बात कर रहा है इसलिए 100 लेकर के चल रहा हूँ है फिर 100 से 50 होने में एक half lifetime फिर 50 से 25 होने में एक और half lifetime that means अब ध्यान से देखो तो हर बार मैं value को आधा करते जा रहा हूँ 100 का half 50 फिर 25 फिर 12.5 6.25 एंड सौन हर बार मैं half करते जा रहा हूँ ध्यान से देखो और तो यह हो गया left कितना percentage left है और percentage complete क्या हो जागा दोनों का sum 100 होना चाहिए तो यहाँ पर अगर left 100 है तो 0% complete और यहाँ पर अगर 0.1 left है percentage में तो 99.9% complete हो चुका है तो हर बार आप ध्यान से देखो मैंने लिखी दिया है कि अगर मुझसे पूछा जाए कि 87.5% complete होने में complete होने में कितना time लगेगा तो 3 times of T half कैसे क्योंकि यह 3 T half के बरावर हो गया या फिर उसी को ऐसे पुछा जा सकता है कि 12.5% left होने में कितना time लगेगा तो same वैसे ही अगर मुझसे पूछा जाए कि 99.9% complete होने में या 0.1% बचे रहने में कितना time लगेगा तो 10 times of T half तो कैसे तो very simple है हर बर आदा होने में same time लगता है तो आप देख सकतो 10 half lifetime वह तक पहुछ जाएगा कभी question को ऐसे पूछ लिया sir कि 90% complete होने में कितना time लगेगा तो कैसे निकालेंगे 90% तो 90 is in between 87 to 93 तो हमें जो time लगेगा वो 3 half lifetime और 4 half lifetime के बीच का आपको 4 option given होंगे उससे easily कर लोगे वैसे ही अगर हमसे पूछ लिया कि 97% complete होने में कितना time लगेगा तो very simple 97 is in between 96 and 98 तो that means 5 और 6 half lifetime के बीच वाला जो option होगा वो हमें tick करना होगा now एक point और ध्यान देना है कि देखो हर बर half lifetime तो same है time तो same लगेगा लेकिन gap जो आपका वो दिरे दिरे कम होता जाएगा ध्यान से देखो 100 से 50 यहां 50 का gap है फिर यहां 25 का यहां 12.5 का यहां तो gap धिरे दिरे कम होता जाएगा लेकिन time same लगेगा तो इससे भी हम थोड़ा सा problem को answer तक पहुचा सकते हैं यह तो हो गया man trick अब हम इस पे best application की बात करते हैं question number one की first order reaction है और initial pressure 800 mmHg है 10 minute के बाद pressure अगर 1600 mmHg हो रहा है तो 30 minute के बाद आपको pressure बताना है इस type के concept वाले problem mains में चार बार पूछे गए हैं और recently यह 2023 में 13 April को shift 2 में आये हुआ है तो ध्यान से देखो कैसे करेंगे without formula and without calculation पहले इस point को समझो कि 10 और 30 minute क्यों relate किया है हो सकता है कहीं ने कहीं यह half life हो तो एक बाद हम check कर लेते हैं तो ध्यान से देखो जब A आपका react हो रहा है तो 2B plus C दे रहा है A का initial pressure कितना है 800 mmHg यह इसी का क्यों होगा क्योंकि starting में शरीफ A है B और C तो बन रहे है तो यह 00 होंगे अगर time 10 minute के बाद अगर मैं माल लूँ कि इसका X react हुआ तो इसका 2X बनेगा क्यों? क्योंकि इसका coefficient 2 है और इसका coefficient 1 है तो इसका X बनेगा तो आपको given है कि 10 minute के बाद total pressure 16 तो इस सब को add कर दो तो इसका sum कितना हो जागा? ध्यान से देखो 800 plus 2X that should be equal to 1600 तो यहाँ से X आ गया 400 X 400 आने का मतलब क्या हो गया? कि 10 minute के बाद इसका कितना pressure है? 400 अब ध्यान से देखो एक relation मिल रहा है 800 का half है 400 तो यह इसका मतलब 10 minute क्या हो गया मेरा? T half तो T half है तो अब हमसे पूछा गया कि 30 minute 30 minute is 30 minute is 3 times of T half तो you know कि 3 times of T half क्या से लिखेंगे? 800 से 400 हुआ 400 से 200 हुआ 200 से 100 होगा तो यह 3 times T half हो गया तो इसका बचा केतना 100? तो react केतना हो गया होगा? 700 क्यों हो? क्योंकि 800 लिया था 100 सिर्फ बचा है तो इसका मतलब 700 react हो गया तो इसका केतना बन जाएगा? 700 into 2 2 क्यों? क्यों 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 स्टाकोमेटरी 2 है तो इसका 1400 बन जाएगा इसका केतना बनेगा? 700 into 1 तो इसका 700 आपका बन जाएगा इसका 1400 इसलिए total pressure आफ्टर 30 मिनट केतना हो जाएगा? तो देख लो 1400 प्लस 700 प्लस 100 इसका बचा होगा लेफ्ट तो 100 तो answer will be 2200 तो इस टाप के problem कई बार पूछेगे देखो without calculation and without formula question is की first order reaction है initial pressure 800 10 मिनट के बाद 1600 pressure हो रहा है तो 30 मिनट के बाद केतना होगा? तो अगर 10 मिनट के बाद 1600 हो रहा है तो क्या 10 मिनट half lifetime है? तो suppose करते हैं कि वो half lifetime है तो अगर half होगा तो इसका कितना हो जाएगा? 400 चुकि इसके एक मूल से दो मूल मिल रहा है तो इसका कितना हो जाएगा? T half, तो 3 times of T half का अंतलब क्या हो गया, फिर 400 से कितना हो जाएगा, 200, 200 से कितना हो जाएगा 100, that means इसका कितना बचा, 100, तो react कितना हो गया, 700, तो इसका कितना बनेगा, 1400, क्यों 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 तो टोटल प्रेशर आफटर 30 मिनट कितना हो गया ध्यान से देखो 2200 यूर एंसर विल बी हेर कुश्चन नमबर 2 में दो रियक्टेंट है A and B दोनों फर्स्ट ओडर की रियक्शन है दोनों का हाफ लाइफ टाइम गिवन है 15 and 5 और A का कंसंटेशन C है B का अगर 4C है तो कितने टाइम के बाद दोनों का कंसंटेशन सेम हो जागा ये कुश्चन आपका पूछा हुआ कैसे करेंगे simple trick से द्यान से देखो A का C से C by 2 होने में कितना लग जागा 15 मिनट जबकि B का 4C से 2C होने में 5 मिनट फिर 2C से C होने में 5 मिनट फिर C से C by 2 होने में 5 मिनट तो total यहां से यहां तक कितना हो गया 15 तो 15 मिनट में यह C by 2 हो रहा है और यह भी 15 मिनट में C by 2 हो रहा है तो answer कितना हो जागा 15 15 मिनट के बाद दोनों का कंसंटेशन सेम हो जाएगा question number 3 में A का moles और B का moles same है A का half lifetime अगर 100 है B का 50 है तो आपको पूछा गया कि कितने time के बाद concentration A का या moles A का 4 times of B होगा तो again very simple कैसे करेंगे trick से द्यान से देखो A का अगर 100 है तो X से X by 2 होने में कितना लगा 100 और X by 2 से X by 4 होने में 100 तो यहां से यहां तक होने में कितना लगेगा इसको 200 अब यहां से द्यान से देखो X से X by 2 होने में 50 फिर X by 2 से X by 4 होने में 4 से 50 तो total 100 फिर X by 4 से X by 8 होने में 50 फिर X by 8 से X by 16 होने में 50 तो total यहां तक कितना हो गया 200 तो 200 second में यह X by 16 है और 200 second में यह xy4 है जो कि इसका क्या है 4 times है तो यही हमें question पूछा गया कि eta concentration 4 times of b कब होगा तो देख सकतो answer क्या हो जागा 200 second without solving ऐसे question को means my way हम कर सकते हैं वो भी रफी सर के simple trick से next question number 4 कि rate constant given था 20 minute inverse time required for the initial concentration of reactant to reduce to its 132 level उस level होने में केतना time लगेगा यह आप से पूछा गया है तो देहां से देखें very simple है कि अगर rate constant आपको given है और 132 का अंतलब क्या हो गया c, c by 2, c by 4 c by 8 c by 16 and c by 32 तो यहां से यहां तक होने में देहां से देखो 1, 2, 3, 4, 5 तो जो time होगा वो 5 times of t half हो जाएगा और t half निकास सकते हैं yes, t half क्या होता है ln 2 by k k आपको given था कितना 20 तो यह कितना हो जाएगा 5 into ln 2 0.693 by 20 हमें जो निकाना वो 10 की पार minus 2 में तो इसका अगर decimal को यहां shift करेंगे तो नीचे में 100 आ जाएगा तो right तो इसको cancel करोगे तो 5, 4, the और 4 से यह 17 times में तो 17 into 10 की पार minus 2 तो यह answer will be 17 यह integer tap में पूछा गया द्यांसे देखो without formula, without calculation similarly question number 5 कि 1 microgram था half lifetime 30 year है तो केतना remaining होगा after 100 year तो half lifetime 30 year है right, तो पहले 1 था तो 1 by 2 1 by 2 से 1 by 4 और 1 by 4 से 1 by 8 that means यह 0.5 हो गया यह 0.25 हो गया यह 0.125 हो गया तो यहां पहले 30 year लगा होगा फिर 30 year और फिर 30 year और और फिर इसके आगे हमें थोड़ा जाना है क्यों? क्योंके total तो यहां से यहां तक में कितना हुआ? 90 years हमें 100 years के बाद पूछा गया है तो जो भी answer होगा remaining पूछा गया है जो भी answer होगा वो 0.12 से कम option चेक करो 0.5 not possible 0.2 not possible 1.2 से कम तो 1.5 not possible तो answer क्या हो जाएग अब भी? अब दियान से देखो without solving और without calculation में कर रहा हूँ ऐसे question को और यह सब mains में आई हुए question है question number 6 कि एक first order की reaction है half lifetime 3 days है 12 days के बाद 3 gram receive हो रहा है तो initial mass कितना होगा? तो ध्यान से देखो इसमें क्या relation है? 3 days और 12 days में 4 times है, right? तो अगर 3 gram था तो 3 gram से पहले कितना रहा होगा? 6 gram 6 gram से पहले कितना रहा होगा? 12 gram 12 gram से पहले 24 gram डबल करते जाना 24 से पहले 48 gram right? क्यों मैंने 4 बार क्यों क्या? क्योंकि 4 half lifetime का difference था 1, 2, 3, 4 तो इसका अत्रेव initial mass कितना रहा होगा? 48 gram option C without solving and without formula question number 7 में A gives you product P और concentration A का 0.1 से 0.025 होने में 40 minute लग रहा है तो rate of reaction बताना जब concentration A का 0.01 molar हो और ये given था कि ये reaction first order है right? तो ध्यान से देखो कैसे करेंगे without calculation अगर 0.1 था तो 0.1 से 0.05 आदा होने में T half लगेगा right? फिर 0.05 से इसका half 0.025 होने में फिर से T half लगेगा तो यहाँ से यहाँ तक का आपको time given है 40 minute तो इसका मतलब 2 times of T half किसके बढ़ाबर होगे 40 इसलिए T half केतना हो जागा? 20 minute right? we know T half is equal to ln 2 by K इसलिए यहाँ से K केतना हो जागा? ln 2 by T half that is 0.693 by T half is 20 now हमें rate निकानना है जब concentration केतना होना चाहिए? 0.01 molar put कर दो यहाँ के आप निकाल चुके हो 0.693 by 20 into 0.01 हमें जो answer लेना है वो 10 की power minus में तो मैं क्या कर रहा हूँ? इसको 10 से multiply और 10 से divide भी तो यह हो जाएगा 6.93 क्योंकि सब scientific notation में option given थे 6.93 हो गया rate तो इसका 10 और यहाँ से देखो तो यह 2 और यह सब कितना हो जाएंगे? 10 की power minus 4 कैसे? इसको लिखा 10 की power minus 2 एक 0 यह तो add हो गया और 10 multiply किया तो 10 डिवाइड भी करेंगे तो 10 की power minus 4 तो यह 3 point something होगा ऐसा एक ही option है B तो इस तरीके से आपको करना है first order की reaction को रफी सर के trick से आप जाते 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 ग्यान की बात और that is very important कि आपको कैसे पता लगेगा कि यह एक first order की reaction है तो इसके लिए मैं आपको 5 point दे रहा हूँ जिससे आप पता कर सकतो rate constant की unit अगर time inverse में है तो इसका मतलब यह बताना चारा कि वो first order है अगर radioactive decay कहीं पर भी लिखा हुआ है तो सारी की सारी radioactive reaction जो है वो first order के होती है by default कहीं पर अगर ऐसा लिखा हुआ कि half lifetime independent है initial concentration से तो इसका मतलब वो first order है कहीं पर ऐसे given है कि A gives you product P और concentration एक अगर double कर रहे है तो rate double हो रहा है तो इसका मतलब यह first order को represent कर रहा है और fifth point जो question में mention ही कर दे कि it is first order reaction तो यह 5 point से आप पैचान सकते हो कि वो given reaction first order है कि नहीं और अगर first order है तो रफीसर के यह वाले tricks आपको question easily हो जाएगा एक point और ध्यान देना है कि first order की reaction जो है वो कभी भी complete नहीं हो सकती वो 100% complete नहीं हो सकती जबकि zero order की reaction 100% complete हो जाती है और उसको two times of t half लगता है हलो माई फ्रेंड्स कसा का आए आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको जो trick देने जा रहा हूँ वो chemical kinetics में first order से related है और इस trick से आप first order पे आने वाले percentage completion या कितना fraction complete हुआ है इस type के problem को बहुत easily और without calculation कर लेंगे तो trick में जाने से पहले हम लोग बात करते हैं कि zero order और first order में क्या difference है तो ध्यान से देखो बहुत अच्छे से मैंने list out किया है कि zero order की reaction में rate क्या लिखेंगे के concentration a की power 0 क्यों क्योंकि zero order reaction है तो concentration पे depend नहीं करता है तो rate constant के बरावर हो जाएगा जिसको हम differential form में लिख सकते है minus change in concentration of a by change in time तो यहाँ पे जो important point है कि rate constant की unit वह हो जाएगी जो rate की unit होगी that is molarity second inverse जबकि इसमे rate constant और concentration a की power 1 होगा क्यों क्योंकि first order है right और इसको differential form में again minus d by dt लिख सकते हैं तो यहाँ जो rate constant की unit है वो सिरी फर सिरी second inverse होगा तो यहाँ से हम order पहचान सकते हैं तो point number 1 में दोनों में देख सकते हो difference है वहाँ concentration है ही नहीं सिधे rate constant है यहाँ concentration की power 1 है जब इसको integrate करेंगे तो concentration at time t will be equal to concentration at time t equal to 0 minus kt that is ct is equal to c0 minus kt और यहाँ पे जो ध्यान देना है ct जो है वो concentration left केतना बचा है वो put करना है केतना react हुआ है वो नहीं put करना है वही चीज अगर first order में बात करें तो ध्यान से देखो क्या changes हुआ है ct के आगे ln लग गया है natural log c0 के आगे भी आपका ln लग गया natural log और kt वैसा ही का वैसा है तो शिरिफ आपको अगर 0 order का मालूम है ct is equal to c0 minus kt तो first order का भी मालूम है सिरिफ ct और दोनों concentration वाले time में natural log लगा देना है ln यहाँ पर क्या है natural log with base e है तो यह एक difference है ध्यान से देखो point number 2 में point number 3 की half lifetime इसका क्या हो जागा c0 by 2k जो की देख सकतो half lifetime initial concentration के directory portionel है जिसको मैं y assume कर रहा हूँ c0 by 2k को y assume कर रहा हूँ और इस reaction को zero order की reaction को complete होने में 2 times of t half लगता है वहीं पर first order में क्या difference है half lifetime ln 2 by k ln 2 की value fix 0.693 by k तो यहाँ पर first order में half lifetime initial concentration पर depend ही नहीं कर रहा है और इस value को मैं मान रहा हूँ z इसका use क्या हो fourth point में कि यहाँ पर c0 से c0 by 2 concentration half होने में अगर time y लगता है that is half lifetime तो फिर c0 by 2 का half होने में that is c0 by 2 से c0 by 4 होने में जो previous half lifetime था उसका half लगेगा क्यों? क्योंकि directly proportional है तो हर बार concentration के half होने में half lifetime भी half हो जाएंगे जैसे for example c0 by 4 से c0 by 8 होने में तो again यह half हुआ तो half lifetime पहले कितना था y by 2 तो उसका half तो y by 4 तो यहाँ पे जो important point है कि हर बार concentration अगर half करोगे तो half lifetime भी half हो जाएगा previous का यह important point है बट यहाँ पे हर बार अगर अपने concentration half किया तो half lifetime fix ही है हर बार same time लगेगा दियान से देखो z क्यों? क्योंकि initial concentration पर यह depend नहीं करो रहा है तो यह एक important point है दोनों में difference का graph में भी difference है दियान से देखो अगर मैं half lifetime versus initial concentration graph draw करो तो यह एक straight line आएगा having slope 1 by 2 के कहां से यहां से T half और initial concentration directly related है तो slope क्यों आजाएगा 1 by 2 के जबकि यहाँ पे T half versus initial concentration एक constant line आएगी क्यों? क्योंकि initial concentration पर depend नहीं कर रहा है वैसे ही rate versus concentration A का एक constant line आएगा right parallel to x axis बट यहाँ पे rate versus concentration A एक straight line आएगी having slope constant k के बरावर हो जाएगा कैसे r is equal to k into a तो यह slope हो जाएगा आपका similarly concentration at time t versus time graph अगर draw करेंगे कहां से तो यहां से देखो ct is equal to c0 minus kt से तो यह अपने y axis पे लिया और time को x से भी तो यह y is equal to c minus mx तो यह जो हो जाएगा आपका यहां से यहां तक intercept यह c0 हो जाएगा वहीं पे ln ct versus ln ct versus graph अगर draw करोगे तो exactly वैसा ही graph रहेगा slope की value भी k रहेगी बट ध्यान क्या देना दोनों में difference क्या कि यहां पे concentration शिर्फ ले रहे हैं यहां पे y axis पे natural log concentration ले रहे हैं तो natural log concentration versus time अगर state line है with negative slope तो first order है और अगर शिर्फ concentration versus time है और state line आ रहा है with negative slope तो यह zero order है तो अब ध्यान से देखें यह सब difference है zero order और first order में जो मैंने आपको किलरल यहां पे समझाने की कोशिस की है now अब हम बात करते हैं tricks की जिसके लिए रफिसर जाने जाते हैं तो ध्यान से देखो कि we know ln ct is equal to ln c0 minus kt first order में यह होता है right तो इसको मैंने rearrange करके लिखा t is equal to क्या हो जागा 1 by k ln of c0 by ct जहां पे c0 आपको मालूम है initial concentration है ct concentration left again I am telling concentration left at time t जो बचा हुआ है वो put करना है कितना react हुआ है वो नहीं put करना है तो यह ध्यान रखना है again we know t half is equal to ln 2 by k तो again इसको rearrange कर रहा हूँ तो k is equal to क्या हो जागा ln 2 by t half इसको मैं आगे use करने वालू तो ध्यान से देखो trick क्या है trick यह है कि अब इसको मैं उस वाले problem में लगाऊंगा जहां पे हमसे पूछा जाए कि percentage x complete होने में कितना time लगेगा ध्यान दे percentage x complete होने में कितना time लगेगा ऐसे problem या इतना fraction के complete होने में को भी problem हो तो आप simple मेरे इस trick से कर सकते है कैसे अगर x percent complete होए तो left केतना होगा 100 minus x क्योंकि हम percentage में बात करें that means मेरा initial concentration क्या होगा 100 c naught 100 होगा आपका तो t x percent completion ध्यान दे x percent complete होने में time केतना लगेगा 1 upon k ln of c naught की जागा 100 c t 100 minus x left put करना है अब इसको मैं अगर k को replace कर दूँ ln 2 by t half से तो हमारा x percentage completion जो है वो half lifetime के term में आ चुका है t half उपर रहेगा divided by ln 2 into ln of 100 upon 100 minus x very very important ये trick है आपके लिए आपको कभी भी x percent complete होने में केतना times of t half लगेगा आप इससे निकाल सकतो जैसे यहाँ पे माल लो की 10 percent complete होने का निकालना है x could be 1 से लेकर 100 में कुछ भी हो सकता अगर माल लो 10 percent तो x की जगा यहाँ 10 put करो t 10 percent यहाँ पे x की जगा 10 put करो solve कर लो आपका एतना times of t half हो जाएगा similarly fraction complete होने में केतना time लगेगा tf मतलब fraction complete होने में कितना time लगेगा तो again half life time के time में t half by ln 2 right ln of 1 upon 1 minus f that means जैसे मुझे t 3 by 4 निकारना suppose करो 3 fourth fraction complete होने कितना time लगेगा ध्यान दे complete की बात कर रहा हूँ यह सब completion time है तो t 3 by 4 की जगा क्या लिख दोगे t half by ln 2 ln of 1 upon 1 minus f की जगा यहाँ पे f की जगा आपने 3 by 4 put किया यहाँ भी 3 by 4 put कर दो तो अब ध्यान से देखो यह क्या जाएगा 4 minus 3 1 by 4 4 उपर चला गया तो उसको लिख सकते हैं ln 4 ln 4 को ln 2 की बार 2 2 बारा जाएगा ln 2 ln 2 cancel तो यह 2 times of t half जो आप आप अरेड़ी जानते हो कि 3 4 that means यही क्या हो गया 75% भी हो गया 75% complete होने में 2 times of t half लगता है तो आप ध्यान से देख सकते हो कि इस formula से आप fraction complete वाले किसी problem को easily कर लोगे and percentage x complete वाले को easily कर लोगे तो अब हम बात करते हैं application की question number 1 कि आपको given तब first order की reaction है 60% complete होने में 540 second लगता है तो 90% complete होने में केतना time लगेगा तो देखो कैसे करेंगे simple तो t 60% अगर मैं लिखूं तो क्या लिखूंगा बताओ 1 by k ln of 100 upon 100 minus x मतलब 100 minus 60 तो यह क्या हो जाएगा 1 by k ln of 100 by 40 that means 10 by 4 अब आपको t 90% निकालना है t 90% again केतना होगा 1 by k ln of 100 upon 100 minus 90 right this is equal to 1 by k ln of 100 और 100 में से 90 जाएगा तो 10 तो यह cancel हो जाएगे तो इसलिए t 90% क्या होगा आपका 1 by k ln 10 और k यहाँ से put कर सकता हो आप right क्योंकि rate constant shift or shift temperature पे depend करता है तो k is equal to क्या हो जाएगा द्यान से देखो k is equal to हो जाएगा ln 10 by 4 तो 1 upon ln 10 by 4 divided by 540 जो उपर चला जाएगा तो into 540 into ln 10 natural log दोनों साइड है तो log with base 10 में convert करेंगे तो conversion factor cancel हो जाएगा तो हम इसको क्या लिश सकते हैं द्यान से देखो 540 log 10 हो गया 1 divided by log 10 minus log 4 log 10 1 log 4 होता है 0.6 तो यह केतना हो गया 540 by 0.4 that is 1350 आपका answer आ चुका है तो बहुत इजी है उस formula से उस trick से ध्यान से देखिए question number 2 में आपसे पुछा जा रहा कि T half अगर 200 second है first order की reaction है तो 80% complete होने में केतना time लगेगा very simple कैसे करेंगे we know कि T half अगर 200 second है तो 75% complete होने में 2 times of T half लगेगा that is 2 into 200 that is 400 second और यह जो हमारा है यह 75 से थोरा सा ज़्याद है तो हमारा answer 400 से थोरा सा ज़्याद होना चाहिए that is option C यह क्योंने होबा क्योंकि यह close to 600 है जो कि 3 times of T half के आज़ पास में इस दिए हमारा option हो जाएगा C without calculation और अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे तो we know कि T 80% is equal to T half that is 200 by ln 2 into ln of 100 upon 100 minus X 80 put कर दो यहां पर तो यहां जाएगा तो यह क्या हो जाएगा दियान से देखो 200 by ln 2 ln of 100 by 20 तो यह कितना हो गया दियान से देखो ln 5 तो यह कितना हो जाएगा 200 log 5 होता है 0.7 log 2 होता है 0.3 तो आप इसको cancel कर दो तो आप देख सकतो तो यह 1400 by 3 हो गया, that is equal to 3, 4 the 12, right, 23, 6 the, और 7, तो 467 seconds, तो दोनों तरीके आपके पास किसी भी तरीके से आप कर सकते हो, question number 3, rate constant k की value आपको given थी, 5.5 into 10 की पार मानस 14 second inverse, तो इससे सिरिफ हमें क्या पता लग गया, कि rate constant unit second inverse से इसलिए यह first order होगा, कभी वो बोल करके नहीं देगा, तो rate constant की units आपको पता करना है, कि वो कौन सा order है, तो यह first order reaction हो गई, 67% complete होने में, half lifetime का x into 10 की पार मानस 1 लगता है, तो x क्या होगा, तो दियान से देखो कैसे करेंगे, very simple, हमें कितना निकारना है, t67%, तो आपको क्या बता है था, कि t half by ln to ln of 100 upon 100 minus, यह x percent तो 67, तो क्या होगा, दियान से देखो, तो t half by ln to ln of 100 upon 100 minus 67, कितना होगा है, 33, जो की cut करने के बाद, t half by ln to ln 3 हो जाएगा, right, दोनों natural log है, log with base 10 में convert कर सकते हैं, तो यह t half log 3 होता है, 0.47, और log 2 होता है, 0.30, तो आप इसको put कर दो, तो यह आ जाएगा आपका, 1.56 into t half, लेकिन हमें 10 की पावर minus 1 बनाना है, तो इसको 10 से multiply, 10 से divide, तो कितना होगा यह, 15.6 into 10 की पावर minus 1 into t half, तो हमारा answer nearest integer में कितना होजाएगा, 16, तो दियान से देखो, कितना simple है, और कुछ बच्चे तो यह rate constant की value देख करके डर जाते हैं, इसका कोई use ही नहीं किया मैंने, सिर्फ इतना use किया है कि इससे पता लगा, first order है, question number 4 में A gives you 2B, first order की reaction है, 1 mole of A gives 0.2 mole of B after 100 minutes, तो half lifetime क्या होगा, तो दियान से देखो, कैसे करते हैं ऐसे problem को, A gives you 2B, 1 mole of A था आपका right, तो यह 0 होगा, अगर 1 mole में से X mole react होगा, तो यह 2X बनेगा, after 100 minutes B के moles केतना है, 0.2, that means 2X केतना होगा, 0.2 तो X केतना होगा, 0.1, तो यहाँ पर दियान से देखो, A का केतना बचा होगा, left concentration केतना होगा, 1 minus X, 1 minus X is 0.1, तो that is 0.9 left half का, that means react केतना होगा, यह complete केतना होगा, react यह complete केतना होगा, बताओ, that is 10%, तो we know, TX percent, that is 10% is equal to, T half by ln 2 into ln of 100 upon 100 minus X, तो T 10% आपका मालूम है, क्यों, क्योंके 10% complete होने में केतना time लगा है, 100 minute, तो यहाँ आपे put कर दो, 100 is equal to T half ln 2, ln of 100, और 100 minus X, केतना 10% तो होगा, 90, तो आप यहाँ से देख लो, क्या होजाएगा आपका, T half is equal to, 100 into ln 2 by, यहाँ पे क्या होजाएगा, ln 10 by 9, अब यहाँ पे ln 2 और ln 3 की value given है, right, तो आप easily यहाँ पे put कर दो, तो you will get 6, 5, 5, यह answer आजाएगा, question number 5 में, first order की reaction है, 32% lift है, दियान दे, 32% lift after 5, 70 second, तो K की value बताना है, rate constant value, X into 10 की power, मानस 3 में, तो दियान से देखो, कैसे करेंगे, दियान दे, यह lift है, तो complete केतना हो गया है, 68%, जिसको मैं approximately 70 ले सकता हूँ, तो T 70% आपको given है कितना, 570 is equal to 1 by K, ln of 100 upon 30, जो की approximately मैं, 3 times ले रहा हूँ, दियान दे, approximately calculation कर रहा हूँ है, तो K is equal to क्या हो जाएगा, 1 by 570 into, यहाँ पे हो जाएगा, ln 3, right, approximately मैं cancel कर रहा हूँ है, ln 3 की value आप put कर सकता हूँ, तो क्या हो जाएगा, दियान से देखो, 2.3 log 3 होता है, 0.47, जिसको एप प्रॉक्स में, 0.48 ले रहा हूँ, divided by 570, हमें कैसे answer करना है, 10 की पर मानस 3 में, तो दियान से देखो, कितना हो जाएगा, 2.3, इसका अटाएंगे, तो 100 नीचा आजाएगा, into 48, divided by 57, into 10 की पर मानस 3, तो इसको आप solve कर लो, यह प्रॉक्स आजाएगा, 2 into 10 की पर मानस 3, तो यूर एंसर विल बी 2, question number 6 में, 75% complete होने में, 90 मिनिट लगता है, first order की reaction है, तो 60% complete होने में, कितना time लगगा, तो you know, जो T 75% होता है, वो 2 times of T half होता है, तो 2 times of, और T half is equal to, कितना हो जाएगा, 90, इसलिए T half आपका कितना आगिया, 45, अब हमें कितना नहीं करना है, T 60%, तो T 60% का formula क्या था, T half by ln 2, into ln of 100, upon 100 minus x is 60, तो इसको put करो, तो T half is 45 by ln 2, यहाँ पे क्यातना हो जाएगा, ln 100 by 40, that is ln 10 by 4, तो इसको calculate कर लो, तो आपको आजाएगा, 45 into 0.4 by 0.3, that is 60 minute, तो very simple, अब द्यान से देखो, ऐसे question को आप बहुत लीजिली कर लोगे, similarly, एक question था, कि T half 10 days है, 1 by 4 complete होने में कितना time लगेगा, तो T half अगर 10 जाए 1 by 4, तो आपको क्या formula बता है था, कि T F fraction complete होने में, T half by ln 2, into ln of 1 upon 1 minus F, यहाँ पे F केतना put करना, आपको कितना complete होना है, 1 by 4, तो हमें निकारना है, T 1 by 4, तो क्या हो जाएगा, T half by ln 2, ln of 1 upon 1 minus 1 by 4, तो यह कितना हो गया, T half आपको given a 10, by ln 2, और इधर कितना हो जाएगा, 4 minus 1, 3 by 4, तो ln 4 by 3, जिसको आप solve कर लेंगे, तो यह approximately 4.1 के आसपास आएगा, that is option C, question number 8, कि ln P by P naught versus time graph, एक state line है, जिसका slope minus में, 3.465 into 10 की power 4 है, तो half lifetime बताना है, X into 10 की power minus 5 है, तो X क्या होगा, तो ध्यान से देखो, अगर natural log P, Y, P naught और time graph अगर state line है, तो इसका मतलब यह क्या बताना चाहा रहा है, first order की reaction है, जो आपको बता रखा हो अभी trick में, तो अगर यह first order है, तो जो slope होगा, वही क्या हो जाएगा rate constant, तो direct आपको क्या दे दिया है, 3.465 into 10 की power 4, तो इसलिए T half हमें निकारना था, T half क्या होता है, ln 2 by K, ln 2.693 by K, put कर दो, 3.46 into 10 की power, minus 4 हो जाएगा, 10 की power minus 5 में बताना है, तो एक 10 से multiply divide कर सकते हैं, तो यह हो जाएगा 6.93 by 3.46 into 10 की power minus 5, तो यह 2 into 10 की power minus 5 हो जाएगा, तो X की value कितना हो जाएगा आपका 2, next, question number 9 में, T half given is 6.93 minute, T 99% आपको निकारना है, first order की reaction है, तो we know T 99% is equal to, T half by ln 2 into ln of 100 upon 100, minus X that is 99, देखो उस formulae से कितना easily हो जाएगा, T half आपको given है, 6.93 by natural log 2, और यह हो जाएगा ln 100, जिसको आप कैसे लिख सकते हैं, 6.93 ln 2, इसको लिख सकते हैं, ln of 10 की power 2, तो 2 बहार आजाएगा, तो 6.93 by ln 2 into 2 ln 10, दोनो natural log है, convert करेंगे log with base 10 में, तो conversion factor cancel हो जाएगा, log 10, 1 होता है, log 2.3 होता है, तो इसको लिख सकते हैं, 6.93 into 2 by 0.3, तो आप देख सकते हो, इस point का 10 ऊपर चला जाएगा, तो 69.3 हो जाएगा, तो answer क्या हो जाएगा, 69.3 into 2 by 3, that is approximately 46, so option C, तो आप देख सकते हो कि, जादा आपको कुछ effort डानने की जुरूत नहीं है, अगर मेरा वो trick up को मालूम है, तो जाते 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 ग्यान की बात, और that is very important, कि कहीं पर अगर A gives you product, और A का कुछ coefficient given हो, जैसे यहाँ पर हमने in general M लिया है, तो rate is equal to k into concentration, A की power 1 लिखेंगे, differential form में कैसे लिखोगे, minus 1 by M, जो इस टाकिमेटरी होता है, वो divide हो जाता है DA by dt, इसलिए जब आप इसको integrate करेंगे, तो lnc t is equal to lnc naught minus M kt आएगा, जबकि अगर यहीं पर coefficient 1 था, जो generally हम 99% question में लेते हैं, तो lnc t is equal to lnc naught minus kt आता है, तो ध्यान दे, यहाँ पर 1 था, तो k के आगे 1 multiply था, तो वैसे ही reactant में आगे क्या है, वो multiply हो जाएगा, तो आपको कभी-कभी carefully question को observe करना है, कि ऐसा तो नहीं है, कि reactant a के पहले कुछ h-to-acometry लगाया है, तो वो लगाने के वज़ा से वो आगे multiply हो जाएगे, तो इसलिए ध्यान देना, तो यहाँ पर slope, सिर्फ k न ओकर के mk रहेगा, अगर still line draw करेंगे तो, तो इस point का ध्यान रखेंगे, कि आगे अगे कोई coefficient होगा, तो k के आगे वो multiply होगा, घ्यान की बात में point number two, कि कभी इस type का question आ जाए, कि a gives you b, और half life time 12 minute है, और a gives you c, half life time 3 minute है, that means a ही, दो independent first order की reaction में अगर जा रहा है, तो 50% complete होने में, एका केतना time लगेगा, तो you know कि हमें clear है, कि 50% complete होना है, तो 3 minute में यहाँ पर 50% हो जाएगा, यहाँ 12 minute में 50% हो जाएगा, तो हमारा answer तो 3 से काम आने वाला है, क्योंकि 3 minute भी दे दिया, तो 50 तो यहीं सो हो गया, पलस इस से भी कुछ हो जाएगा, जबकि हमें 50% ही complete करना है, तो हमारा answer 3 से काम आने वाला है, और कैसे निकालेंगे, without calculation, तो उसके लिए रफी सर का यह ट्रिक ध्यान रखो, T effective is equal to T1 into T2 by T1 plus T2 से आप निकाल सकतो, where T1 is half light time of first, 12 into T2 is second, तो third divided by 12 plus 3, तो यह कितना हो जाएगा, 36 by 15, 2.4, अगर nearest integer में पूछे, तो answer 2 हो जाएगा, क्योंकि यह 0.5 से कम है, और अगर option given होगा, तो 2.4, तो इस टाप के question को आप easily, इस वाले हमारे trick से आप कर देंगे. Hello everyone, कसका आए? आज की इस वीडियो लेक्चर में, मैं आपको जो trick देने जा रहा हूँ, वो chemical kinetics में, temperature से related है, वैसे तो यह trick बहुत easy है, बट आपको ध्यान से समझना है, और थोड़ा feel करना है, तो ध्यान से देखो, point number one, कि rate जो होता है, वो double हो जाता है, every 10 degree Celsius rise of temperature, इस point का क्या मतलब है, कि generally, अगर आप 10 degree Celsius से temperature बढ़ाओगे, तो reaction का rate क्या हो जागा double, for example, अगर मानलो कि कोई reaction आपका x degree Celsius पे हो रहा है, किसी भी temperature पे हो रहा है, तो rate R है, अब आपने का कर दिया, temperature x plus 10 कर दिया, तो आब rate क्या हो जागा, 2R, double हो जाएगा, generally, जब तक question में कुछ ना mention हो, double मानते हैं, अगर मानलो कुछ ना mention है, तो 4R and so on, तो इसलिए इस पे base question कैसे आते हैं, कि आपको दे देगा कि किसी temperature T पे हो रहा था, और T plus 50 पे बताओ, तो कैसे करेंगे, very simple, आप क्या करेंगे, delta T by 10 निकाल लेंगे, delta T by 10 निकालना बहुत easy, right, क्योंगि कि किस temperature पे हो रहा है, प्लस वहां से कहां अपले गए, तो वो delta T आ जाएगा, delta T निकाल लेंगे, उसको 10 से divide कर देंगे, और उसको alpha की power में डाल देना है, तो कभी भी rate at T plus delta T divided by rate at temperature T निकालना हो, तो alpha की power delta T by 10, वेर alpha 2 से 3 के बीच में कोई value होगी, generally अगर question में नहीं mention है, तो हम 2 लेते हैं, और alpha को temperature coefficient बोलते हैं, point number 3 है, कि जो reaction होगी वो दो तरह की हो सकती है, एक endothermic और एक exothermic, दियान से समझो बेटा, एकदम easy है, indo में खुदी word लगावा in, that means इसमें heat in होगा, और heat in होने मतलब heat required है, आप खुदी सोचो, अगर किसी को कोई चीज required है, और आपने उसको दिया, तो that means support क्या support करोगे, तो वो चीज़े आगे जाएंगी, तो इसलिए कभी भी endothermic में heat required है, अगर आप temperature बढ़ाएंगे, तो rate बरहेगा, क्योंकि आप support करो, rate constant भी बरहेगा, इसलिए इसका जो graph होगा, rate versus temperature का, वो increasing होगा, ध्यान दे ये भी increasing है, बट ये वाला नहीं आपको draw करना है, क्यों, क्योंकि temperature के बाद, ये क्या होगा, constant होगा है, जबकि rate बढ़ता रहेगा, क्योंकि endothermic है, जितना temperature बढ़ा होगे, उतना वो favor करेगा, similarly exothermic में, इसका just ultra उने वाला है, exo word से याद रखेंगे, exit, बाहर निकलना, इसमें heat out होती है, that means heat का requirement नहीं था, तो इसलिए out होड़ा loss हो रहा है, तो delta H negative, in हो रहा है, gain हो रहा है, right, तो delta H positive, कभी दिक्कत हो तो इस तरीके से याद रख सकते हैं, तो इसलिए इसमें अगर temperature बढ़ाएंगे, तो rate क्या हो जागा, कम हो जागा, या rate constant अब का कम होगा, यह वो पहला case है, जहां पर rate constant भी change होगा, क्योंकि rate constant only temperature पे depend करता है, इसलिए इसका graph जोगा, product minus energy of reactant defined होता है, या फिर activation energy forward का minus activation energy backward का, याद रखने के लिए मैंने simple connect क्या है, FB, Facebook, that means forward minus backward always करना है, या प्रोवर्ट से याद रखना है, always product minus reactant होगा, इसका formula बेटा जो है ना, वो fix है, यह धियान रखना, always product minus reactant, या फिर forward minus backward, यह होगा, अब जो भी value आएगी, positive आगई, अगर यह delta H, तो इसका मतलब यह endothermik है, negative आगए मतलब exothermik है, जहाँ पर मैंने जो example लिया, ध्यान से देखो, जो energy है, product का वो कम है, और reactant का y axis पर वो ज्यादा है, तो इसका मतलब delta H मेरा क्या आने वाला है, product का कम है, और reactant का ज्यादा negative, इसलिए यह कैसा graph है, कि इसका exothermik का, तो आपको कभी-कभी ऐसे पूछ सकता है, चार graph दे दिया, which is endothermik, exothermik graph, point number 2 इसमें ध्यान देना है, कि delta H को आप दो तरीके से निकाल सकते हैं, energy of product minus reactant से, या फिर activation energy forward, forward activation energy का से निकालोगे, जहां पर reactant होगा, उससे peak point का difference, उसको बोलते हैं, forward की activation energy, वैसी backward का कैसे निकालेंगे, जहां पर आपका product होगा, उससे peak point का difference, वो activation energy backward के होगी, और यह formula से आपको always निकाना है, इस पर बेस भी कई वार problem पूछे जाते हैं, जो कि simple हैंगा, अब अगर इसमें catalyst add कर देते हैं, तो क्या होता है, देखो बेटा, catalyst add करने से, शिरिफ reaction का क्या change हो जाता है, path change हो जाता है, ध्यान से देखो, पहले यह वाला path था, तो अब यह वाला रास्ता इसने चुन लिया, बस path change हो जाता, और मैंने चुकि, जो activation energy उसको थोड़ा कम क्या है, तो इसलिए यह positive catalyst है, negative होता तो इस black वाले से, उपर में होता, that is okay, तो catalyst add करने से, reaction का path change हो रहा है, delta H में कोई change हो रहा क्या, नहीं, क्यों, क्योंकि अभी भी energy जो product की थी, reactant की, वो same ही रहती है, catalyst add करने से, energy product का change होता, energy reactant का change होता, delta H change होता, rate constant change होता, कुछ भी change होता, क्योंकि generally बच्चों के mind मा जाता है, क्योंकि यह सब change हो जागा, बेटा कुछ भी change नहीं होता है, change क्या होता है सर, reaction का path, और क्या change होता है, जितना forward का activation energy कम होता है, उतना ही backward का, क्योंकि एक तरह से क्या समझो, यह पहार है, तो right, पहार थोड़ा सा क्या हो गया, नीचे आ गया, तो दोनों में changes सेम रहेंगे, इसलिए change क्या हो जागा, reaction का path, या और क्या change होगा, reaction के complete होने का time, वो change हो सकता है, लेकिन बाकी चीज़े change नहीं होती है, क्योंकि एक करने से धियान रखना है, point number 5, जो की again very very important है, क्या आपको अगर इस तरह से graph दे दे, और ये reactant है, और ये यहाँ product है, इस point को clearly समझना बहुत easy है, transition state को आप कैसे पैचानेंगे, जो peak point होगा, और intermediate को वो भी, down वाला peak point जेतना भी होगा, वो intermediate होगा, right, तो इसलिए ये वाले point को ध्यान रखना है, कि दो transition state के बीच, एक intermediate always होगा, और number of intermediate इसलिए, number of transition state minus 1 होगा, तो ये सारे point I hope आपको अच्छे से समझ में आगए होंगे, आप एक मर्दो देख लिजिए, चलिए अब हम application की बात करते हैं, question number 1 में, चार graph given था, और पूछा गया था कि कौन सा correct graph है, positive catalyst के लिए, तो you know positive catalyst है, मतलब rate of reaction को fast कर देगा, right, तो पहला वाला graph क्यों रहुँ होंगा, ध्यान से देखो, ये dotted वाले जतने भी है, वो catalyst के presence में है, तो ये activation energies का, इससे उपर हो गया, जबकि नीचे ही रहेगा, तो इसलिए ये wrong हो गया, B वाला graph correct हो जाएगा, क्यों, क्योंकि activation energy इसका कम है, C वाला क्यों wrong हो गया, ध्यान से देखो, कभी भी जो catalyst का graph होगा, वो normal graph से अंदर में होगा, क्योंकि positive catalyst है, तो ये बाहर चला गया, ये wrong हो गया, और यहाँ भी इसका peak point जादा हो गया, तो ये भी नहीं हो सकता, तो इस टापके question पूछेगे हैं, means में अब ध्यान से देखो, तो इसलिए very easy है, और ये 2023 माया हुआ है, आप देख सकतो, तो जस्ट graph से आपको pick up करना है, कि कौन positive catalyst है, तो अगर positive catalyst का बोलेगा, तो क्या होगा, अगर ये normal graph है, तो positive catalyst वाले इसके अंदर में होंगे, और negative catalyst वाले always इसके उपर में होगा, ये ध्यान लगना है, ये आपका negative का है, ये dotted वाला positive का है, और ये वाले without catalyst है, question number two, ये भी आपका recently 2023 में ही पूछा गया है, mains का question है, कि इस तरह से graph draw करके दे दिया गया है, इसमें कितने intermediate होंगे, तो कितने activated complex होंगे, और rate determining step कौन होगा, very very easy ध्यान से देखो कैसे, number of intermediate, अभी आपको trick में बताया, always जतने peak point होते हैं, that is transition state, उससे एक कम, तो ध्यान से देखो, peak point ध्यान से देखो कहा कहा है, one, right, ये एक peak point है, अप वाला जितना भी, और ये तीन, तो number of activated complex, या उसी को number of transition state बोल सकते हैं, तो answer कितना रहेगा, three, intermediate ध्यान से देखो, ये वाला, जो down वाला peak point होंगे, और सबसे सलो कौन होगा, जिसमें energy बहुत ज़्यादा लगेगी, आप ध्यान से देखो, यहां से यहां तक जाने में energy का gap ये है, जबकि यहां से यहां तक जाने में, ध्यान से देखो, ये energy का gap सबसे ज़्यादा है, क्योंगि बाकी में फिर energy का gap कम है, यहां ध्यान से देखो, यह aq gap, बस आपको क्या देख लेना है, कि जो lowest point और peak point है उसके बीचा gap, तो एक यह gap है आपका, यह राइट, एक का यह gap है, जो आप ध्यान से देख रहो है और एक आपका यह gap, तीन gap है, आपخוד ही देख लो ध्यान से, आपके आखों के सामने सबसे जादा टाइम लगेगा राइट रियक्शन सबसे ज़्यादा सलो इसी में होंगी तो इसलिए वही रेट डिटर्माइनिंग स्टेप होगा तो रेट डिटर्माइनिंग स्टेप हमारा कौन सा है यह तू वाला तो एस तू तो यह होगी आपका एंसर तो इस टापके कोश्चन में आएगगा आप ध्यान से देखो बहुत इजी है कोश्चन नमबर थिरी में चार गराफ गिवन था और पूछा जा रहा है कि विच इस करेक्ट फॉर इंडो थार्मिक दियान दे इंडो इन तो टेंपरेचर बढ़ाएंगे तो रेट कॉंस्टेंट बढ़ेगा तो यहाँ पे तो जैसे जैसे तेंपरेचर आप बढ़ा रह हो तो रेट कॉंस्टेंट कम होता यह था रहा है तो यह नहीं होगा यहाँ पे टेंपरेचर जैसे बरहें रेट कोंस्टेंट बढ़ तो रहा है लेकिन फ्रेट कभी नहीं आएगगा सिफले कोटेंट यहALK सकता है अब यहां पर temperature बढ़ा रहे हैं तो ध्यान से देखो rate constant बढ़ता जा रहा और बढ़ता ही जा रहा क्योंकि यह graph आभी ऊपर जाएगा right तो इसलिए option D question number 4 में delta H given था minus में 20 kJ forward का activation energy 30 kJ है तो backward का क्या होगा 2021 पूछा गया है तो again simple आपको क्या बताया है कि delta H is equal to always activation energy forward minus activation energy backward facebook से याद रखना था आपको right तो यहां पर जो value given है वही put करना है minus 20 is equal to forward का 30 minus EA backward तो यहां से EA backward क्या हो जाएगा इधर लिया तो 30 plus 20 that is 50 your answer will be 50 यह पूछा हुआ है integer type में question number 5 में delta H given था minus में 40 kJ right for A gives you B activation energy forward और backward का ratio 2 by 3 है तो इसमें से कौन option correct होगा इससे easy क्या हो सकता है आप देखो 2015 ने पूछा हुआ है अगर इसका ratio 2 by 3 है तो ध्यान से देखो यह 2 by 3 ratio बनेगा ने 30 by 70 2 by 3 नहीं हो सकता 70 by 30 7 by 3 होगा यह भी नहीं हो सकता 80 by 120 yes यहीं हो जाएगा 2 by 3 right 4 to the 80 4 3 the 120 और 60 by 100 यह नहीं हो सकता इसलिए option C है इस type के question पूछेगे और अगर इसको solve करना हो तो very simple delta H is given to you delta H केतना आपका द्यान से देखो minus में 40 that is equal to activation energy forward minus activation energy backward आपको ratio given है तो यहां से आप क्या लिख सकतो activation energy forward is equal to 2 by 3 times of activation energy backward आप put कर दो तो यहां पे forward की जागा क्या हो जागा 2 by 3 times of activation energy backward minus activation energy backward is equal to minus में 40 तो अब जहां से देखो यह 3 minus 2 minus 1 हो जागा तो minus EA backward by 3 is equal to minus 40 minus minus cancel इस लिए EA backward क्या हो जागा आपका 40 into 3 that is 120 option C question number 6 में एक graph given था और इसमें से incorrect statement आपको find out करना था तो दियान से देखो क्या बोल रहा है formation of A and B from C that means C से क्या बनाना है A and B has highest enthalpy of activation तो दियान से देखो C यहां है और इससे A और B तो definitely यह highest enthalpy of activation है क्यों क्यों क्योंकि सबसे जादा gap आप देख सकतो क्योंकि C से A बी अगर बनाना है तो आपको पहले यहां तक पहुँचना परेगा यहां तक पहुँच गए तो यहां से खुदी उतर जाएंगे राइट समझने के लिए simple सा तो सबसादा high activation है तो यह तो correct है D is kinetically stable product D कहां है यहां है तो D का अगर अब ध्यान से देखो तो 10 है जबकि वहां पे C जो है उसका activation energy सबसे कम है in fact अगर देखो ध्यान से तो 0 है वीकन से के की reaction coordinate पही है तो जिसका ज़्यादा energy होता है वो kinetically controlled product होते हैं तो यह सही है kinetically controlled है और यह thermodynamically controlled है तो इसलिए option B and option C correct है इसलिए option D incorrect होगा और कैसे चेक करो activation energy to form C is 5 kilo joule per more less than that to form D एक बार C बनाना और एक बार D तो एक बार ध्यान से देखो A plus B से जब C बनेगा तो आपका activation energy कितना ध्यान से देखो यहां से यहां तक का gap कितना हो गया ध्यान से देखो 20 में से 5 गया तो 15 राइट और A plus B से अगर मुझे D बनाना है तो ध्यान से देखो gap कितना हो जाएगा activation energy का 15-5 that is 10 तो क्या कह रहा है activation energy to form C is 5 kilo joule per more less less word गलत हो गया more है ध्यान से देखो जादा है क्योंकि यहां पर gap तो 5 kilo joule per more more than that of D है तो इसलिए यह option incorrect हो जाएगा तो ध्यान देख अभी भी कोई चीज़ बनाना हो जैसे C से A भी बनाना है तो आपको ध्यान से देखना है कि बस C को यहां तक पहुचा देना है उसके बाद वो खुदी उतर जागा ऐसा मानों एक पहार है तो वहां तक अगर हम चार गए तो उतरना easy है बस ऐसे question में आपको यह concept यह logic लगाना है question number 7 में rate of reaction double होता है every 10 degree Celsius rising temperature तो अगर temperature को 50 degree Celsius से increase करा है तो rate of reaction कितने time से increase होगा तो simple आपको क्या funda दे रहा हो 2 की power double बोर रहा है इसलिए 2 की power delta T by 10 delta T केतना है 50 तो 2 का power 50 by 10 तो केतना होगा 2 की power 5 that is 32 times increase हो जागा simple आपको ऐसे करना है question number 8 में forward का activation energy 180 है backward का activation energy 200 है अगर catalyst add करेंगे तो delta H क्या होगा तो आपको बता रखाऊं catalyst add करने से delta H, enthalpy of reactant, enthalpy of product या rate constant यह सब change नहीं होता है तो जो पहले होगा वही बाद में भी होगा चाहे कुछ भी कर लो तो delta H केतना हो जाएगा always activation energy forward minus activation energy backward राइट एफ भी वर्ट से याद रखेंगे forward आपको given है 180 minus 200 that is minus 20 तो answer A हो जाएगा प्लस मत कर देना और यह सब तो possible नहीं है ना हो जाते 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 ग्यान की बात और that is very important कि chemical kinetics में order की अगर बात हो तो order can be zero, can be negative, can be positive, can be fraction कुछ भी हो सकता है order की जो value है वो कुछ भी हो सकता है बट molecularity की बात करें that is number of molecule at a time कितना collide हो रहा है तो either वो one हो सकता है similar molecule वाले या two different molecule वाले हो सकते है two हो सकता है और rarely कभी कभी three तक जाता है तो molecularity जो है वो always एक positive integer होगा और fix either one होगा ज्यादा chance उसी के रहते हैं या two होगा three भी rare है right तो यह चीज़ दियान रखना but order can be zero, negative, positive और fraction Hello everyone कसका आए देखो we already know कि जो rate constant है वो शरिफ और शरिफ temperature पर depend करता है तो आज की इस video lecture में हम लोग बात करेंगे कि वो temperature पर कैसे depend करता है उस पर based किस type के problem आते हैं और उस problem को कैसे solve करना है without calculation वो भी रफी सर के simple trick से तो उसके बारे में मैं detailed discussion करने जा रहा हूँ तो पहले ध्यान से समझे point number one की जो rate constant है k वो बढ़ावर किसके होता है a into e की power minus e by rt यह equation सब को मालू होता है तो इसमें point सब जो important है की कौन क्या represent करता है कभी-कभी इस पर basic question आ जाते है तो यहाँ पर जो आपका k है वो actually rate constant है okay equilibrium constant नहीं है rate constant है यह द्यान देना उसके बाद यहाँ पर जो आपका ea है वो है activation energy क्या है यह activation energy क्या है यह very simple अगर मैं energy versus reaction coordinate का graph draw करूँ तो यह जो molecule सब यहाँ पर मैंने दिखाया है इसको एक minimum energy चाहिए यहां तक आने के लिए अगर वो इस peak point पा गया तो इधर खुदी वो आ जाएगा तो इसलिए वो minimum energy जो required होता है reactant का molecule को उसको बोलेंगे activation energy इसलिए आप उसको ऐसे भी define कर सकतो point number 2 में कि energy below which colliding molecule will not react तो वो एक minimum energy molecule को चाहिए क्योंकि उससे कम अगर हो गया तो फिर वो molecule reaction में participate नहीं करेगा इसलिए activation energy जो है वो वो energy होते है जिससे कम energy होने पे molecule react नहीं करते है उससे ज़्यादा होगा तो molecule react कर सकता है तो यहाँ पे हमें EA के बारे में किलरली समझ लेना है वैसे ही R क्या है तो R एक universal gas constant है जिसकी value fix है SI unit में 8.314 जिसको calculation को easy करने के लिए मैं 25 by 3 भी use कर सकता हूँ unit joule per mole per Kelvin तो R के बारे में clear है T यहाँ पे temperature है और temperature always हमें किसमें put करना है Kelvin में यह भी ध्यान रखना है पूरी chemistry में temperature जहाँ भी put करना हो तो Kelvin में तो temperature के बारे में clear है R के बारे में clear है Now पूरा यह term E की power minus E by RT क्या हो गया fraction of molecule having enough energy to react वो जो आगे का यह जो part है E की power minus E by RT वो fraction of molecule having enough energy to react क्योंकि यही बता है कि इसको एक पहार मानो तो यहाँ तक अगर molecule पहुँच गया इतना अगर उसके पास energy है यह जो gap है इतना energy तो फिर वो product में convert हो जाएगा तो इसलिए यह point समझना है कभी-कभी पूछ लिया जाता है यह न देगर के find fraction of molecule having enough energy to react तो that में साब को क्या निकाल देना है rate constant by E का ratio यह आप से पूछा जाता है द्यान से देखो एक यहाँ यहाँ पे तो उसको बोलते है pre-exponential factor क्यों? क्योंकि exponential function से पहले आ रहा है तो इसलिए pre-exponential factor या फिर इसी को frequency factor भी बोलते है जिसकी generally value आपको given होगी या फिर वो cancel out ही हो जाते है ratio वाले problem करते हैं उसके बारे में ज़्यादा आपको tension नहीं लेना है और यहाँ पे e जो है वो एक mathematical constant है जिसकी value 2.718 होता है तो पहले यह चीज़ आप समझे लो इस पे basically theoretical question पूछी जाते हैं तो final point हमारा क्या हो गया? कि temperature पे कैसे depend करा rate constant k is equal to a into e की power minus e by rt तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो dependency है rate constant का temperature पर rate constant का temperature पर वो exponential function है इसलिए हम अगर बात करें कि हमारा reaction अगर endothermik है तो इस type से आपको draw करना परेगा for endothermik क्यों? temperature अगर आपका बढ़ रहा है तो rate constant उसमें बढ़ता है और इस type से आपको बनाना है ध्यान देख इस type का आपको नहीं बनाना है क्यों? क्योंकि आप ऐसा अगर बना दिया तो क्या हो गया? कि एक temperature के बाद आपका rate constant almost क्या हो गया? vary करना बंद कर दिया इसलिए यह नहीं होगा तो this is for endothermic reaction और अगर exothermic reaction होगा तो we know temperature के साथ rate constant कम होगा तो उसका गराफ आपको ऐसे बनाना है that means always curve बनेगा क्यों? क्योंकि exponential function है तो इसलिए curve बनेगा state line नहीं बन सकता अगर k versus t की बात कर रहा हों है और indo होगा तो इस type से बनाना है increasing exo होगा तो decreasing बनाना है आपको तो चलिए अब हम बात करते हैं tricks की तो यहाँ पर k is equal to a into e की power minus e by rt है दोनों side आप natural log ले लो तो ln k is equal to ln a और minus e by rt हो जाएगा तो very very important formula है यह इस पर best question कैसे पूछे जा सकते हैं तो graphically भी और इस type से दोनों type के question पूछे जाते हैं जो भी हम application में देखेंगे भी बस point यहाँ पर यह ध्यान देना है कि यहाँ पर मैंने natural log लिया है अगर log with base 10 में बात करूँ log के अगर ऐसे लिखा हो तो दोनों में difference है फिर यहाँ पर 2.303 आगा क्यों क्योंकि कहीं पर भी अगर ln लिखा है तो वो log with base e है और सिर्फ log लिख दिया है तो log with base 10 है इसलिए question को carefully read करना है कि आपको log बोल रहा है या natural log बोल रहा है clearly वो mention करेगा और natural log से log में जाना हो तो 2.303 multiply करना पर एगा इसलिए यहाँ पर यह चीज़ आए natural log से मैं log में चला गया हूँ तो दोनों का ध्यान रखना दोनों से जब graph बनाएंगे ln k versus 1yt तो slope शिर्फ minus e by r हो जाएगा यह वाला point क्योंकि यह y axis पर है यह some constant c minus mx इस type का हो गया बट वहीं पर log k शिर्फ ध्यान से देखो ln यहाँ log k versus 1yt same रहेगा तो slope में minus e by r तो हो गई और 2.303 से और divide करना पढ़ेगा इसलिए ध्यान देना आपको कई बार यहाँ पर बच्चे गलती करते हैं point number 2 कि अगर एक temperature t equal to t1 पे rate constant k1 है t equal to t2 पे rate constant k2 है तो आपको कैसे relate करना है temperature को very simple ln of k2 by k1 is equal to e by r 1 upon t1 minus 1 upon t2 again यहाँ पर बच्चे confuse होते हैं आपको confuse होने की जरूत नहीं है simple ध्यान दो यहाँ पर वो value put करो जो कम हो ताकि यह value ज़ादा हो जागी 1 by में है और यहाँ पर ज़ादा वाला put करो यह कम हो जागा तो overall यह आपका positive हो जागा r positive होता है e a positive होता है इसलिए फिर यहाँ पर आप वैसी value put करो जहाँ पर log positive हो that means k1 छोटा होना चीए और k2 बड़ा होना चीए तो very simple है इसलिए इसमें confusion होने की जरूत में है इधर भी positive बनाओ इधर भी positive बनाओ आप देखलो adjust कर दो अपने ही सबसे तो यह आपका अगर temperature T1 पे rate constant K1 है तो T2 पे rate constant क्या होगा इस formula से हम निकाल सकते है very important काफी use होगा again y point कि यह natural log में log में अगर ले जाएंगे तो यह 2.303 conversion factor का divide हो जागा इसलिए ध्यान रखना है कभी-कभी इस type का equation देगा तो वहाँ से compare करके निकालने में इसी का गलती होता है इसलिए इस point पे ध्यान देना आपको और जो सबसे important point एक ही है कि जो activation energy है उसकी temperature पे dependency बरहेगी अगर वो बरहेगा तो क्योंकि यहाँ से समझो activation energy मतलब यहाँ से यहाँ तक का gap तो जितना ज़्यादा activation energy होगा temperature उतना ज़्यादा required होगा उस molecule को वहाँ तक ले जाने में इसलिए अगर activation energy किसी reaction का increase हो रहा है that means वो reaction temperature पे ज़्यादा से ज़्यादा depend हो रही है क्योंकि आप temperature दो गए तभी वो reaction होगी क्यों क्योंकि वो gap बढ़ गया और obviously बात है यहाँ से यहाँ से देखो अगर ea बरेगा चुकि मानस लगा हुआ है तो 1 upon ea by rt हो जाएगा तो यह value कम होगी इसलिए आपका rate constant की value क्या हो जागी कम हो जागी तो इस point को अच्छे समझ लेना activation energy increase होता है तो reaction का temperature पर dependency बढ़ेगा और rate constant कम होगा अगर कहीं पर activation energy 0 हो जाता है तो sir तो देखो 0 put कर दोगे तो यह 1 हो जाएगा that means rate constant आपका frequency factor के बढ़ावर हो गया that means rate constant इस case में independent of T है तो rate constant temperature से independent कब हो सकता है जब activation energy 0 हो तो इस point को आप ध्यान में रखेंगे तो अब हम बात करते हैं application की और ध्यान से देखे यहाँ पे मैंने तीनों question जो लिए हैं वो comparison वाले लिए हैं और इस टाप के question पूछेंगे 2022 में 2021 में right तो हमारे पास formula क्या था k is equal to a into e की power minus e by rt या ln k is equal to ln a minus e by rt या log k is equal to log a minus e by 2.303 rt तो इसको just compare करना है आपकी given equation से और आपका answer आएगा जैसे question number one में कि k is equal to some constant e की power minus 2600 यह Kelvin है k by temperature t Kelvin में तो आपको activation energy बताना है तो यहाँ से compare करो तो यह a की value हो गया e की power तो यहाँ से देखो t है ही तो that means we can say कि 26000 is equal to ea by r तो हमें क्या निकाना e और ध्यान दो kJ per mol में तो ea केतना हो जाएगा 26000 r की value 8.314 लेलो और चुकि kJ मिले जाना है यह अभी J में आएगा तो 1000 से divide कर दो तो यह आपका 30 से 30 cancel हो जाएगे approximately 216 kilojoule per mol यह आपका answer हो जाएगा question number 2 lnk is equal to sum constant minus 2 into 10 की power 4 Kelvin by temperature है तो ea बताना है तो इस equation से compare करो तो ध्यान से देखो यह जो value है ea by r के बड़ावर हो जाएगा 2 into 10 की power 4 हमें activation energy kilojoule per mol में बताना है तो यहाँ से देखो activation energy यह कितना हो गया 2 into 10 की power 4 r की value put कर दो 8.3 right kilojoule में लेना है तो 10 की power 3 से divide तो यह 1 10 बत जाएगा तो यह दियान से देखो तो यह 8 to the 16 तो 166 आ जाएगा आपको answer question number 3 में log k is equal to sum constant minus 2.47 into 10 की power 3 by t given है और again activation energy तो यह दोनों question same नहीं है बेटा बस दियान देना है यहाँ log ले लिया है तो इसलिए अब जो आप लिखोगे तो क्या लिखोगे ea by r into 2.303 is equal to 2.47 into 10 की power 3 यह point का अबको दियान रखना है इसी का गलती होता है क्यों क्योंकि यहाँ पे log लिख दिया है तो वो with base 10 है और अगर natural log लिखता है ln तो base e है तो दोनों में difference है तो यहाँ से ea केतना जाएगा 2.47 10 की power 3 into r 8.3 into 2.303 तो kilo joule में ले जाना है तो यह kilo joule का आगया तो इन सब को multiply कर दो तो यह आपको आजागा 47 kilo joule per mole तो यह point को दियान में रखना है next question number 4 में and 5 में और 6 में sum में graphical problem given थे तो इस type से दियान से देखो कैसे है again आपको read करना यह lnk versus 1 by T graph है तो activation energy पूछा है तो इसका slope आप निकाल लो क्यों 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 we know lnk is equal to ln a minus ea by rt तो graph जब हो lnk y axis पे right और यहां से देखो 1 by t आपका x axis पे तो जो slope हो गया वो किसके बराबर है ea by rk that is equal to यहां से slope हम निकाल सकते हैं y2 minus y1 right तो 20 by 5 that is 4 तो यहां से ea केतना हो जाएगा 4 into calorie में निकालना था rk value 2 होती है तो 2 that is 8 calorie per more तो your answer will be 8 तो बस completion का ध्यान में रखना है next question number 5 में lnk versus 10 की power 3 by t graph given है और उसका slope तो activation energy पूछा है तो again we know lnk is equal to ln a minus ea by rt but यहां पे 10 की power 3 है तो मैं इसको 10 की power 3 से multiply and divide कर सकता हूँ तो 10 की power 3 by t तो इसने क्या ले लिया x-axis पे और lnk आपका y-axis पे तो यह हो गया c minus slope आप ध्यान से देखो क्या हो गया ea by r into 10 की power 3 बस इसका ध्यान रखना है ea by r into 10 की power 3 slope है जो की किसके बरावर हो जाएगा 18.5 के तो हमें activation energy निकाना है किलो जूल में तो इसलिए यहां से देखो activation energy क्या हो जाएगा 18.5 into r 8.3 into 10 की power 3 और हमें यह जूल माया किलो जूल में निकाना है तो 10 की power 3 से आपको divide तो यह cancel ही हो जाएगे तो किलो जूल मा जाएगा तो 18.5 into 8.3 कितना हो जाएगा 154 के आसपस question number 6 में log k versus 1 by t graph आपको given है slope given है तो activation energy तो we know की log k is equal to log a minus ea by 2.303 rt होता है बस इस point का दियान देना है तो log k जो है आपका वो y-axis पे है और दियान से देखो 1 by t आपका x-axis पे तो इसका हो जो slope है ea by 2.303 r that is equal to 10 की power 4 बस comparison कर देना है तो यहां से ea जाएगा 2.303 into r 8.3 into 10 की power 4 यह joule में आपको किस में निकारना है kilo joule में तो 10 की power 3 से divide कर देंगे तो एक 10 बच जाएगा तो इसको multiply कर लो you will get 191 answer question no.7 में a gives you b delta h आपको given है 20 kilo joule per mole और activation energy forward का uncatalyzed reaction का 300 given है at 327 degree Celsius question में आपको activation energy backward catalyzed reaction का पूछा है condition क्या given है कि जो catalyzed reaction का rate constant है 27 degree Celsius पे वो बरावर है uncatalyzed का 327 degree Celsius तो ध्यान से देखो बहुत easy होते हैं यह सब question कैसे करना आपको आपको जो given है उसको पहले लिख लो एक तरफ catalyzed का given है और एक तरफ uncatalyzed का we know rate constant k is equal to a into e की पावर माइनस यह बाइ आर्टी होता है राइट तो catalyzed reaction का अगर मैं rate constant लिखूं तो a into e की पावर माइनस यह नहीं मालूम है by r temperature 27 मतलब 300 this should be equal to uncatalyzed में a into minus ea आपको given uncatalyzed का केतना 300 by r और temperature यह 327 पर तो 600 तो देखो a से a cancel हो गया अब यह दुनों चीज इक्वल कब हो सकते हैं अब ध्यान से देखो यहाँ पे 300 से यह two times में तो यहाँ पे यह को केतना होना पड़ेगा ध्यान से देखो 150 क्योंकि 150 होगा तब ही जाकर के यह two times में cancel होगा और दोनों से होंगे तो यह activation energy forward का गिया है किसका catalyze reaction का यह चुका है नाव we know की catalyst add करने से देल्टा हेच पे कोई फर्क नहीं पड़ता है तो देल्टा हेच यही point था वहाँ पे देल्टा हेच 20 है तो देल्टा हेच always कैसे defined होता है activation energy of forward minus activation energy of backward देल्टा हेच आपको मालूम है how much 20 किलो जूल पर वोल यह forward अभी आप निकाल चुको कितना catalyze के लिए 150 यह सब catalyze के लिए लिख रहे है क्यों क्यों क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तो दियान से देखो catalyst आट करने से फर्क्या पड़ता अगर यह रियक्टेंट है अगर यह uncatalyze reaction है तो catalyst जब आप आट करोगे तो दियान से देखो शिरिफ यह पीक पॉइंट चेंज हो जाएगा राइट बट अभी भी देखो energy of reactant वही है energy of product वही है राइट इसलिए आपका डेल्टा हैच अभी भी वही रहेगा इसलिए इस पॉइंट को इस question में ध्यान देना था question number 8 में आपको given है कि adsorption of hydrogen on nickel activation energy 30 kilojoule पर मोले और उसी hydrogen का अगर adsorption platinum surface बो रहा है तो 41.4 kilojoule पर मोले add 300 Kelvin तो logarithm of ratio of rates बताना है तो द्यान से देखना word में फसा या logarithm निकालना that means log with base 10 natural log होता तो वह clearly लिखता कि natural log निकालो तो यहाँ पर पहले आप क्या करेंगे we know rate constant k is equal to a into e की power minus ea by rt अगर मैं k nickel का लिखूं तो क्या हो जागा a into e की power minus ea आपको given था 30 द्यान देना kilojoule में ह तो 10 की power 3 by r और t आपका 300 वैसे kpt का अगर लिखूं तो a into e की power ea 41.4 kilojoule में है तो 10 की power 3 r क्योंकि यह joule में put करोगे और by 300 unit का खास द्यान रखना है अब हमें ratio ले सकते हैं ratio लेंगे तो k ni by kpt आप क्या क्या हो जागा a a cancel तो यह e की power यह उपर चला जागा तो पलस में तो आपका हो जागा 11.4 into 10 की power 3 by r into 300 अब मैं दोनों साइट natural log ले रहा हूं तो क्या हो जागा ln of k ni by kpt is equal to यह बाहर आ जागा तो 11.4 into 10 की power 3 divided by r into 300 अब हमें logarithm निकाना that means log with base 10 तो convert करेंगे तो natural log ln is equal to क्या होता है ln x is equal to 2.3 log x हमें log निकाना तो यह 2.3 divide मा जागा इसलिए log of k ni by kpt is equal to 11.4 10 की power 3 2.3 r की value 8.3 और यह 300 तो यहाँ 2 0 से यह cancel हो जाएंगे इसको solve कर लो तो approximately लिए आपको answer आ जाएगा 2 question number 9 में आपको rate constant k given is 0.03 at 200 Kelvin rate constant k 0.05 at 300 Kelvin तो activation energy बताना है एक चीज और यहीं पर द्यान से देखो यह भी पूछा जा सकता था यहाँ देखो temperature अगर हमने बढ़ाया तो rate constant भी बढ़ाया that means यह endothermic reaction है तो यह भी एक question पूछा जा सकता है now यहाँ पर हमें activation energy बताना है तो very simple अपना जो formula था वो क्या था ln of k2 by k1 is equal to ea by r 1 upon t1 minus 1 upon t2 right अब यहाँ पर आपको sub given है put कर तो activation energy आ जा जागा तो ln of k2 यह इसको k2 मानो इसको k1 right आपको बता है था जो big value होंगे तो 0.05 by 0.03 तो ea निकानना है by r 1 upon जो छोटा value होगा ताकि यह बढ़ा हो इसको positive रखना है तो 200 minus 1 upon 300 तो यहाँ से यह natural log को log with base 10 में ले जाओ तो log यह point point cancel हो जाएगा तो 5 by 3 is equal to ea निकानना है by r 8.3 और 2.3 यह natural log का log में conversion का और यह 1 by 100 common आपका तो 1 by 2 minus 1 by 3 तो यहाँ से e आजाएगा log 5 by 3 को क्या ले सकते हो log 5 minus log 3 log 5 जोता है वो point 7 और log 3 होता है point 48 तो यह कितना आजाएगा point 22 तो यहाँ से देखो आप यह कितना आजाएगा point 22 into नीचे बाला multiply हो जाएगा 8.3 into 2.3 into में 100 और यहाँ से देखो इसको solve कर लेंगे तो क्या हो जाएगा यह 1 by 6 तो 6 भी आपका multiply हो जाएगा सब तो यह आजाएगा आपको into में 6 तो यहाँ से आपको आगया यह अब जूल में बताना है तो इसको multiply कर लो तो you will get approximately 2520 joule question number 10 में rate constant k given है 1 into 10 की पार मानस 3 add 300 kelvin activation energy 11.48 kJ per mol है तो rate constant k बताना add 200 kelvin पे x into 10 की पार मानस है तो x क्या होगा तो द्यान से देखो कैसे करेंगे वह ही जाब को formula बताया ln of k2 by k1 is equal to ea by r 1 upon t1 minus 1 upon t2 हमने क्या बोला था इसको positive बनाना है इसको भी positive बनाना है तो द्यान से देखो यह आपको kilo joule में है तो क्या लिखोगे 11.48 into 10 की पार 3 joules में क्योंकि r की value 8.3 आप put करोगे यह joules में होगा तब ही cancel होगा 1 upon यहाँ पे 2 ले रहो तो यहाँ पे 1 लेते हैं right 1 upon t1 तो यहाँ पे आपको 200 put करना पड़ेगा कम value से divide के है तो big value जाएगी minus 1 upon 300 this should be equal to ln of अब यहाँ पे 200 वाला है तो इधर आपको put करना पड़ेगा 10 की power minus 3 by k जो की निकालना में at 200 के value right अब दियान से देखो कैसे solve करेंगे तो पहले इधर का solve कर लेते हैं right 11.48 into 10 की power 3 by 8.3 इसका 100 common निकालोगे तो 1 by 100 1 by 2 minus 1 by 3 is 1 by 6 इसको solve कर लो तो approximately you will get 2.3 अब यह 2.3 है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ ln 10 क्यों क्योंकि भी नो ln x is equal to 2.303 log x right तो यहां से आप देख सकते हो कि we can write कि ln 10 is equal to 2.303 log 10 log 10 1 हो जाता है तो ln 10 कितना हो जागा 2.3 तो ln और इधर भी ln है cancel हो जाएंगे तो 10 की power minus 3 by k is equal to कितना हो जाएगा 10 तो इसलिए k कितना होगा आपका 10 की power minus 4 हमें जो answer बताना है वो 10 की power minus 5 में तो 10 से multiply and divide कर दो तो you will get 10 into 10 की power minus 5 तो हमारा answer x कितना हो जाएगा 10 integer tap में ये question पूछा हुआ है तो I hope मेरा ये पर्यास आपको बहुत पसंद आया होगा हमने आपको rate constant temperature पर कैसे depend करता है उसके problem को कैसे simply solve करेंगे आपको idea दे दिया है आप इसके base किसी problem को आप कर सकते है Thank you